प्यारे विद्धार्तियों को सभी को नमस्कार आप सभी का स्वागत है रायथान की साथ वे इस क्लास में आपकी डिमांड थी मेरी इच्छा थी कि विद्धार्तियों को रिविजन के लिए इतना बढ़िया एक मैं कंटेंट त्यार करूं साथियों जब परिक्षा से पहले आप तब तब आप लोगों को उदास होंगे ऐसा लगेगा किसरा हमें कुछ याद नहीं आ रहा तो फिर वह क्लास से आपके काम आएंगी यह क्लास राजस्तान के ब्रमास्तर नोट्स यानि यह जो आपको नोट्स दिखाए दे रहे हैं यह देखिए यह चार नोट्स हैं आप लोगों को सबसे पहले तो यह सूचना आप लोगों के लिए कि यह समस्थ नोट्स हैं आप लोगों को राइथान का जो एप है उसमें आपको फ्री स्टेडी में जाना है और एबुक के रूप में समस्थ नोट्स आपको वहां उपलब्द है आराम से पढ़िये कोई चारज नहीं है कोई आप लोगों के वैलिटरी नहीं है आपको यदी पसंद आये और आपको लगे कि सरी नोट अमारे तक पहुंचने चाहिए तो बारतियो डाक से बेजेंगे ओल इंडिया आप कहीं भी मंगवा, राजिस्तान नहीं ओल इंडिया कहीं भी मंगवा सकतो, दावने धाने में मंगवा सकते हैं आप लोग तो इसमें हम लोग जो बारी है हमारी वो राजस्तान की राजविवास्ता की 27 किलासे हैं उन्हें एक कर मैं आपको दे रहा हूं और आप दो गुणा स्पीड बढ़ा के 13-14 गंटे यानि हर 15-20 दिन में दो दिन रिविजन कर लो हर 15-20 दिन में दो दिन आप रिविजन कर लो शांदार कंटेंट है अपडेट है साथ हो इसके अतरिक्त आपको कुछ पढ़ने के आऊ सकता नहीं है यह सभी परक्षाव में चाहे आपके सीटी हो चाहे टीचर लाइन हो चाहे पटवार हो चाहे आरेस हो सभी को यहां कवर किया गया है तो आपको मेरी तरब से मैं शुबकामना दे रहा हूं कि राजस्तान की राजविवस्ता जो ब्रहमास्तर नोट्स हैं A to Z पॉलेटी पढ़ के साथ हो आप लोग अच्छे अंग प्रा सभी साथको नमस्कार, राम राम आप सभी का एक बार फिर से सवागत है शाथियो रायथहन पर यहां आप लोग देख रहे हो कि एक नई स्रीज आपको दिखाई दे रही है राजिस्तान के जो ब्रमास्तर नोट्स थे आपकी बहुत डिमांड आ रहे थी कापी समय से कि सर यह नोट्स जो हम लोग मंगवा रहे हैं या किसे नहीं मंगवाए यह उनकी भी डिमांड थी नही मत अच्छी तरीके से पड़े यह नहीं मंगवाया कोई बात नहीं मत मंगवाई आप लोग पूरी स्रीज यहां करवा रहा हूं और आप लोग एबुक के रूप में आप लोगों को फिरी उपलब्द है रायथान के मोबाइल लैब में और वाकर मैं आप लोगों को यहां भरोसा दिला रहा हूं कि यह जो नोर्स इतनी मेहनत के साथ तयार किये गए हैं कि निश्य तोर से आपको आपको यहां पर फरक दिखाए देगा और आप लोगों कुछ उम्मीद दिखाए देगे आप लोगों को यह नोर्स आपको दिखाए रहे इसमें जो स्रीज हम कर दीजिए यह आप लोग राजथान के मोबाइल एप में जाके इबुक के रूप में आराम से पढ़िए फ्री पढ़िए वहां कोई चार्ज नहीं है साथियो राम राम बिल्कुल सभी को राम राम सभी को राम राम जुड़ाई आप लोग तो करें हम इस स्रीज की यह देखिए आप लोग रोज हम प्रेश्चंक्या अंकित करते चलेंगे कि हमारा यहां प्रेश्चंक हो गए हम लोग तो हमें दिक्कत नहीं आएगी और सिरीज आप लोगों के पूरी हो जाएगे यह देखिए आप लोग रहतान बर्मास्तर नोट्स सब्सक अजब्सक नोट्स आप locked लोग राज़्चन की राजवियुष्था परसासमिक धाचै यह करेदि देखिए यह आप और 186 पेज है और पहला पेज आप लोगों का येरा मैटर से सम्माद देते हैं पॉंट अच्छे लिए गया है ये पॉंट है जो आप अन्य बुक्स या किसी नोट्स में देखेंगे तो उससे आप लोगों को अलग मिलेगा अक्षर की जो साइज है उसको मोटा रखा गया है आप देख रहे हो कि जगें काफी छोड़ी गई है तकि विद्यारती कुछ एड़ कर सके तो आप यहीं इसी में एड़ कर लेते हैं और फिर बड़िया पेपर पर आप लोगों को बड़िया क्वालिटी इस्पाइल बाइंडिंग के साथ आपको भेजी जा रही है सबसे पहले हम लोग सात्यों सरकार की बात कर रहे हैं देखिए एक सरकार हम लोग संग सरकार की बात करेंगे अब आप लोगों से है एक हम लोग राज्य सरकार की बात करेंगे वो सरकारे अलग तो विवस्ता के ऐसे होते हैं कुछ देश आपको कैसे है राज्य कमलाकrem देश हो गया कि वहां हमें सामुई कारीफालिका देख लिल को बिलती है है आप कहे सर संसधिये अद्याश्थामक्त मält और सामुई कारीफालिका इनमें क्या अंतर है सरकारों बिल्कुर सरकारों मंतर है संसदिये साशन पर्णाली यह ब्रिटेर की देन है और यह हमारे भारत में है और यहां देखेंगे अध्याश्टास्मक साशन पर्णाली यह अमेरिका है उल्टा है जहां संसदिये साशन पर्णाली भारत में है तो आप देखते हो कि जो जाएंगे तो इसमें पाउर्फुल राष्ट पति है भारत में पाउर्फुल प própria कि वज़े क्या है क्योंकि भारत ने संस्तीय शासन परणाली को अपनाया हुआ है और अमेरिका ने अध्यक्ष आत्मक्षासन प्रणाली को अपनाया हुआ है इसमें जो मुखिया होता है मुताबिक सम्मीदान के तो वो जो कारेपाली का जो सक्तिया है वो किसमें न्यूक्त करती है वो राष्टपती में न्यूक्त करती है अगर केंदर दराएगा तो वो राष्ठ पती और अगर आप लोग राजय के बात करेंगे तो यहाँ राजय पाल आज ञाये जो समझगे आप लोग कि राजय का मुख्या राजय पाल है राजय का मुख्या राजय पाल है लेकिन कैसे है मुटाबिक सम्विदान के है ना मातर की सक्तिया है इनके पास में सक्तियों का जो उभोग करता है वास्तिक सक्तिया जो है वो किसके पास होती है वो होती है मुख्य मंतिर के पास अगर हम संकी बात करेंगे तो किसके पास होती है प्रदान मंतिर के पास मेरी साब समझ गयोंगे संसेदी सा शासन परणाली में अंतर है सामुइक कारीपाली का इसमें एक बदल के पांच आदमी साथ जो भी करते हैं वो कुछ समय के लिए शासन करेंगे फिर बदल दिये जाएगा और यह जो आप लोगों के सामुइक शासन परणाली है यह स्वीट जर्लेंड में हमको देखने को मिलत है ची तो आद्विंड करने जा रहे हैं हम लोग भारत देश समें रहते है और भारत देश का जो आप लोगों के सरकार के तीन अंग काम करते हैं कि कहें नमबर एक कारेपाली का कारेपाली का नंबर दो व्यवस्ता-भी कह और नमबर तिन न्यायपाली का व्यवस्ता पिका यानि आप लोगों के संचद हो जाएगे आप लोगों के और कारेपाली का में आप लोगों के परधान मंतरी आगे राश्टपती आगे भी आगे यहां व्यवस्ता पिका का काम है कानूनों का निर्मान करना कानून निर्मान का काम करेगी वह कौन करती है व्यवस्ता पिका करती है उन कानुनों को जो क्रियानविन करवाने का जो काम करते हैं वह कौन करते हैं वह कारेपालिका करती है और आप देखाओगा कारेपालिका का जो सम्विदानी मुखिया होता है वह कौन होता है राष्टपती होता है उध्या इसके बाद रहें खाक करते हैं कानून की समुक्षा करती है कि व्यवस्ता का दुआरा कानून बनाए वह कंटाबिक कि सम्विदान के हैं या नहीं है वो न्याय पालिका का काम होता है कि जो कानून बन रहे हैं वो कानूनों की समिक्षा करना कि यह कानून है यह मुताबिक सम्विदान के है कि समिक्षा का आदार क्या है वो सम्विदान है तो यह काम होता है न्याय पालिका करती है और न्यायपाली का जो कानून की समिख्षा करती है आप देखिए हमारा समभिदान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित समभिदान होने का कि उसमे संग सरकार संविदान एक है लेकि संग सरकार के लिए अलग अनुच्छेदों में अलग भाग में प्रावदान है रज्य सरकारों के लिए अलग भाग में प्रावदान है और केंदर सरकार के लिए अलग भाग में प्रावदान है हम लोग कहेंगे सर कि बता दी हमें कि संग सरकार का जो सम्विदान है इसका संग सरकार का जो सम्विदान है वो हमें भाग 5 में देखने को मिलेगा चार और चार कैड आप लोग वहां का तमों सरकार जो सुरू होती है वह संविदान के भाग 5 से शुरू होती है और भाग 5 जो प्रारंब होता है वह अनुच्छेद 52 से 151 यह जो भाग नंबर 5 है यह संग सरकार का संविदान कहलाता है इसमें संग सरकार के हम लोग बात करें चाहिए वो राष्टपती हैं परधान मंत्री जी हैं केंद्रिय मंत्री परिशद है आप हम लोग बात करें आप लोगों के महा न्यायवादी है आपके न्यायपाली का है वो जो सब जाएगा वो किसमें जाएगा भाग पांच में यह द्यान रखें आप लोग अध्याई भी कितने है पांच भाग नमब बिलकुल सभी को रामराब भई बिलकुल सामरिया साथ बिलकुल बहुत बढ़िया इस्टेडी पॉइंट सुमन विनोजी सभी को मैं देख रहा हूं सभी के कमेंट पर पढ़ रहा हूं बिलकुल मस्त लेकिन हम एक आगर होके आराम से आगे बढ़ने दीजिए तो हम लोगों ने यह जो भाग पांच है उसके हध्याई भी हमने पांच बाड़ती है अब हध्याई नमबर एक जाएगा जो अनुछेद 2 से और अनुछेद आप लोग बात करें आप लोगों के आप लोगों के अनुछेद 52 से 38 तक कारे पालिका का उल्लेक है अध्याई 2 में देखेंगे आप लोग अनुछेद 89 से 122 तक संसद गउलेक है अध्याई 3 जो अनुछेद 123 है इसमें राष्टपती का अध्यादेश मैं आपको यहां अनुछेद में 123 की बात कर रहा हूं जो विश्म प्रस् पावर है तो उसे हम लोग अध्यादेश बोलेंगे आगे पढ़ेंगे हम लोग तो अनुछेद यह 123 है यह राष्टपती का अध्यादेश यह अध्याई नंबर तीन में है अध्याई नंबर जैसे हमारे पास 4 आता है जिसका प्रारंब अनुछेद 124 से और 147 में होता है इसमें संग की न्याय पालिक आती है फिर अध्याय पांच आता है और उसमें अनुछेद 148 से 151 आता है इसमें नियंतन एवं महालेखा परिक्षक आता है तो यह संग सरकार के जो भाग नंबर 5 है अनुछेद 52 से 151 है उसको यहां डिवाइड किया गया है आप लोगों से अनुछेद 53 में उप्राश्ट पती मंतरी परिशद 54 में यहां रखें आप लोग राश्ट पती की शलाविम साहेता के लिए एक मंतरी वे और महानियावादी अनुछी च्छेतर में ये ही व्यवस्ता राज्य सरकार में है लेकिन राज्य सरकार का समिदान हम लोग कहेंगे राज्य सरकार का जो प्रावधान है बाक नमबर चैरा देख Milk जैसे यह हमारा बाइब नमब Dadれ पांच है वह 52 से प्रारम्भ होकर 151 तक जाता है और 151 से लेकर 152 से 273 इसमें राज्य सरकारों का प्रावदाहना यह ध्यान रखे आप लोग तो बहुत आख नंबर पांच में हम लोगों अध्याय बनाए वह द्याय कंद यह बनाएं भाग नंबर 6 जिसका हम लोग बात कर रहे हैं रاجस्तान की राजवियस थमने जो नाम रख रखा है वह भाग नंबर 6 में जिया रखना और इसके जो आप लोगों के वह अध्याय कितने तक जा रहे हैं 6 तक जा रहे हैं जड़ा देखिए आप लोग अध्याय नंबर एक में हम लोग बात करेंगे परिभाशा जो अनुछेद 152 जो राज्य शब्द की परिभाशा देगा परिभाशा जो है वह अध्याय नंबर एक में अनुछेद 152 में अब आप दिमाग में बिठाना सुरू कर दें बिल्कुल सही कह रहें सामरिया आप मेरी बात को सुनते जाएंगे दिमाग में पूरिते बिठाते जाएंगे जिनके पास में नोट्स मंगवा लिये हैं पहले नोट्सों का अपने पास रखेंगे और म पर्ग्य आई का कर ने राज्यय पाली का यहां यहां के पास मेंरा प्राइडाल कीद सब्सक्राबर करेंगे और अनुचेद 153 से प्रारंब में 146 तक जाएगा इसे लोग है यह जो आउनूसेद है इसमें विधान सभा की बात करेंगे जिसमें हम विधान परिश्द की बात करेंगे तो वह जो है आप लोगों के अनुचेद 168 से प्रारंभ होकर 212 तक जाएगा अध्याय नंबर 3 भाग नंबर 6 समझगे और भाग नंबर 6 है उसके अध्याय नंबर अनुचेद नहीं अध्याय नंबर तो अब हम लोग जैसे अध्याय नंबर 3 है वो 212 में खतम होगा तो हम आध्यान रखे अनुछेद 213 अध्याय नंबर 4 जिस प्रकार से मेरे प्यारे साथियों वहाँ अनुछेद हमने 123 देखा अनुछेद 123 राष्टपती को अध्यादेश जारी करने की सक्तिय परधान करता है वो द्यान रखना अनुछेद 213 है राज्येपाल की अध्यादेश जारी करने की सक्ति गलते मत कर देना 123 और ये 213 राज्येपाल है वो बाद में आएगा राष्टपती पहले आएगे तो राष्टपती को अध्यादेश जारी करने की जो सक्तिय प्राप्त है वो अध्याय नंबर 123 में है और यहाँ पे अनुछे 213 में राज्येपाल को आप ध्यान रहें कि अध्यादेश यहाँ हम देखेंगे 123 तो 124 से वहाँ संगियर न्यायपाली का प्रारंभ हो जाती है औ यहाँ अनुचे 244 यानी जो हमारे राज्य नायपालीका के हम दो बात करेंगे राज्य न्यायपालीका में हम लोगोंने दो हद्याय करेंगे एक हम लोग रादेश्तान उच्छिन ग्istors यहाँ से कि सबसे पहले आप लोगों को यह मालूम बहुत अच्छे तरीके से होना चाहिए कि सर राज्य सरकार का जो उल्लेक है भाग नंबर 6 में है और अनुछेद 152 से 237 तक है उसमें अध्याय नंबर 1 में परिभाशा है अध्याय नंबर 2 में राज्य कारेपाली का है अध्याय नंबर 3 में व्यवस्तापी का है अध्याय नंबर 4 म इसमें अनुछे 213 राज्य न्याय पालिका में दो हद्याय आएंगे एक उच्छ न्यायले और एक अधिनस्थ न्यायले तो इस प्रकार से ये गिराप आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से मालूम होना चाहिए ठीक है आगे बड़े क्या मेरी बात को समझगे आप होता ये भाग नंबर 6 को कितने अध्यायों बाटा छे अध्यायों में लास्ट वाले जो अध्याय हैं वह कहां से प्रारम होंगे वह दोसो चोदे से प्रारम होगे अना और वह न्यायपाली का संबंदित हो जाएंगे तो 214 से पहले 213 आएगा और 213 में राज्यापाल के अध्याय देश जारी करने के सकती है अध्याय नंबर 1 में अनुठेद 152 आएगा मैं याद करवा देखो क्या बात है इस्टेटी पॉइंट के हैं आपके नोट समारी पास से सर आप तो याद करवा देजिए बहुत बढ़ी यादे को मैं याद करवाता हूं आपको यह तो आप लोगों को मालूम है ना कि आप लोगों के अध्याय नंबर एक है इसमें तो एक अनुच्छेद जायगा और आपको मालूम है कि यह जो अनुच्छेद है वो आध्या देश जारी करने से सम्भण दित है और उसके टुरंक बात में क्या प्रारम हो जाएगी न्याय पाली का और न्याय पाली का कहा से प्रारम होगी 214 से और 214 से कितने तक जाएगी 237 तक अब इसको 214 से 237 को हम लोग दो टुकड़ों में बाट लेंगे एक टुकड़ा हमारा 231 तक हो जाएगा 214 से 231 यह उच्छ नयले की बात करेगा और अनुछे 232 से और हमारा 237 यह अधिनस्त नयलों की बात करेगा अब एक यह गया और हमारे तीन विय गए तो अध्याय हमारे पास यही तो बचे भाई 153 152 गया तो 153 से 166 याद करना पड़ रहा है और 166 के बाद 168 होता है यहां आपको 213 मालूम है पहले से तो यहां दो सो बारा तो फटावट बोलिए 152 फिर 153 से 166 168 से 212 फिर 213 214 से 237 उसे हम दो बाटों बाट देंगे 214 231 और 232 237 रामराम सभी को तो मेरी साब से एकदम किलियर भाई इसी बच्चे को डाउट यहां कि हमने राज्य का जो सम्विदान है मतलब भाग नंबर जो कितना है वह भाग नंबर हमारे पास में 6 है 6 को हम लो सम्विदान में सरकारे कि सम्विदान में कौन-कौन सी सरकारों का उलेक है बहुत सिंपल तरीके से मेरे नोट्स तयार किये गए बहुत आसान से अगर कितना भी कमजोर विध्यारती होगा और वह नोट्स पढ़ेगा राहिथान को निश्य तोर से मानना कि उसके समझाए द अनुछेद बावन से प्रारम होता है तो अनुछेद बावन से और 151 यह हमारे संग सरकार का प्रावदान करता है जैसे हमारा 151 खतम होगा तो हमारा हद्याय चैंज हो जाएगा भाग नंबर 6 हो गया अब भाग नंबर 6 जो प्रारम हो रहा है वह अनुछेद 152 से 241 तो य यहमारा संग सरकार का प्रावदानकरता ये बहाघ नंबर 6 वह राज्य सरकार का प्रावदान करता है बहाग नंबर 7 में एक अनुछ्यद आयक था मातर 238 एक कि दौसो 288 नंबर जो उतसे निर्सित कर दिया गया सुन्य हो गया वह वह सातवे समीदान संसोदान 1956 के दुआरा किया गया समझ तो भाग सरकार नंबर नाहंनेस सरकार का नाम नहीं लेंगे के संगहाट परदेशो की बात सरकार का जो सम्विदान था भाग नंबर 6 उसमें जम्मू कश्मीर नहीं आता था लेकिन जम्मू कश्मीर के लिए अनुच्य 370 थे यह कानुन कश्मीर के लिए था लेकिन 2019 में बदल दिया था 371 में विशेश राज्य का प्रावदान कर दिया गया यानि यह अब लागू नहीं है तो भाग नंबर 5 संग सरकार भाग नंबर 6 राजे सरकार भाग नंबर 7 238 नंबर अनुच्य आता था जो निर्शित कर दिया गया उसके बाद में हम लोग बात करें कि 249 से 242 मातर चार अनुच्य यह प्रावदान करता है संग्षासित परदेशों के संविदान के संद्रम में ठीक है किलियर मेरी साब से बाते आपके समझ में आ गई होगी पताई कि आप लोग बता देंगे कोई दिकत नहीं आप लोगों के भाग नंबर 6 भाग नंबर 5 भाग नंबर 6 भाग नंबर 7 भाग नंबर 8 और आपको अनुच्य दोका भी लगबग मालूम हो गया कि कौन से में कितना आत है बात किरते हैं कि संसद्य जो शासन परणाली है वो क्य दोटा चीज सबसे पहले द्यान रखें एक आप लोगोंने केश्वनन भारती वाद पढ़ाओगा तक से इस टिंडर के नोट से सबसे इस टिंडर्ड का नौर से भाई द्यान अप लोग सब कुछ मिलेगा आप लोगों को केश्वननन जो भारती है वाद आपने 1903 का लखना संसधिये शासन पर्णाली को आधार भूत सरचना सम्विधान का मूलभूत धाचा घोसित किया गया है कि आधारुसर अज़विधान का मूलभूत थृति जहान रखें आप लोग से तो आपके केशवनन्द भारतिवाद में आपसे पूछेगा संसद्य शासन प्रणाली को कौन से वाद में आन्य न्याले ने संविदान का आपका मूल भूढ़ाचा आदर भूढ़ाचा करार दिया है तो आप लोग कह देंगे यह केशवनन्द भारतिवाद में दिया है यह भी द्यान म सम्मिदान में ये कहीं नहीं लिखा हुआ है कि भारत ने कहीं संसद्य शासन परणाली का अपनाया हुआ है इस प्रकार के शब्दावली का सम्मिदान में कोई उलेक नहीं है भारत में संसद्य शासन परणाली को अपनाया गया है जो कि ब्रिटेन से ली गई है अगर अध्यक मातर की कारेपालिका उसे हम सम्विदानिक परमुख भी कह सकते हैं तो वो केंदर में राष्टपती होता है और राज्ये में राज्येपाल होता है वो मुताविक सम्विदान के कारेपालिका का परधान होता है लेकिन उसकी वास्तिक सक्तियों का प्रियोग करता है अगर मामल रज्य का हो तो वहां रज्य पाल करेंगे आपके नाम मातर में रज्य पाल वास्ट्विक में मुख्य मंत्री जड़ा देखिए नाम मातर की कारीपाली का और वास्ट्विक कारीपाली का फिर मैंने यहां चेक लगा कि एक बात को बहुत आसान भासा में यहां लिखा हुआ है कि नाम मातर की कारेपालिका राष्ट्रपती में नीत होती है जबकि वास्त्विक कारेपालिका मंत्री परिशद या परधान मंत्री में नीत होती है अगर ये मामला राजी सरकार का आ जाएगा तो राष्ट्रपती की जगे क्या आ जाएगा राज्येपाल आ जाएगा और वास्तु कारेपाली अध्यक्षात्मक शासनपनाली अमेरिका की है अब देखिए फिर हम लोगों ने एक बड़ियर डाइग्राम तयार किया है ताकि विध्यार्ती को बहुत अच्छी तरीके समझ में आ सके जितना मेरा अनुभव था पूरा अनुभव मैंने जोका है देखि नोर्स बनाने कि आओ सकता नहीं राहिफान नोर्स मोगवाने बाद में यहां हमारी सनसद्य और इधर देखेंगे तो अध्यक्षात्मक पंणाली में अंतर समझाय गया है है यहां देखे कि संसद्य शाषनपनाली में क्या होता है अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि सर इस वो कोड़ने राश्ठपती होते हैं इसमें सरकार व्यहास्तपिका में चाह difflID सरकार के ड्याठ के शिट्धन पर पर कारे करती है आपने पढ़े होगा कि जो मंत्री परिश stays है वो लोग सबा के प्रति उत्तरदाई होती है और हम राज्य मंत्री परिश्द की बात करेंगे तो वो विधान सबा विधान मंडल नहीं संसद नहीं लोग सबा और राज्य में विधान सबा के प्रति क्या होती है उत्तरदाई होती है इसमें सरकार सामयक उत्तरदाई के जा रही है लोग सबंचे नाम मातर का मुख्या फिर मैंने बहुत सोट में या थी तरीकि जमा-जमा के लिखा हुआ है कि अगर मामला केंदर में हैं तो राष्टपती और मामला राज्य का है त राज्य पाल कि सम्वे नने यानि नाम मात्र का मुख्या होता है मामला केंदर का है तो वहां हमारे पास को जाएंगे वहां पर राष्ट पती और मामला राज्य का है तो राज्येपाल ठीक उसी प्रकार से वास्तुक मुख्या सक्तियों को जो प्रियोग करते सरकार जो चलाते हैं वह यह हमारे राज्ये मंतरी और मामला राज्यक आये तो मुख्य मंतरी ये भी आप लूग ध्यान रखी जो संसी सरकार उसको हम अनेक उपनामों से जानते हैं वहाँ जो पावर्फुल होता है संसरी सरकार में उद्यान रखा राज्य में मुख्य मंतरी होते हैं, केबिनिट मंतरी होते हैं, तो वो केबिनिट सरकार, ये उत्तरदाईतु के सिधान्त पर कार्य करती है, वो उत्तरदाईतु है, लोगसभा, राज्य में, विदान सभा के प्रती, इसलिए हम इसे उत्तरदाई सरकार कहते हैं, इसमें जो वो परधान मंत्री तो हमने 1 नाम ओर दें तर्बहुल संसथ्य सरकार के उपनाम केबिनिेट सरकार उत्तरदाइ के चक्कर में आप लोग उलिजेंगे मैं आपसे बराबर कहते आ रहा हूं कि आप पुस्तगु चक्र मत पढ़िए आप अच्छे क्वालिटी के अच्छे मेंटर के नोट्स मंगवा लिजिए और वे नोट्स ही आपके लिए ध्यान रखें आप लोग इंपोर्टेंट रहेग तो वो विधान सवा के पृति क्या होती है उत्तदाइ्भात करते हैं सक्टि का केंदर बिंदु क्या होता है ईन्स कवी निति घट पैसे लिए जाते हैं तो आपने कभी यह नहीं पढ़ होगा मंत्री परिश्यद की मंदल की बैटक होगी केळिश की handle की सरकार का वोhot peso अबीनेट होता है पावरफुल होता है यह जो संसधिय शासर्ण परनाली में जो सरकार है वो सरकार कारीय करेगी वो किस सिधान्त पर करेगी issy करें आप लोग कवीता वोगोज़रं बहुत बढ़िया कि वो कि सिधान्त पर काम करेगी वो कि अगर किसी मंत्री के खिलाब कोई विश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है संपूर्ण मंत्री परिश्द को इस्तिपा देना होता है इसी हम लोग कहते है सामूइक उत्तरदाईतु के आधार पर कारिये करती इस प्राम लोग के है Son सरह हमने किस देश से लिए हम कहेंगे संसदि शासन पंदालि हमने ब्रि इटे से ली हमारे जो राश्ट्रपती है भारत की राश्ट्रित की जो सम्विदानिक इस्तिती है वो सम्विदानिक इस्तिती किसके समान होगी ब्रिटिस सम्राट के समान होगी तो यहां तक हम लोगों ने पढ़ा कि किस प्रकार से यह जो संसद्य शासन पढ़नाले उसके बारे में हमने देखा और अब लोग बात कर रहे हम लोग कि दूसरे प्रकार की जो हमने सरकार देखी जो कि भारत में नहीं है कि कि क्लास अभी रुखके होंगी कि जरा देखिए कि क्लास को लाइक और शेर करते रहें देखो मैं आपसे पहले भी निविदन किया है कि आप टीचर का खोसला बढ़ाएं आप टीचर का खोसला बढ़ाना सीख लीजिए जिवर को करेगा इसके चल footprints करें आपक लोग और लोग अभी तक हमने देखा था कि संसद्य सासन पढ़ना लिये उसकेविशेष्थ्ता क्या हैं और उस पढ़ना देखा था आब लोग बात कर रहे हैं वह अद्दक्षिय शासन फिर जो व्यवस्ता है उसके लक्षन क्या क्या है जरा देखिए समवेदानिक यह व्यवारिक दोनों प्रकार की सक्तिया राष्ट्रपति में नियत होती है अर्थार्थ एक ही प्रकार की कारेपाले का पाई जाती है एक दम के लिए कि वहां पे व्यवारिक और सम्वेदानिक दोनों सक्तियों अलग-अलग व्यक्तियों के पास है अलग-अलग पदों के पास में हैं मुताबिक सम्वेदानिक तो राष्ट्रपति के पास है और व्यवार में यानि वास्तु परधान मंत्रि के पास है तबकि यहां ऐसा नही तो होती है अर्थार्थ यहां एक ही परिकार की कारेपालिका पाई जाती है तो पहला तो आप लोगों ने यह अंतर समझ लिया आगे बात करते हैं अद्धक्षात्मक्षासन पर्णाली में सामुइक उत्तरदाइट्टू का आभाव होता है जो हमने पीछे पड़ा था अद्धक्षात्मक्षासन पर्णाली में सरकार की व्यवस्ताव पर नियंत्रण राश्टपती का होता है तीनों बात है किलिया किसा आप यहां एक परिकार की कारेपालिका मिलेगी तो यहां पे सामुइक उत्तरदाइट्टू के सिध्भांत पर काम नहीं करेंगे और यहां पर जो नियंत्रन होता है वह नियंत्रन किसका होता है राष्ट प्रणाली को अपनाया कि हमारे भारत देस ने किस प्रकार की अपना रखा है वह संसर शाथन परणे को क लास काल कल प्रिटेन में संसधिय शासन व्यवस्ता में सम्वेदानिक परधान राष्टपती होता है जो कि भारत का पर्थम नागरिक भी होता है तता राष्टपती भारत की एकता अखंडता और सुद्रता का पर्थिक भी होता है कि है योदि अपनीशनट की नाले वह आप लोगर्ण संसधी ससन व्यवस्ता के मुताविक सम्विदान के कारेपालिका की समझ सक्तिया राष्टपती में क्या कहा हम लोगों ने कि वास्तिक आप लोग बात करें कि आप लोगों के मुताबी सम्विदान के कि आप लोगों के कारेपालिका की समझ सक्तिया कि देश के जितने भी फैसल ले जाते हैं देश के जितने भी सं संधिया में समझता होते हैं वो करते परधान मंत्री जी हैं लेकिन राष्टपती जी के नाम पर होते हैं तो यही समझा रहा यहां पर कि कारेपालिका की समझ सक्तिया राष्टपती में नियत होती हैं जबकि वास्तिक में इन शक्तियों का प्रियोग कोन करते हैं परधान मंत सरकार अमरीका में मिलती है जो हमने पढ़ा था सामिल्क सरकार सामिल्क सरकार में क्या करेंगे एक साथ सदस्य परिशद है उसमें कारेपालिका की सक्तिया नियोत होगी और जिनका प्रियोग वैं बारे-बारी से करते रहते एक साथ सदस्य एक परिशद बनाई वो काम करेगी 2 साल उधान तो रोप काम किया अपिर आगयोर बना देंगे तो एक सात सदेश्य परिशद होगी और वो बारी बारी से काम करते हैं इस प्रकार की सरकार को सामीघ सरकार कहते हैं और सामीघ सरकार का जो हमें उध्रान देखने को मिलता है वो sweet adrenaline में मिलता है अध्यक्षात्मक सासन परणाली हम लोगों ने अम्रीका में देकी संसद्साथ्य साथन परणाली की बृतिन भारत में देखी और तीसरी प्रकार के मैं मुझे बता दीजिए पलक गुजर साहब फिर वरना मैं आगे बढ़ रहा हूं तो ध्यान रखें आप अब हम लोग बात कर रहे हैं राज्य सरकार की क्योंकि हमें राज्य विवस्ता पढ़नी है और हम राज्य सरकार तरफ एंट्री कर रहे हैं आपको बहुत बड़े तरीके से संग सरकार के बारे में राज्य सरकार के बारे में हध्याय आपको समझाए उनके अनुच्छद आपको समझाए भाग उनके समझाए आप लोगों को पिर आपको यह समझाया कि संसर्थ सासन परणाली क्या होती है क्या उसकी विशेष्ता है आपको तुलनात्मक हध्यन कर परवाया और अब मैं एंट्री कर रहा हूं कहां कर रहा हूं राज्य सरकार में अब बहुत बल दिया अब देखिए हम बात कर रहे हैं राज्य सरकारे पालिका का सम्विधानिक परधान राज्यपाल का और वास्तिक परधान कौन होता है मुख्यमंत्री और वहां सरकार के जो हम लोग बात करें सरकार के तीन अंग यहां भी होगे एक वो अंग होगा जो कानून बनाएगा उसे हम लोग विवस्ता पिका कहते हैं एक वो अंग हो पाएगा उसी हम लोग कार्य पालिक्त कहते हैं और एक वो वगोगा जो यह देख रहा है क्या यह जो कानून बन रहे हैं यह मुताबिक समभिदान के हैं या नई है कि समभिदान के accounting बने नई बने यह जो काम होता है यह किसका होता है न्यात पालिकल का का तो सरकार का उचित सासन व्यवस्ता के लिए कानुन वर्रता हो तथा उसमें जंता द्वारा चुनेंगे प्रतित शामिल होतेश हैं उसी लोके व्यवस्ता पिका कहते हैं जो कानून कोन बनाएगा अमारे पास में विधानस्वा बनाएगा कारेपाली का सरकार का वह अंग है जो व्यवस्ता पिका दुआरा जो कानून बनाएगे उन कानूनों को लागू करवाने का जो काम करते हैं वो कौन करते हैं कारेपाली का करते हैं आगे बढ़ते हैं लोग ठीक है आदमी एक ही हुँ मैं ठीक है और अब एक से आप लोग कुछ भी पढ़वा लीजिए सब्जेक्ट एक ही चलेगा सिरीज आपके एक ही चलेगी राज्तान जी के मुझे करवाना है तो प्लीज हम जी सिरीज के लिए चले उसको सपोर्ट कीज ही आप लोग इसके बाद आपको दूसरे विश्य काफी आप नोट्स कंप्लिट तयार है सबी विश्यों के आप राइथान के एप में जाकर आप फ्री मैट्रिल में जाए कोई चारज नहीं है वहाँ आप लोग पढ़ सकते हैं मैं इसके बाद आप उसको सुरू कर दूँ पांच में जो हमने देखा जो कि आपके अनुछेद 52 से प्रारम होते आप लोगों के और 101 तक गये थे एतना और राज्यस इसतर पर सासन विवस्ता है वह भाग नंबर 6 में है संगात्मक सासन विवस्ता में कारेपल का दो प्रकार की होती है कि एक वो होती है जो बार-बार हम लोग पढ़ते आ रहें निसिहार कर दिये या आप उसे नाम मतर से भी सबसे संभर दित कर सकते हैं तोगेंदर में वो राष्टपती के पास है और राज्ये में वो किसके पास है राज्येपाल के पास है इधर हम लोग बात करते हैं वास्तु कारेपाली का वास्तु कारेपाली का जो है वो केंदर में किसके पास जाएगी केंदर में परधान मंत्री के पास जाएगी और राज्ये में किसके पास का जो उलेख है वो अध्याय नंबर दो में मैंने आपको बहुत भड़िया तरीके से बात बता रहा किये कि यह जो हमारे पास में अध्याय नंबर एक था भाग नंबर छे का उसमें परिभाशा थी और अध्याय नंबर दो जो प्रारम हो रहा है वो अनुचेत 153 152 और 166 द्यान रखना आप लोग अगर भाग नंबर आपसे 6 पूछेगा तो 6 जो प्रारम हो रहा है वह अनुचेत 152 से प्रारम हो रहा है लेकिन हूँ स्वावन में क्या है 152 में परिभाशा थी हम लोग बात करते कारे लिका रज्यपालं वा हमारे काहए मसंत्री परिशद मुख्यमंध्रई कर लिए ऐक मंत्री परिशद होगी ओसका मुख्यमंध्री होगा तो द्यान रखें आप लोग कि आप लोगों के यहां कारेपाली का में राज्येपाल होगा राज्ये मंत्री परिशद होगी मुख्य मंत्री साइट और तीसरा हम लोग बात करें राज्ये महा अधिवक्ता होगा राज्ये महा अधिवक्ता वहां महा न्यायवादी और हम जैसे ही राज्ये सरकार पर आए तो यहाँ पर हमारे पास कॉन हो जाएगा मteदिबकती को सबसे पहले हम लोग भात करेंगे राज्ययपाल की है तो राज्यपाल से संबन्दे जो आनुछेदे इंव भांद नहीं चक्ते क्योंकि तब हम लोग व्यवस्थापिका पड़ेंगे तो व्यवस्था पिखा जो कानून बनाएगी उन पर जो सुवकर्ती होगी सैमती होगी वह राजयपाल की होगी उध्यान रखे आप लोग समझ कि 70 बुलाएगा वो राज्यपाल बुलाएगा तो हम लोग केवल इन अनुच्छेदों में नहीं बान सकते राज्यपाल को राज्यपाल तो हम लोग अनुच्छेद 213 में पढ़ेंगे तो बादे देश की बात करेंगे लेकिर कंटिनू जो प प्रावदान करता है वो अनुच्छेद 153 करता है परन्तु यहीं परन्तु जोड़ा गया यह परन्तु प्रानुब में नहीं था पहले बता दूं आप लोगों को कि पहले यह था प्रतेक राज्यपाल होगा लेकिन दोस्तों सात्वा संवितान संसुतन हुआ 1956 में उसके द 153 में पहले एक ही बात थी कि राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा लेकिन सात्वे संविदान संसोदन 1956 के दुआरा उसमें परन्तु जोड़ा गया और परन्तु जोड़कर एक प्रावदान कर दिया कि एक ही व्यक्ति दो या अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल भी हो सकता है यह परन्तु में जोड़ा गया तो यह हमारा अनुछेद 153 करेगा बात करते हैं साथियों कि हमारे वेतन भत्तों का निर्धारन वो कौन करेगा वो राष्टपति करेगा तब एक व्यक्ति है जो दो से अधिक राज्यों के जो राज्यपाल निक्त हो गए तो उन कि अनुछेद 153 यानि राज्य का राज्यपाल होगा अनुछेद 154 करेगा इसका मतलब क्या हुआ कि वो राज्य राज्य की कारेपाली का सकती है वो राज्य की कारेपाली का परधान राज्यपाल होगा कि यानि कारेपाली की सकतियां है वह किसमें निक्त होंगी वह राज्यपाल में निक्त होगी वह बाते के लिए जरा देखी मैं आप लोगों को एक अनुछे याद करने की मैं आपको ट् मैं यहां तरीका से याद करवात हूं हम आप लोगों को फिर आगे बढ़ते हैं देखिए हम कहेंगे कि राष्ट्रपती होगा क्या कहा है मैंने यह भूल जाए इस अनुछ दूख बार भाई वो मैंने आप लोगों जो भेज़े ना वो टैक करके उनको भनाना शुरू कर दो उनका ना हुआ है यहां देखना राष्ट्रपती होगा कारिये करेगा कोन चुनेगा कैसे चुनेगा क्या कहा मैंने राष्ट्रपती होगा कारिये करेगा कोन चुनेगा कैसे चुनेगा कब तक रहेगा दूबारा आएगा या नहीं आएगा क्या योगिताई होंगी? क्या सरते होंगी? कौन शपत दिलाएगे? कैसे अठाएगे? अठ गया तो अब क्या करेंगे? उप राष्टपती को बुलाएगे. तरीगा देखिए, राष्टपती होगा, कारिय करेगा. कौन चुनेगा? कैसे चुनेगे? कब तक रहेगा? दुबा कारा आएगा नहीं आएगा? क्या योगिताई होंगी? क्या सरते होंगी? कौन शपत दिलाएगा? कैसे अठाएगे? अठ गया तो अब क्या करेंगे? उप राष्टपती को बुलाएगे. जरह देखिए, राष्टपती होगा. अनुछे 153 के लिए एक राष्टपती होगा. अनुछे 153 कारे करेगा यानि वो कारे पलिका का परधान होगा. अनुछे 155 कैसे चुनेंगे? यानि उनकी जो निर्वाचन की प्रिकरिया है, निर्वाचन की जो रिति है वो किस प्रकार होगी? कब TAK रहेगा? यानि अनुछे 56 कह राष्टपती पद की पदावदी का उल अब दुबारा आए गा या नहीं आएगा कि पुनर निर्वाचन के लिए पातर हो गा या नहीं हो गा क्या योगताय होगी योगताय अलग चीज़ैं मित्रों है और शरत्य अलग चीज है मैं सभीसमों किलियर करनें योगिता है कि भरती आई है हमें यह सेकंड़ लगना है तो आपको बीए होनी चाहिए बीए सीच जो भी होश्च चाहिए अपदोगों का बेड़ होना चाहिए यह अपडोगों की योगिता है आपको कोलेज व्याक्याता बनना चाहते हो तो आप लोगों के नेट सेट होना चाहिए यह योगिता है अलग चीज है कि बाई देखिए दो साल तक आपको पर्युक्षा काल में रखा जाएगा पूरा वेतन नहीं दिया जाएगा आपको यह फिक्स बितन दी जाएगा यह यह हमारी हैं आप लोग आपको लाब का काम नहीं करें यह क्या हैं योगिता है अलग चीज है जिसे हम लोग महावयोग क्याते हैं तो वो कैसे अठाएंगे वो राश्टपती पर में सबस्क्राइब तो मैं आप लोगों Ubol in एक अलग चीज है योगीताए वुच्छो में निए कि आप लोगों ने भाई बीएड कर रखी है आप टीचर बनेंगे यह योगिता है आप लोग शर्ते नहीं है शर्ते अलग चीज़ें कि अदे के भाई आप लोग फोरम बरी यह शर्त है इतनी तनखा देंगे इतने साल नोकरी कराएंगे यह शर्त है योगिता है भारत के लि जाना यूगेता और शर्च यह अलगळग है फिरसे मैं इस गीत को फिरसे दोरा रहाँ देखिए राश्टपती हो गारीय करेगा कौन चुनेगा कैसे चुनेगे कम तक रहेगा दुबारा आइगा या नहीं आएगा क्या यूगेता होंगी क्या सर्थे होंगी क्वोण को शपत दिलाएगा कैसे अठाएंगे अठ गये तो आप क्या करेंगे और उप्राष्ट पत्ति को बुलाएंगे अनुचे 63 में उप्राष्ट पत्ति का प्रावदान है अब थोड़ा देखेंगा आप लोग जैसे बीच में आप लोग लगे की सरम ऐसे भूल जाएंगे एक उपर नीची हो गया सारा गुड़ गोबर हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं आप पर द्हान राखिए ना आप लोग कि अठावन में योगिताओं का उल्लेक है उन्षट में शर्तों को लेक है साथ में शप्त आपके किसका है शपत का उल्लेक है 61 में माहवियोग का है 62 में प आधा इसाद्क हो Sam кил तो इस तरीके से आप लोगों को अन्नुच्छ व्लंए कै विश्वास दिलता हूं आप लोगों को कि आपको कुछ पढ़ने की आव सकता नहीं है आपको परतक्षा को परमार्मान को आव सकता नहीं है इस लिए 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 लिगा है मैंने शिक्षा के खुल की किलास आप यूटूब पर ले लिजिए ताकि नोट्स हमारे पास टेबल पर होंगे और सामने आपकी किलास होगी कोई भी कन्शूज होगा तो हम लोग आराम सी याद कर लेंगे देखिए यह आ गया राज रेपाल होगा अनुचय 153 पारे करेगा राष्ट पती यह था कोन चुनेगा ऐते कैसे चुनेगा वह Smells यू निर्वाचन की जो प्रक्रिया है वह निर्वाचन की प्रकिया हो अनुच題 राश्ट पती में एक्स्ट्रा था यहां निर्वाचन की के प्रक्रियासु संबनित नहीं है तो अनुचले 153 राज्यपाल होगा कारे करेगा कौन चुनेगा कब Сरतों होंगी वही राज्यपाल होगा कारे करेगा कौन सुनेगा कब कैसे चुनेंगे अगर राष्टपती होता है यहां पर तो एक हमें अनुच्छेद और देखने को मिलेगा कैसे चुनेंगे निर्वाचन की प्रक्रिया यहां निर्वाचन की प्रक्रिया संबनित नहीं है ठीक है यह द्यान रखें आप लोग राज्यपाल होगा कारे करेगा कौन चुनेगा कब तक रहेगा क्या योगताई होंगी क्या सर्त होगी कि राज्ये के लिए एक राज्यपाल होगा यह प्रावदान करता है अनुछेद 153 और मैंने आपको पीछे समझाया है कि अनुछेद 123 से अधिक राज्यपाल हो सकता है अनुछेद 104 कहता है कि राज्य कारे Polika का मुखिया राज्यपाल होगा अनुछेद 155 कहता है कि राज्यपाल की कौन करेगा जो की योगताए होंगी अनुचेट 108 के लिए योगताए होंगी राजयपाल पद के लिए योगताए होंगेट 108 ανα क्या सरते होंगी Sergeant लिए शर्ते मैंने आपको योगताएं और शर्तों के बारे में अभी थोड़े देर पहले समझाता योगताएं अलग चीज है शर्ते अलग हैं समझे आप लोग कौन शपद दिलाएगा राजेपाल पद की शपद का उल्लेक अनुच्छेद 160 कहता है पद रिक्त हो गया तो क्या करेंगे आकस्मिक पद रिक्त होने पर जो प्रावदान है वो हमारे पास में अनुच्छेद 160 में है और 161 में छमादान की सक्तियां है यह द्यान रखें आप लोग तो कुल मिलाके फाइनल हम यह बात समझें यहां पर कि सर अभी एक बात करेंगे हम लोग एक बात करेंगे कि रज्य जो कारेपाली का है उसकी जो सक्तियां है वो रज्य पाल में नीत होंगी जिनका व्य श्युवम अपने अधिनृष्ट अधिकारियों द्वारा प्रियोग करेगा यह हमारे सम्मिदान में प्रावदान है लेकिन प्रावदान है कि वह और अप्चारिक नाम मातरी सक्तियां वो किन पास होती है वह रज्य पालए के पास होती है जबकि वास्त्विक सक्तिया किसके पास होती है वो मुख्य मंत्री के पाश होती है बिल्कुल आगे बात करते हैं तो अनुचेद हमारा 153 आराम से पैचान जाएंगे आप लोग इसर राज्यों के लिए एक राज्यपाल होगा राज्यपाल पद्गर प्रावदान है अनुचेद 153 म में ही एक परंतु जोड़ा गया सात्वे सम्विदान संसुदान 1956 के दुआर मुल सम्विदान नहीं था और उसे परंतु जोड़के यह प्रावदान भी कर दिया गया कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही व्यक्ति को राज्यपाल बनाया जैसकता है और ऐसे स् तो उनका राज्तान कितना देगा गुज्रास कितना देगा वेतन बत्ता यह तो है नहीं कि उनको डबल मिलेगा तो उसका निधार्ण कोन करेंगे राश्टपती करेंगे ठीक है तो समझ के आप लोग आप बात करते हैं साथ यो राज्यपाल की न्यूक्ति अनूचेद 155 स रहा है कि राज्यपाल की जो न्यूक्ति है क्लास सभी विद्यारती धान दे नो बज़े क्लास होगी रेगुलर और यह जो नोट्स पढ़ रहे हैं वह राइठान के मोबाइल एप में फ्री में जाके भी आप लोग इनको पढ़ सकते हो और वाकई आप लोगों को लगे कि सर हमें कोई पुस्तक की जरूरत नहीं है हमें यह नोट्स मिल जाए तो आप लोगों को पहुत आप लोगों को एक फोटोकापी की चारज में आपके घर तक पहुंचा जा रहे हैं आराम से देखिए एक दिन देखिए दो दिन देखिए प्रतिक सब्जेक्ट के और आपको संसोदन 1956 यह राजयपाल के संद्रम में दो जगे इंपोर्टेट बनेगा एक बनेगा कि राजयपाल जैसा ही एक पद चला रहा था वो पद था राजपरमुग का राजपाल की जो सक्तियां हैं वो राजपरमुग के पास थी सात्वे संसोदन होने से पहले 1956 से पहले और सा और राजपाल का पद लागू किया गया और यही सात्वा संविदान संसुदन 1956 अनुछेद 153 में परंतु जोडता है कि दो या दो से अधिक राजपरमुग के लिए एक ही राजपरमुग सकता है यहां कुछ शब्दावली यह पॉलिटी है और पॉलिटी में कुछ यहां कि क्योंकि कई जगे एक्जामनर जो पूछता है वो शब्दावली नहीं हमें गुमा देता है राजीपाल की नियुक्ति राष्टपती दुवारा की जाती है यह लेकिन राष्टपती वो नियुक्ति करेगा वो किस प्रकार से करेगा जाना देखिए चार ओप्सन मि उपर्षानि वारंट जारी करेगा खूँद अच्छा कोश्रण बनेगा कि ध्यानकन आप लोग कि राष्ट्र पाति के दुवारा राजय पाल की नुक्ति के सन्द्रब में निमिन कथोनों में से कौन सा साही नहीं है और कहेगा आप लोगों से अस्तक्षर सही करता है मुद्रा सहीद वारंट जारी करता है तो very very important question एक बार फिर से पढ़ लीजी आप लोग ठीक है बहुत बढ़िया फिर से पढ़ लिजी मैं फिर कह रहा हूं अस्ताक्षर करेगा मोहर लगाएगा अधिपत्र वारंट जारी करेगा फिर से दोहरा लिजी इन शब्दों को अस्ताक्षर करेगा मोहर लगाएगा यानि मुद्रा और हम लोग कहेंगे अधिपत्र यानि न्युक्ति के अधिपत्र को राज्य का मुख्य सचीव पढ़कर सुनाता है ध्यान रखें आप लोग और ये जो काम है राश्ट्रपती जी क्या ये काम है वो सवतंदर रूप से करते हैं कि राश्ट्र पती जी है वो राजेपाल की निुक्ति करें वो किसी की अनुसंसा पर करता हैंकि किसी होगे केंदर सरकार समय आप लोग गुलाप चंद कटारिया जी का नाम सुना लोग गुलाप चंद कटारिया जी को तुरंट रह्जेपाल बना दिया इसने राष्टपती जिने निक्ति कि उन्होंने अस्ताकशर किये महोर लगाई और अधिपत्र जारी किया गया उनके दुआरा तो यह जो आप कहेंगे कि उपचारिक नामातर और समविदानी सक्तियों का परदान है वियावारिक तोर पर वास्तिक सक्तियों का जो उभोग कर रहे हैं वो परदार मंत्री जी कर रहे हैं यह ध्यान राखें आप लोग तो केंदर सरकार का मतलब यहां केबिनेट से हैं वह ध्यान राखें आप ल करेल है यह केंदर सरकार के अधिनस्त कोई विभाग नहीं है यह अपना सवतंदर कारी द्धान रखें आप लोग राजय सरकार के संभन है परंपराय क्या रही बात करें एक हो यहां तीन बाते ध्यान रखने हैं पर एक जिस राजय का राजय पाल उनको बनाय जा रहा है संवीदान में नहीं लिखा उब इसलिए मैं यहाँ पर दिए कि राज्येपाल की न्यूक्ति की परंपरा यह रिंग दिए राज्येपाल की न्यूक्ति की परंपरा हेडिंग दी गई है मतलब सम्विनान नहीं है पहला कि जिस राज्ये का उन्हें राज्येपाल बनाया जा रहा है वह वहां का निवासी नहीं होना चाहिए यह ध्य संदीत राज्य के मुख्य मंतरी से प्रामस लेना चाहिए तासे विवस्ता सुनिशित की जा सके तिनों बाते के लिए जहां उनको न्यूक्ती दी जा रही है जिस्त राज्य का उन्हें राज़ेपाल नहीं नहीं होना चाहिए और तीसरा पॉइंट कह रहे हैं हम लोग जिस पिलर्स ना लें तो ना ले रखें आपको नोट की देखिए है वहां के मुखेमंत्री से मुख्य मंत्रूस से क्या लेना चाहिए वह प्रामर्ष भी लेना चाहिए और अे लागने संआते हैं और अमेरिका में ग्धाल जणता द्वारा चुना जाता है वह सब्राइपme नुकिंछा से इक टांट अन्यूंट मेश्चन वह संभीकोरी दादी हिंपिर नियेते हैं नियंसे जो अजिटा उनес सब्सक्राइब수 से हम लोग मूल करते हैं की बात करें तो हम लोग रूस से लिए गए हैं निती निदिशक तक्तों हैं वह आयरलेंड से लिए इसी प्रकार में यहां पर एक पॉइंट दिया है और वह पॉइंट क्या है आप लोगों के कि कानाड़ा में राज्यपाल की न्युक्ति लगों से आजएगा और अमिरिका में राज्यपाल सीधा जनता द्वारा चुना जाता है वहां कि सासन व्यवस्ता वह किस प्रकार की है वहां पे सासन व्यवस्ता अद्दख शात्मक शासन व्यवस्ता है ध्यान रखें आप लोग ठीक है कि आगे बात करें यहां से सभार के सदश्य द्वारा राजय पाल का चुनाओ सीधा जंता द्वारा करवाय जाने की बात रखे गई किन्तो निमिन कार्णों से उसे नहीं माना गया तब हमारा जो संविनान का निर्मान कारी चल रहा था, तो संविनान के सबाके जो सदस्य थे, उनकी दुआरा ये बात रखी गई थी, जो राजेपाल का जो आपलोगों का पद है, उसमें हम चुनाव करें, और जन्ता दुआरा उनका चुनाव किया जाना चाहिए, तिके नि थिससरी बात करें राज्येपाल निर्वाचित होगा तो क्मीन सानें उसका समद्ध राजनेतिक दलों से भी होगा जिससे वे तठस्ट होकर कारिये नहीं कर पाएगा कहा कि ठीक है आप लोग करवाईए लेकिन तीन कारण सामने आए कि संसदी विवस्ता की यह पर्तिकूल हो सकता है दूसरा अगर जंता द्वारा पर्फक्स रूप से चुनाए जाएगा तो मुख्य मंत्री और राज्येपाल के मिश्टकराव की स्थिति हो सकती है और तीसरा अगर उसका चुनाओं जंदा द्वारा किया जा रहा है तो राजनेतिक दलों से भी उसका संबंद होगा और वह ततश्ट होकर कारिये नहीं कर पाएगा साथियो तो यह कल हम लोग बात करेंगे कि सरकारी आयोग के सुजाव के राज्येपाल की न्यूक टीम के संबंद में कौन-कौन सी बाते ध्यान रखनी चाहिए वह 1983 में केंदर सरकार द्वारा एक आयोग का गठन किया गया उस आयोग का हम लोग सरकारी आयोग कहते हैं उन्होंने क्या-क्या सुजाव दिये वह सुजाव आप लोगों को यहां से कल तो कल हमारी जो क्लास शुरू होगी और वह प्रश्ट नंबर साथ से होगी कल की जो क्लास आप बताईए आपका कोई सुजाव हो तो मुझे बता दीजिए आप उसके आकोडिं आपका कोई सुजाव हो तो मुझे बता दीजिए और थोड़ा आप लोग सभी मित्र हैं वो सपोर्ट करें क्लास को अधिक सदिक अपने मित्रों को शेर करें रोज आप लाई वाचिंग वाली संख्या बढ़ाई है आप लोग निश्य तोर से हम लोग आगे बढ़ते आप लोगों को इस्तिरीच आप लोग जरूर अउगत करवा के जाए मुझे धन्यवाद तो राज्यपाल की नियुक्ति की समद्ध में सरकार्य जो आयोग है उसके गठन की बात करें देखिए गठन किसके द्वारा किया गया पहले तो ये मालूम होना चाहिए किलियर समझे अपने आप में कि राज्य सरकार द्वारा नहीं किया गया आयोग का जो गठन हुआ तो वो गठन केंदर सरकार के द्वारा किया गया कब किया गया 1983 द्यान रख लेना नो जून द्यान नहीं तो भी काम चलेगा इसने जो अपना परतीविदन शोपने के बीच में ये द्यान रखें आप लोग यहां परतीविदन दिया वह जनवरी 1988 यह आप लोग ध्यान रखेंगे दो बातें इंपोर्टेंट तीसरा गठन किसके द्वारा किया गया केंदर सरकार्ट द्वारा इसने हम बात करें आयोग के गठन का उद्धिष्य क्या है साथियों केंदर और राज्यों के जो संबंद हैं उनकी समिक्षा करना यानि अच्छ सरकारिय थे लास्ट में नाम सरकारिया है इसलिए आयोग का नाम पर इसे भी हाप प्रहक्ष पर हो सब्सक्राइब बेए अग्येट है रखें में अज़ेते हैं ना Star सार सेन साप और ध्यान रखे वी शीव रमन तो तीन एक अध्यक्ष हो गया दो सद्धश्य और फिर से रिपीट कर दो आयोग का गठन 1983 में किया गया आयोग जो अपना परतिविदन दिया वह 1988 में दिया गया तीसरा पॉइंट के हम लोग बात करें कि आयोग का गठन किसके द सद्धिश कौन है सेवन यूरत म्याय दीश थे रणजीत सिंग सरकारिया और आयोग के सर्दिश्य की बात करें तो एमर सेन साब और वी सी रामन रखें आप लोग यह द्यान रखें ठीक है किलियर तो मेरी सबसे यहां से तरकारिया जो आयोग है यहां से एक दम हमारा किलि लुप के रुपे पढ़िये एक एक पॉइंट को देखिये हां भातों में टाइम पास करना और वास्तिकता में मित्तर हद्यान करना दोनों बहुत अंतर होता है बहुत अंतर होता है घेक है हम भी चाहें तो यहां बातों में ही पूरा हमारा समय निकालने उसे बढ़ी है जाके रायथान का डाउनलोड कर फिरी मेटल में जाके देख ले मेरा भाई नए के अनुसार है पुराने का अनुसार है हम यहां विद्यार्थी का एक-एक मिनट कीमती समझते हैं और उसके हम लोग समझते हैं तो हम कभी विद्यार्थी की कि समय वर्बाद नहीं करते कि द्यान रखें आप लोग चले राजेपाल की न्युक्तिक समय में आयोग ने अपने निमन सुझाव दिये अब तक हमने देखा था कि आयोग है आयोग के गठन के बारे में पूरी बात हमने जानी में गठन हुआ प्रतिवदन 1988 में दिया गया तीन सदेश्य यह आयोग था यह द्यान रखें आप लोग एक अदेख्ष थे दो सदेश्य थे अब इनके द्वारा जो सुझाव दिया गया वह सुझाव कोन से मैं कह रहा हूं यहां से सवाल बनता है मैं बार बार आप लोगो को सचिद निमें में से सब्सक्राइब कोन सा है या हम लोग कि आपके राज्यपाल की निउक्ति के संब्ख्राइल कोन सा सुझाव नहीं दिया गया यह सवाल चय बनेंगे राज्यपाल पन पर ऐसे व्यक्ति को न्यूक्त कि जाना चाहिए जो किसी छेत्र विशेश में ख् नंबर 1 डूत्र राज्यपाल उसर राज्य्य का निवासी नहीं मौना चाहिए जिस राज्य Nichota की रहे हैं सम्मीदान में भात नहीं लिखी हुई यह हम लोग परंपरागत तोर पर यह हम लोग कर रहें जिस राज्य को राज्यपाल बना जाए वह व्यक्ति वहां का निवासिन नहीं होना चाहिए यह आयोग भी कह रहा है नूक्ति की समय यह भी ध्यार रख नाचाहिए कि व्यक्ति सक्रे राजनेती में भागिदार तो नहीं है colo राजेपाल की नूक्ति से पूरो समदी राज्ये के मुक्हे मंत्री से बसुतन लिया जाना चाहिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट सुजावदी आयोग ने राज्यपाल का एक निशित कारेकाल हो पांच बर्स का ठीक है यदि कोई राज्यपाल पद से त्याग पत्र सक्रिय राजनिती में आता है तो उसे नियंत्र किया जाना चाहिए माला के प्रिशिद्धी प्राप्त कर ली और वो क्या कर रहे राज्यपाल पद से अपने इस्तिपदे रहे और वहां कई MLE MP का इलेक्शन लड़ रहे तो ध्यान रखे आप लोग उस पर भी क्या लगना चाहिए नियंत्र लगना चाहिए मेरी साब से फटापट कि लिए हो गया कि वो किसी छेतर में ख्याति जडि कोई राज्यपाल पद से स्यप्रद्र देता है और सonton राज्यति मा आता है तो उसमें भी नियंत्र रखा जाना चाहिए लिक है सबाल पूच रहा है जा इसका निर्धारण में राष्ट्रफति यह करेंगा आप लोग पढ़ा चुके हैं उसका निर्धारण कौन करेंगे राष्टपति ना करेंगे एया नहीं है कि दो राज्यों के राज्य पाल हो गए तो उनको double वेतन मिलेगा ऐसा नहीं है वह अनुपात्म बाटेंगे राज्यों के बीच में किस अनुपात्म बाटेंगे वह निर्दहन राष्टपती जी करेंगे राज्य पाल की पदावुदी और उसमें तीन धाराय है मतलँ उस अनुचेद के पार देखिए इस तरीक से बहुत बढ़िया तरीके से डिजाइन किया नोट्सको अनुचेद 156 में धाराय कितनी एं तीन देखिए अनुचेद 151 अनुचे 152 अनुचेद 156 3 नंबर एक कि वह अपना पदधारण करेगा अन परसाद प्रयंत पद्धारण करेगा पहला पॉइंट ही दूसरी बात राज्येपाल राष्टपती को संबदित करके अपना त्याग पत्तर देज़ेगा तिसरी बात कारेकाल की समापती पर अपने उत्रादीकारी के पद घ्रहन करने तक कारेगा पहले में कहा रहा है कि तर अपना त्याग पत्तर दे सकते हैं वह अपना इस्तिफा दे सकते हैं और वह जो अपना इस्तिफा दे रहें अपना त्याग पत्तर दे रहें तो वह किसको दे रहें राष्टपती को संभोधित करके तीसरी पॉइंट की बात करें हम लोग उनका कारेकाली समापत हो गया मा वाना कि दो दिन लेट करेंगे तीन दिन करें पांस दिन की देरी से कर रहें तो यह दियान में रहें आप लोगों को कि उस समय जानिके ठीकन कारेकाल पूर्ण हो गाए तो दूसरे राज्य के राज्य वाल को अत्रित कार्यभार दे दीजिए ऐसा नहीं है वो अपना तब तक है पद्धारन करेगा तब तक कि उनके उत्र अदिकारी ना आ जाए तो मेरी साब से अनुच्छेद 156 एक समझ में आ गया राष्टपती के परशाद परंत नंबर दो हम लोग बात करेंगे कि उनका जाग पत्तर दे सकते हैं राष्टपती जी को अनुच्छेद 156 में कि उनका कार्यकाल पांच वर्स का हो गया अब उनके उत्र अदिकारी आने तक वह अपने उस पर गद्दी पर बैठे रहेंगे सब्सक्राइब करेंगे पदपर बने रहेंगे तो मेरी साब से अनुच्छेद 156 फटाफट कमेंट किजी आप लोग 156 किलियर आप लोग 156 किलियर आप लोगों और तीसरा उनका कारेकाल कारेकाल पूर्ण हो गया लेकिन तब तक पत्वर बने रहेंगे तब तक कि उनके उत्र अदिकारी आएंगे कुछ नहीं पढ़ना आप पस्ट्रेट दीजिए आप लोग टीचर लाइन जाए आरेस दीजिए मंचा जो एक्जाम दीजिए इसके अत्रित कुछ पढ़ने के आउसकता है नहीं आप लोगों को साफ लिखा है मैंने राष्टपती के परसाद प्रियंत का रत है परदान मं कोई सुनवाई का मोका दिया भिना भी पद से अठा सकता है कि केंद्य सरकार चाहिए परदान मंत्री की चाहिए इन्हें आप राज्येपाल नहीं रखना तो भाई क्या करना है आप भड़ा दीजिए कि क्या लिखा हुआ है अलूच्र से सब्सक्राइब करता तो परदान म मंत्रिया केंद्रिय मंत्रिय प्रशत की सला से और उन्हें कोई सुनवाई का मोका दिया बिना भी उन्हें पद से अठाया जा सकता है पूछला आप लोगों क्या राष्टपती जी को दुवारा राज्येपाल जी को किसी बिना सुनवाई के भी अठाया जा सकता है आपके बि किसका रहेगा राश्टप्ति का केंद्र सरकार का केंद्र सरकार का दबडबर हैगा भाई हम मन चाहे तब आपको अठा देंगे अठाने से पहले आपको सुनवाई का मोखा भी नहीं देंगे और हम किन प्वह करें कि आपकी विधान सबा है अप लोगों के लोग सबा तो उनका जो कारेकाल चलता है उनकी तो पहली बैठक होती है पहली बैठक से उनका कारेकाल रारंब माना जाता है तो कोई भी अधिकारी पद ग्रहन करेगा राज्यपाल का कारेकाल पद ग्रहन करने की तिथी से पांच वर्स तक रहेगा ध्यान राखेंकेशे मों चाहूंगा राश्टपति पांच वर्स कि दौर राज़े पल का किसी अन्य राज्य में इस्तानांतर्र कर जो होगा वह भी कौन करेंगे पांच वर्स तक यो राज्यपाल बना दिया यह नहीं कि पांच साल तक यहीं रहेंगे इनका इस्तानानतर गुजरात में हो सकता है पंजाब में हो सकता है तो यह आप जरूर ध्यान रखेंगे पांच वर्स बाद में भी राष्टपति उन्हें पुने राज्यपाल न्यूक्त कर सकता है क्या राज्यपाल पुने न्यूक्ति का पात्र है आपके बिल्कुल उन्हें किया जा सकता है न्यूक्त कौन करेंगे राष्टपति करेंगे राज्यपाल का कारीकाल पूर्ण होने पर वह तब तक पदपर बने रहेंगा जब तक की उसका उत्रादिकारी अपना पद गرहन नहीं कर लेता अगर पूर्ण होगे लेकिन उनका उत्रादिकारी नहीं आय है जिन पद नियु तो भी अब गद्धी पर पद पर बने रहेंगे तब तक वो पद गिरहन ना कर लें मतलब किसी भी कारण से राजयपाल का पद खाली नहीं रखना होता है ओके आगे बात करते हैं राजयपाल का पद पांच वर्स से पूरू भी निमिन कारणों से रिक्त हो सकता है निमिन कारणों से रिक पद यह तोसकता कैसे नमबर उन्होंने अपना पतर और सीधित सी बात पतर जो दिया है म Winston नीओकती किया ऍधिजन नियूकती किये तो तियाग पतर क किसको दिया जाएगा रश्टपती को वेरी वेरी इंपोरटिन कोशन तो उन्हें पद रिक्त हो जाएगा मिरत्यू मिरत्यू हो जाने पर भी राज्येपाल का पद रिक्त हो जाता है निदन हो गया निदन होने पर भी राज्येपाल का पद रिक्त हो तो किन कारणों से राज्येपाल का जो पद है वो पांच वर्सों से पहले भी क्या कहा मैंने पांच वर्स हुआ आगे बढ़ते हैं लोग अब अचानक से पद्रिक्त हुआ मान लिया कि पांस साल का जो कारेकाल कुर्ण हुआ उसके बाद उनके उत्रादीकारी आए दो दिन बाद च्यार दिन बाद अब तक अपने पदबर बने रहेंगे लेकिन इंपोर्टन बात है कि अचानक से प पद्रिक्त हो गया मिरित्य हो गई अच्छा प्रक्त हो गया अब कारेकारी राज्यपाल है उनकी विवस्ता कौन करेगा रहेंगे उनके साथी बड़िया सवाल बना कि रज्यिपाल का पद्रिक तोने पर उनका कारीभार किसको सोपा जाएगा तो आप केंगे सर रज्य के मुख्य न्याय दिसको ये तरीकाल भाइब आप लोग अनुच्छ 157 तेको मैंने पहले भी आप लोगों से मित्रो वाथ बहुत अच्छी तरीके स सब्सक्राइब कि 157 में योगिताय हैं और 188 में शर्त है योगिताय अलग चीज है कि ठीक है आप लोग फारव अपलाई कर रहे हो यहां पर कोई भी मानूप परिक्षा का आप लोग तो ठीक आप बेड़ होने चाहिए आप यह आपकी योगिताएं अब यह कहरें ठीक है आप में योगिताएं तो हैं लेकिन हम तो आपसे इन इन शर्तों पर क्या करें हम लोग आपसे फोरम बरवाएंगे हमें 350 रूप फीश सही है आप सेलेक्शन होगे तो आपको दो साल तक फिक्स वेतन दिया जाएगा ठीक है यह द्यान रखें अप लोगो यह क्या है हमारी शर्त drauf शर्त भी कर रहें और बहुत बढ़ीया आप लोग और विल्कुल छलार करते रहें कि लासों को बहुत बढ़ीया देखिए भारत के समिधान में प्राइटिपाल की पद के लिए दो योगिताओं का उल्लेक है किवल दो योगिताओं आपसे पूछ सकता है यह तब सवाल बनते हैं दो योगिताओं एक तो कह रहा है कि भारत का नागरिक होना चाहिए और दूसरा कह रहा है कि वो 35 वर्स की आयूपूर्ण कर चुका हो वो भारत का नागरिक होना चाहिए और वो 35 वर्स की आयूपूर्ण कर चुके साफ लिखा हुआ है भारत के सम्मिधान में इस पद के लिए कितनी योगिताओं की बात कर रहे हम लोग दो योगिताओं की बात कर रहे हैं नंबर एक वह भारत का नागरिक होना चाहिए नंबर दो वह 35 वर्ष की आयूप पूर्ण कर चुका हो ठीक है दूसरी बात क्योंकि अगर वो उस राज्य का निवासी है उसी राज्य मुनको राज्य पाल बना दिया तो वहां की वे राज नित्युक्त क्या करेगा प्रभावित करेगा के लिए आप लोग तो यह नोट में हम लोग डालना है यह द्यान रखें और सम्विदान में दो योगताव का उल नहीं होना चाहिए तो बताईए आप लोग फटाफट कितनी योगताओं का उलेक किया गया है राज्य पाल पद के लिए तमविदान में कितनी योगताओं का उलेक किया गया अनूचे 157 में यह द्यान रखें आप लोग आप बताएंगे सर 2 एक तो 35 वर्ष की आयू होनी चाहिए और एक वो आयू पूर्ण कर चुका हो ध्यान रखें आप लोग और दूसरा वह भारत का नागरीक होना चाहिए कि आगे बात करते हैं अनूचे दक 158 मैंने क्या कहा था भी थूर देरे पहला आप लोगों से कि भाई योगताओं अलग है और शर्ते अलग है बहु नोट्स बहुत सोज समझ के रखा है हूं मेरे दुवारा बर्मास्त्री कैसा शब्द है अगर अंच्राप बारें में हम लोग उपको नां ब्रमास्तर रखें और काम बारण जैसा भी नहीं हो तो वो शब्द अपमानित होगा है इध्यान रखें आप लोग देव तुल्ली लोगों में माल लेए लेकिन भाई हमारी ये ये शर्ते हैं ये शर्तों को आप लोग मानते हो आपको सुविकार है तो बिल्कुल आप आईए तो योगिता अलग है और शर्ते अलग है योगिताओं के बारे में अनुच्छित इक सताव में दिया हुआ है और शर्तों के बारे आप लोग यहां पर हम देखें तो अनुचेद 151 अनुचेद 151 देखिए वह राज्ये के विधान मंडल यहां संसद का सदस्य नहीं होना चाहिए ज़िए ऐसा है तो संबंदित सदन में उसका पदरिक्ट उस्तिति में समझा जाएगा जिस दिन से उसने राज्येपाल का कि संसद या किसी राज्ये के विधान मंडल का सदस्य नहीं होने चाहिए और यदि आप हैं तो आपका पद है वो उस तिति से रिक्त समझा जाएगा जिस तिति को आपने राज्येपाल का पद गिरेण किया था गुलापचंद कटारिय साब हैं वो हमारे विधान सबा के मा हमारी यह शर्त नंबर क्या है एक है अनुचेद 151 अनुचेद 152 यह कह रहा है कि ठीक है आप पद पर न्यूक्त कर दिएगे लेकिन आप अन्य कोई लाप का पद धार नहीं करेंगे आप करेंगे मैं राज्येपाल हूं और मैं तो टीचर ही बन जाओं मैं तो आरेसी बन हूं आप ऐसा नहीं कर सकते आप राज्येपाल अन्य कोई लाप का पद धार नहीं करेगा यह अनुचेद 152 कह रहा है ठीक है आगे बात करते हैं अनुचेद 153 कह रहे हैं कि आपको जो वेतन बत्य देंगे वेतन बत्ते देंगे, वो वेतन बत्तों का निर्धारन एक विदी के द्वारा संसद करेगी, वेरी इंपोर्टन कोईशन, कि राज्येपाल के, कई बार पूछा आप जाता है, कि राज्येपाल के वेतन बत्तों का निर्धारन है, वो वेतन बत्तों का निर्धारन कों करता है तो आप कहेंगे सार राज्यपाल के वेतन भत्तों का निर्धारण जो करता है वो संसत करता है और संसत किस के दुआरा करेगा विदी के दुआरा करेगा मेरी साथ से बात किलियर हुई अनुछेद 1583 के जो की सात्वे सम्विदान संसोदन दुआरा जोड़ी गई मैंने आपको पहले से एक बात को अवगत करवा रखा है कि सात्वा सम्विदान संसोदन जो है वो उसके दुआरा अनुछेद 153 जो कहता था कि राज्यों के लिए एक राज्यपाल होगा तात्वे सम्विदान संसोदन 1956 में उसमें परंतु जोड़ा गया और परंतु जोड़ के उसमें लिखा गया कि एक व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्य का राज्यपाल हो सकता है लेकिन बात अभी एक भाई सवाल पूछरा था हम लोगों से इसार इनका वेतन है वो दो राज्यों का इसी राज्यों को राज्यपाल बना दिया तीन का बना दिया च्यार को बना दिया तो उनके वेतन भत्तों क्या होंगी वो कह रहा है अनुचेत 158 तीन के कब जोड़ा गया साथवे सम्विदान संसुदन के द्वारा ठीक है सिधा फैक्त है तब परन्तु जोड़ा गया तो पर उसके साथ ये भी जुड़ेगा एक व्यक्ति दो या अधिक राज्यों का राज्येपाल न्युक्तोने पर उनके वेतन भत्तों का निर्धारन अनुपात के रूप में राष्टपती करेगा ये नहीं थीक है आप पंजाब के भी हैं आप गुजरात के भी हैं आप राजिस्तान के भी हैं तो आपको तीन अलग अलग आप लोगों को वेतन नहीं नहीं वो जो वेतन मिल रहा है उसे अनुपात में बाटा जाएगा और अनुपात हम बाटने का काम संसद करने है राष्ट पती को है फिर कह रहा हूं मैं आप लोगों से ये पॉलिटी है बातों से समझ में आने वाले नहीं है और ये पॉलिटी इतनी आसान भी नहीं है जितना आसा को यह बैठते हैं तो जै रास्तान के आपको पता है किस प्रकार की ऑपहला पो looks高 치ा उपाल के वेतन भत्तों का निर्धारण कुण करता है सवाल मेंने टी कि एक व्यक्ति दो या दो AIDS刚 और वह अनूपात का निरदारण को करेगा अदाश्ट पती क्या समझे मेरी बातको नां इसंज्ये मेरी बातको लड्लाविभाराइ मज़ा मालूम हुआ कैसी पॉलिटी है सब्सक्राइए रायतान के ब्रमास्तर नोड्सलें क्यों रखा है मालूव है क्यों दावा करते हैं हम लोग कि यह नोड पढ़िये निश्य तुर्ण स्था आपका बेड़ा संसद करेगी लेकिन तीन कह रहा है कि आप दो हैं दो से अधिक राज्यों के राज्य पाल हैं तो आपको वेतन अनुपात में दिये जाएगा और उस अनुपात का जो निधरन करेंगे वो कोन करेंगे राश्टपति रुख जाईए अब वेतन कितना मिलेगा वेतन की बात तो हमने कर ली लेकिन लाड़ लाओ वेतन मिलेगा कितना एकसो अठावने वेतन का उल्लेख है कि वेतन देंगे भाई वेतन मिलेगा कितना अनुछेद एकसो अठावन में नहीं दे रखा इसके लिए हमें अनुसूची दो देखनी दूसरी रानुचुची में अनुचर 1658 में 1559 में बारतिय सम्विदान में विद्धी में कैसे पूछ लेगा आप पाठाक्ष टिक करेंगे सर वेतन कितना मिलेगा उसका उल्लेक आप लोगो को अनुचुची में जाना पड़ेगा और अनुचुची 2 में ध्यानकना राजयप पुछ जाते सवाल कि राजिपाल का वेतन साड़े तीन लाग से भढ़ा कर च्यार लाग किया जाता है तो संसुदन किया जाएगा पार्थिस संसत के दुबारा विदी बनाकर राजिपाल का वेतन साड़े तीन लाग से भढ़ा कर च्यार लाग किया गया तो संसुदन होगा अनुचेट 157 में अनुचेट 158 में अनुचेट 169 में अनुचुची 2 में तंसोदन कहा होगा जवाब दीजिए अब बात करते हैं कि अब वेतन बच्तो में परिवतन होने पर संसोदन सम्हीदान की दूसरी अनुचुची में होगा लेकर है मैंने दूसरी अनुसूची के अनुसार रजय पाल को तीन लाथ पचास जार का वेतन मिलता है रजय पाल को वेतन सम्मंदित कहां से दे जाएगा वही वेतन मिलेगा संचित निदी से मिलेगा लेकिन संचित निदी है वो केंदर की अलग है और रजी के अलग है आप कोण से जब कि उनको पैंशन की बात करेंगे तो केंदर की संचित निदी से दिय जाएगा और वेतन है वो राज्य की संचित निदी से दिये जाएगा जिस राज्ये में राज्ये पल रहा वहाँ की सन्चित निदी से लेकिन मानलोग 5 साल के अंदर एक व्यक्ति चारज्यों का राज्य पल रह गया इसम करेंगा आप मानिय है को जो पर हम लोग पैंशन के इंदर के संचित निदी से देंगे आप तो जहां पोस्टिंग रहें मतलब पदभार समाल रखा है वहां का आप लोग वेतन राज्य की संचित निदी दे दीजिए तो पैंशन केंदर की की संचित निदी से और द्यान अखणा वेतन राज्य की संचित निदी से आगे बात करते हैं अनुछेद 158 चार समझ गया आप लो कि अनुछेद 158 में मूल सम्विदान में चार धारा थी धारा नंबर 158 टीन अबलिक कोश्रम के वह जोड़ी गई साथ्वे सम्विदान ससुदन द्वारा जो मैं उने बात कर चुकी 158 जारे कह रहे हैं कि वहीं ठीक है राज्य पलग की ईपलब्धी है जो भत्ते हैं उनके कारेकाल के दोरान कमी नहीं कर कि यह अनुच्छित 158 हो गया तो 158 मोटा मोटा आप लोग समझ गए कि 158 में शर्तों का उल्लेख कर रखा है कर नहीं कर रहा है कर रहा है ना शर्तों को लोग वो ध्यान रखें आप ठीक है 169 यह कह रहे हैं राजेपाल दुआरा शपत या परति ज्यान दोनों शब्द लिखे यह परति ज्यान लिखा हुआ है ज़रा देखिए आप लोग क्य semana का मतलब क्या है कि विद्धयार्ती , अबल estánικά nochmal मुझे ज्यापत उब्लिके bands if you न्याइल लेके मुख्य ज्यां अनुपस्तिती में उस न्याइल लेके उपलब दे ज्य SJ्यायदीश के समक्ष ध्यार अपलोग हमश्पत की बात कर रहे है जो भी राजेपाल पद पर कारिक रैगा चाहे वो राजेपाल हो और दो राज्यों के राज्य पाल होने पर उनका किस अनुपात्म वेतन मिलेगा इसका अनुपात्य राश्ट्पति करेंगे वो राज्य के उंष्ण न्यायले मुख्य न्यायदिस उनको शत्त दिन पहलकों जो फ़ी पर स्ब्लब्द पहलीन प्रतिग्यान करेंगे और अपना अस्ताक्षर करेंगे सवाल अभी भी आप लोगों जवाब नहीं दिया मैं कह रहा हूं यहां प्रतिग्यान क्यों लिख रखा है अब माना कि बताऊंगा अभी रुचाहिए और नोट्स को पहुत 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 दिजायन करने कोसिश किया दस-वारास साल का अनुबव रहा है पूरा जोका है मैंने देखिए किस अनुच्षेद में उल्लेख है आप कहतेंगे सर अनुच्षेद 169 में है लेकिन भाई प्रारूप शवत क्या लेंगा जब क्या होंगे क हो प्रारूप का उल्लेक ध्यान राख़ें आप लोग ये माफिट चाहूंगा साइब की अनुसूची तीन होने चाहिए यहाँ तीक है ये ध्यान प लो तो प्रारूप का उल्लेक कहाँ है शपत क्या लेंगे वह अनुसूची आप योजिक तिन में बैं किसके समक्ष शपतलेगा कर लोग सबस्ढक दिला है तो आप लोग कहाँ है राज्ज्य के मुख्य नियाधी शपतलाइगे तो नई वह अनुपस्तित है तो उपलब्ध वरिश्टम नीयादी चैन और भ Beim अप्लोग उनके समुष्या लेंगे शपत लेंगे अब यहां लिखा है अर्थार्थ मैं शपत कौन से प्रारूप में लेंगे शपत कौन से प्रारूप में लेंगे क्या शब्द होंगे वे देखिया आप लोग अर्थार्थ मैं अमुक इश्वर की शपत लेता हूं उपने कह दिया सर हम तो नहीं लेंगे मैंने का क्यों कि हम तो इश्वर में विश्वास नहीं करते हम तो शपत नहीं लेंगे इश्वर में विश्वास करते नहीं है हां क्लाश डेली होती है लिए, इश्वर विश्वास नहीं करते सु आप कोई बात नहीं आप इश्वर का नाम मत लिई मत लिए, आप पर्तिग्यान कर लेज़े, लिए अधिक शपत और प्रथिज्ञान में अन्तर है। अस्तिक शप्त नास्तिक प्रतियान मैंने कहते हैं मैं तो इस पर मुझे इस पर नहीं मान था समद्गे आप लोग अमुक इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं स्रद्धा पूर्वग राज्य का नाम आ जाएगा कि राज्य पाल के पद का कारेपाल अपने राज्य पाल के क्रत्यों का निर्वहन करूंगा तथा अपनी पूरी योगेता से आप देखिए क्या है शपत लेना है वो संवीदान और विदी का परिरक्षण सररक्षन और परतिरक्षन करूँगा और मैं फिर राज्य का नाम की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूँगा शात्यू ये शब्दों को रट लेना और ये शब्द में फिर कह रहा हूँ आने वाला समय ऐसा बनेगा जो परिक्षा आप लोगों का आयोजित होंगी सरक्षन परिक्षन इनको आगे पीछे भी किया जा सकता है और मैं वह उस राज्य की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूँगा ये हमारी पास में शपत है अब देखिए राज्यपाल दुआरा ली गई शपत इसमें कौन-कौन सी बाते इंपोर्टेंट है उनको फिर सम्विदान और विदी कि सम्विदान और विदी किसका सम्विदान नहीं सम्विदान और विदी का परी रक्षन फिर सर्रक्षन और फिर परति रक्षन का सपत लेता वैरी वैरी इंपोर्टेंट एवल सम्विदान नहीं सम्विदान और विदी का परी रक्षन सर्रक्षन दूसरा दूसरी शपत के बात करें निष्टा पूर्वक करतोवियों का निर्वहन करूंगा तुसरी बात जनता की सेवा और कल्याण में निरत यानी समर्पित रहूंगा और चोथी हम लोग बात करें राज्यपाल इश्वर इम सत्य निष्टा की शपत लेता है समझ गया आज साथ मेरी साब से आप समझ गये होंगे कि शपत और अबलिक परतिग्यान क्यों है मैं नास्ति कुई इस्वर को नहीं मानता तो मैं क्या करूंगा परतिग्यान करूंगा शपत नहीं लोगा ध्यान रखें आप लोग ठीक है अब बात करते हैं अनुछेद 160 यह कह रहा ह मैंने आपको मित्रों बहुत अच्छी तरहीं बताया था जब आपको पदावदी मैंने पढ़ाए गई थी कि राजेपाल का 5 साल का कारेकाल पूंड हो गया पूंड होने पर वो तब तक उस पद पर बने रहेंगे तब तक कि उनका उत्रा दिकारी कारेग्रण नहीं कर ले सब तो कोई दिक्कत है नहीं दो दिन च्यार दिन बाद में राजेपाल आएंगे नए वाले हम पद छोड़ देंगे हमें कारेकारी राजेपाल की कोई आउश्रक्ता नहीं पड़ी लेकिन मित्रों कुछ परस्तितिया ऐसी हैं जिन में पांच वर्ष से पहले भी पद्रिक पां फ्यागपत्र किसको देंगे राष्ट पति को देगे या उनका निदन हो गया ऐसी प्रस्तितियुम अचानक पद रिख्त हो गया अब हम लोग क्या करें अचानक से राज्य पाल की नूटिन नहीं कर सकते राज्य पाल पर पद अमेसा भर रहेगा तो राज्य के जो और खिए अचानक पदरिक्त होने पर कारे कारे राज्यपाल आचानक पद रिक्त हो गया भाई लेकिन एक शब्द और लिखा हुआ है सम्विदान में वो क्या लेखा हुआ है अनुपस्तिति तो उस इस्तिति में भी हम कारेकार रज्यपाल हमको मिलेगा और रज्यपाल की अनुपस्तिति सब देखी आप लोग फिर कह रहा हूं यह जितना आसान हम इसको समझते हैं दस्वी बार्यू का पेपर नहीं दे रहे बीए बीए के पेपर नहीं दे रहे एमें नहीं कर रहे आप पॉलिटी से लिख लिख आप एक ऑब्जेक्ट्ट्व फेपर कॉंप्टिशन के एक्जाम इस दी दैखिए दहां दिन्देंगेकी दस दिन देखिए एक लाइन को देखिए करवाइंगे और नहीं को correspond ऊसकता ना लोगों और आपको आपको अपने आपको थोड़ा तो हम एट खिए विश्यवस्तूू आप जिजगते हो गुरुजी इतनी किताबे पड़ी जाती नहीं है क्यों लें हम लोग हमारे पास किताब पहले से भोत पड़ी है आप देखिए मैं कहा रहा हूं इसलिए लेना पड़ेगा आप लोगों आज नहीं तो मेने बाद लेना पड़ेगा रायथान के नोटस आपक कि राज्यपाल के क्रेट्यों कांदिर्वैन संब्स वान तो नोटस Swedish का मुख्य मशिंद करेंगा दम केलियर साथ है नहीं कौन कर रहे है राश्टपतीजी कर रहे है द्यानकरणा कारेकारी जो राज्य Esp отд पर बने रहेंगे पूरे नोट्स पड़े हुए है फिरी में बिल्कुल फिरी में है आप पड़ सकते हो अच्छे लगे तो मंगवा लेना पूरे हैं भाई बिल्कुल डिटेल से हैं नीशुल कहें रायथान के एप में फिरी मेट्रिल में आप लोगों को जाना है नोट लगा है जब कोई अन्य व्यक्ति राज्य पाल की किरेट्ट्यों का निर्भेन कर रहा होता है तो उन्हें वही उपलब दिया वही वत्ते वही विशेसदिकार प्राप्त होंगे जो की राज्य पाल को होते हैं आप देखिए दो महत्तपुन बाते कौन-कौन सी साथियो होत बड़ आकोशन बनेगा कि कारे वहा के राज्य पाल का उपवंद कोन करेगा संसद , राष्टपती , विधानमंडल और कोई डाल देगा आप ध्यान रखें आप लोग कारेवाहा राज्यपाल का उपवंद कोन करेंगे राष्टपती करेंगे और क्रट्यों का निर्भान कौन करेगा कि कोनि आएगा भाई कारेवाहा मूख्या करेंगे कि निर्भेन करेंगे कि कि ध्यान रखें आप लोग कि आगे बड़े अनुछेद 161 की बात करते हैं तो मेरी साब से 160 बहुत अच्छी तरीके से किलियर हो गया कि कारे कारी राज्यपाल की क्या विवस्ता है दो प्रस्तितियों में तो हमें विवस्ता की अवस्ता पड़ि वह ध्यान रखें केवल केवल आकस्मिकर होग के अद रिक्त होने पर नहीं वह आणुपस्तित्हीं हैक तो भी हमें राज्ये के मुख्य नियादिस और तो वे कारे वहाँ राज्येपाल की रूप में काम करेंगे तो उन्हें समस्त वेतन भत्ते विशेशादिकार वो ही मिलेंगे जो राज्येपाल को मिलते हैं मेरी साफ से ओके कोई दिक्कत नहीं आगे बढ़ा जाए देखिए अनुचेद 161 ये कह रहा है कि अनुचेद भैतर 72 जो भारत के राष्ट्वति को मिर्तुडन शमाधान सदा का लगू करन वो प्रावदान करता है ठीक वैसा ही प्रावदान अनुचेद 161 में राज्येपाल के लिए किय वैसा यह नहीं है अंतर है और उसी अंतर को समझना है कुछ मामलों में रश्ट पतीजी पावरफुल है देखिए राज्येपाल को किसी व्यक्ति के दंड को छमा उसका प्री विलंबन विराम परिहार करने की अत्वा दंडा देश के विलंबन परिहार या लगू करण की शक्ती होगी क्या मैंने मृत्यू दंड लिखा है नहीं लिखा न और यही अनुच्य दम भैतर पढ़ते 72 पढ़ते तो मेरे लाड़ लाओ बताओ अम मृत्यू धंड लिखते इनि लिखते राश्ट पती जी को मृत्यू दंड को भी छमा करने का दिकार है र लेकिन नोडस में कैसे पूछेगा कि सर इनका मतलब क्या होता है मैं लिख दिया निलंबन का अर्थ होता है ठाल देना की इस सजा को इस्तिक्त क्या चाला जाता एक बार पर यहार करत होता है त्यागना छोड़ना दोसादी से दूर करना कि ठीक है आप लोगों को दोशमुक्त करार दिया तीसरा है लगुकरण करत दी गई सजा को कम कठोर में बदलना एक तो हमने कहा कि टाल दिया बाई टाल दिया टाल दिया एक हमने कहा कि ठीक है यार आपको दोश मुक्त कर दिया दूर कर दिया आप लोगों को दोश से और लगुकरण मतलब है आपको जो सजा दी गई वो काफी कठोर है और उस सजा को हम लोग क्या कर रहे हैं थोड़ा कम कठोर कर रहे हैं क्या तीनों बातों को समझ गे मेरे लाड लाओ बहमी आदमी बहम करते रहता हूं अना इतने तुम्हारे गरवाले भी नहीं पूछते होंगे तुम लाखों रुपे कोचिंग देखकर वहां भी नहीं पूछते होंगे इतना तो बहुत के कारेपालिका का विस्तार कि संग सुची के विश्य हैं उन पर नई है राज्य कारेपालिका जो कानुन बनाता है वहां तक ही इनको उन्हेविश्यों तक ठ कि नहीं रखें ये उलमभन परियहार की लगू कर मी प्राप्त है, नोट देखिए दो नोट बहुत इस्पेसल लगाए है राजेपाल को मिरत्युदंड को माप करने की शक्ति प्राप्त नहीं है जबकि अनुचेद भैतर 72 में राष्टपती जी मिरत्युदंड को भी माप कर सकते हैं इसका मतलाब माल लोग कोई बहुत बड़ा अपराध है उसे मिरत्युदंड दे दिया लेकिन अपराधी की राष्टपती के शाथ अच्पी पैचान है तो क्या उसे भी माप कर सकता है सर तरण साथ यह जो पद है एक समयदानिक पद है होत गरिमाए पद है भारत की प्रथम नागरिक केलाते हैं ऐसी भात की कलपना मत कीजिए इसार पैचान है रिजदार है तो आप जो मन चाय करके आजाओ आप किसी मडर करके आजाओ मेरे पास माफ कर दूगा सब के धायरे हो तो इस पद के लिए आप सोचने मत ठीक है आगे बात करते हैं राज्यपाल कोर्ट मार्सल से संबंदित तजह का भी समादान नहीं कर सकता तबकि कोर्ट मार्सल से संबंदित जो न्यायले होते हैं उनकी द्वारा जो सजा दी जाती है उसे राष्ट पती है ध्यान रखें आप लोग उन्हें माफ कर सकता है कम कर सकता है दो मामले जिन में राष्ट पती को प्राप्त है लेकिन राज्यपाल को प्राप्त नहीं है नंबर एक एक तो है मिरत्युदंड और दूसरा है जो सैनिक नियाले है कोर्ट मार्शल है वो ध्यान रखें आप लोग वो कोर्ट म 161 में फरक क्या है वो राष्टपती के लिए ये राज्यपाल के लिए दोनों में जो अंतर है राष्टपती जी को विश्यस जो प्राप्त है वो दो मामलों में अधिक प्राप्त है नंबर एक तो मृत्युडंड और एक कोट मार्सल यहनि सेनिक न्याल ले ठीक है आगे हम ल कि आपको मालूम है इस बात का कि ये संस्ता को मैं जो बनेगा और ऐसे परसन ही चलए जयाए desirable के ले जाएंगे और ऐसे परसन ही है जो आप लोगों को टौप करवाएंगे देरह देखिया आप लोग राश्टपती राजयपालों और राजपरमुकों को सरक्षन को सरक्षन राजयपाल अपने पद की सक्तियों के प्रियोक की पालना के लिए किसी भी न्यायले की प्रति उत्रदाई नहीं होगा जो पद पर एक विशेश अधिकार है अनुचे 361 में रटलेना अनुचे 361 पहले कह रहा हूं आप लोगों को दूसरी बात करें राजपाल को पदावदी के दोरान आपरादिक मामलों की सुनवाई से छूट प्रापत है इस रिपोर्ट राजपाल की कारेकाल दोरान किसी न्याले की घरटारिये कारवास के लिए आदेश नहीं निकाले जाएंगे अनुचे 301 चार हमको और देखना है आपके सार को तो कुछ भी कर दो ऊ hand on देखिए राजिपाल को व्यक्तिगत कारेकार्यों के संस्मद में ऑप्रोग चूर puerta सिमित है राजेपाल दुवारा किये गए व्यक्तिगत कारवाई के सम्मंद में फिविल कारवाई शुरू करने से पहले निमिन शर्तों को पूरी करनी होती है आपने ठीक है पदपर रहते हुए पदिये करता विये किया है और उसमें आप लोगों से को अपराद हो गया आप से को चू सम्मंद में अगर हमें सिविल कारवाई शुरू करनी हैं तो यह शर्त हमको अपनानी पड़ेगी जड़ा देखें कौन-कौन सी कि शिविल कारवाई शुरू करने से दो महां पहले राज्यपाल को सूचित किया जाएगा इस प्रकार की सिविल कारवाई हम लोग आपके वि विवरण देना होता है जो पक्षकार है किसने क्या मेरे खिलाब लगाया है तो उसे नाम पता कारवाई की प्रकरती मांगे अन्ट का विवरण देना होता है यह आप लोग घ्यान रगें साथियों तो बहुत अच्छा आप लोगों के यहां सिरी चल रही है ठीक है तो कल हम को हमारा प्रियास ठीक है बिल्कुल आप अपना कमेंट कर में आप कमरती लिए लगे रही चाहारा मेरे से जिटना बन रहा करूंगा और बिल्कुल मैं आप लोगों के परतिबद्ध हूं मैं आपकी स्यवा के लिए बिल्कुल मैंने दिश है है और उसमें लगा हाओ आप सभी को राम राम शुब्रात्रिंग प्यारे विध्यार्तियों को एक बार फिर से नमस्कार आप सभी का स्वागत सत्यों राइठन पर करेंगे आज राज्य विवस्ता में राज्य पाल की सक्तियों के राज्य है आप लोगों को राहिथान का जो इसमें फ्री मैट्रियल में जाके आराम से आप लोग पढ़ी है कोई किसी प्रकार का चार्ज नहीं है और नए जिलोंके मुताबिक राजस्तान के चारो सब्जेक्ट प्लस में आप लोगों का भारत का सम्विदान भारत का आपको भुगोल वहां आपको निशुल्क ए-book के रूप में पढ़ने को मिल रहा है और आप वहां पे यह समझ पाएं कि वाके ही राइथान के नोट्स ऐसे नोट्स हैं यह रखावट कैसी होगी नोट्स कैसे होंगे एप में अवेलेबल हैं यूटूब पर करवा रहा हूं और यह देखिए आप लोगों कि यह ब्रमास्तर नोट्स इनके आत्रिकत आपको कुछ पढ़ने के आओ सकता नहीं है और ब्रमास्तर नाम क्यों रखा गया है मेरे साथियो आप परतक्ष को परमान के आओ सकता नहीं है देखो बाते लंबी-लंबी हम लोग कर लें कोई दिक्कत नहीं है कोई गुना नहीं है लंबी-लंबी बाते करने में लेकिन साथियो बातों पर खरा उतरना यह बहुत बड़ी बात है और मैं यह कह रहा हूं यह देखिए आप यहां पूरी तरीके से मैं यह कहूं कि मनोविज्ञानिक दृष्टि कौन को यहां अपलाई किया गया है किस प्रकार से विध्यार्थी को कम समय में भैतर तैयारी करवाए जाए वो यदि तनाव में आता है तो उसे तनाव मुक्त किस प्रकार से किया जाए इन सब पर काम कर पर रहा है राइठान और यह जो नोड़ सल रहे हैं आप लोगों के आज हम लोग बात करेंगे वह साथियो पेज नंबर 11 पर आ गए अप लोग पढ़ेंगे तो जुड़ जाए आप लोग फटा-फट कि सभी मित्र क्लास को लाइक कर दें आप लोग क्लास को शेर करें ला राजस्तान की राजवियौस्ताय परसास नि ढाचा कि हम लोग बात कर रहे हैं और आज हम उसे में लोग बात कर रहे हैं राज्यापाल की सक्तिया दीक है वह नियुक्त लोग कि अहां गया भाई इसकी पीडियेप आप लोगों को नीशूलक अवेलेवल है वहां प्रिंट लेने को उप्सन नहीं आएगा आपको अब प्रिंट नहीं ले सकते बाकिया आराम से पढ़िया आप लोग एक मिठ हम आगे भूठ चलेगे आप अपने क्लास को शेर करें बच्चों को यह देखिए राजयपाल की शक्तियों के हम लोग बात करेंगे साथियों राजयपाल की यो शक्तिया हैं उनको हम लोगों ने यहां विभिन रूपों बाटा है एक कारेकारी शक्तिया दूसरी हम लोग बात करेंगे विदाही शक्तियों की बात करेंगे तीसरी हम लोग बात करेंगे वि विशेष दाइट यह जो सूव विवेकिया सक्तिया इन्हें हम फिर दो भागों बाटेंगे एक वह है जो मुताबिक सम्हीदान के परदान की गई हैं और एक वह है जो परस्तिति जन्य परस्तितियों के अनुसार ऐसी परस्तितिय पैदा हुई जिनमें राजयपाल को सूव लिए प्रदान की गई और एक जो सब्थ बात करेंगे तो यहां है इस स्थSet के देखो कि राज़ीपाल की शक्ति हमने पहले क Labu से जिस परकार से केंडर मियो उडिय का का मुखिए होता है तम्विदान के मुटबी मुख्या होता है और चारिक रूप से मुख्या होता है जिनके नाम से तमस्त कारिय किये जाते हैं ठीक उसी प्रकार से यहां पे राज्येपल को भी वो ही शक्तिया प्रापत है राश्टपती के शामान लेकिन कुछ मामले हैं और उन मामलों में पास ज्यादा शक्तिया होती है और उसमें नमबर एक कुट नितिक घंग कुट केनल निति की नाम पर किस के होते हैं राष्टपती जी के यह आप लोग ध्यान रखेंगे दूसरा आपात काल कि राज्य में हम लोग राष्टी आपात की घोशना कर रहे हैं यह हम लोग देश में राश्टपती शासन के हम लोग बात कर रहे हैं वो लगाने की जो पावर है वो किस के पास है राश्टपती के पास हाँ राज्ये में राश्टपती शासन वहां का शासन मुताबिक सम्विदान के नहीं चल रहा है तो राज्ये पाल यह मांग करेंगे कि यहां इस राज्ये मे सुपारिस करेंगे राश्चोपती शासन की अउशकत है लेकिन राश्चोपती शासन लगाने का जो काम करते हैं वो कौन करते हैं राश्च्टपती इस मामले में भी राश्च्टपती पाउरफल है हम बात करें सैनिक आपको पता है साती हूँ आप लोगों खान जो senior परधान होता है हम लोग बात करें जो तो वो राश्ट्पति सैनिक सम्मंदित जो सक्तिया है वो राश्ट्पति की पास है राज्येपाल के पास नहीं है कल मैंने आपको यह बताया था कि जो छमादान की सक्तिया है उनमें जो कोट मार्सल से यानि सैनिय न्यायलियों से जो द पता हitä आप लोगों को कि मिर्त्यू दिंड आनुछेद भैत्र और अनुछे एक 준비 है राश्टपती जी को ये अधिकार है कि वह किसी kisheick skilled को भी वह माझार कर सकता च्वमा कम कर त्त नहीं राज्यक्तर भी किन के पास ज्यादा है राश्टपती के पास ज्यादा है कोर्ट मार्सल सैनिक न्याले के मामलों में छमदान करने की जो सकती है वो भी राश्टपती के पास है तो यहां एकदम किलियर कि यह मामले हैं यह मामले हैं और इन मामलों में राज्यपाल की जो सकतिया हैं वहां राश्ट्रपति सक्तियों से कम हैं बाकि सभी मामले हैं लगबग राश्ट्रपति और राज्यपाल को समान शक्तिया प्रामत हैं साथियों अब इन शक्तियों को हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे और सबसे पहले पढ़ें हम राज्य की कारेपालिका शक्तिया की कारेपालिक के रूप में आपको पढ़ाय था मैंने चब अनुछेद 153 पढ़ाय तब आपको इस पर रूप से बताया गया था कि राज्यपाल राज्य की कारेपालिका का परधान होगा समझ गया आप लोग तो उसी संदर ममलोग बात कर रहे हैं अनुछेद 154 यह कह रहा है कि राज्यप क्या बतायात्य आप लेकारीद 154 इस बनस्ति के द। अधिकारियों के द्वारा कराता है आप बड़े तक देखेंगे पाल आसीस की तषिस्यों को नीचे अल ही की विभाक का सची वहां साइन करता है कार्वी विभाक के साइन होते हैं लेकिन साथ यो आप लिखे होंगे आग्या से राज्येपल आग्या से राज्येपल आग्या से राज्येपल राज्येपल यह को पता ही नहीं होगा कहां किसको लगा रहें को डिसकर्स नहीं लेकिन ना राज्ये के जो कारिये होते हैं राज्यसरकार कोई कारिये संचालन होता है वो शिपाल के नाम पर होता है। भुलकुल सभी का घॉनोट सभी का बहु कूल बहुत बढ़ी अख Tucson सब्सक्राइब और है त्रवारा कर सकता है बहुत अच्छा कोशन बनेगा कि राज्य की कारे कारी शक्तियों का निर्वहन करने के लिए नियम और कारिय का बटवारा कोन करता है तत्यों संसाथ हम विधान सभा राज्यपाल मुख्य मंत्री उतर आएगा राज्यपाल यहीं फसे का फिर कह रहा हूं आप लोगों से इसके अत्रीत आपको कुछ पढ़ने के आओ सकता नहीं है बस इस तरी जो कंप्रिट ले लिजी आप लोग राज्यपाल अपने विवेक अनुसार कारे करके मंत्रियों में कार्यों का आउंटन के लिए भी बना सकता है अलाकि यह मैं फिर कह रहा हूं कि कार्यों का जो आउंटन करता है मंत्रियों में जो विवागों का आउंटन करत लेकिन मुताबिक सम्विदान के बहुत तागतवर अनुचाइद है आप लोगों के राज्यपाल के संद्रम में यह कहता है कि राज्यपाल को जानकारी देने आधी के संबंद में मुख्यमंत्री का करतव्य है कि क्या हमारी सरकार क्या कर रही है क्या निर्णे ले रही है इसक रात्यों अनुछित 167 वेरी बैरी इंपर्टन्स में देखें मुक्रमंत्री का यह करता होगा कि वह मंत्री परिश्ण के सभी निर्णियों की सूचना राज्य पाल को यह Rayivity मंत्री का ऐसा कोई परसंद जिस पर मंत्री परिशद कोई विचार नहीं किया तो राज्यपाल के कहने पर मंत्री परिशद उसे विचार करेंगी कोई मंत्री का परसंद है और उस परसंद को बार बार रख रहें लेकिन मंत्री परिशद उसे विचार नहीं कर रही मंत्री पर आप लोग सब आई और फिर हम लोग क्लास और सुरू करेंगे मंत्री का ऐसा कोई परसंद जिस पर मंत्री परसंद को विचार नहीं किया हो तो उसे मंत्री परिशद के समक्ष कोण रखवाता है राज्यपाल ऐसे सवाल मिलेंगे आप लोगों को अनुचे 356 अपने आप में बैरिए इंपोर्टन कोईशन कोई भी राज्य में जो राष्टपति शासन लगाना है वो कब लगेगा तब लगेगा तो वहां का जो सरकार है वो सरकार मुताविक सम्विदान के नहीं चल रही अभी दिल्ली का मामला चल रहा है ठीक है अब आप लोग तो सम्विदानिक होता है थीक है एक आप लोग तो वहां जो राज्येपाल है वह राज्येपाल सिफारिष करेगा राष्टपति को तो उस में राष्टपती शासन लगाया जाएगा तो कि लहां की सरकार मुताभी सम्विदान नी के जाने की दशा में उपवन्द में आपको बताएं जर्ण नोर्स मंगवाली है वह बिल्कुल अपने टेबल पर रखी आपके सामने नोर्स और नोर्स बराबर आपके सामने होंगे फिर आप लोग समझते चलिए जिनों नहीं मंगवा लीजिए इसमें राज्य सरकार को बरकास किया दाता है और वहां के Ace पर राष्टपति अपने अधीन ले लेता यह मतलब 2 तो राष्ट्पति को परतिविदन दे यह इस संबंध में समाधान हो जाए मतलब समझ ले में जाएकी राज्य च्मे शेक्त कर भी छोंगे विफल हो गया संविदानी यह धंधान om संविनानी शासन विफल हो गया है तो राश्टपती राज्य सरकार की शक्तियों को अपने अधीन लेकर वहां राश्टपती शासन की घोशना कर देता है वहां की जो सक्तिया है राज्य सरकार बरखास हो जाएगी वहां की राज्य सरकार की सक्तिया उनको अपने अधीन राश्ट्पति शासन के समय विदान संभा का भंगोना अनिवारी नहीं है ताधर्ण तो इसे निलम बिट भी किया जा सकता है इसका मतलब क्या हुआ हमने कहा किसी राज्जे में सम्विदानी तंतर विफल हो गया राज्जेपाल ने सिपारिस कर दी राष्ट्पति ने वहां राश्ट्पति सासन लगा दिया और वहा के जो राज्जे की सक्तिया उनको अपने अधिन कर लिए फिर हमने कहा है कि सरकार को बर्खास्त कर देंगे सरकार को हमने बरकास्त कर दिया विधान सबा को हमने भंग कर दिया अब जरूर नहीं कि विधान सबा भंग हो कोई अनिवार्य नहीं है कुछ समय के समय उसे निलंबित किया जा सकता है समझ गे और पुने उनको बहल पुने फिर से वह चालू हो जाएगी द्यान रखे राश् कि उसे निलंबद किया जा सकता है क्या होगा राज्य में राश्च्फति शासन लगा दिया और राश्च पतिजन लगा दिया बना कि विदानन्सभा के भंग भी कर दिया अब एक सवाल बनता है किसर हम इने जनुने में चुनोटी दे सकते हैं मैं नहीं दे सकते आप लोग साई है या गलत है कुल अब लगा दिया आप इस बात को लेकर राश्डपत वारा ये उद्गोशना की जाती है उद्गोशना कोन करेगा राष्टपती करेंगे राष्टपती शासन लगाये कब जाएगा राज्येपाल की रिपोर्ट पर राज्येपाल की लिखित रिपोर्ट पर ही लगाया जाएगा गोशना करेंगे समविदानी तंतर की विफल होने पर कोन कर अगर कि यदि राज्य में राजनित्थि काणों से राज्य में राष्टपत शासन लागु किया जाता है तो एंबी विदान सबाको पूनर्जीवित कर सकता है कि कि विदान सबाको पूलर जीवित की बात कर रहे हैं हम लोग त्यान रखें आप लो यह उद्धोषणा माना की कर दी राष्ट पति जिन कह दिया कि इस राज्जे में हम लोग खोषणा करते हैं कि कल से राष्ट पतिशासल लागू होगा क्या यह फाइनल है फाइनल नहीं है इसे संसद से दो महा के अंदर अंदर इसका अनुमोधन करवाना पड़ेगा। संसद के समक्ष रखना पड़ेगा और संसद के संसद दो महा के वीतर वीतर यह अनुमोधित होना जरूरी है। उद्होषना के समगे माल्य हमने ऐसे वक्ट पर हुई लोकसवा और राज्यासवा संसत दोनों के समख्श लखेंगे लेकिन लोकस्वा के एलेक्सन चल रहे हैं लोगसवा यह जहां लाकें आप लोग स्वा का विगठन कर दिया गया है तो आप क्या होगा आप किसके समख्श सक्केंगे और इसलिए तो है रही तो कोई कारेकाल है नहीं वो सब्सक्राइए कि जीवित रेनेवीटयम गया तो कोई बात नहीं राज्य सब्सक्रेंबगा म् शाहिए छील् dress सब्सक्राइद जरूरी है अब इछऩीये गणत्य माना कि लोक सब्ण पुंदर गठन हुआ तो तीस दिन के भीतर भीतर उसे अनुमोदित होना जरूरी है तीन यहां पॉइंट फस गए गजब के पॉइंट है भाई मेरा मन कर रहा है और मन मेरा करता है क्योंकि मैंने दोर देखा है एक्जामनर को बदलता हुआ दोर देखा है मैंने वो टफ आए लेकिन देखा है मैंने यह मान लेजी आप लो मुझे इस बात का मालूम है की सीलेक्षिन कैसे निकाला जाएगा इसमें कोई किंटु-परन्तु नहीं है मौट है किस परकार के सवाल बनेंगे यह मुझे मालूम मैं और विध्यारति को क्या चाहिए वो मुझे मालूम ह है तो वही चीज में आपको दे रहा हूं अब विध्यारतियों को यह समझना पड़ेगा कि हमारा भौश्य कहां सुरुक्षित है लाखों रूपे यहां लोग कोचिंग करतें बरबाद करतें वहां सुरुक्षित है यह राय थान पर यह मुहिम चलाई जा रही है यहां सुरुक्षित पारे हो तो फिर आप हमारे साथ चुड़ी देखिए फिर पॉइंट है कि यह को दुबार्स रिपीट करता हूं कि राज्य में समवेदानी तंतर विफल हुआ लिख्यूत में रिपोर्ट करेंगे राज्जिपाल सिपारिस करेंगे उस राज्य में राष्ट पति उद्गोष्णा करतेंगे उद्गोष्णा के दो महा के भीतर उद्गोष्णा के दो महा के वीतर संसत द्वारा उसका अनुमोदन होना जरूरी उसको दो अनुमोदन हो गया तो आगे बढ़ जाएगा अनुमोदन नहीं तो खारी जोजाए अब यदि हमारे पास राज्य सभा के समख्ष लगई राज्य सभा दो महा के अंदर उसका अनुमोदित जरूरी है अब माना कि लोगसभा के चुनाव हो गए उसका प्रभाव समय नहीं होती है तो इसका प्रभाव समाफ्त हो जाता है कि अनुमोदन हो गया तो आगे बढ़ जाएगा और अनुमोदित नहीं हुआ तो यह समाप्त हो जाएगा संसद द्वारा या उद्गोष्णा एक बार अनुमोदित होने के बाद 6 महा तक जारी रहती है 6-6 महा के अनुमोदन के बाद 3 वर्स तक बढ़ाया जा सकता है इसके लिए निमिन प्रस्तिती होनी चाहिए निमिन प्रस्तिती होनी चाहिए द्यान रखें आप लोग क्या होनी चाहिए अनुछे 352 के तैत राष्टि आपात या अनुछे 324 के तैत चुनाव करवाना संबव नहीं है क्याका हमने समझे इसको फॉत इंपोर्टेंट पॉइंट है कि हम लोग क्या करेंगे 6-6 महा के अंतराले में हम 3 वर्स तक बढ़ा सकते हैं लेकिन बाइक किस आदार बढ़ाएं हम लोग वहीं तो कारण होगा तो उसके लिए दो आदार हो सकते हैं नंबर एक कि एक तो अनुछे 352 के तैत राष्टि आपात समविदानी तंतर विफल होगे और दूसरा अनुछे 324 के तैत चुनाव करवाना संबव नहीं है तो आपने माना कि सम्विदानी तंतर विफल हो गया आपने सरकार को बरखास्त कर दिया विदान सबगा भी गठन कर दिया अब मुझे बताएं क्या दिक्कत है आपको आप चुनाव करवा लिए छे में आके अंतर आपको तीन महां तक है तीन साल तक राष्टपति तक लग नहीं है लेकिन आप आगे बढ़ाएंगे तो आपको एक प्रस्तिति पोर विचार करना पड़ेगा और वह प्रस्तिति यह अनुचे 324 की 324 के तैट चुनाव करवाया जाना उस राज्य में भी संभव नहीं है इसलिए हमें राष्टपति शासन बढ़ाना पढ़ रहा है आगे देखते हैं यह उद्गोष्णा जदी एक वरस से अधिक चलती है तो निर्वाचन आयोक को यह प्रमानित करना होगा कि चुनाव करवाने में कठिनाई हो रही है इसलिए राज्य में राष्टपति शासन जारी रखना आउशक है अनुचे 324 चुनाव करवान संभव को नहीं है लेकिन इस बात का सर्टिफिकेट कौन देगा वो देगा आप द्यान रखें आप लोग निर्वाचन आयोक क्या घजब की पॉलिटरी पढ़ रहे साथ यह हम लोग इस उद्गोष्णा के समय राष्टपती उच्ञाइलने में नियत किसी सक्तियों को अपने राष्टपती शासन का कोई परभाव नहीं पड़ेगा वेरी वेरी इंपोर्टन कोईशन साथी हो अनुछे 357 यह कह रहा है विदाई शक्तियों का प्रियोग अभी तक हमने क्या पड़ा कारिपाली का सक्तिया पड़ी और आब लोग बात कर रहे हैं हम लोग किसके विदा जिर्द देखिए राज्य की विदाई शक्तिया राष्टपती शासन के समय संसद के पास सरी जाती है कि राज्य के जो आप लोगों के कानून बनेंगे वह कानून राष्ट पतिनी बनाएंगे वो कानून संस्द बनाएगी और यह कौन से अनुछेद के त्यात अनूछे 357 पूछेगा आप लोगों से राश्यपती शासन के समय राज्य की विधाइट शक्ति यों का ठीक है राश्ट प्रश्यपती सासनमे राज्य की विधान मंडल की शक्तिय समाप्त नहीं होती केवल उसका निलम्बन किया जाता है समाप्त नहीं की माना की विधान सभा का हमने पुंदर गठन कर दिया हमने विधान सभा को बंग नहीं किया तो यहां समाप्त नहीं की उनको कुछ समय के लिए हमने संसद के पास ले देखे तुमारी व्यवस्ता ठीक नहीं चल रही राज्जे में राष्टपति शासन है इसलिए अम इन विश्व पर हम कानून हम बनाएंगे तो द्यान रखना आप लोग कि इनको समाप्त नहीं कि जा सकती भया भैसक लिए समाप्त कर दी इनका निलंब एक बार जरूर शेट करें आप लोग विल्लकूल आप कि लसको जरूर शेर करें आप लोग अपने मित्रों के पास मुझे भरोस्य निकाड़े आप लोगों को यह कहेगा ठीक है आपके टीचर की शान सकल अच्छी नहीं है ना अच्छा बोलता है लेकिन बोड़ पर कुछ चीजे चलती है वह स्मार्ट चलती है इसमें कोई किन्तु परणतु नहीं है देखिए अनुछेद 163 और 164 आगे हम लोग पढ़ेंगे मित्रों अनुछेद 163 और 164 में अंतर है एकके राज्येपाल कयों सलाय में सायता के लिए एक मंतरी परिशद होगी जिसका मुखिया राज्येपाल होगा यह अनुछेद 163 कहता है यानि मंतरी परिशत सही मुखे मंतरी परिशत की भात करता है अगला स्टेप अनुच्छत 164 यह पद्गी बात नहीं कर रहा है कि इन मंत्रियों की नुप्टी कैसे होगी मंत्री परिश्द के सदश्य है सदश्य है मंत्री परिश्द के पूरा मंत्री परिश्द इसमें मुख्य मंत्री ब्या गया केबिनेट मंत्री ब्यागे राज्य मंत्री ब्यागे सब आगे वह मंत्री परिश्द में है तो उनकी न्युक्ति कैसे करेंगे आप देखो बहुत अ मन्तरी की सलापर करेगा यह समWIDAN में है लेकिन भाई वास्तु कोई सलापर ने लेता मैंने क्या कहा था वास्तुख सक्तियों का जो प्रियोग करते हैं वह मुख्यमंतरी करते नाम मात्र की उपचारिक सक्तिय समविनर सक्तिय वो राजएपाल के पार आपने कभी सुना क्या कि राजएपाल मूदय ने यह मंतरी बना दिया आपने तब मंत्री वही बनेंगे वो लिष्ट देंगे लेकिन राज्यपाल के माध्यम से हमें दयान यहां मुख्य मंत्री की शल्लापर करेगा अब बात करते मंत्रियों का जो पद है वो राज्यपाल के पर्साद अस्थ भांग करेंगे मंत्री अपना पद राज्यपाल के पर Your परियंत का मतलब क्या है मुख्य मंत्री के शीपारिष्ण मंत्रियों का व्यक्तिगत उत्तरदाईतु किसके पास मैंने कहा कि हम मंत्री प्रतेक मंत्री किसके प्रती प्रसाद प्रियंत किसके प्रती है वो राज्येपाल तो मंत्री का व्यक्तिगत यो उत्तरदाईतु होता ह सामुत्रदाइट्व की बात होती है तो विधान सबा के प्रति होता है क्या मेरी बात समझ गए मंत्रियों uncles व्यक्तिगत उत्तरदाईतु मंत्रियों का जो व्यक्तिगत उत्तरदाईतु है वो राज्य सभा पाल के प्रति होता है और सामुएक उत्तरदाईतु होता है वो विधान सभा के प्रति होता है क्या मेरी भात को समझ गया आप लोग अब पता क्या पूचेगा आप लोगों से मंत्रों का व्यक्ति गत उत्तर दर्शिट्र किस के परती होता है आपको उप्षिन मिलेगा राज्यपाल मुख्य मंत्री विधान मंंडल विधान सवा विध्यार सिट्री करे до각व मंत्री तो बनंत्री मुख्य मुख्यमंत्री किरपास भी तो वहां आप ध्यान करना आप लोग राज्यपाल नहीं करेंगे तब उत्तर राज्यपाल लाएगा सामुईक उत्तर दायुतिक बात करेंगे विदान सबा के पड़ती होता है और क्या करते हैं मुख्यमंत्री सहीत पूरी मंत्री परिशद को जो ध्यान रखना पद के साथ साथ उन्हें एक गोपनेता की शपत भी लेनी पड़ेगी आगे बताऊंगा आपको कि गोपनेता की शपत क्या है और ध्यान रखें आप लोग पद की शपत क्या है आगे बात करते हैं ए विश्वास के संबंद में राज्यपाल को यदि ये और ऐसी मांग उठ रही है तो ध्यान रखें आप लोग एविश्वास प्रस्ताव के सम्मंद में ध्यान रखने आप लोग तो वहां बहुमत सिद्ध करने के लिए मुख्य मंतरी सो कह सकता है ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे आगे बात करते हैं राज्यपाल निमिन मामल कर रहे हैं वह भी राज्यपाल कर रहे हैं जड़ा देखिए तवाल है हमारा राज्यपाल निमिन मामलों में मंतरी परिशद को बर्कास्ट कर सकता है कर सकता है किसकी कर सकता देखिए यदि मुख्य मंतरी आदिवेशन बुलाने से मना करता है हमने का आदिवेशन बुलाई मुख्य मंत्री जिनका हम नहीं करेंगे तो मतलग आप सम्विदान के मुत्ता भी नहीं चल रहे हैं हम आपको क्या करता है परकास्ट करता है यदि नैलने में यह सिद्ध कर दिया कि मंत्री परिशद सम्विदान के वरुद कारिये कर रही है तो राज्यपाल मंत्री परिशद को बरखास्त कर सकता है विदान सभा नहीं मंतर को नस्थ पारित हो जाता है कि फिर भी मूख्य राज्येपाल मंत्री परिश्द को बर्कास्त कर सकता है मैं मंत्री मंडल शब्द इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं मंत्री परिश्द कर रहा हूं आगे बताओं मंत्री मंडल मंत्री परिश्द मंतर है बाई आगे बात करते हैं कि अचानक मुख्य मंत्री की मिरत्य हो जाती है उनका निदन हो जाता है और उसका उत्तर अधिकारी नहीं होता है तो राज्यपाल अपने विवेक से मुख्य मंत्री की न्युक्ति करता है ठीक है माना कि मुख्य मंत्री जे उनका निदन हो गया और उसके उत्तर अधिकारी का पिसाड नहीं हो पा रहा है तो ऐसी इस्तिति में राज्यपाल अपने विवेक से मुख्य मंत्री न्यूक्ति करता है और फिर कहता है कि आप अपना वहुमत साविद कर दीजिए एक बार बना देंगो इसको और बनाने के बाद कहा देंगे आप अपना वहुमत क्या किया आगे देखें रजीपल के दुआरा कुछ न्यूक्तिय की जाती है मैं आप लोगों को एक साथ दे रहा हूं कोई कमी नहीं छोड़ी भाई कोई कमी नहीं छोड़ी अब कमी रहेगी तो हमारे करमों की रहेगी विश्यवस्तू को इतना आसान बनाने की प्रियास मैंने किया आप लोगों के दुआहों से और प्रमात्मा के आशिरवास्य मासर रस्वतिक महरवानी से कि विध्यारती के लिए यह सब पूछे बस यह इसमें जिन्दा रहना है तुम लोगों को इसके अत्रिक्त कुछ है यह नहीं पढ़ने नहीं तुम लोगों को राज्यपाल दुआ कि यह श् cualquier दुवरा क्ंकोन से की जाती है महाधी बक्ता जो कानुनी सलाकार होता है ने राज्य लोका उएकिक कि अलगलंगर कों पढ़ने कियां कि न्यूकति करता है यह कौन कों से पदबस पर नृप्र करता है नो चीनि पिए अनृत के नृत करता है प्रशियों कि नृप राज्ये मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सद्धिश्यों की न्युक्ति वे करते हैं। राज्ये सूचना आयोग के अध्यक्ष एवं सद्धिश्यों की न्युक्ति वे करते हैं। समझें आगे देखिए कि कुल पतियों की न्युक्ति करता है कुल पतियों कारिकाल तीन वर्स की अउदी होती है यह सत्र वर्स का आयू होती है जो भी पहले हो ति जियान रखें आप लोग वह राज्य पाल करते हैं इसलिए आपको मालूम होगा कि रैजईपाल उनने कुल अधरफथी कहते हैं यह ध्यान रेके आप लोग लिखो कुल अधिपथी नफया, क्युक्ति कर रहा है, है कुल पतियों की कर रहा है दोनों सब्दों को समधने जिए आप लोग कि कुल आदीपति राज्यकाल तीन वर्स की कारिया हो दिन या सत्तर वर्स की आयुग जो भी पहले वो होगी तो सब बाते बाते आपको ध्यान रखने पड़ेंगे आगे हम लोग बात करते हैं राजीपाल निमन आयोग इनि कौन-कौन कौन से आयोग है कौन-कौन से बोर्ड है कौन-कौन सी समेतिया है उनका हदक्ष होता है या सरक्ष होता है कोई सवाल भार नहीं जाएगा इस किलास को आप दो-तीन बार देख लेना दो-तीन बार लगा लेना रायथान के नोट्स अपने पास रखना यह मात्र आप लोगों को नोट्स समय चाहिए तो आप लोगों रिप्लाइए मिलेगा आप लोगों करना है और आप लोगों नोट्स मंगवा लेने हैं ठीक है और दो-तिन बार इस क्लास को लगा जाना पहले वैसे लगा दीजिए फिर इस बिट बनाके लगाते रहें आप लोग अधिक्ष की बात क अधिक्ष नहीं है लेकिन उनके सरक्षक होते हैं किसके राजस्तान स्काउट गाइड के अधिक्ष सरक्षक नहीं वो कुलादीपती होते हैं मैंने क्या कहा भी आप लोगों से कुल पतियों के न्युक्ति करते हैं और होते क्या हैं कुलादीपती द्यान रखें आप लो कुलादीपती राजस्तान के सभी राजकिये विशुवी द्यालों के होते हैं और कुल पतियों के न्युक्ति करते हैं और कुलपतियों का कारीकाल मैंने बताया तीन वर्स की कारीय अ उदि या जट्तर वर्स की आयू जो भी पहले होगा दोनों में के जो भी पहले होगा वह ध्यान रखेंगे आप लो बिलकुल मिना जी वेरी गोड इविनिंग बहुत बढ़ीा है बिलकुल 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 राम राम बिलकुल देखिया आप लोग राज्जे के विछुविध्या लोग के कुलादी पती उचनेले लिख का मुखे नादिस होता है भूत अच्छा पूछा है हमने रट लिया किसा राज्य के विशुवी ध्यायलों के ौल दीहsels होते हैं और विशुवी ध्यायलों के कुल कट्रो की करते हैं और कुल पत्यों का जो कारे काल होता है वह तीन वर्ष के कारिया होदी या सत्र वर्ष की आईू जो भी पहले होगा साव क्या रोला-डाला है रैज्ये के विधी विश्यू ध्यालों के कुला अदेपती होते हैं रैज्येपाल मुख्यमंत्री और दियारती यहां मात खा कानून बनाता है कानून बनाता है विवस्ता पिका और विवस्ता पिका को हम शेमती होती है रैज्यपाल की होती है इसलिए ध्यानकणा राज्य विदान मंदल का उलेक अनुच्छेद 168 में हम लोग पड़ेंगे तो ध्यानकणा उसमें राज्यपाल होता है विधान सभा होती है विधान परिशदांद आपके इंसर हमारी राजिस्तान में तो यह नहीं विधान सभा और विधान सभा मांग करेगी तो विधान परिशद का घठन करने का काम संसद का है मागे पड़ेंगे तो राज्य के विधान मंडल का सत्र आहुत सत्र वाशन और विघठन करने का काम करते हैं वो कौन करेंगे राज्यपाल यहां एक सब्द अमारे पास विधा मंदल मैंने विधान सभा नहीं लिखा मैंने विधान परिशन नहीं लिखी विधान मंदल लिखा न जिस प्रकार से संसद है लोग सभा राज्य सभा राष्टपती उसी प्रकार से हम लोगों ने कहां काम ले रहे हैं हम लोग यहां पर केंद्री व्यवस्ता यहां लोग काम विधान मंडल है वो विधान मंडल का अंग नहीं है राज्यपाल लेकिन फिर वी वो अलग नहीं है विध्यान रखना आप लोग तो द्यान रखें आप लोग कि राज्य विधान मंडल विधान मंडल का मतलब विधान सबा भी है विधान परिशद भी है लेकिन हमारे विधा मंदल बोले मैं विदान सभा नहीं बोला है तो सत्र आहुत करना कि हमें बुलाया गया आमंतित किया सत्र बुलाने का जो पावर है वो रज्यपाल के पास है सत्रा वशन करना सत्र को खतम करना यह किसके पास है राजयपाल के पास और राजयपाल विधान सबा को भंग भी करेगा यानि विगठन करेगा मेरी साफ से एक दम के लिए कि सत्र आहुत करते हैं सत्रा वशन करते हैं और उसका क्या कर देता है विगठन कर देता है यानि उन् लंबी चलने लंबी आउदी तक उसकी बात करें तो ध्यान रखेंगे आप लोग शत्र बुलाना सत्रावसन करना और विगठरन करना ध्यान रखेंगे आप लोग ठीक है आगे बात करते हैं लोग जी देखिए राज्यपाल बहुत वहां आप लोगों को स्रोट में समझाया डाइगराम के बाद्यम से और अब उसके नीचे आप लोगों को पूरी तरीके से डेटिलिम समझाया गया है ज़र रेखिए राज्यपाल विदान मंदल या किसी एक सदन का अधिवेशन बुला सकता है वो विद विदान मंदल की दो बैठके अनिवारी है ताल में दो बैठक होनी चाहिए लेकिन भाई वो दो बैठक है वो कब-कब होनी चाहिए दो बैठक होनी चाहिए साफ बात है कि आप एक सालम दो बैठक बुलाईए लेकिन दो बैठकों की मद्य के तारीक के मद्य पहली बैठक और आप दूसरी बैठक उनके मद्य की जो अवदी है मद्य के जो समय है वो छे महा से अधिका नहीं होना चाहिए केलियर समझ गया आप लो राज्यपाल केहरा हूं आप लोगों को बैठक एक अलग चीग है बैठक चल रही है उसको इस्तगित कर रहा है अब लोग वो पावर विदान सबा के विदान सबा अध्दक्ष के पास है ज़रा देखिए विदान सबा की किसी बैठक को इस्तगित करने की शक्ति विदान सबा अध्दक् कि राम नाद camping बिलकोल बैठक जो बुला रहे हैं वो वदान सब्दक्ष बुला रहे हैं सत्र बुला रहे हैं ई रजे पल बेठक को इस्तिक्षित कर रहा है को रही है और एक ते इंटे के लिए बरह आध को साको हटोड़ी जाएंगे हमने आप क्षा क्षेर है किये, आज की कारौब को स्थिकित कि है, दो गंडे के लिए बैठक। चल रही थी. काम विधान सबंद्न का है, कि फार नहीं कि सत्र बुलाने को और सत्र को एस्थिकित करने का वो काम किस के पास है, रहे जेपाल के यह इक एक अंक के लिए लड़ना पड़ेगा एक एक अंक के लिए है यहां से कोशन कम आते हैं कि यहां से ज्यादा आते हैं हमें एक परसंद यदी आ रहा है वहां से उस से उस विश्य पर हम पकड़ बनाएं तो यह आज के दोर में हम लोग अपने सीट निकाल पाएंगे ध्यान करना लाश्ट में तुम एक अदा नंबर के फेर में फस्ते बता लूंँ आप लोगों को कि एक अदा नंबर के फेर में फस्ते बता है अनुछेद हमारा एक सो पिचेत था यह देखिए है क्या क्या रहा है कि सदन या सदनों में अभिभाशन का और उनको संदेश भेजने का राज्यपाल का अधिकार मैं यहां नीचे अंडरलेंड कर रहा हूं यहां पे हमारा केवल अभिभाशन है और अनुछेद एक सो चेंटर में विशेश अभिभाशन है कि यहां पे संदेश बेजना और जुड़ रहा है नीचे नहीं जुड़ रहा है आप जरह देखिए क्या का है कि सदन या सदनों में अभिभाशन अभिभाशन और नीचे क्या है विशेश संसद के सदस्यों आपके विधान मंडल के सदन के सदस्यों को तेरा देखिए राजिपाल सदन में जाकर संदेश दे सकता है या बेज़गे संदेश विचार करने के क्या सकता है या किसी लंबित विदेख के संधेश करता है मन चाये संदेश देदो आप पर कोई रोकटोक नहीं है विशेस अभी भाशन में रोकटोक है अभी भाशन विदान सवा चुनाओं के बाद पर्थम सत्र के आरारम वे दिए जाता है वहां ऐसा कुछ नहीं है कि आप कब दिजिए पर्फम सत्र में दिजिए दूसरे में दिजिए शुरुबाद सभी अभी भाशन है कि वीशस अभी भाशन है अब मञत अब विधान सब्वा चुनाओं के बाद पर्फम सकते हो जब परतेग वर्ष के पर्थम सत्रक्रारम में दे जा सकता है उसके आवहन के कान बता जाते हैं कि क्यों बुलाया गया है कि विशेष अभीभाशन राज्य के मुख्य सचीय। दौरा तैयार किया जाता है तरकार बनी पहली बैठक हो रही है कि राज़ेपाल विशयस अभीभाषन देंगे। परतेख साल का जो सत्र प्रारम होगा पहला विश्यस अभी भाशन देंगे और भाशन कोई बंदर नहीं लगाए हमने कब देना है यही फरक है भाशन यानि अभी भाशन और विश्यस अभी भाशन में सवाल पूछाता है कि राज्येपाल विधान मंदल के सदेश्यों को संदेश विजने का अधिकार रखता है अनुचिर 145 में राज्येपाल का विश्यस अभी भाशन होता है अनुचिर 146 में अब बात कर रहे हैं साथी हम लोग राज्येपाल की विदय को पर अनुमति राज्येपाल है वो विदय को पर अनुमति देते हैं वो इनके संबन में क श्राज़ विधान सबाया विदान मंदल दुआरा पारित विदेक राजर पाल के पास जाता है तो निमिन चार इस्तितिया उत्पन होती है निट्व थैंजिक क कोई विदेक हैज व कानुन तब बनेगा व्हू अधिनेम तब बनेगा वे तब उसपर तो इसे हम लोग नाम देंगे राज्य पाल की विद्य को पर अनुमति यह अनुछेद दोसों यह लंबा चलेगा इस पर हम लोग अलग से ही बात करेंगे कल नेक्ष्ट प्लास के लिए करेंगे आप लोग आठ थोड़ा पंदर मिनिट क्लास देरी से तुरू हुई तो दस बजगे हैं आप लोगों के कल समदो कल हो सकता है कोई प्रोग्राम है तो मैं कोशिज करूंगा आप लोगों की कि सवा आठ से सवा नोव बजे क्लास लिने पैसे डाल दे जाएगा आप ल सभी को निमंत्रण है आ सकते हैं आप लोग ठीक है तो कल की क्लास में हम लोग रखेंगे सवा आठ वुजे क्लास लूँगा लग जाएगे आप लोग चेर्क कर लेना आप सभी को फैंक्यू आप सभी को सुभरात्रि सभी विध्यारतियों को राम राम बिल्कुल आप सभी का स्वागत एक बार फिर से सभी साथियों कर आए सब्सक्राइब राजर्षतान के ब्रव्वास्ता में यह क्लास नंबर आप लोगों के छोगी इतना भैत्रियन आपको रिविजन देखने को नहीं मिलेगा और सबसे बड़ी बात आप लोगों को टूदी पॉइंट हम लोग बात करेंगे यह स्रीज वो स्रीज है जिसके अत्रीक्त आप लोगों को मैटर के दृष्टी कौन से कुछ पढ़ने के हो सकता नहीं है कंप्लेट मैटर को यह नोट्स कवर करेंगे कोसिस यह होगी आप लोगों के हातों हुथ याद भी हम लोग करवाए और आपको जो फैक्ट आप लोग किताबों में ढूंडते हो सरी यह कहां वह कहां है मेरा पूरा प्रियास किया गया कि जितने भी किताबे हैं मैं जितना भी मैटर है उस सम मैटर को इन नोट्सों में बिल्कुल एक उसी साफ से सोल्ट करते हुए शम्मिलित किया गया है ताकि विद्धार्ति आराम से अपना उचित समय में बड़ी अध्यन कर सकता है यह देखिए इस प्रकार से आप लोग नोट्स मंगवार हो यह आपकी बार हम ल इस पारल बाइंडिंग भी आगे आपका ढाक चारज भी इसका मतब्स पैसा जादा नहीं है और क्वालिटी आपकी यह दीख रहा है आप लोगों को बहुत चांदर क्वालिटी में भीजेंगे इसके अलाब मैटर कैसा होगा दूबीदर है तिये सब बहुत सी सेकड़ों क को अधी बुक के रुप में उपलब्द है आराम से आप लोग एक दिन दो दिन देखिए एक एक टोपिक को देखिए एक लाइन को देखिए और आपकी उम्मीदों पर यदि सो परतिसत कहड़ा उत्रें तो बिलकुल आप राइथान के नोट्स पढ़े बिलकुल और उन न बस रहिए चिंता करने के आउसकता है नहीं आप लोगों को ठीक है रखड़ा हुआ हूँ बस इस स्रीज को आप लोग थोड़ा ठंक से समझ तो यह आगे बढ़ जाए बस देखिए हम लोग जो बात करेंगे कि वन मिनिट यह आप नोट्स देख पा रहे हो मैं वीडिया लगा लेता हूं कम्प्लेक्ट राज्येपाल की हम लोग शक्तियों की बात कर रहे थे आरे पाले का शक्ति हमने देखी फिर हमने विदाही शक्तिया देखी अब हम लोग बात करेंगे विदेग के संब्द में कि जो विदेख होता है उसे विदेख के संब्द में राज्येपाल को क्या-क्या अधिकार है जो कानून बनता है वो कानून किस प्रकार से बनता है और विदेख पर जो अपनी अनुमती देता है राज्येपाल वो के अनुमती दे सकते हैं अनुमती नहीं दे सकते हैं कितने द रखे जाते हैं उन पर राज्येपाल की श्यूकरति के बाद में वो कानुन बनते हैं और राज्येपाल के पास क्या-क्या अधिकार उनकी बात करें राम-राम सभी को अमित कुमार ची बिल्कुर सभी को राम-राम देखिए अनुछे दोसों कह रहा है विदेकों पर अनुमति यह विदेक है रखे जा रहे हैं विदेक है और तब यह पारित हो जाएंगे राज्येपाल की सहमति मिल जाएगी तो फिर यह क्या बनेंगे अधिनियम बनेंगे द्यान अप लोग के लिए राज्ये विदाहन सभा या कर सकता है वह हमें देखने हैं ठीक है बात कर रहे हैं राज्ये विदान मेंडल द्वारा पारित विदेक राज्येपाल की सुकर्ति के बाद ही कानुन बनता है कोई भी जो विदेक होता है कानुन बनेगा वह राज्येपाल की सुकर्ति के बाद ही बनेगा ध्यान रखें आ बात करें तुधयान रखें आप लोग वहां अरश्ट पटी होंगे मिविल्कुल रेगुलर चल रही है घंविदेग राइजय पाल की पूर अनुमति से पेश किया जाता है ध्यान रखना बात करें एक धन विदेग की बात करें संसेद्ट विदेग वो तो आये गए यह आप वो तो संसत्व में रहेगा थिक है तो आम बास कर रहे हैं आप लोगों कि कि जो धन विदेग दन विदेग राजयपाल की पूरों सुकर्टी के साथ ही वह क्या किया जाता है धन के जाता है यह लिसे अपनी शूकर्थी डेगा देगा और दो राजिपाल पर अस्ताक्शर कर सकता कोई भी आया तो वह अस्ताक्षर कर सकते राजड़ेपाल अपनी सिपारिश या संदेश के साथ उसे पुने बेश सकते हैं लेकिर पुनर्विचार के बाद आने पर राज्येपाल उस पर अपनी शूकरती देगा कि विदेग आया विदेग पर अस्ताक्षर कर दिया दोस्रे कौन सी transplant का गाल gonna विदेग और विदेग को क्या कर दिया पूने वेज़ डिया विदान मंढल के पास पावर है लेकिन अगर विदान मंडल ने उसे वापिस या तो वैसा वैसा पारित कर दिया या उसमें कोई संसोधन सहित पारित कर दिया उसे वापिस भेजे तो वहां राज्यपाल अपनी सहमयोति देने के लिए बाद्य है के लिए ठीक है अपनी सिपर संदेश के साथ उसे पुने भेजा विदान मंडल में अब पुनर विचार के बाद आने पर राज्येपाल उस पर अपनी क्या देगा श्यू करती देगा तीसरी बात हम लोग बात कर रहे हैं कि राज्येपाल किसी विदेग को राष्टपती की अनुमति के लिए रख सकता है वो निमिन विदेग हो सकता है सहमति देदी कोई रिक्कत नहीं है वाफिस लोटा दिया कोई रिक्कत नहीं है उन्दर विचार के लिए वाद वापिस आ गया सहमति देनी पड़ेगी और तीस कौन से विदेग हैं वह मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को और ऐसे सवाल बनते हैं कि निमिन में से वह विदेग बताइए जिन पर राष्टपती है वह अपने राजयपाल है वह राष्टपती जी के पास भेजेंगे कि नमर कूई विदेग जो उच्ण नयले की कि सक्तियों का अलपी करण करता हो ऐसा कोई विदेग को जो उच्ण नयल्यककी सक्तिय samhं उन्हें में कमी कर रहा हो एसे मिदेग को अनीवारी रूप से व्यिदैक संविदान के उपधिव परवाइब कर तो आसे वीदैक को भी राष्टियों परसंद सामीलो या विए देश के हिरू दो तो ऐसे वीदिएख को भी भेजेंगे और ौर वव आप clarification Day को भी आर्ख्षित कर सकते हैं नंबर एक ऐसा विदेख जो उच्व नेले की सक्तियों में कमी कर रहा है ठीक है तूसरा ऐसा विदेख जो सम्विदान के उपवंद्व के खिलाब हो तीसरा ऐसा विदेख जो राष्टिय मेहत्तों का परशन शामिल हो और देस के की विरूद्ध हो ऐसे विदेग को बेदेग आप हम लेत चोथा पॉइंट के दिया कुछ विदेग ऐसे यहां नहीं आए लेकिन वह अपने विवेक अनुसार क्या कामन विवेक अनुसार भी खुछ विदेगों को राष्टपती जी के लिए आरक्षित कर सकता है अब बात करते हैं नोट लगा कि राष्टपती के लिए विचार के लिए आरक्षित किये जाने पर उस विदेग के संबन्द में राष्टपती भूमी का लगवक बेचर के लिए भी बेच सकता है राष्ट पती पास गया राष्ट पतीन कहा कि कोई बात नहीं है आप ऐसे कीजिए कि यह जो विदेक के उस विदेक को विदान सभा के पास पुनर विचार के लिए बेच दीजिए ऐसा भी हो सकता है यदि विदान मंडल दुआरा 6 महिने की बीटर विदेक पर पुनर विचार करके संसोदन सहीत या विना संसोदन तो राष्ट पती कोपुने बेजा जाता है तो ध्यान में रहे पुनर विचार के बाद वापिस बेजा तो हम लोग कहेंगे कि राजिपाल ने वह अपनी सहमेत देने के लिए वाद दे हैं क्या हुआ कोई विदेक आया और उस विदेक को राष्ट पती जी के लिए आरक्षित कर लिए राष्ट पती जी ने कहा कि ऐसा है आप इसे राज बिदकर्ती देने के लिए आधे नहीं है लिए वेरी बात को समझे आप लोगे बिल्कोल नमस्ते वही नमस्त क्या मेरी बात को समझगे अमन्ल टीना अप लोग राष्ट पति जी ने पुनर विचार लिए बिजवाया आए किसको विधान मंडल को संसत को नहीं संसत को नहीं ध्यान रखना आपटलो वेरी इंपोर्टें्ट hè और विरहान मंदल ने वापिस भेज दिया जो विदेख को आर्क्षित किया था राश्टपती जी के लिए तो राश्टपती जी वहाँ अपनी सूखर देने के लिए बात देने हैं आगर देखिए क्यों ऐसा क्यों देखिए ऐसा क्यों ध्यान सुनना आप लो अनुछे 200 और अनुछे 201 में फर्क समझे आप लो अनुछे 200 है वो राज्ये पाल है वो अपनी विदेएक ओपर सहमति सम्मनित प्रावदान है अनुछे 201 ये कहता है कि जो विदेएक है वो विदेएक राज्ये पाल ने राष्ट पती जी के लिए आरक्षित कर लिये थे उन्हें क्या प्रावदान है अभी मैंने क्या कहा था कि राज्ये विधान मंदल ने पुनर विचार लिए वापिस भेजा तो राष्ट सुवकर्थ देने के लिए क्योंकि अनुचे 201 में इस परकार की कोई सीमा घैनकना क्योंसा विदेएक जो राष्ट पती समक्स प्रस्थूत किया जाएगा से संब्दित प्रावदान किया गया है इस अनुछेद में शुवकर्ति की अनिवारिता अनिवारिता भी नहीं लिखी ठीक ध्यान रखें आप लोग शुवकर्ति की अनिवारिता या कोई समय सीमा नहीं बताई गई अर्थात विदेख राष्टपति जी के पास अनंत काल तक पड़ा रह स सकता है जे भी वीटो शक्ति है बिना कोई निर्ने के विदेख को राष्टपति अपने पास रखते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं जे भी वीटो शक्ति का मतलब समझें आप लोग जे भी वीटो शक्ति बिना कोई निर्ने के विदेख को अपने पास रखना जे भी वी वीटो शक्तियों के हम लोग बात करते हैं कौन कौन सी वीटो शक्तिया तो पहले तो हम लोगों ने वीटो का मतलब समझ लिया कि ऐसे विदेख जिने राश्टपती जी ने राश्टपती जीने राश्टपती ने बिना कोई निर्णे के अपने पास रख लिया हो उसे हम नहीं पढ़ना कुछ भी नहीं पढ़ना इस रिज को पढ़ लिजी एक बार और एक बार आप लोग सब परिक्षा देना जाए तो उससे पहले एक बार इस प्रिड में इस रिज को देख जाना और नोट्स राय थानके जरूर मंगवाल लेना है हमने गोशना कर दी कि यह स्यू ओकरति रोकने कि गोशना संभी करण पाल इससे केंगे अत्यांतिक वीटों शक्ति और ऐसा किया बाथ करते हैं या निलंबन कारीSTA में शक्ति कि किसे विदेव को अपनी शिपारशों के साथ विदान सभा को पुनर विचार के लिए भेजना और विदान मंडल द्वारा उस विदेव को संसोधन के साथ या बिना किसी संसोधन के पारित करके पुने राज्यपाल के भेज जाता है तो उसे सुकर्टि देने पड़ते मंडल ने पुनर विचार किया या नहीं किया तो हमने क्या किया समय तो लगा हमें सब्सक्राइबर के पास ब्हुत वापिस राज्यपाल के पास आएगा तो यहां राज्यपाल दुबारा नहीं लोटा सकता ना अपने पास रख सकता उसे क्या करेंगे अपनी सेमति देना ही पड़ेगी समझे तो एक हमारे अत्यांतिक वीटों शक्ति जहां हमने उसे एक बार रोक दिया और यहां हम लोग बात कर रहे हैं इसे निलंबनकारी अनुचे 213 सात्यों एक शब्द हमारे पास आता है अध्यादेश और एक शब्द आता है विश्रांतिकाल दो शब्द यहां लेखे हुए हैं माना कि कई बार हमें अचानक से किसी कानून के आउसकता पड़ी कानून बनाने का काम व्यवस्ताफिका का है अंसद का है केंदर मे आज़्य मेराज्य सुच्छी के वीश्यों पर राज्य विधान मंदल का है तो हमें कोई अचानक ऐसे कानून के आउसकता पड़ी जो अचानक परस्तित्यों का को बनाना अब विधान मंदल की बैठक आएगी विधान सभा की बैठक आएगी उसमें हमें वक्त लगेगा ऐ ऐसे में अनुच्छेद एक सो तेवीस ये संसद की विस्तरांतिकाल में राष्टपति को अध्यादेश जारी करदे का अधिकार देता है इसके बात करें अनुच्छेद दोसो तेरा दोसो तेरा दो को यहां ली आएंगे एक बीच में डाल देंगे 123 और 213 दोनों को एक साथ जार रखेंगे 123 राष्टपति और 213 रज्यपाल तो विदाहन मंडल के विस्तरांतिकाल में अध्यदेश प्रक्ष्याति करने की रज्यपाल की शक्ति यह 233 और 123 अध्यदेश एक ऐसा कानुन जो एक बार हमने बना लिया उसे हम लोग क्या कहते है अध्यदेश कहते हैं अब वह जो अध्यदेश है वह फिर जैसे विदाहन मंडल आएगा पर आपको पता है विदाहन सबा का जो चुनाव है वह महां के अंदर अंदर होना निवारी होता है तो उसके 6 महा की अवदी होगी तो उसे हम विदाहन सबाएगी विदाहन मंडल आ तो फिर बन जाता है तो यह द्यान रखें राज्य पाल जारी करते हैं और विदान मंडल की विश्रान थी काल में करते हैं यह द्यान रखें आप लोग ठीक है आगे बात करते हैं हम लोग राज्य पाल केवल उन्ही विश्यों पर अध्यदेश जारी कर सकता है जिन पर कानूर बनाने का अधिकार राज्य विधान मंडल का हो यह द्यार रखें आप लोग राज्य विधान मंडल जो कानूर बनाएगा नीजेंए उंही जारी करेगा विशे को सांग सूची के विष्षी पर करी नहीं सकता है विशे जो होंगे वह राज्य की गया रख Snake लोग प्राजिय सुच्वी के विष्येव पर अध्यदेश जारी किया जाएगा कि अध्यदेश केवल उसी समय जारी किया जाता है जब विधान सबा या विधान मंदर सत्र में नहीं पहले एक सब्सक्राइब विश्रानति काल से ही किलिए हो रहा है आगे बात करते हैं यह उस परस्तिति में जारिक किया जाता है जब किसी कानून की तत्कालाव सकता हो समझा दिया आपको राजयेपाल दुवारा अध्यदेश कभी वी वापिस लिया जा सकता है राजयेपाल द्फी मंड़ल कि श्रीपारिष्भायय हो रहा है ड्य्आ अध्य देश को विदांत जवावी निर्जीवी बना सकते हैं अध्य देस को विदांत सब्सक्राइब कैसे स्माप नेयिट एक तो राजय पाल उसे अध्यादेश को वापिस ले ले लिए समाप्त हो जाएगा और एक उसे विदान मंदल खारिज कर दे तो वहाँ शब्द क्या लिखा हमने निर्जुवी बना सकता है अब सकते और विदान मंदल वह भी से समाप्त कर सकता है विदान मंदल पुन्य बैठक में आने के 6 सब्था देखिए अधियादेश अधिक्तम अवदी उसके 6 महा है 6 महा के अंदर अंदर विदान मंदल की बैठक को नहीं होती है उसके आने के बाद बैठक के पर्थम दिन से वह ध्यान रखें आप लोग 6 सब्था के भीतर उसे पारितों ना जरूरी है आपके सर हमार राज्य में में जुर्श फ्रम्त विदान सबा है लेकिन जिन राज्य में जिन राज्यों पे विदान सबना और विधान परिशद दोनों हैं तो वहां हम 6 महेने की जो आवड़ी है zal 16 अ Maz WiFi वो कहां से गिनती करेंगे भी άवसच पहला सदन्न है वह वह उसकी बैठक दो दिन पहले आ ग यह संकल पहले विदान सभा से पारित होगा और उसके बाद परिशत द्वारा अनुमोधन किया जाएगा विदान सभा इसे पारित कर रही है वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन भाई विदान परिशत केवल केवल इसका क्या कर रही है अनुमोधन कर रही है क्या आप लोग निम् कि कि प्रावदानों की अध्यद्य जारी कर सकता है अब साथ अतीए ऐसे विदेडिश की ऐसे अध्यद्यद्य जारी करने से पहले राश्ट पतीजी के अनल्मतिह डिले वही बात जो विदेड राश्ट fati के लिए आर्खषित किया जाएगा उनकी सेमति के बाद दी अध्यादेस जारी किया जाएगा देखिए आप लोग इबूग कहा मिलेंगी राइथा मोबाइल एपली के समझाना है आप लोगों को और आपको फिरी स्टेडी में जाना है आप लोगों सोनु जी वहां मिलेगे तरह देखिए आप लोग ऐसे विदेख जिनके लिए राष्टपती की पूरों मंजूरी हो जरूरी है जिदा एक ही पॉइंट लिख दिया हम लोगों ने कि अभी पढ़ाय मैंने वह विदेख जिनके लिए राष्टपती जी की पूरों अनुमती लेना अजिए एक सावदान यहां पढ़ने के आवसुकत नहीं है कि अधियोदिस की अधिक्तम अवदी छे महां की होती है क्योंकि छे महां के अंदर-अंदर सदन की बैठक होनी है अब विदान परिश्द विदान सभा दोनों सदनों वाले विदान सभा में ये च्छे सब ताकि गिंती बाद वाले सदन की पर्थम बैठक से होगा शे महा के अंदर बैठक आ गई बैठक आने के बाद वो विदेग 45 दिन तक और वो जीवित रह सकते हैं च्छे सब्ता का समय है च्छे सब्ता और उसका परभाव रहेगा अब यदि इन्हें पारित कर दिया कानून बन जाएगा अगर इसे खारीज कर दिया खारीज हो गया हो लेकिन इसके दुआरा जो काम किये गए उन कामों पर कोई परभाव नहीं पड़ेगा ध्यान रखें आ बात कर रहें हम लोग अमारत भी धन सब्सक्राइब एकी सदन है तो दियान रखना जो सदन बाद में आई उसकी बैठक नहीं चाहिए आप सब्ता की गिंती बाद वाले सदन की पर्फम बैठक से होगी इस दियान रखे आप लोग नोट यह अधर रेस यदि विदान मंडल पारित कर दिया तो कानुन बन गया वर्ना खारीज हो गया को दिक्कत नहीं कि विधान परिशद में अब बात करते हैं हम लोग विधान परिशद में एक पटा चैसरदेशी राज्यपाल मनुद करता है जो निमिन छेतर से हो जाते हैं यह भी एक पॉइंट है कला साहित्य वि विधान परिशद में एक बटा चैसरदेश्यों को राज्यपाल मनुद करता है और वो जो एक बटा चैसरदेश्यें वो कौन-कौन से छेतर से हो सकता है वेरी-वेरी इंपोर्टेंट आपसे पूछा सकता है तो आप लोग कहें सर कला से हो सकता है अप लोग कहें साहित्त से हो सकते आप लोग कहें विग्यान से हो सकते आप लोग के स्यकारिता से हो सकता और समास से वासरी भी हो सकते हैं। इन से सम्मानूत 270 सदश्यों को राजेपाल कि टाइम लगेगा इस टोपिंग में भी तो पढ़ाया ना ठीक कि राजिपाल की नियाइक सक्तिया देखिए वहां आप लोगों से मैंने चर्षा कर चुका हूं यहां में चर्षा करने के जरूती नहीं है अनुचेद मैंने आपको 161 पढ़ा चुका हूं और अनुचेद मैंने आप लोगों को अ है अनुचेद बहतर है जो राष्टपती को जो मादान की सक्ट्य प्राप्त करता हुआ मैं अनुछेद 161 है ये राज्येपाल को किसी व्यक्तिए को दंड को चमा करना प्रीविलम मन विराम, परिहार, लगुगर्ण कर सकता है कि राजयपाल को यह शक्ति वहां तक प्रापता यहां तक राजयपालियं का विस्तार था बहुत विस्तार से अनुक्त है राष्टपती और राजय पाल के ढूंत को छोड़कर लगबग समान अधिकार करते हैं पत्युष्य सूची के विशेन मामले होते हैं उनमें भी जो समादान की वह संग सूची के विशे सब्सक्राइब करें तो तीन मामले देखे जिनमें राज्येपाल पावर्फुल हैं मुर्यत्यूदंडु को चमा करना कोर्ट मार्सल सेन नालिये के माप और तीसरा बात करें हम लोग संग सूसी के विश्य यह ध्यान रखें आप लोग राश्टपति वारा उच्ण नयल्य में न्यायदीस की न्युक्ति के समय राज्यपाल राश्टपति को परामर्स देगा तो न्यायक सक्तियों की बात कर रहे तीसरा मामला ही होगा उच्ण नयल्य की परामर्स पर वो क्या करेंगे जिला न्यायदीसों की न्युक्ति करेंगे तो मेरी साबसे एकदम किलियर भाई आगे बढ़ते हम लोग को अब देखेए और क्या होगा माना की राज्य विधान मंडल है में हमारे दोनों सदन आगे विधान सभाव बियागे विधान परिश्द परिशन आगे तो च Dhan मंडल कि एय योग्यिताओं को करेंगे वह कौन करेंगे और हैं यह यहां पर राज्य निर्वाचन आयों नहीं है क्यों किनके सलास्य करें आप सवाल पूचता हूं कि विधान मंदल के साध्येशयों के संंबंद में कौन करता है आप यह काम किनके प्रामरश करता है लोग यह प्रामरश करता है निरौचन आयोगagar विल्पकत अनुचि जो में ने 203 सभी बात कर रहा था राज यपाल द्वारा जिला न्याईदीशों की नुक्ती की जाती है उच्छ नियाले के परामर्श पर अनुच दोस्तों चोटीस राज्यपाल द्वारा जिला नाइदीशों को छोड़ कर न्याइक सेवा के लिए न्याइदीशों की न्युक्ति की जाते भी आप लुग ध्यान रखें कि लिए आगे बढ़े हम लोग राज्यपाल की वित्य शक्तिया कौन-कौन से साथ हो देखो यह जो बजट होता है सबसे पहले वो जो बजट रखवाने का जो काम करते हैं राज्यपाल परतेक वित्य वर्स के प्रारम में वित्मंत्री द्वारा वार्सिक आयव्या का अनुम विदान सवाम बजट को रखवाने के लिए जो काम करेंगे वो राज्यपाल करेंगे और किसके दुवार रखा जाएगा वो वित्मंत्री दुवारा समझ गया आप लोग राज्यपाल परतेक पांच वर्स बाद राज्य वित्य आयोग का गठन करवाते हैं क्या आयोग का गठन करवाते हैं यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे दन विदेग बात कर चुके दन विदेग को विदान सवाम लाने से पहले राज्यपाल की पूरो अनुमती आउशक है और पूरो अनुमती लेली उसके बाद धन विदेग जाता है तो राश्टपती राज्य इंतन होता है अचानक दन की आउसकता पढ़ने पर राज्यपाल इस निदी से ले सकते हैं एक होती है संचित निदी और एक होती आकस्मिक निदी से वेतन दिया जाता है वेतन प्राप्त करते हैं आकस्मिक निदी का मतलब है कि आचानक हमें कुछ फंड की आउसकता पढ़ इस सब्सक्ता उइंद्दि से यह सकता विद्द कि उसे कि परकार की अनुदान की मांग नहीं की जा सकती और सब्सक्राइब जिए परिशक से आर्पिए सी का वार्षिक प्रतिविदन ड्यालेकने आप लोग को महा है को महा है महालेका परिशक से को मा आर्पिए सी का वार्षिक प्रतिविदन राज्जी वितायों की रिपोर्ट और राज्जी के आयवियों के सम्मन्द में रिपोर्ट को विदान सभा के सव विवेक के सक्तिया दो प्रिकार की हैं सथियों एक वो है जो मुताबिक सम्हिदान के दे रखी है कि इन इन मामलों में राज्य पाल हैं अपने सव विवेक का काम करके निर्णे कर सकते हैं कि दूसरा हुए है कि उनका उलेक नहीं है परस्तिति घटी लोग राजय पाल की सव विवे की सकतियों को two भागों में बाटा जा सकता है पहला देखिए सम्विदानिक और विवेक अनुकार शक्तियों की बात करें अनुचे 200 मैंने आपको पढ़ाय था कि ऐसा है कुछ विदेक ऐसे होते जिने राज्यपाल राष्टपती की सेमती के लिए आरक्षित करते हैं वो कोड़कों से हो सकता है ऐसे विदेक जो सरवोच नैले है पर उच नैले हैं उनकी सक्तियों में कम ही कर रहा है तो सम्मीदान लिख राक्त है सब समवेधानल लिख रख ता हम उसे नाम क्या देंगे समवेधानिक विवेक अनुसार सक्तिया राजिपाल राजिविदान मंदल दुआरा पारित किये गए विदेकों को राष्टपती के सला के लिए आरक्षित करेगा राज्ये में सम्वेधानिक तंतर विपल हो जाने पर राज्ये में राश्टपती सासन के लिए राश्टपती को सिपारिश करेगा सम्विनाल लिख रखें तो ये राजेपाल द्वारा मुख्य मंत्री से मंत्री परिशत के निर्ने और पर्शासरिक मामलों की जान कर लेना अनुचित 162 राजेपाल का विवेक अनुसार किया गया निर्ने अंतिम होता है उसे वैद्धा के अधार पर चुनोती नहीं राष्टपती के लिए विदेग को आर्षित किया गया हो या राष्टपती शासंगल लिए सिपारिस करना यह हम लोग कहेंगे कि उनका निर्ने अंतिम होता है और उसे वेद्धा क्यादार पर नियाले में चुनोती नहीं दी सकते यह सभी बाते का लिखी हुए सम्वी दा मिरत्युदंड हमने राजयपाल में कहां बता है आप लोगों को भाई पढ़ने के साथ साथ गुणना भी हो जरूरी होता है कि यह पर हम पड़ी पढ़ लेते हैं और गुणते नहीं है न यह बहुत खतर नाक है मेरा वीर बहुत इस पर श्रुप से बता चुका हूं कि मिर समदान का अधिकार वह भी राजयपाल के पास नहीं राष्ट्रपति के पास तो यह परसंदी बनता कि मिरत्युदंड कौन सी शक्ति है तो यह आप लोग है और हम तो वीवे कानुसार सक्तियों की बात कर रहे है भाई है कि कहा हाँ आगे बढ़ते हैं अब बात कर रहे स्स्तिति जिन्हे शुवी वे कानुसार सक्तिया आप आपको बताते हैं कि परस्तिति कैसे गड़ती है माना कि विदान सभा के चुनाओं और विदान सभा के चुनाओं में किसी दल को आप suc बहुमत नहीं मिला हाँ सब्सक्राइब तो अब राज्यपाल के पास निर्वर करता है कि कौन से दल के नेता को बुलाए और कहें कि आप लोग मुख्य मंत्री बना रहें आप अपना भूमत सावित कीजिए जड़ा देखिए राज्य विदान मंदल किसी सदन को इसपश्ट भूमत नहीं मिलता है तो जिसे एक महा के अंदर विदान सवा में अपना भूमत सिद करना होता है कितना एक महा के अंदर विदान सवा में अपना भूमत सिद करना होता है आगे देखिए सरकार के अलब मत में आने पर विदान सवा का विगठन करना कब करेगा कोई उसके लिए वी नहीं है किसी मंत् आप पर चुनोती नहीं दी जा सकती कि उसे ये कारिये विविक अनुसार करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था यह जरूर ध्यान रखेंए आप लोग ठीक है कि वाते समझ गें विक्रम जी कि अगे देखिए कि राजिपाल की न्यूक्तिक के सम्मंद में कि सरकारी आयोग की अनुसंस आए है कि वह मैं पहले भी आप लोगों को बताई है मैंने कि यह सरकारी आयोग है 133 मिन की अपना पर्तिव दिया था बहुत सी बातों पर इस पर दिया लेकिए वहां देखेंगे इस पर उन्हीं व्यक्तियों के न्यूक्ति के जानी चाहिए जिन्होंने सामाजिक जीवन ज्यान विज्ञान के छेत्र में विशेश उपलब्दी प्राप्त के पहली बढ़ चुके है ऐसे व्यक्ति को राज्यपाल के पदपर नहीं किया जाए जाए जिसका सम्मंद सक्री राजनिती रहा राज्यपाल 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 के व्यक्ति को व्यक्ति होना चाहिए बहार का व्यक्ति होना चाहिए बारा नहीं है बहार का व्यक्ति कि अलब संक्यक समुदाय के व्यक्तियों को इस पदपर न्यूक्त किया जानने वाली परंप्रा को जारी रखना चाहिए अनुछी देख सो त्रेपन संसोधन करके रज्य विशार विमर्ष किया जाना चाहिए यह मैं आपसे पहले बात कर चुका हूँ तो यह हमारे राज्यपाल के विवहिन प्रावदान देखें फिर उनकी शक्तिया देखें और आप सामदेख पा रहे हो अब तक के राज्यस्तान में राज्यपाल इसको हम लोग कली पढ़ेंग अब तक के राज्यस्तान में राज्यपाल पूंसा राज्यपाल क्या उधीतक रहा क्या-क्या उनकी उनकी समय बन सकते हैं उनके हम लोग बात करेंगे तो आप सभी को शुबरात्री बिल्कुर्ण डिनाजी रामराम लेकिन आप लेट होगे अब तो हमारा जाने का समय हो र देखे सबसे पहले बात करेंगे हम लोग एक नंबर पर मैंने सवाई मान सिंग लिखा है और सवाई मान सिंग लिखके कोश्टक मैंने राजपरमुक लिख दिया और इनके नीचे मैंने कारेकाल दे दिया कि 30 मार्च 1904 से 31 अक्टूबर 1956 तक और इनकी संबन्द में विशेश क्या है उसको मैंने टिपड़ी में ले लिया 30 मार्च 1904 आप सबको मालूम है 30 मार्च को हम राजिस्तान दिवस मनाते हैं रियाशतों का एकिकण हो चुका था उससे में सिरोई हमारे पास नहीं थी बॉंबे प्रांथ में थी और आपको मालूम हो तो 14 का टुकड़ा एक पड़ा था 4 का टुकड़ा पद है वो इस परदेश के लिए बना और वह राजपरमुक का पद है उसको वह समझ सक्तिय प्राप्त होंगी जो की राज्यपाल को प्राप्त होंगी तो राजपरमुक में राज्यपाल के पद्यक कर्तव्योका निर्भेन किया वह 1956 तक किया और 1956 में साथवे सम्विदान संसोधन के दुवारा अनुछे 53 में चैंज किया 153 में और परंतु जोड़ा गया और यह जो आपके राजप्रमुक जैसे संस्ता है उसको सार्थ करें उसके जगे राजयपाल का लागू किया इसलिए हम लोग राजयपाल की भूमिका में सवाई मान सिंग को पढ़ रहे यह राजस्तान के राजप थे जैपूर याशत के पूर महरत थे उनका बच्पन का नाम था वो मोर मुकुट सिंग थे इनको शपत दिलाने का जो काम किया वो ध्यान रखे आप लोग शपत सरदार वल्ला भाई पटेल ले दिलाए थी किसको हम लोग बात कर रहे है राजपरमुक को ध्यान रकना आप पूलो के विशुविख्यात खिलाडी थे पास के लिए हमारे पास अनलेट हो गए बई जैपूर के पूरो महरता थे बच्पन का नाम मोर मुकुट सिंग थे शपत कौन दिला रहे सरदार वल्ला भाई पटेल दिला रहे और सात्वे सम्विदान संसुदन 1956 के दुबारा य जाताक मेरी बात समझपाएंगी समझपाएं थे पासमारी पास में पहले नमबर पॉइंट के लिए रहो है राजपर मुक क्या तो फिर राजयेपाल करना गता सबसे पहले शुशुबइत करने वाले मान्य थे वह सर्दार गुरुमुक नीहाल चन्डुत थे पहले राजयस्तान के राज़ेपाल रहे क्योंकि इससे पहले राज़परमुक थे है 1956 बने और 1956 से लेके 1962 तक रहे ॔र क्या देखिए धिचे प्रक्षाई चम्नाम पासव दीजिरे दो MacBookनिष्टा weten भी रहे थे लिविधान सभा के अध्यक्ष भी रहे इध्यान रखें आप लो और राज्येपाल के रूप में सबसे लंबे समय तक जो कार्य किया वो किस ने किया सरदार गुरुमुक नियाहल सिंग का कार्यकाल सर्वादिक रहा है इनकी पुष्तक है देखिए लेंड मार्क इन इंडियन कॉंस्टिटूशन एंड नेशनल डवलोपमेंट इंडियन इस्टेट्स एंड ब्रिटिस इंडिया इनकी पुष्तक भी आपसे पूचा सकता है तो दूसरे जो राज्येपाल रहे वो द्धान सबा के अधिक्ष रहे थे यह आप नहीं भी याद करेंगे तो भी आप लोगों के चलेगा और राज्येपाल की रूप में इनका सरवादिक कारेकाल रहा और इनकी पुष्तक हैं लेंड मार्क इन इंडियन इंडियन इस्टेट्स एंड विर्टिस इंडिया जिए इनकी पूष्तक यह आपसे पूछे सकते हैं इनके बाद जो राज्येपाल बने वह डोक्टर संपूर्णानंद सिंग बने यह ध्यान रखें आप और यह डूंगर पुर्जो महावी द्याले है उसके यह प्रचारी रहे और ऐसे आंदोलन भाग लेने कान इनोंने त्याग पूष्तान में जो पहला राष्टपती जो शासन लगा वह ध्यान रखें आप लोग वह डोक्टर संपूर्ण संपूर्णा नंद सिंग के समय लगा इनके समय राज्ये में पहली बार राष्टपती शासन लगा 13 मार्च इसके बाद इनकी पुष्तक है अधुर्वेदिय वरत कंडम गनेश इनके समाजबाद पुष्तक को मंगल परशाद पुरुष्कार प्राप्त हुआ है पुष्तक के यह ध्यान रखें आप लोग और एक विशेज ध्यान रखें ज्यादा ज्यादा डीपली जाएगा तो व पुष्तक के दूसरे मुख्य मंत्र रहें यह भी ध्यान रखें आप लोग इनके समय राज्यम पहली बार राष्ट पत्र सासन लागू हुआ यह अपने आप में एक अच्छा सवाल है और हमको अंक देने वाला सवाल है ठीक है आगे बात करते हैं हम लोग सर्दार हुकुम सिंग देखें सब दो बाते बहुत इंपोर्टेंट है यह 1967 नौमबर सत्तर और दिसंबर सत्तर से आपके जून 1270 वह मत चाहिए यह ड्यान रखें आप लोग कि जो हमारी संसद्धी जो हमारी समीदान सभा थी वह समीदान सभा के सद्धे से रहें सर्दार हुकुम सिंग औ मार्च का मैना अप्रेल में संपुर्ण नन्ध सिंग जी का कारेकल पूर्ण हो गया है is इसका मतलब राज्टपति शाषण जो पहले वाला है वह डौक्टर संपूर्ण नन्ध सिंग के समे लगा था जो समाप्त हुआ है बो राष्टपति शाषण सर्धार पुकुम सिंग के समय हुआ था तो राज्यस्तान के वो राज्यपाल जो सम्हिदान सभा के सदेश्य रहे थे अंतरिम संसद के सदेश्य रहे थे अंतरिम संसद जो कहा गया है वो सम्हिदान सभा को कहा गया है तो वह कौन है आप लोग बताएंगे मानिए सरदार हुकुम सिंग जी थे बैरी पस्ताहितान में जहां देको Pॉरहां तो मुर्रा जो नसल है उसका प्रमुक के इन्दर है यह उत्रेस्ट संसद के सदश्य रहे वाग रिप्रे दैटए के यह जब्रेटिए राजस्तान के वह राजयHappy का नाम पर्थम राष्टपति शासन समाप दुआ 26 अप्रेल को तब लगा था देखो यह 15 अप्रेल को यहां पर यहां पर यहां पर 26 अप्रेल को समाप दुआ और यहां सरदार हुकुम सिंग के समय यह क्या हुआ यह राष्टपति शासन समाप दुआ तो तीनों बात है इंपोर्टेंट उत्तर परदेश के इनका जनाम मोंटे गुमारी में हुआ था अंत्रिम संसत के सदिश्य रहे हैं लोगसभा के उपाद्यक्ष और अद्रक्ष भी आए इसका कारियावदी राष्प्रशासन की लेकिन दो राज्यपाल यहां आपको देखने को मिलेंगे और यह दो बार राज्यपाल रहें देखिए बीच में हलका सा गया पा रहा है यह आप लोग ध्यान रखेंगे आगे बात करते हैं हमें न्याय मूर्ति जकत नारेंट सर्दार हुकुम सिंग्जी है यह विदेश यात्रा पर जाने के कारण यह पद अनुपस्तिति के कारण अनुपस्तिति कहां चलेगे विदेश चलेगे तो हमें कार्यवाक राज्यपाल के आशुकता पड़ेगी और आपको बहुत अच्छी तरीके से सर अंत्रिम संसद कौन सी होती है अंत्रिम संसद यह ध्यान रखें आप जो सम्विदान सबह है संसद हमारे 1952 में अस्तितों में आई 1952 से पहले हमारा सम्विदान तो बन चुका है 26 जनवर 1950 को हमारा सम्विदान लागुव हो गया तो यह जो अंत्राल है 1952 और 1950 के बीच में यह संसद की रूप में जो काम करेंगे वह सम्विदान सभा करेगी सम्विदान सभा कोई संसद जैसा धर्जा प्राप था इसलिए हमें उन्हें अंत्रिम संसद कहा है ठीक उसी प्रकार से अंत्रिम राष्टपती डोक्टर राजिंदर परशाद को किसी ने चुना था समिदान सभा ने चुना था तबकि राष्टपती का चुना कोन करेगी संसद करेगी ध्यान मे रखें आप लोग और अनुछे 380 कभी आपको पढ़ने को मिला हो तो अनुछे 380 अंत्रिम राष्टपती की विवस्ता करता है ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे लेकिन वो कौन होगा रज्जी के उच्चनाले के मुखे न्यादिस तो पहला हमें कारवाहक द्यान करण बहुत इंपोर्टेंट है पर्थम कारवाहक राज्येपाल राजस्तान कों थे न्याय मूर्ती जगत नारायन जी और इन्हें क्यों कारवाहक बनाया आप फटाक से उत में कारिय किया था वो दिकत और देखिए यह पर्थम कारवाहक राज्येपाल हैं यह पर्थम कारवाहक राज्येपाल हैं यह पर्थम कारवाहक राज्येपाल हैं क्यों हैं कौन हैं आपके सामने हैं आगे बात करें चार्ट मैंने तयार किया नोट्स में बहुत गजब तर साल कारेकाल रहेगा कि अंतर्यम संसॉर लोग सबाव राज्य सबाव के सदस्ष रहे हैं अंतरी मुशन स मढखकई लोगसबाव लड़ने के लिए परे पत्से त्याग पत्र दिया था पत्से और त्या x 2 ।と अच्छे को वने द श्राप्रा को राज्य के पर्थम राज्य पाल जिननोंने अपने पत्ज से ट्याक पत्तर दित थैं और अपने पत्त याथ वो कौन है सरदार जुगिंद्र सिंग क्यों दिया क्योंकि इन्हों ने लोग सभाका चुनाऊ इनको लड़ना था ज remembers to सरकारी आयो कि मैंने आपको रिपोर्ट बताई थी 1983 में गठनुआ 1988 में उसकी रिपोर्ट आई थी उन्हों क्या कहा था कि जो राज्यपाल रह चुका है वो आगे चलके सक्री राज्यती में भाग ले उस पर नियंतर रखना चाहिए क्या देखने को मिल रहा है पहले राज्यपाल रहे हैं और फिर लोग जोगेंदर सिंग जी राज्य के कर राख समक्ष राज्य पाल जकत नर्यणी जीए लोग शिभान बात करें सात्ति यो रास्तन के पर्सम राज्य पाल सरदार गुडूमुक नियहाल सिंग आगे आते हैं कि अब आता है हमारे पास बिदान आरा दिर कॉश्चंब क्या करेभाग राज्ये पाल की हमको अउस्पता पढ़ेगी इसका मतलब कौन आएंगे राज्य के मुखे न्याई καन मुखे न्याई मूर्थिवेदवाह स्वां ध्यायन रखें दूसरे मुखेन न्याईइ जोाrain बस आपको पढ़ने की आउ सकता है मैंने मेरा 100% दिया है आप अपना 100% दे दीजिए तो आपका रिजल्ट भी 100% आएगा लेकिन हमें से कोई भी 100% नहीं देगा तो दिक्कत है है हमारे सामने विश्यवस्त्य को पहुत आसान बनाने कोशिश किया मैंने सरदार जोगेंदर सिंग के त्याग पत्तर देने करण अत्रिक्त कार्य भार आया किनकी पास न्याय मूर्ति वेदपाल ट्यागी जी के पास और दूसरे नंबर के ये कार्य भाग रज्य पाले साथ यह अब बैत कह दोस्ता हूं राज्यस्तान के उन्हें राज्य पाल का नाम बताएं जो राज्यस्तान लोग सेवा आयोक के सदेश्य भी रहे हैं तो आप लोग कहेंगे शिरी रगुकुल तिलक्त कि राज्यस्तान लोग सेवा आयोक के सदेश्य रहे हैं और पेसी का सदेश्य राज्य पा बनाम डोक्टर रगुकुल तिलक मामला चला क्या पढ़ते हैं हम लोग कि आप लाब का पद्धारण नहीं करेंगे आर्पेसी के सदस्य रहे पिर राजयपाल बने इस बात को न्याले में चुनोती दी गई और वह वाद चला वह हरी गोविंद पन्थ बनाम डोक्टर रगु रगुकुल तिलक रजयपाल थे और वह राजस्तान लोग से वायों के जहां रखें सदस्य रहे हैं वह कौन है रगुकुल तिलक के साथ हो बात करते हैं हम लोग दूसरा राष्टपति शासन रहेगा वह रगुकुल तिलक के समय लगा अप्रेल 1907 से जून 1907 तर इनके समय प्रारम्ब हुआ दूसरा और इन्हें के समय समबत हुआ पर्थम राष्टपति स french महीं हुआ है और दूसरे राष्टपति शासनम लोग देख रहे है तो तो रगूकुल तिलक साब के समय स्वरू हो रहा है और इनके समय समाप्त हो रहा है और मित्रों यहां क्या पढ़ा है हम लोगों ने सड़क दूर गठना में इनका निदन वहाँ राजेपाल का पद जो खाली होता है बिना कारेकाल पूर्ण कि दो तरीके से होता है या तो उन रेचे वहाई इस आपके प्रगूकुल तिलक साब की सड़क दूरगठना में इनका निदन हो गया आप निदन हो गया तो इनका क्या बनेगा कारेपाल बैदेगा तो हम लोग कहें एक कृझन दर्शन सरमा refuge को कारेपप या बनाया आपकी राज्य पाल कि रगूकुल तिलक लग को पदमुक्त किया जाने पर पाकिस्तन मोरिशस ऑस्ट्रेलिया में उच्छा युक्त रहे ये भी आप लोग ध्यान राके आगे बढ़ते हैं हम लोग एरचीप मार्शल अम्प्रिकास मेहरा साग एरचीप मार्शल अमप्रिकास मेहरा वायु सैना के अदक्स थे सैना के स्रोच पुरुषकार परम विशिष्ष शेवा पदक से नवाज अगे उन्नी सो सतेतर में पदम विविश्ण सम्मानित किया गया इंदुस्तान एरोनोटिक्स के अधिक्ष रहे हैं भारती ओलोपिक्स के अधिक्ष रहे हैं और इनकी आतम कथा स्विट एंड शोर दो सम्मानित किये गये हैं और स्विट एंड सोर यह किसकी रचना है तो आप लोग केंगे क्रिशनदत सर्मा साब किये हैं अब बात करते साथ यह हम लोग न्यायमूर्थी पीके बनर जी यह वी कार्यवाग है कैसे देखिए ओपी महरा साब यह विदेश यात्रा पे चले गए थे एक रचेपाल पहले थे जो विदेश यात्रा पे गए तो उनकी जगे कारेवाग बना यहां न्यायमूर्थी पीके बनर जी यह कार्यवाग बने क्यों बने क्यों एक ऊपी महरा साब जो सिटिंग रयाज न्यobraze विदे स्यात्रा पे चले गए तो इनके पास कार्यवार तट् प्रफारा था ये भी अत्र घ्रांड रखेंगे तो भी महराँ प्राशाक उपी महराँ च पुर्ण हो गई तो पूर्ण होने पर जो कारे वाहर दिया गया वो दोक्तर ड.P. गुपता को दिया था तो यहां पे O.P. महरा जी के कार्य अगरी पाल रहेंगे एक नियाय मुर्ति P.K. बनर जी क्योंकि महरा साव विदियस यात्रा पगे थे और दुक्तरा डोक्टर डीपी गुपता क्योंकि ओभी महरा साब की कार्यावदी पूर्ण हुई थी ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे स्री बसंत राव पाटिल महराष्ट के पूरो मुख्य मंतिर रहे हैं मात्मा गांदीजी के साथ सत्यागरा अंदोलन भाग लिया था लोग सबसादिश्य रहे हैं पदम वीबूशन सम्मानितुएं त्याक पत्र दिया था भारत सरकार दोरा डाक टिकेट जारी किया गया था इतना ज्यान रखें कि बसंत राव पाटिल साब है इन्होंने भी त्याक पत्र दिया था एक पत्र में पीछे पढ़ाया है आप लोगों को कि लोग सबाद चुनाव लड़ने के लिए राजी पलमोदे ने त्याक पत्र दिया और यहां देखेंगे आप लोग तो कोने बसं है दुसरी बाससाथसिओं यहां पर यह दो बार रहा हैं देगे कारयकाल यहां 1958 फिर 1989 सबसे इंप्पोर्टट बात यह है कि ऑं रज्जे के मुख्य्य मंत्री होते है उन्हें शफ्य दिलने का काम राज्य पाल महुधे करते हैं राज्यपाल पदपर हैं शपत दिला रहें लेकिन एक बार हमें ऐसा भी देखने को मिलेगा तब कारे वहाक राज्यपाल है एक बार हमको ऐसा भी देखने को मिलेगा क्या देखने को मिलेगा कि कारे वहाक राज्यपाल हैं कोन रज्य के मोखे न्यायरस और उन्होंने रज्य के वो मुखे न्यायरस जिन्वन न्यायरस जिन्होंने कारे वहाग राज्य पाल रहते हुए मुख्य मंत्री सियुच्रन माथुर को शपत दिलाई मेरी साथ से एकदम के लिए बहुत इंपोर्टेंट फेक्ट है बहुत इंपोर्टेंट इफेक्ट है आगे बात करते हैं सुग्दे परसाथ जी 1988 से 1989 छोटा सा कारे कल र आएंगे और आप स्री मिलाप चंद जयन आ रहें क्यों आ रहें क्यों कि सुग्दे परसाथ जी ने क्या दिया था ट्याक पत्र दिया था ट्याक पत्र दिया मिलाप चंद जयन है यह क्या रहें कारिवाक रहें भारत सरकार में उपमंत्री इसपात एम खनन मंत्राले के मंत मुख्य न्यादिस रहें ये भी अपने आपने अच्छा कोशन पढ़ेगा तो मिलापचन जैन साब हैं अब पढ़ते हैं हम लोग आगे प्रोपेसर देवी परसाद चटोपध्या है देखिए राजव गांदी की हत्या की जाच के लिए एक आयोग बना जिसे हम लोग जैन आयोग कहेंगे तो जैन आयोग के अध्यक्ष रहे हैं और इन्होंने लोकायक्त के लिए भी जाने जाते हैं बहुत अच्छे कोशन कई बार एक पूछा भी गया था कोन से राज्यपाल मोदे हैं वो लोकायक के लिए जाने जाते हैं तो आप केंगे प्रोफेसर देवी परसाद चठवुप Sony गांदी की हत्या में जो जाच अयोग बने उसके अध्यक्ष भी रहें ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे देवी परसाथ चट्व पध्याइस साथ लोकाइट के लिए जाने जाते हैं लुक्तर शहृफ सिंग ये तब गुजरात के राज्येपाल रहते हुए इनको अत्रिक्त कार्यवार दिया गया था क्या कहा मैंने यह गुजरात के राज्य पाल के साथ राज्यस्तान का कार्यवार समाला अब यह पहले हमने पढ़ा था कि वो आर्पेसी के मेंबर रहे थे यहां रगुकुल तिलक साहब को यहां संग लोग सिवा आयोक के सदस्य रहे हैं यह द्यान रखे मरो चैनना रेडिन का नाम है आंदर प्रदेश के मुख्य मंत्र रहे थे राज्य में जो तीसरा राष्टपती शासन लगा वो तीसरा राष्टपती शासन इनके समय लगा था किसके समय यह द्यान रखें आप लो एम चेननी रेडी के समय यह ध्यान रखें आपनों तीन पॉंट है अब आगे धनिक लाल मंदल साहर इनके समय जारी रहा तीसरा राष्टपति शासन और आगे बलीराम भगत साहर इनके समय समय समाप दुआ तो तीसरा राष्टपति शासन तीन राज्य पाल का कारेकाल देख तब लगा था तो एम चेनना रेडी साब थे रज्यपाल तब जारी रहा था तो धनिक लाल मंडल साब थे और स्री बलीराम भगत के समय इस समाप्त हुआ क्या मेरी बात को समझ गए कि तीसरा राष्टपति शासन में हमको तीन रज्यपाल ध्यान रखने हैं पहला तब लाग उनके समय समाप्त हुआ तो एम चेनना रेडी के समय तीसरा राष्टपति शासन लगा निक लाल मंडल के समय राष्टपति शासन जारी रहा और बलीराम भगत के समय तीसरा राष्टपति शासन समाप्त हुआ यह ध्यान रखें आप लोग तो वेरी इंपोर्टन कोश्चन है आगे बात करते हैं हम लोग के दर्वारा सिंगं कि यह दर्वारा सिंग है पंजाब विदान सब अधिक्ष रहे हैं कि एक पदपर रहते हुए पदपर रहते हुए वो स्टड़क दुर्गत नामें स्तिरी धर्वारा से Chaos पर रहते हुए निदन वाले पर्थम राज्य हो ने धर्वारा सिंग्झी है, very very important question सोधंप्रमाणू परिक्षण हो रहा था और पोक्रमाणू परिक्षण में किसमें लू लगने से इनकी वथ रत्य हुगी, तो राजस्तान में राज्य पढ़त रहतत हुए निदन हुआ पढ़त परित निदन होने वाले परतम राज्येपाल-ाइस न्यायमूरती एनल अधिवरेवाल नृंम लाल टिवरेवाल हैं तो अीदन हो गया क्या आयदिस है समझें क्यों कार्यवाक Sindh सार दरवारा सिंग राज्तान के पहले राज्येपाल जिनका निदन पद पर रहते हुए थे ये पोक्रण जो पर्मानु परिक्षन था उसके दोरान के लू लग गई जिसका रखें आप लो आगे बात करें श्री अंसुमान सिंग अंसुमान सिंग के समें ये ध्यान रखें है आप लोग आला कि तब पर नहीं थे लेकिन जा अंसुमान सिंग ये आप लोगों के यहां पर तीन आएगा वाई ये दो हजार तीन आएगा ये इसमें आप करेक्षिन रखें कि यह कोविड-19 से निदन हुआ 2021 में बाद में हुआ हमारे लिए कोई इंपोर्टेंट ज्यादा नहीं है च्यार बार कार्य वहां के राज्य पाल रहे ठीक है इसको भी ज्यादा विश्यास नहीं लेंगे हम लोग आगे चलते हैं कि निर्मल चंद जैन साअब साथ हुआ यह उग्तीज पत पर रहते हुए निदन होने वाले दूसरे राज्येपाल निर्मल चंद जैन साथ है त्प लोग वहारा सिंग पहले राज्येपाल राज्येर सतन के जिनका व्यद्ण पत पर रहते हुआ। थोड़ा आदो टाफ उसके लिए बहुत तागत लगानी पड़ती है इसका उदेश्य यह कि आकड़ है इन आकड़ों को विद्हारती जितनी बार पड़ेगा उतनी बार उसके याद होगा लेकिन मैं सिंपिल तरीके से रखने का प्रियास कर रहा हूं सिंपिल तरीके से मैं आपको साण्य देखे कर रहा हूं तफ जरूर है बहुत से बच्चे टफ को देखते हूं मैदान छोड़के भाग जाएंगे और काफी बच्छे सामने टेके तो मैंदन में ठीका है ना वही लड़ाया लड़ाया तो वही जीता है जानकना आप लोग तो दूसरे राज्येपाल कैलास पती मिसर साथ राज्येपाल गुजरात के ते इनके पास अत्रिक्त परभार था आपने मैंने बताया जब अनुचेद एक सो त्रेपन पढ़ाया था 123 में तात्व सम्विदान संसोदन 1956 के दौरा परंतुज़ोड गया और परंतुज़ोड के लिखा गया की एकी व्यक्ती से अधिक राज्यों सकते हैं ये ध्यान क्न आप लो तो यह राज्येपाल गुजरात के हमारा अत्रिक्त कारेबारे इसका मतलब यह इन्हें बिहार राज्जी में भारतिय जनता पारति उनका विशम पिता में कहते हैं ठीक है कोई जादा खास बात नहीं है मदलाल खुराना साथ जहां भी कोई जादा विश्यस बात है नहीं 2004 तक रहे थे ठीक है इनका पश्यम बंगाल के लायल पुर्गाव में जनम हुआ वरत्मान पाकिस्तान में है यह इन्हें दिल्ली का शेर कहा जाता है मदलाल खुराना साब को दिल्ली का सेर कहा जाता है जहां रखने आप लोग और जनता दरवार लगाने के काण सुरक्यों रहे थे मदलाल से मूरियोग वीरों के पूरो परमुक रहे हैं आगे कोई विश्यस बात है नहीं इतना जरूर है कि इनके पास उत्तर परदेश के राज्येपाल थे सब राजस्तान का अत्रिक्त परभार इनके पास रहा है और टीवी जैहिंद भाई बिल्कुल टीवी राजेश्वर साब हैं इनका कारेभाग राज्येपाल के रूप में न्यूनतम कारेकाल रहा है मातर साथ दिन का कारेभाग राज्येपाल के रूप में न्यूनतम कारेकाल रहा है तो हम कहेंगे टीवी राजेश्वर साब के पास रहा है वो राज्येपाल थे उत्तर परदेश के तब उनके प राजस्तान की आप तक हमने राजयपाल पड़ें उनमें कहीं हमने महिला राजयपाल की बात नहीं की महिला राजय पाल रही है वह पर्तिबा पाटिल रही है और ना केवल ध्यान रखें आप तो पहली राजस्तान की महिला राज्य पाल रही है बलके बहुत हरे यह परत्सम महिला राश्टपती भी महिला रही है योग olması सभा सब्सक्राइब का देवी सिंग पार्टिल रही है हुद अच्छे कोशन बनेंगे राज्य सभा के उपसभापती भी रही है आगे को जादे इंप्पोर्टेट है नहीं लोगत्वा में ग्रह समेथी की सभापती भी रही है मेक्सिको के सरों सम्मान और्डन मेक्सिकाना डेल एग वेला राष्टपती का इनको चुनाव लड़ना था तो इन्होंने अपने पत्से त्याग पत्तर दिया था और ये फिर पर्थम महिला राष्टपती निर्वाची तुई थी भारत की तो पहली राज्यस्तान की राज्येपाल देवी परतिवा सिंग पाटिल इस्तिक पदिया रा परतिवा देवी सिंग पाटिल कि राष्टपती भन जाने के कारण यह क्या हुई कार्य भाग राज्येपाल परतिवा देवी सिंग पाटिल है राष्टन की राज्येपाल थी राज्येपाल थी इन्हें राष्टपती का चुनाव लड़ना था तो इन्हों राज्येपाल क के पद से इस्तिपद यहां अचानक पद रिखती हुआ तो किसी को तो कार्य बाहर देना पड़ेगा तो द्यानका ए आर किदवाई साब है इन्हें कार्य भाग रज्यपाल बनाया गया ठीक है भारतिये रसायन एम राजनितिक थे जो अरियाना प्यार राजिस्तान राजनितिक थे पश्रिम मंगाल वहांके कोई पर रहते या पर पर रहते हुए नितन हुआ फिर अकर रोगो तर रहते हुए नितनीका और Saturn पर प्रज्ये पर रहते हुए नितनुणuing कि दिए गया यि ध्यान रखें आप लोग तुरी मती पर बाराओ कि राजिय पाल्ठी माचल परदेश की और इन्हें आत्रिक कार्यभान दिए गया था और इनका पध पर रहते वें निदन हुआ पंजाब के राज्य पाल थे इन्हें अत्रिक परभाव दिया गया था लोग सभा के उपाद्दक्ष अद्धक्ष रहे हैं भारत के विदेश मंतिर रहे हैं सरोस्रिष संसद सद्धिया का पुरुषकार शुरू किया था तब लोग सभा के अद्धक्ष रहे थे यह आप लोग ध्यान रखेंगे आगे बात करते हैं अगे बात करते हैं इनको अत्रिक्त कारे भार दिया गया था सब यह यूपी के रज्य पाल थे एप में नोट्स हैं आप लोग पढ़ सकते हो घरमास्तर नोट्स आपको वहां मिलेंगे आपी नोट्स को ओडर करके मंगवाब सकते हैं और एवन क्वालिटी आपके सामने इतना खुला कोई नहीं देखेगा कि आपके सामने पीडिएफ समस्ट पीडिएफ चल रही है जो इस बुक को पढ़ने का जी नहीं करेगा आप यह देखिए आपके सामने है कि देखिए आप लोग एक बहुत अच्छा कोशन भरेगा कि हम राज्यपाल के लिए महामहीम सब्द लगाया करते थी और इन्होंने महामहीम के इस्तान पर मान्ये राज्यपाल या राज्यपाल हम संसोदन करवाया मान्ये राज्यपाल हम लोग कहते थे मान्ये राज्यपाल के लिए जो महामहीम सब्द इस्तेमाल करते थे वह मान्ये राज्यपाल या राज्यपाल मोहदे का प्रियोग किया जाएगा यह इनके समय हुआ था नाम से पूरो स्री स्रीमति और सुस्री का का प्रियोग किया जाएगा और पुस्तक के हैं चरेवेती चरेवेती फूद अच्छा कोशन बनेगा राजस्तन के वो राज्यपाल जिनके समय प्रोटोकॉल में संसोधन हुआ और महा महीम के इस्तान पर मानिये राज्यपाल मोदे रखा गया और नाम से पूरो श्री मत्या सुष्णुरी का प्रियोग किया जाएगा ये प्रोटोकॉल में वियोस्ता किन के समय हुई आप लोग कहेंगे श्री राम नाइक के समय ये भी आप लोग ध्यान रखें कितने अच् करने वाले राज्येपाल है कि आप लोग यहां से फिर मैंने इनको छटनी की है ताकि विध्यारती को मजा आए विध्यारती कि इतना अच्छा पढ़के जाए कि उन्हें कोई किसी प्रकार के दिक्कत नहीं है आप देख रहे हैं अपलोग यहां वह जो पांच वर्स का कारेकाल पूंड किया कि सभाई मान सिंग राजपुर मुक के रूप में सर्दार गुरुमुक नियाल सिंग राज्तान के का राज्य पाल वह अलग चीज है क्योंकि वहां पे कोन बनेंगे वहां पे ध्यान रकटना राजस्तान उच्ण नैनले के मुखे नादिश बनेंगे न्यादिस बथे एक कारे वहा updating कारे भार अत्रिक्थ कारे भार कार्येपाल नहीं इस शबध अलगा कारेवहात राज्यपाल और नीचे अत्रिक्त परभार परभार का मतलब है यह वो किसी सब् ваш नाम क्या है करेकाल उनका का कारेकाल क्या है आप करते हैं राजयस्थान में राष्टापति शासन वे राज्यपाल हमने पीछे पड़ा और फिर हम लोग एकदम छटनी करके आगे, कि राज्यस्तान में जो राज्यपाल है पहला दूसरा तीसरा चोथा राष्टपति शासन लगा वो कौन राज्यपाल थे कि इनके समय समाप्त हुआ सब बाते आप लोगों पढ़ना है देखिए दोक्टर संपूर्ण नंद सिन्ना इनके समय सुरू हुआ पर्थम राष्टपति शासन सरदार हुकम सिंग के समय समाप्त हुआ दूसरा वेदपाल कागी के समय सुरू हुआ रगोकुल तिलक के समय समय समाप्त हुआ तीसरा रगोकुल तिलक के समय था चोथा एम चेनना बगत के समय क्या हुआ समाप्त हुआ इध्यान रखें आप लोग यह चम्वालिस दिन का सबसे छोटा राज्येपाल राश्ट्पति शासन रहा है राजस्तान में संपुर्ण अनन सिंग ने लगा था सरदार उखुम सिंग ने समाप्त किया था सबसे लंबा जो राश्ट्पति सासन रहा है जिनों तीन राज्येपाल देखें वो रहा है चोथा 354 दिन रहा है 15 अप्रेल 15 दिसंबर 1992 को लगा और 4 दिसंबर लगबग हम लोग है 365 दिन आपको 365 दिन देखने को मिल रहे हैं लेकिन थोड़ा साव पहले समाप्त हो गया चुनाओं में क्यों ये राश्ट्पति शासन लागू हुआ चुनाओं में दुवीदा पूर्ण इस्तिति ऐस्पष्ट बहुमत के कारण राजस्तान में पर्थम लगा दूसरा क्यों लगा विदां सफरें में भावुमत सिद नहीं होने के कारण हर्द्य यो सिय्सरकार को बरकास्ट कर तीसरा किया गया यह फोड़ा सा यह फोड़ा सा अलग है यह वाषी सब्सक्राइब तो यह वेरी वेरी इंपोर्टन कोश्चन आपको बनेंगे ठीक है आगे हम लोग बात करते हैं कि भावरी मशी समधित राज्येपाल के संब्ध में एहत्वपुन तत थे अब देखिए राज्ये में राज्येपाल का पद एक नौंबर 1956 को लागू हुआ इससे पहले यह पद राज्येपाल सरदार गुरुमुक नियाल शिंग बारत की पर्थम महिल राज्येपाल स्रीमती सरोण नाडू इन्हों राज्येपाल को सोने के चिडिया काही थी आप लोग मालूम होगा सरोज नाडू कथन राजयपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिडिया के सम्तुल्य है राजयपाल बनने से पूरो आरपीसी के अदक्ष रहे रगुकुल तिलक्त पर्थम कारेभाग राजयपाल न्यायमूर्ती जगत नारैन दूसरा कारेभाग राजयपाल न्यायमूर्ती वेदपाल क्यागी कारेभाग राजयपाल के रूप में नियूंतम कारेकाल टीवी राजयश्वर का साथ दिन रहा था कारेबाग राज्येपाल की रूप में सर्वादी कारेकाल खाली छोड़ रख है मैंने पर्थम महिले राज्येपाल स्रीमति परतिवा देवी सिंग पार्टिल है वो राज्येपाल जो राश्पति बने स्रीमति परतिवा दीपार्टिल है पदपर रहते हो निदन होने वाले पर्थम राज्यपाल दर्वारा सिंग ठीक है वे राज्यपाल जो लोग सभा दक्ष्वी रहें बली राम भगत पर्थम बार्थ्याक पत्तर देनेवाल राज्यपाल सरदार जोगिंदर सिंग वे राज्यपाल जिने लोकायुत के लिए जाता है दिवी परसाद चटुक पाटी का बीशम पिता में कहा जाता है कैलाश पती मिस्र राष्णार राज्यपाल रही है पर्थिवा देवी सिंग पाटिल परबाराव आप जानते हो सब और मार्गेट अलवा राज्यपाल जिनका पदपर रहते हो निदन हुआ सबसे पहले दर्वारा सिंग का निर्मल आपको रिवीजन में बहुत काम देगा तोड़ी पकड़ बनाने आप लोगों को हम छोड़ कुछ भी नहीं सकते अगर हमने कुछ छोड़ा रिस्क लिया हमने तो तैमानिये कि हम हमेशा के लिए रिस्क लिए लेंगे जोब से कभी रिस्क निलना कभी सोट कटनी अपनाना समझने वाला समझे रटने वाला नटेंगे थोड़ा समय ने आपके सामने निकाल दिया तो आपको यह मालूम रहेगा कि वास्तितम सर्थ यह टोपिक भी पड़ना है कि आप तक के रज्यपाल कोन कोन रे यह बिल्कुल मालूम ओना चाहिए तो आप सभी को धन्यवाद रा परिशद ध्यान रखें मैंने यहां पर आप गोर से दिखेंगे तो मैंने मंत्री मंदल शब्द का प्रियोग नहीं किया है मैंने मुख्य मंत्री एवं मंत्री परिशद मैं चाहता तो मंत्री परिशद लिए सकता था तो मंत्री परिशद की बात कर रहे तो उसमें मुख्य मंत्री भी आ जाएगा लेकिन हमने मुख्य मंत्री एवं मंत्री परिशद मंत्री मंदल शब्द का मैंने अभी यहां प्रियो नहीं है यह देखेंगे आप लोग कि वह अनुछेद जो मंत्री परिश्ट से सम्मादित है पर्थम दो अनुछेद 163 और 164 चार अनुछेद पढ़ने हैं बहुत अच्छी तरीके से अनुछेद 163 यह कहता है कि राज्यपाल की सलायम सहता देने के लिए एक मंत्री परिशद M تरद होगी जिसका मुख्या मंत्री होगा मंत्री परिशद पचलप कर रहा है वह अनुछेद 163 कर रहा है कि इसका मुख्या मंत्रीम लिखा हुआ है और मंत्रियों की न्यूक्तिक सम्मंद में है उनकी नियूक्तिक कैसे की जाएगी किस परकार से अन्य जो प्रावदान वह अनुछेद 164 में है अनुछेद 163 केवल केवल क्या कहा मैंने केवल केवल पद का प्रावधान करता है और क्या लिखा हुआ है राज्येपाल की सलाएं सायता के लिए एक मंत्री परिशद होगी जिसका मुख्य मंत्री होगा यानि मंत्री परिशत सही मुख्य मंत्री सही मंत्री परिशत का जो उल्लेक है वो ध्यान में रहे आप लोग वह अनुचेद 163 में मंत्री परिशत की न्युक्ति कैसी होगी उनसे संबंदित जो अन्य प्रावदान है उनके लिए जो अनुचेद है तो ध्यान रखें आप लो करें राज्यपाल को जानकारी देन आधिके संबंद मुख्यवंत्रि के मैं आपको राज्यपाल से पड़ाये था कि जो अगर्वि만 संचालन है 164 में न्यूक्ति सहीत अन्य प्रावदान है और अनुछेद 163 में पद का प्रावदान है क्या मेरी बात को समझ के अनुछेद 163 और 164 में अंतर समझिए 163 कहता है की राज्येपाल की सलाह एक मंत्री परिशद होगी जिसका मुख्या मंत्री होगा अमने न्यूक्ति की बात कर रहें और णने उनके समझ में प्रावदान उनकी भी हम लोग बात कर रहे हैं तो वह अनुछेद 164 में राज्येपाल की कारें कारियों का संचालन होगा वो सुचना देंगा उनका दाइट है मुख्य मंत्री का वह अनुचे 166 में है और देखिए 163 को यहां बहुत अच्छे तरीके से खोला गया है आप इनको देखिए गोर से साइधि आप लोगों को इस प्रकार के नोट्स अभी तक तो देखने को नहीं मिले होंगे आगे कि मैं कह नहीं सकता है यहां बोर से देखिए आनुचे 163 में पहले मैं लिखा हुआ है कि तीन धाराय है तीन धाराय में देखिए आप लोग डाउनलोड नहीं होगी डाउनलोड नहीं होगी डाउनलोड नहीं होगी एबुक के रूप में आप पढ़ सकते हो उपलब्द है अगर प्रिंट आपको मंगवाने तो यहां से प्रिंट मंगवाना पड़ेगा डाउनलोड आपके प्रिंट आउट के लिए अप में डाउनलो अनुसार कारियों को छोड़ कर राज्यपाल को अपने क्रत्यों में सायता और छलहा देने के लिए एक मंत्री परिशद होगी जिसका मुख्या मुख्य मंत्री होगा अब मैं आप से सवाल पूछता हूं कि राज्य मंत्री मंत्री परिश्द का उल्लेक सम्मिदान के कौन से अनुच्यद में है अनुच्यद 161 अनुच्यद 162 अनुच्यद 163 और अनुच्यद 164 दिक्कत हो गई भाई आप कहेंगे अनुच्यद 161 क्या क्या लिखा है कि राज्येपाल जो विवेक अनुसार कारे करता है उनको れत्य कारियों में साहे ताइम्सला देने के लिए मंत्री परिश्द होगी जिसका मुख्या मंत्री होगा अनुच्यद 163 की धारानमबर कह रहा है भार कुछ नहीं जाएगा भार नहीं जाएगा बस यहादा है मेरा एहां से बाहर गये तो कहीं मिलेगा भी नहीं आपको अनुछे 163 दो कि वह कौन से कारिये हैं राजयपाल को विवेक अनुसार करने चाहिए इस सम्मंद में हम प्रसंगत नहीं कर सकते प्रसंगत नहीं किया जाएगा कि विवेक यह प्रशंड कर सकते हैं पूछ नहीं सकते कि वीवेक अनुसार कार्य थें नहीं करना अनुछषेद 163 नहीं कह रहा है कि राजयेपाल के दुवारा जो वीवेक अनुसार जो कार्य किये गए उनको न्यायले में चुनोटी में दी जा सकती यह मेरी बात को समझ आदि अनुछेद 163-1 में मुख्य मंत्री सहीत पूरे मंत्री परिशद का प्राव अन है और वो राष्ट्रपती राज्येपाल को सलायम साहता देगी लेकिन उन मामलों को छोड़कर जो राज्येपाल विवेक अनुसार करता है सवाल बनता है कि विवेक अनुसार जो कार्य करना चाहिए था नहीं करना चाहिए था उनको हम परसंद्चत नहीं कर सकते वह अनुछेद 163 है और उन्हें पढ़ा अब मैंने क्या किया है कि विद्यार्ति को आगे बढ़ने से पहले, अनुचेद 163 पढ़ने से पहले, मैंने आपको अनुचेद 163 की तीनो धाराय बता दी, आपके 50 परतिसत कम से कम मान रहा हूँ कि मैटर आपके दिमाग पे किलियर हो गया, अब उसकी डिटेल देखिए आहराम से बहुत अच्छी को एक साथ, आपसे डीपली पूछेगा, तब आपको द्यान रखना है कि 163 की धारा नंबर एक है, के लिए मंत्री परिशार राज्येपाल को प्राप्त विवेक अनुसार वाले मामलों को छोड़कर, अन्य मामलों में सायतायम सलाह देने का काम करेगी, राज्येपाल कि उनको परसंगत नहीं कर सकते, और विवेक अनुसार कारियों को परसंगत नहीं कर सकते, ये अनुछेद 163 की धारा क्या है, दो है, राज्येपाल की द्वारा किये गए विवेक अनुसार कारियों को इस आधार पर चुनोती नहीं दे सकते, कि उसके द्वारा विवेक अन नहीं दे सकते यह दाहरा 163 की दाहरा नंबर तीन है यानि 163 की तीनों अनुच्छे था तीनों को तीनों अनुच्छे था हमारे किलियर हुए बिल्कुल राजप्रों हिसाब सभी को रमस्कार एक साथ विल्कुल जुड़े रहे आप लोग नोट आप कहिंगे सर चलो राजी पाल ने तो विवे कर नुसार जो कारिय की हैं उन्हें जर्था है कि अनुच्छे 163 की अनुच्छ हम न्याइले में चुनोती नहीं दे सकते लेकिन मंत्री मंत्री परिश्यद भी तुमको सला दे रही है कि उन सलो को सला को हम लोग न्याइल जाच नहीं कि जाती ओके न्याइले द्वार जाच नहीं कि जा सकती अब अनुच्छेद हम लोग 164 में जा रहे हैं केवल केवल प्रावदार हमने पड़ा है अनुच्छे 163 की तीन धाराय पड़िए और फिर से देखिए पहला काम मैंने यह किया है कि अनुच्छे 164 में म और कुछ है सब हम लोग जाएंगे तो अनुच्छेद 164 में हम लोग जाएंगे सथियों जड़ा देखिए 164 कितनी धाराय हैं पांच दाराय तो 163 की हमने एक दो तीन करके तीन धाराय पड़ी ठीक उसी प्रकार से यहां हम लोगों को पांच धाराय पड़ने को मिलेंगे कि आजकाल धाराय पूछता है राज्टान पुलिस का एक्जाम है वहां भी पूछा है कि मंतरी परिशद की कुल सदस्य संक्या कितनी होगी यह अनुच्छेद 164 एक कह रहा है मंतरी परिशद राजजे की विदान सभा के पृति सामुईक उत्तरदाई होता है मालूम है कि मन्तरी परिषद सामुईक रूप से वह विदान सबा के प्रति उत्तरदाई होती है अलूम है हमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन साब जब अनुछिद पूछेगा न तो पता नहीं कहां चली जाएगा हमारा ज्यान इसलिए पहले कह रहा हूं अनुछिद 162 तो मंत्री परिशद की सदश्य संक्या कितनी होगी यह 164 का एक नं एक बटा 15% ध्यान रखें आप लोग से अधिक नहीं होगी मंत्री परिशद कुल सदश्य संक्या का 15% से अधिक नहीं होगी 164 की धारा एक किलियर होगी 164 की धारा दो यह कह रही है कि मंत्री परिशद सामय क्रूप से विधान सबाके प्रति उत्तरदाई होगी मेरे 164 की धारा एक और दो आपके समझ में आ गई होगी चलिए आगे बढ़ते हैं अनुछे 164 तीन हमारे पास यह रहा मंत्री द्वारा राज्यपाल के समक्स तीसरी अनुशूची के प्रारूप में शपत ली जाती है पहली धारा किलियर कोई दिक्कत नहीं हम लोग संख्या क ली जाएगी शपत का जो प्रावदान कर रहे हैं वह कोई जरूर नहीं है राजप्रोवित यह संख्या अधिक्तम है कि अधिक्तम 15 परतिसत न्यूंतम 12 से कम नहीं होगी यह द्यान रखें आप लोग अधिक्तम का आकड़ा दिया है मैंने आप लोगों को मुख्य मंत्री स सब्सक्राइब आप कम रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं लेकिन कम का भी डायरा फिक्स कर दिया इससे कम नहीं रख सकते आप लोग ठीक है तो बिल्कुर आप सही कहरे है राज्तान वरत्मान में 30 मंत्री नहीं अधिक्तम है 30 मुख्य मंत्री साही जरूर इतना रखे 164 और यह क्यों किया है खर्चा होता है गाड़े देनी पड़ेंगी विए पीजेस वीदा देनी पड़ेंगी तो उसकों मंत्री बना दे सरकार अप लोग राजनितिक मेटर होता है इसलिए बंदन कैसे लगाए ध्यान रखे आप लोग कि 164 की बात करें विदान मंडल का सदेश्य नहीं रहते होई भी छै महा की अवदी के लिए मंत्री बनाया जा सकता है आपने ठीटी साब को देखा था अभी सरकार में मंत्री बनाये गए बिल्कुल अगर कोई विदान सबाय विदान परिश्यत का सदेश्य नहीं है तो भी उन्हें मंत्री बनाये जा सकता है लेकिन 6 महां के अंदर अंदर उन्हें विदान मंडल की सदेश्ता गिरहन करनी होगी यह प्रावदान अनुचिद 164 जो आपका गं तक में अनुचीद 164 यह व्यए न करता है जो शे महां तक उसे मंत्री बना सकते लेकिन आप लोगों कि हमने 6 महां तक मंत्री बना दिया और फिर वह सदेश्य निर् resign नहीं हुआ और फिर आगे भी चया 6 महां तक मंगा उन्हें असकते हैं और अजन इस व्यक्रीं को पांचो धराए आपके अंगलियों पाइक नहीं आई मुझे बताइए पांचो की पांचो धराए अंगलियों पर आई या नहीं आई नंबर एक अनुच्छेद हमारा यह देखिए जी क्या कहा रहा है कि सदश्य संक्या कितनी होगी मंत्री परिशट की अनुच्छेद 164 की ध मंत्री बनने वाला मंत्री का धार्ण करने वाला सी वेर राजयपाल के समाख्स शपत लेंगे लेकिन शपत क्या लेंगे उसका प्रारूप क्या होगा उसके प्रारूप के लिए आपको अनू सूची देखने पड़े कि अनू सूची तीन में शपत दे रखे यह ध्यान राके क्या शपत लेंगे वह अनू सूची तीन में आगे बात करेंगे अनूची Ma 1994 कह रहा है कि विदान मंदल का सद्ष्य नहीं रहते होए भी शे महा की अउदी के लिए उसे मंत्री बनाये जा सकता है लेकिन वो क्या करेंगे शे महा के भीतर भीतर विदान मंदल के किसी भी सदन की यदि विदान परिशद है तो किसी भी सदन की सदस्ता ग्रहन करनी होगी ध्यान रखें आप लोग मंत्रियों के वेतर मत्तों का विदान मंदल विदी द्वारत तैक करेगा तो मैं आप सभी से यह उम्मीद करूं कि आप लोग अनुछेद 163 की तीन धाराय हमने पड़ी और अनुछेद 164 की चार धाराय पड़ी अंगुलियों पर आगे होंगे और मैं आपसे भरोसा दिला र करेंगे कि बता यह मंत्री परिशाद सामुएक रूप से लोग विदान सभा के प्रति उत्तरदय रहती है भारती सम्मीदान का कौन सा अनुछेद है आपके अनुछेद 162 इस परकार के आपके सवाल पनेंगे हां बिल्कुल योगी शाब राम राम आगे बात करते हैं मंत्री जो उत्तरदाई होता है वो राज्यपाल के पृत्ति होता है किलास को जरूर्लाइक और मेरा होसला जरूर बढ़ाए एक बार सभी में परक्लास को शेळब भी करेंगे और लाइक वह बहुत बढ़िया उलोग परतक्ष को परमारण क्या ऊंग परत्य तरफ आपकी स कुछ पढ़ने नहीं है वास्तिक रूप में मंतरी गण मुख्या मंतरी के परशाद प्रियंत अपना पध्धारण करता है वास्तिक रूप से तो राजियेपाल न्युक्ति करते तो आजेपाल थोड़ी करेंगे वो तो मुख्य मंत्री लिष्ट देते हैं ध्यान रखें आप लोग मंत्री परिशत की सदस्य संक्या पहले कोई बंदन नहीं था लेकिन इक्राण में संविदान संसोदन 2003 इसके लागों होने कितिती एक जनवरी 2004 है अभी से आप लोग मेरे प्य संविदान संसोदन है वो लागू कब हुआ जैसे आप देख रहे हैं यहां पर एक्राण में संविदान संसोदन है 2003 इसकी लागों होने कितिती एक जनवरी 2004 है और इसके अनुसार यह प्रावदान कर दे कि मंत्री परिशत की सदस्या आप यह नहीं कि अपने 50 मंत्री बना है विदान मंडल नहीं विदान मंडल में तो विदान परिशच भी आ जाएगी तो विदान सभा की कुल सदस्य संक्या का 15% से अधिक नहीं होगा अब एक भाई कह रहा था कि सार कम कितना भी रख ले कम रख लीजिए आप लोग लेकिन 12 से कम नहीं होगी आप 12 से और 15 के ब 2070 जूंधं बारा हो सकते गरा जाओ कि मिदान सभा कि सदस्य की संक्या दोसों है जिसका 15% 30 होता है अते राजस्तान राज्य मंतरियों की अदिक्तम के थी सो सकती है मुख्य मंतरी सई थीक के लिकिन कुछ राज्य छोटे हैं उसाय वहां यह नीम लागु नहीं होगा मिजोरं गोवा वहां के राज्यों की लो विदान सबसिर्टे भूत कम है बहुत कम उसका 15 परशान निकाली भूत हो जाएगा तो वहां अधिक्तम साथ सदश्य होता है है अब मैं आप लोगों को बात करना था कि यहाँ पे व्यक्तिगत उत्तरदाइतु व्यक्तिगत उत्तरदाइतु बहुत अचा कोशन बनेगा कि अनूचेद 164 एक है वो ना केवल संख्या की बात करता है कि कोई मंत्री है वो व्यक्तिगत रूप से किसके परती उत्तरदाईत होता है और अनुच्छेद 164 यह कहता है कि वह सामिक रूप से किसके परती उत्तरदाईत होता है तो द्यान रखना व्यक्तिगत रूप से जो उत्तरदाईत हो होता है वो राज्यपाल के परसाद प्रेंद पद्धारण करता है कि इसलिए मंत्री व्यक्तिकत रूप से राज्यपाल के प्रति उत्तरदाई होती है सब्सक्राइब करें सामुइक उत्तरदाईटू सामुइक उत्तरदाईटू अनुछिद 164 में आता है और मंत्री परिशत विदान सभा के प्रति सामुइक रूप से उत्तरदाईव होती है क्लियार क्योंकि हम संसदिये साशन प्रणाली हम लोगों ने अपना रखें डियान दाके आलों तो अधिक है दोनों बाते के लिए अगर आपसे व्यक्तिकत उत्तरदाईटू की बात करें तो आपके सर राजिपाल के परसाध प्रियंत पत्धारण करते हैं तो कि द्यान दाके हैं आपनों तो मंत्री प्रिशन विदार न सभाके परति सामुग रूप से उत्तरदाईटू सामुग करूप कि हमें साथ Taxi ठीके दूबहेंगे इध्यान आपनों वि मत्तरदाईटू को अर्थ क्या है कि बाई कोई निरन लिया किसी एक मंत्री के निर्णे नहों के एक संपूर्ण मंत्री परिशद का क्या होगा निर्णे होगा यह द्यान रखें आप लो तो मंत्री परिशद के किसी एक मंत्री के द्वारा लिया गया निर्णे उसका व्यक्तिकत नहों कर संपूर्ण मंत्री परिशद का माना जाता है है अर्थार्त सी मंत्री परिश्यक के सदेश्य एक साथ तेरते हैं और एक साथ डूपते हैं इस सिध्धान्थ पर काम करते हैं इसके मतलब यब एक मंत्री के खिलाब तो यह हुआ कि एक मंत्री के खिलाब एविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो यह ध्यानकन आप लोग संपूर्ण मंत्री परिशद को त्याक पत्तर देना होता है वेरी इंपोर्टेंट संपूर्ण मंत्री परिशद को क्या देना होता है त्याक पत्तर देना होता है क्या मेरी बात को समझ गया आप लोग कि सामुईक उत्रदाईतू है का सिधन्त क्या होता है कि हम एक साथ तैरेंगे और हम लोग दूबेंगे तो एक साथ दूबेंगे अगर किसी एक मंत्री की खिलाफ एविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है एक मंत्री खिलाफ तो सामुक उत्तरदाईत्यू का सिध्धान्त निती संबंदी मामलों में ही काम करता है नैकि ब्रश्टचार के मामले में ब्रश्टचार के मामले में केवल संबंदीत मंत्र उत्तरदाई होगा उसी में सामुक उत्तरदाईत्यू का सिध्धान्त लागू होगा उस पर ब्रश्ट गत मंत्री दोशी है यह ध्यान रखें आप लोग के लियर के आगे बात करते हैं हम लोग कि मंत्रियों के दुबारा तक ग्रेड अनुच्छ एक सो चौश्ट टेन कि दो बाते बहुत इस पर समय आप लोग कि मंत्रियों को रज्यपाल शपत दिलाएगा यह बात सम्मिदान मे लिखी हुई है अनुचित हम लोग 174 टीन पड़ेंगे और वो शपत कौन सी लेगा जो अनुचित टीन में लिखित है तो आप से पूचा जाए शपत का प्रारूप है वो कहा है अनुचित टीन में है तर विधान परिशद मुख्य मंत्री बना सकते हैं क्या देकिए वही प्रणीओ्ठ लागू है जो संसद में अगर राजे सबा का कोई सदश्य है ऑप और लोग सबा बहुमत दल का नेता उसे अपना नेता चुंता आ तो बिलीयुकल राझील districts बना सकते हैं और वही चीज राज्यों लागू ऊती है अगर जिन राज्यों में विधान परिशद मुख्य मंत्री अपने मंत्री परिशाद सहीत पद ग्रहन करने से पूरव राज्य पाल के शमक शपत लेते हैं मंत्री परिशाद की सपत का प्रारूप अनुसूची तीन में है क्या शपत लेंगे हम क्या प्रतिज्ञान करेंगे हम लोग तो वो जो प्रारूप है ना वो प् जो सपत लेता है एक साथ यो पद की लेता है और एक गोपनी तक लेता है सरकार के जो भी निर्णे है तो वह पद यह गोपनी तक शपत लेते क्या लेंगे बताऊंगा आप लोगों को सदेश्य नहीं होते हैं भी 6 महा तक मंत्री होना अनुचेद 164 में ने पढ़ाया था आपको स्री करणपूर से टीटी साब थे वहाँ इलेक्षन बाद में थे और कि बीजेपी सरकार है उन्होंने उन्हें मंत्री बना दिया कि बीजेपी सरकार का भूमत था मंत्री बना सकते हैं कोई गलत नहीं है कि अनुचेद 164 प्रावदान करता है उन्हें 6 महा के अंदर उन्हें अपड़ी सदेश्ता ग्रेंड करनी होगी यह ध्यान रखें आप ल प्रावासे और फिर उन्हें पतर दिया यह दिने करता है तो उसे मंत्री पत्र छोड़ना पड़ेगा ऐसे व्यक्ति को वेरी इंपोर्टेट ऐसे व्यक्ति को पुने 6 महा के आदार पर मंत्री परिश्द का सदश्य नहीं करेंगे यह नहीं चेह महां तक उन्होंने तदे से निर्वाचित नहीं हुआ कोई बात ने फिर न्युक्त कर दो 6 महा के लिए फिर न्यूक्त कर दो 6 महा के लिए और ऐसे करते करते आप पूरा 5 साल निका लिए नहीं ऐसा नहीं होगा इसा नहीं होगा इस आदार पर उन्हें पुने नहीं बना सकते इध्यान रखे बढ़ा सकते को दिखत ये क्योंकि मंत्री बैठेंगे मंत्री वहां से बढ़ा लीजित द्यान राखे आप कि मंत्री पर्षद का जो कारेकाला वह कारेकाल वह कितना रहता है कि देखिए कि कारेकाल की बात करें हम लोग साधरन्त हम देखते हैं कि मंत्री परिशद को जो कारेकाल रहता है वह उतना रहता है जितना विधान सभा का होते हैं तब तक मंतिरीनी परिश्ट का अल उठान हो जाएगा मंतिरीन परिश्ट नहीं होता है कि ऐसा नहीं कि कहते हैं कि तब तक विधानसवा का का यहादा अस्तितू में यह कुपनीज में लिखा हुआ गजब के है अगर आप लोग अगर आपके पास अनुबव है पिछली प्रक्षाओं को देने का थोड़ा सभी आपने ठोकरे खाई हैं ने बच्चा कि मैं नहीं कह सकता तो आप वाके इस बात को मानेंगे कि सर ब्रमास्तर नाम सर ने क्यों रखा इन नोट्सों का आप देख लिए परत कारेकाल विदान सबा का कारेकल उतना ही होता है अर्थात अधिक्तम पांच वर्स हो सकता है वो दिकत नहीं किसी मंत्री का व्यक्तिकत रूप से कारेकाल मुख्य मंत्री के विश्वास्वत निर्बर करता है चाय तो चेंज कर देता है मुख्य मंत्री क्या लगेगा मंत्री अपना पर राजय पाल के पर्षाद परेंगडारण करते हैं मंतरी व्यक्तिगत रूप से राजय पाल अपो बिशब्ल इसके प्रटि प्रति wurde रहेगा वो विदान सभा के परती मैं आपको अनुच्छिद 164 एक और अनुच्छिद 164 दो आपको पड़ाता है है कि इस बिल्कुल आगे बढ़े हम लोग मंतरी परिशत के सद्श्यों की योगिता है कि साब क्या योगिता है आप पहले तो आप सद्श्यों के लिए कि मंतरी परिशत के लिए कोई योगिता है नहीं है मंतरी परिश्यों सद्श्य बनेंगे तो आपको कोई योगिता ची Epic बात है कि वो विदान मंदल के क्या होना चीए सद्चुल्स जहुंस योगिता है की इतनी साल होना ची इतने साल होना ची ऐसा कोछ नहीं ध्यान नकान आप लोग तो हमलों के मंत्री परिशाद के सदस्यों के लिए कोई विशेष योग्यता नहीं है पहले ताब फेहान रखेंगे कोई विशेस योग्यिता नहीए दूसरी बात उसके लिए आउशक है कि वे राज्य विदान मंदल की किसी भी सदन का सदश्य के मंतरी परिस्फ के सद निया कोई विदान मंदल के किसी भी सदन का सदेश्य होना चाहिए यह नहीं है तो भी उसे बना सकते रिच्छे महा के अंदर उन्हें सदेश्ता ग्रेंड करनी होगे बात हम पीछे कर चुके हैं ठीक है अब देखिए तत्यों अभी तक हमने मंत्री मंदल शब्द का प्रयोग नहीं किय दो शब्द होते हैं हमारे पास एक मंत्री परिशद होती है कि यह मंत्री परिशद है का मुख्या कौन होता है मुख्य मंत्री और हमारे पास केबिनेट मंत्री होते हैं राज्य मंत्री होते हैं और उप मंत्री भी हमें कई बार देखने को मिलते हैं मुख्य मंत्री सहीत इन हम इन सब को मिला दें तो हमारे पास मंत्री परिशद बन जाएगी छोटा हो बड़ा हो हैड हो हमने एक साथ मिला दिया यह क्या बना हमारे पास मंत्री परिशद बना क्या बना मंत्री परिशद बना यहां तक के लिए लेकिन हमने केवल मुख्य मंत्री की बात कर लिए किसकी बात कर लिए मुख्य मंत्री की बात कर लिए और मुख्य मंत्री के साथ में हम लोगों ने केबिनेट मंत्री जोड़ दिये राज्य मंत्री उप मंत्री वो दूर कर दिये ये शब्द हो जाएगा मंत्री मंदल मंत्री परिशद में मैं आ गया मुख्य मंत्रियों चोटे मोटे सब मंत्री आ गए विशेश दर केबिनेट हो थो मां मंत्री बद कर रहे हैं कि दोनों शब्द यहां में इस्तेमाल कर रहे हैं वहां शब्द आए मंत्री मंडल कित हम्हाँ मंत्र więks और डाया मंत्री बहुँतISA तो ध्यान रखें आप लोग, वहां सभी मंत्री आएंगे, पावरफुल केबिनेट मंत्री होता है, यह ध्यान रखें आप लोग, और आपने के यह पढ़ा होगा, कि सरकार निर्नलेगी मंत्री मंदल की बैठक बुलाई, मंत्री परिशद नहीं, मंत्री मंदल बैठक बुला क्राइट में भी खास हो गए कस खास हैं उन्हें Fortunately क्यों क्या किया कहेंगे kitchen cabinet समझने Pharmac به दो Porsche पकड़े मुख्य मनांत्री जी क्या हैं कि हर बात पूछते हैं तो वो क्या कहेंगे हम लोग किचेन केबिनेट कहेंगे तो केबिनेट मंत्री हो गए उन्हें में कुछ विशेस मंत्री हैं उन्हें हम किचेन केबिनेट कहेंगे राज्य मंत्री दो प्रकार के होते हैं एक वो होते हैं कि उन्हें किसी विभाग का सतंतर परभार दिया गया हो और एक वो होते हैं जो में सब ही आते हैं और बात्कर है हम लोग मंत्री मंडल की मंट्री मंदल waiting के यह 2 मंत्री के साथ मेंолн 2 में यह दोनों में फरक आगे बात करते हैं हम लोग मंत्रों की सिरेडि वहाँ अप緣 को समझायाय है और समझाने के बाद यहां female Pure आपसे बात मैं मैं मत्री कार होते हैं मंत्री होते हैं यह मंत्री किसी मंत्रा लेके परमुक होते हैं और उच दर्जे प्राप्ट होते हैं यह किसी का अधीन नहीं है यह किसी भी मंत्रा लेके यह मंत्रा लेकर दिया गया है उनके मुखिया होते हैं राज्य मंत्री, राज्य मंत्री भी दो प्रिकार के हैं, एक राज्य मंत्री वो जिने सवतंतर परभार दिया गया है, और एक राज्य मंत्री केवल, अगर किसी मंत्रा लेका सवतंतर परभार दे दिया गया, तो ठीक है, वो सवतंतर है, वो क्या है, सवतंतर है, लेकिन अगर सवतनतर परवार नहीं है तो वो केविनेट मंत्री की साहता के लिए काम करेंगे यह मंत्री केविनेट तो नहीं होते किन्तों एक केविनेट मंत्री के अधिन नहीं होकर किसी मंत्रा लेके परमुख होते हैं आगे बात करते हैं राज्य मंत्री यह मंत्री किसी मंत्रा लेखे पर्मुक ना होकर केडिनेट मंत्री के अधिन कार्य करते हैंuted दोनों फरक है यह कह रहे हैं कि हम केबिनेट मंत्री के अधिनकारिय करते हैं वो कह रहे हैं नहीं हम केबिनेट तो नहीं है लिए केबिनेट मंत्री के अधिनकारिय नहीं कर रहे हैं हम सवतंतर परभार है किसी मंत्र आलेकि हम मुख्या है यह कह रहे हम मुख्या नहीं हमारे म के शाहिता करें वो अन्य मंत्रियों की शाहिता करते हैं और संसधि सची एसंद के सद बनाए जाते हैं इसंसद नहीं यह सदन आएगा फोगी इस अन्हें राजय मंत्री का दर्जाक पुशता है क्या कि यहां संसद नहीं है ऐसे सब कई बार हम लोगों देखने को मिलते हैं ठीक है सबसे अच्छी बात है कि हम लोग नोट सो का सब क्लास में रिवीजन कर रहे हैं तो भाई मज़ा आ रहा है और मज़ा इसलिए आ रहा है कि भाई चांस हम से कोई मिश्टेक हुई तो यहां एक वह हमारी आखों के सामने से निकल रही है जैसे संसद आया है तो ध्यान रखें आप सदन के सद्धिश्यों में से यह आएगा यहां पर ठीक है तो करेक्शन का मोका मिल रहे हैं यह सबसे बड़ी बात है अधूत बात है एक लाइन को एक शब्द को एक टोफिक को पढ़ने नहीं लेते हैं मंत्री परिशद में तीन प्रिकार के मंत्री होते हैं वह आपको समझा दिया चोथा आमने संसदे सचीव लिया है जो आजकार उन्हें भी मंत्री का दर्जा दिया गया है सबसे तागत्वर अर्थार्थ परभावशाली मंत्री केबिनेट मंत्री होते हैं सरकार के नितिकत निनने इनी के द्वारा लिये जाते हैं मैंने आपसे पहली कहा कि कही बार आपने पढ़ा होगा आज महत्तुपूर निनने होंगे मंत्री मंदल की बैठा को की मंत्री मंद मंत्री मंत्री परिशद में अंतर होता है अब वहां उसकी डिटेल खोल दी नीचे सभी मंत्रियों का समूँ मंत्री परिशद कहलाता है के वल मंत्री केवल मंत्री का संहूं मंत्र परश्र कहलाता है यह लिखेंगी हम लोग धिंवेके नहींत zasir प्राबदान 454 सम्विदान संसोधनद्वारा अनुछirie 352 में मंत्रीות जोड कर किया गया हम बात करेंगे तब आप लोगों को राष्टी आपात की बात करेंगे वहां तब आपकी बात समझ में आगी तो द्यानकड़ा मंदल मंदल मंत्री परिशाद एक बार कमेंट कर दीजी आप किचेन केबिनेट क्या होता है देखें विक्रम जी मैंने थोड़े देर पहले आपको बताया था कि जो केबिनेट मंत्री होते हैं उन केबिनेट मंत्रियों में कुछ मुख्य मंत्री के खाश होते हैं दो च्यार माला की दस केबिनेट मंत्री है तो एक आदा दो च्यार लोगो उमें भी खाश मंतरी जो मुखे मंतरी कहा है उन्हें क्या कहते हैं केषेन के बिनेट कहते हैं ट क्या कि शवाल हो पूछले आप लोग मस्त रही आप लोग देखिए वन मैन आर्मी राजिस्तान जी के में खड़ा है आपके सामने थोड़ी सी आपको स्वीधाय हो सकती है कि अ नहीं हो लेकिन साब जो χोगा न वो तो A1 होगा रिवन होगा डिजिए सेलेक्शन हो जाएगा वह भटकिये मत आपक ही भी मत भटकि economy मत बटकिये इतना साफ की पर सुत्र मिंटर मिल रहा है कि iz terseff आप लोगों मिल रही है और अभी भी आप लोग भुकों के चक्र में पढ़ रहे हैं साब जगे देखिए कितनी है कोई भी आपका संसुदन हुआ कोई भी आकड़े आए नहीं आए आपने कोचिंग की यूटुब पर क्लास लगाई नोट्स खोल के भैट गए इसी में आपन मंत्री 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 सामिल होते हैं जबकि मंत्री मंदल में मुख्य मंत्री और केबिनेट मंत्री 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 मंत्र मंत्री मंदल का उल्ले मूल सम्विदान में नहीं है पहला अंतर समझ आ गया और कब जोड़ा गया इसे चम्वाली स्वेश सम्विदान संसुधन के जोड़ा जोड़ा गया मंत्री परिशद का आकार बड़ा होता है क्योंकि उसमें सभी प्रकार के मंत्री लिए गए जब कि मंत्री मंडल में केवल केविनेट मंत्री होते हैं को छोटा होता है आकार में और देखिए मंत्री परिशत में सभी प्रकार के मंत्री शम्मलित होते हैं जब कि मंत्री मंदल में केवल केविनेट इसतर के मंत्री वह सवतंतर प्रभार वाले मंत्री होते हैं लेकिन वाई ध्यान रखना आप लो उन्हें केमिनेट मंत्री का धर्जा प्राप्त नहीं होता है मंत्री मंत्री परिशत के इससे होते हैं जबकि मंत्री परिशत के सवा सदस्य मंत्री मंदल का इससा नहीं होते हैं सभी सदस्य मंत्री मंदल के इससे नहीं होते हैं क्या होते ह सभी सदश्य हैं वह मंत्री परिश्द का इससा है लेकिन मंत्री मंदल के नहीं है इसलिए आकार भी क्या हो गया छोड़ता हो गया कि आगे बात करते हैं मंत्री परिश्द की बैठक में सभी मंत्री भाग लेंगे और यहीं मंत्री मंदल की बैठक में सभी मंत्री भाग नहीं लेते हैं क्यों क्यों केबिनेट मंत्री लेंगे मंत्री परिश्द की बैठक डेरीश्य होती है जबकि मंत्री मंदल की बैठक जल्दी-जल्दी मंत्री मंडल के निर्नों को मंत्री परशद लागु करती है मंत्री मंडल देख रहे करता अगे बड़े के लिए मेरी साब से मंत्री परशद की सक्ति एवंकारी है मंत्री परशद की सक्ति एवंकारी है अनुचेद 153 के अनुसार साफ लिखावन पड़ाया कि रज्य की कारेपाली का मुखिया रज्यपाल होगा और उनकी सलायम साहता देने के लिए एक मंत्री परशद होगी किलियर भाई किलियर ना तब लाड़लाव किलियर है तो समन किये 153 क्रण सार राज्य कारेपाली का शक्ति राज्यपाल में नीत होती है परन्तु उनका वास्त्विक प्रियोग मंत्री परिशद द्वारा किया जाता है राज्यपाल में उनका प्रियोग कोन कर रहा है मंत्री परिशद द्वारा मंत्री मंडल द्वारा बनाय जाने वा प्रशाषन को संचालन कैसे करना इसके नित्यों का अंदिर्माण मंत्री प्रशद करती है इन राज्यों में एक जंजाति मंत्री न्यूक्ति करना निवारी है जंजाती एक जंजाती से मंत्री न्यूक्त करना अनिवारी है मद्देप्रदेश 36 जहारखंड और ओडिशा मेरी साब साथियों मंत्री पर से एकदम किलियर और कल हम लोग बात करेंगे मुख्य मंत्री और फिर आपको पूरी कहानी बताई जाएगी यह देखिए A2Z कि कौन क मुख्य मंत्री बना कल हम पूरी बात करेंगे तो कल हमारा यह टोफिक पूरा हो जाएगा बहुत सब्सक्राइब करें पड़े एप में जाना है फ्री में जाना है इबूक की रूप में उपलब्द है आराम से पढ़िए लगता है सरफ प्रिंट होना चाहिए तो जो प्रि तीन से च्यार दिन में पहुंच जाता है उसके लिए एप से ओडर कर सकते हो या डिरेक्ट इस पे फोन नंबर चल रहे है चालिस दोसो इस पे आप मैसेज करके भी सब्सक्राइब कर सकते हैं फिर आपको सला दूंगा बुकों के चक्र मत पढ़िए समय बरबाद हो का समझ में नहीं आगा क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है आप देखिए इतनी च्यांदार चीज आपके सामने परखिया आराम से जल्दी बाजी मत कीजिए आपके पास पहले से बहुत सारे नौट से हैं भूक हैं वहीं नहीं पढ़ी जारी आप इन्हें कहां से पढ़ेंगे इस यह सोच कि आप लोग जाते हो और आप लोग नोट अच्छी चीजिद का चैन ने कर पाते आपके सामने आराम से फिर ध्यरीये के साथ सोचिए फिर आप लोग मं प्रिविट कर रहा हूं अनुछेद 163 कि कहता है कि राज्ये में राज्येपाल की सलायम साहिता के लिए एक मंत्री परिशद होगी जिसका मुख्या मुख्य मंत्री होगा बस और अनुछेद 163 हमारा कम्प्लिट हुआ अन्य मंत्री परिशद के संबंद में मुख्य मंत्री साहित जो भी बात पूछे अन्य उबंद पूछे तो वह अनुछेद 164 में आएगा मुख्य मंत्री न्युक्ति का प्रावदान अनुछेद 164 में है अब बात आता है कि मुख्य मंत्री हम किसे न्युक्त करेंगे मुख्य मंत्री की न्यूक्ति के संबन में कोई विशेश प्रक्रिया का उल्लेक नहीं है इतना द्यान रखे कि जो विधान सबा है विधान सबा में जिस दल को बहुमत प्राप्त हुआ है वहुमत प्राप्त दल का जो नेता है उसे मुख्य मंत्री न्यूक्त किया जाएगा बस यह हल्की सी पिरक्रिया है बाकि विशेष पिरक्रिया का कोई लेक नहीं है समेदान में मुख्य मंत्री की न्यूक्ती इम निर्वाचन से संब्सक्री नहीं है पहले तो आप लोगों कोई ध्या रखना है डूसरी बात मुख्यमंत्री की योगिता के संबंद में मुख्य मंत्री के योगिता के संबंद में संविदान में कोई लेख नहीं है उसके लिए विदायक होने की योगिता चाहिए समद के आप लोग किलियर हुए कि मुख्य मंत्री पद के लिए कोई विशेश योगिता नहीं है उसके योगिता है वो होंगी जो की एक विदायक के लिए होती है यह ध्यान राखें आप लोग मुख्य मंत्री बनने के लिए फिर वी हम योगिताओ की बात कर रहें नंबर एक वह राज्य विधान मंडल या विधान सबा का सदश्य होना चाहिए देखिए मैंने विधान मंडल लिखा है या विधान सबा क्योंकि राज्य स्थान में जो विधान मंडल है उसमें एक ही सदन है विधान सबा तो विधान सबा से होगा लेकिन जिन राज्यों में विधान मंडल के दोनों सदन है आगे बात करेंगे हम लोग विधान सबा भी और विधान परिशद भी तो मुख्य मंत्री कोई सा भी सदन का आधिए दूसरी बात उसमें वो सभी योगिता होनी चाहिए जो कि एक MLA के लिए होती है वह भारत का नागरिक होना चाहिए न्यूनतम आयू 25 वर्ष होनी चाहिए आला कि विदान परिशद के लिए सदस्य के आयू न्यूनतम 30 वर्ष होती है लेकिन क्या कहा मैंने दोनों सद्रों में से हो सकता है तो न्यूनतम आयू हमने कितने लिए 25 वर्ष राजिपाल उस सदस्य को मुख्य मंत्री बनाता है जो इन बाते सुन लिए हम लोगों ने आण सभा पहुंचेगा सभी में योग्यता आयर कि सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब बनाता है विद्धान सब्सक्रान के अहांने सबससे बड़ा दल का का नेता हो चुंहाँ आप लोग विधान सभा में सबसे बड़ा दल का निटा कौन है तो कि सबसे बड़ा दल को सबसे बढ़ा दल एक ये तो बहुमत प्राप्ट हो चुका है तो इस पस्टसरकारी दल बनाएगा एक इस पस्ट मोंत नहीं मिला है तो देखा जायेगा कि नेता किसको चुना तीन बाते के लिए बहुमत प्राप्त दल का नेता हो विधान सभा में सबसे बड़ा दल का नेता हो और तीसरा गठवन्दन का नेता हो सबसे बड़ा दल का नेता चुनापदा रा ना गठवंदर का फिर क्या करेगा राज्यपाल अपने विवेक अनुसार मुख्यमंत्री के न्युक्ति कर सकता है किन्टू उसे एक महा के अंदर विदान सभा में बहुमत साबित करना होगा बात सुनेंगे आप लोग पहुत इं माना कि राजेपाल ने अपने विवे के अनुसार मैं किलास को लाइक और शेर जरूर करें एक भाई लिख रहा है बर्मास्तर से सूपर पढ़ना होगा बिल्कुल बिल्कुल निसाना सही लगेगा तरह आपका धन्यवाद बिल्कुल सर्माजी मस्त रहिए हम पूर्ण रूप से विध्यारतियों के प्रटी मैं समर्पित हूं मेरा जीवन समर्पित रहा है आगे भी रहेगा चिंता मत किजी आप लोग और तब समर्पित ही कर दिया हम लोगों ने इसको सेवाई बनाली फिर वहां कंजूसी का नाम नहीं है आप मस्त रहिए सेलेक्शन यहीं से मिलेग का बता दूमें आप लोगों को दो बाते बहुत इंपोर्टेंट लिखिए यहां पर कि विवे का अनुसार कि माना की राजय पालने किसी को मुख्य मंत्री नुक्त कर दिया कि बहुमत दल का नेता नहीं चुना गया गठ्वंद्र का नेता नहीं है सबसे बड़ा दल के नि कि यह ऐसे व्यक्ति को मुख्य मंत्री नुक्त किया जा सकता है जो वर्तवाने विदान मंदल का सदेश्य नहीं है किन्तु क्या सर्त है किन्तु उसे छे महां के अंदर विदान सभा की सदेश्ता ग्रहन करनी होगी यह ऐसा नहीं कर पाता है तो वैपद नहीं रहेगा और कि दुबारा उसे मंत्री या मुखे मंत्री नहीं किया जाएगा छे महा के आधार पर ये ध्यानदने अंदर किया जाएगा एक महा के अंदर उसे बहुमत्त साविट करना थे का सभानना की विधान मतलों के सदेश्य Ricky नहीं है कोई बात दो आपना अपना अपना करना की राजिपाल को मुخ्य मंत्री न्यूक्त के संबन्द में अपने विवे के सकती का प्रियोक करने में निमिन परंप्रावव को ज्ञान में रखना होगा यह नहीं कि किसी दल को दो लोगी बहुमत है दो लोगों का लगता है समर्थन है और उसे मुख्य मंत्री बना रहे हैं ऐसा नहीं है साब उनको अपना विवेक अनुसार शक्ति का प्रियोग कर रहे हैं तो वो निमिन बातों का ध्यान रखेगा नंबर एक पर प्रपरण यह है कि विधान सभा में सबसे बड़ा दल का नेता कोन है तक सबसे बड़ा दल का नेता उन्हें सबसे पहले बुलाएगा की आईए आपको मुख्य मंत्री बनाते हैं आप भावमस्जिद्ध कर देना स्दुसरा चुनाव से पहले बनेतों के नित्यों को बुलाना चाहिए अब बात आतीय साथ कि विधान सभा में सबसे बड़े दल के नित्यों को बुला लिया अब बात आते गठ बंदन गठ बंदन हम उसको प्रात्मिक्ता देनेंगे जो विदान सभाके जो चुलाव हुए हैं चुनाव से पहले जो गठवंदन बना है उस गठवंदन के नेता को द्यालगना आप लोग चुनाव से पहले बने गठवंदन के नेता को बुलाना चाहिए रल बदल या चुनाव के पश्यात बने गठ बंदन के नेता को बुलाना चाहिए सबसे पहले देखो गठ बंदन के दो पॉइंट हमारे हैं यहां पे नमबर एक नमस्ते सर मैं ओन डुट्यू आर्मी में हूँ और जिसी टाइम मिलता है तो पक्का क्लास देखता हूं और स्चांस में ही मुझे PSI किलिर करना है विल्कूल देश की सिफाई को हमारे तरफ से सैलूट मेरे भाई कि मस्त रहिए मैं आपके साथ हूं कि आप एक लास रेगुलर लगाते रहिए जिके मैं आप मात नहीं खाएंगे कई बटकना नहीं आप लोगों को सबसे पहले विधान सभा में सबसे बड़े दलकर नेता को बुलाना चाहिए गठवंदन में दो पहले हम उस गठवंदन के नेता को प्रात्मुद देंगे जो चुनाओं से पहले बना हो और फिर अगर वहां प्रात्मुद नहीं है तो फिर उसके बाद गठवंदन बना उसके नेता को यदि एविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो विपक्ष के नेता को बुलाना चाहिए यह सब बाते आपको ध्यान में रखना इध्यान रखें आप लोग आपको बत मंत्री परिशद का कारेकाल है उसे बाते यांबी है इनका कारेकाल विधान सबा में विश्वास पर निर्बर करेगा कि विधान सबा का इन पर विश्वास कब तक है तब तक इनको विश्वास मत हासिल है तब तक मुख्यमंत्र रहेंगे और साधर्ण तब तक विधान सब कारेकाल पूर्ण नहीं हुआ तो मुख्यमंत्री चेंज हो जाएगा यह ध्यान रखे आप लोग तो कारेकाल साधनत हम पांच वर्स लेते हैं लेकिन ऐसी प्रस्तित उत्पन्न होती है विश्वास खो देते हैं या विधान सभा भंग हो जाती है ऐसी इस्तितिम कारेकाल कम रहेगा साब जर्ण देखिए कि मुख्यमंत्री का कारेकाल साधनत है पांच वर्स का होता है क्लियर इध्यान रखे आप लोग हूं है आगे बढ़ते हैं विकली किन्तों निमिन कारणों से प्रभाववित हो जाता है कि मंत्री परिश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने पा दूसरी बात त्याग पत्तर नहीं देने पर राज्यपाल द्वारा बरकास्त के जाने अब माना कि विश्वास खो दिया है और अपना त्याग पत्तर नहीं दे रहा है तो विधान्त सभा में इनका वहुमत नहीं रहा या इनके विश्वास नहीं रहा इनके पक्ष में इनके हिसे अऊके मangel ही सदेश नहीं रहे त्यान कर त्याइब पथर देने पर राज्यपाल द्वारा बरْकास्त किया सकते है कि आप क्या क्या अक्टर मतर्षी करते तक विधान सभा में विश्वास रहेगा उनके पक्ष में भुमत रहेगा उन्हें राज्य पाल भी नहीं हटा सकते यह ध्यान रखें आप लोग यह ध्यान रखें आप लोग कि चले हम लोग कि योगी ताजी पूचरें गठ बंदन क्या है को गठ बंदन का मतलब है जैसे कोई दल है और दो या तीन दल मिल गए और मिलके 40 विदायक इसके 20 इसके 30 इसके 10 इसके और उन्हों टैक कर लिया ठीक है यार अपने लोग सब मिल जाते हैं और मिलके अपना वहुमत है आदा प गठ बंदन के लिया दो चार डल मिलके विदाय GREG करते है और फिर यार आ आपको में मत्री बन जाए हमें को मंत्री पते देना समझगेए आप लोग वो है अब बात करते हैं मुख्य मुख्य मंत्री और मंत्रियों की शपत शपत और शपत का प्रारू मुख्य मंत्री सहीत मंत्री परिशद का परतेक सदस्य राजेपाल के समक्ष पद एवं गोपनियत दो शपत लेगा एक पद की लेगा और एक गोपनियत की लेगा पद एवं गोपनियत की शपत लेता है ये है शर्पत का प्रारूप क्या है शर्प हो इसक्त करेंगे जो शर्पत नहीं हो लेकिन साथ बात आती है कि जह ARE तो शपत का जो प्रारूप वह कहां है अब ध्यान रखना वो अनुसूची तीन में है और अनुसूची दो वो वेतन से संबंदित है किलियार आगे बात करते हैं मुख्य मंत्री कारे गहन करने से पूरो राज्य पाल के समक्ष निमिन प्रारूप में पद और गोपनिता की शपत लेता है इस बन की बात करूआं एक मैं आपसे गोपनिता की बात कर रहा हूं देखिए मैं अमुक कि इश्वर की शपत लेता हूं सत्य निष्टा से प्रति ग्यान करता हूं हम क्या कहते हैं शपत एवन परति ग्यान लेना अगर मालो मैं आस्तिक हूँ इश्वर का नाम लूँगा इश्वर की शपत लूँगा कोई दिक्कत नहीं क्योंकि मैं भगवान विश्वास करता हूँ नेकिल अब मैं नास्तिक हो गया मैं भगवान को मानता है नहीं हूँ मैं इश्वर को मानता ही नहीं हूँ तब इश्वर को मानता ही नहीं हूँ तो मैं शपत क्यों लूँगा तो आप क्या करेंगे परतिग्यान करेंगे या तो आप ये लेंगे या ये लेंगे इसलिए क्या लिखा होता है शपत या परतिग्यान शपत या परतिग्यान तो आस् स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अक्षुन रखूंगा मैं मतलब डोट डोट नाम आएगा राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंत्करण से निर्भेन करूंगा मैं भैय या पक्षपात मतलब पद की शपत ले रहे हम गोपनिता की नहीं देद्यान कर सुधिक है संविधान और विदी कि अनुशार न्याय करूंगा वह होगी पद की शपत अबयात करते हैं हम लोग साथ 국yu अब गोपणिता की शपत वो तो क्या होगी हमईरे मेरे पद की सपथ हो गई और हम बात कर रहे हैं अब लोग आप लोगों से किसके हैं आप लोगों से प्रतिज्ञान की वहां पद की शपत लिए यहां हम शपत लेंगे मोटा मोटा बता दूं आप लोगों को कि जो करतव्य हैं उन करतव्यों को जो हम निर्णा ले रहे हैं वो निर्णा एक बार गोप मतलब नाम सत्य निश्टा से प्रतिगान करता हूं कि जो विश्य राज्य के मंत्रिक रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएंगे अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्रिक रूप में अपरे करते व्यक्त मैं बहुत बढ़िया हूँ ठीक है समझ के आप लोग तो मैं परतक्ष अथुआ आम सब बढ़िया ही रहते हैं बस बढ़िया आप होने चाहिए और आप लगातार मुझे समय देंगे मेरे कई अनुसार चलेंगे तो निश्यत तोर से मानना आप भी सब बढ़िया होंगे बढ सब्सक्रा नहीं चल रहा विध्यारती को दूविदा में रखने वाला नहीं चल रहा मुझे लगा कि विध्यारती के पास में नोट्स हैं वह नोट्स हो सकता है कोई भाषा ऐसी हो समझ में नहीं आई हो तो एक बढ़ा गिप्ट में आप लोगों को दिया है कि आप नोट् यहां यूटूब पर लगाई जाए आप लोग एप लगाई जाए तक आप लोग आराम से पढ़ सके और अच्छी तरीके से विश्यवस्तों को समझ सके और एक्जाम से पहले एक बार रिविजन कर सके भी तो शपत लेंगे और पद और गोपनिता की समझे आप लोग आगे बात करते हं मुख्यमंत्री यह मंत्रियों के व्यत्न बैते हैं कि मुख्यमंत्रि मं HomВО अन्वा मंत्र प्रिशंद व्यत्र नंज्र मत कर देना अप राष्ठ पति मत करदेना आप राश्ठ पति मत कर आप संसद मत कर देंदा यह ध्यान रखना आप लोग अगर केंद्रिये यानि प्रधान मंत्री और केंद्रिये मंत्री मंदल की बात आती है तो इनके वेतन भत्तों का निर्धारण संसद करेगी और राज्ये के मुख्य मंत्री सहीद कूरे मंत्री परिशद की बात आती है तो राज्ये में मुख्य मंत्री का पद जनवर 1950 में लागू हुआ यह ध्यान रखें आप लोग पहले एकिकरन के समय आप परधान मंत्री का पद पढ़ते हो परधान मंत्री केंद्र में गया राज्ये में मुख्य मंत्री का पद लागू हुआ और राज्ये के पहले मनुख्य मं कहता है राजयपाल के पास है लेकिन हमारे संसद्य शासन प्रणाली होने के कारण राजयपाल के नाम से वो कारिये होते हैं वास्तिक्ता में उन शक्तियों का जो प्रियोग करते हैं तो द्यान रखना वो कौन करते हैं मुख्य मंत्री जी करते हैं वेरी वेरी राज्यपाल में नहीं हैं किन्तु व्यवार में उन सब का प्रियोग राज्यका मुख्य मंत्री करता है क्योंकि यहां क्या लिखा है राज्यका सम्विदानिक परधान राज्यपाल राज्यका सम्विदानिक परधान राज्यपाल क्लियर और वास्पिक परदान मुख्य मंत्री आप कहाएंगे हम लोग कि सर मुख्य मंत्री के जो कारिये हैं वो मुख्य मंत्री के कारिये कौन-कौन से जरा देखिए आप लोग मुख्य मंत्री का सबसे बड़ा कारिये है वो है मंत्री परिशद का गठन करना मंत्री परिशद का जो गठन करेगा वो मुख्य मंत्री करेगा मुख्य मंत्री ही मंत्रियों के सूची राज्यपाल मोदे को सोपते हैं और वानी राज्यपाल उन्हीं को मंत्री बनाता है कारिये विवाजन द्यान रखना वो भी मुख्य मुख्य मंत्री करता है वो अलग बात है कि सम्विदानिक मुताबित वो सक्ति राज्येपाल के पास है यह द्यान रखें आप लोग मुख्य मंत्री का पर्थम कारिये होता है मंत्री परिश्द का परखास्ट कर सकता है मैंने आपसे क्या कहा था कि मंत्री परिशत सामुइक रूप से स्तामुइक रूप से उत्तरदाई होती है वो विधान सभा के परति होती है याद किजिए अनुछेद 164 की धारा दो मैंने आपको पढ़ाई थी लेकिन वह व्यक्तिकत रूप से हाई थी में आप लोगों को वह राजणेपाल के पर पर्साथ प्रियंत पधरण करता है कि मुख्यमंत्री जी कहरें तुझे मंत्र नहीं बनाना त्याक पत्र देरा तो वह कैसी मंत्री तो क्या करेंगे फिरुनने लिए मुख्यमंतरी मंत्री परिशन की बेटक कते माला why वीवाजन कर दिया उन्हें मंत्री बना दिया उनको जो विवाग दे दिया अब यह नहीं आप उस्टे चैलेंज कर रहे आप कोर्ट में जा रहे हैं आप मानने न्याले में जा रहे और आप कहरेखीR Taa तो उमर से भी सीर रहों मैंदस बार विदागी रह सकता हूं जो राच फॉका हूं मुझे मंत्री यह नहीं है और एक रोख बझलाल से pret होगे एक बारक से विदायक है अब ये थोड़ी पांस-चाथ वार से विदायक वजा के देंगा नियसाब ऐसा थोड़ी होता है यानि न्यायले में इससे चुनोती नहीं दी जा सकती मुख्य मंत्री मंत्री परिश्द की बैठक होती है उसकी अधिक्सतर करते हैं कि मंत्री परिश्द का मुख्य कोन है मुख्य मंत्री मुख्य मंत्री जब चाहे तब मंत्री परिश्द की बैठक बुला सकता है समय वे इस्तान का रिधारन कर सकता है मुख्य मंत्री के ट्याग या पत्तर देने पर मंतरी प्राश्र मो जाता है मुख्य मंत्री की मिरत्यों होने से मंत्री प्रश्र बना दिया ब्लोग लोग एप से चालीस दोसो उस पे भी आप लोग मैसेज करके ओडर कर सकतो इस प्रकार से इस्पाइल बाइंडिंग वाएंगे आप लोग मन चाहे जैसे पड़ें मन चाहे जैसे मोडें कोई दिक्कत नहीं है अच्छी क्वालिटी एवान बड़िया पेपर बड़िया कवर लिखी आप लो लोग हाई लाटर चलाएए मज़ा आएगा आप लोगों को देख रहें आप लोग तो यह आप लोग वाट से भी कर सकते चोराण में 6884-200 नंबर पर कोई मंत्री कहता है मैं तो त्याग पत्र नहीं दूंगा नहीं दूंगा मैं तो कोई बात नहीं मुख्य मंत्री जी ने अपना श्यूम का त्याग पत्र दे दिया तो संपूर्ण मंत्री परिशद भंग हो जाएगी कि अगर मुख्य मंत्री जी की मिरत्यू हो जाती है मुख्य मंत्री जी की मिरत्यू हो जाती है तो भी मंत्री परिशद भंग हो जाती है बहुत अच्छा सवाल बनेगा कि मुख्य मंत्री जी ने त्याग पत्र दे दिया क्या मंत्री परिशद भंग हो जाएगी बिल्कुल हो जाएगी सवाल पूछेंगे क्या मुख्य मंत्री जी की मिरत्यू हो गई और मिरत्यू होने पर क्या मंत्री परिशद जीवित रहेगी नहीं मंत्री परिशद भंग हो ज साब साब बताया था कि राज्यपाल की सलाय इमसाहिता के लिए एक मंत्री परिशद होगी जिसका मुख्या मुख्य मंत्री होगा यहीं मुताबिक अनुचेद 163 के मुख्य मंत्री का जो कारी है वह राज्यपाल के प्रामर्ष इमसाहिता के लिए एक मंत्री परिशद होगी ध्यान रखें आप लोग अनुचेद 167 मैंने आपको पहले पढ़ाय था अनुचेद 166 में सरकार के कार्य संचालन से संबंदित बाते थी मैंने आपको चार अनुचेद शुरुवात में ही बताए थे नंबर एक आपको अनूचेद 163 बताया था मुख्य मंत्री मंत्री परिशद राज्यपाल को साइट आय जल्हा देने के लिए अनुचेद 164 आपके मंत्री परिशत के संबंद में अन्य प्रावदान अनुचेद 166 राज्य का कार्य संचालन और अनुचेद 166 ध्यान रखें चार अनुचेद मैंने बताया थे वो भी ध्यान रखें आप लोग हम् हमुति मंत्री विदी अवं परस्मंधी सुचना राज्य पाल को देगा और ध्यान रखें देने के लिए बद्य है कि विधि अवं परस्मंधी स्ूचना आपके वह राज्यपाल को देंगे अनुचेद 166 लगाली जिये बहुत जम ने पूछता है इसको और मंत्री परिशद ने जो भी कोई नीर्णे लिये हैं वो नीर्णे की सूचना भी मुख्य मंत्रीजी रज्येपल को देंगे है औरओ वो सभी सूचनाय जो राज्यम मांगे इसका मतलब यह नहीं सूचना मांग ले आपके घर में क्या चल रहा है आपके अप्र जो सासन और आप लोग करेंगे तो आप लोगों के पर्सासन और विदि से संबंदी मामलें उन्हें की सुचनाओं की बात हो रही है यह द्यान रखें आप लो मंत्री परिशत के निनों से राज्यपाल को अउगत कराएंगे राज्यपाल द्वारा मांगे गई सुचनाओं उपलब्द करवाएगा मुख्य मंत्री राज्यपाल और मंत्री परिशत के मद्दे एक कड़ी होती है य मुख्य मंत्री जी राज्य पलता उस बात को पहुचाएंगे मुख्य मंत्री विदान सभा का सत्र बुलाने के लिए राज्य पाल को सला देगा राजनेतिक पर्सासनिक होता है तो रज्य का पर्थम जो लोग सेवक होता है अगर सबसे बड़ा होदा होता है आपको बढ़ा जाएगा आगेचल के पॉलेटी में तो सबसे सबसे बड़ा होदा होता है वो होता है आपके मुख्य सच्यू का राजनितिक में सबसे बड़ा होदा होता है वो होता है मुख्य मंत्री का और समविदानिक तोर पर सबसे बड़ा होदा होता है वो होता है राज्ये दोट रैज्य मंदल इवं राज्य योजन बोड इस अंत्राजिय का प्रतनित्तु करते हैं यहां इसमें राज्य का करेगा फ्रतंतर दीकों कोन करेगा वो ध्यान रखेंगे आप लोग मुख्यय मंत्री करलेंगे की मति पूरी विधान सभा की बात करनी पड़ेगा इसमें मैं जड़ा देखता हूं आगे कर लोग इस कि बात करेंने करके लोगों को는지 करें नहीं और तो सबींस करेंगे please यहाँ लोगों की मुख्य मंत्री है यहां लोग zasब figurता लेता हूं यहां से आप ऩहाँ लोग बात करेंगे ठीक है ओक्य-ओक्यों निसको क्या इस्तिति है महाधिवक्ता और यहां पर हम लेखेंगे यह आप लोगों के मुख्यमंत्री के कारिये मुख्यवर्यपल समीने कारिये यह हो गया अभी बात करेंगे इसके वह हम विधान सवम पड़ेंगे वह हम विधान सवम पड़ेंगे यहां नहीं पड़ेंगे अभी पड़ेंगे इसको राजस्तान के संद्रम में मुख्य मंत्री देखें मित्रों तक पहले हमें तो वह अलग से विधान सवम दे रखा है मै केवल छोटी बात करेंगे कि अधिया आप लोगों के जो मुख्य मंत्री है राश्तान के पहले मुख्य मंत्री इलेक्षिन हमारे 1952 में हुए थे फर्वरी मार्च का महीना में इलेक्षिन हुए थे मार्च 1952 में सरकार का गठन हुआ था आपका क्या कोश्चन है जरा दुबार रखी आप लोग तो टैस्ट के सिरीज के वीडियो सुलिशन उनका कहीं नहीं है वहां पर तो आंसर के आप लोग देखेंगे उनका कहां उनके सुलिशन नहीं है देखिया आप लो थी एक शब्द है हमारा निर्वाथित एक सब्द सब्सक्राइब लेकिन मुख्य मंत्री हमने जनवर 1950 में चुल लिया तो वे राजस्तान के मनुथ मुख्य मंत्री थे जो कि हिरलास शास्त्री जिट थे राश्तान के प्रथम निर्वाचित मुख्य मंत्री उज टीकराम पालिवाल कि थे मार्च ऐच 19512 से अक्टूबबर 1952 तक और फिर इनौने इस्तीपा दिया था और जे। नरण व्यास को मुखह मंत्री बनाय गया था और टीकराम-पालिवाल को उप मूखह मंत्री भिान के पहले मुखह मंत्री और फिर उप मूखह मंत्री वो तो राजस्तान के मनोनित मुख्य मंत्री नहीं तो पंडित हिरलाल शास्त्री रहें और पर्थम यह जो 1950 से लेके और 1952 का जो समय है इसमें तीन आप लोगों के मनोनित मुख्य मंत्री रहें कितने तीन राजस्तान में मनोनित मुख्य मंत्री के तरह तीन रहें अगर सबसे पहले आप लोग बात करते हो तो आप लोग कहेंगे पंडित हिरलाल शास्त्री दूसरा CS वेंकेट चारी और तीसरा जे नाराण व्यास समझिये भाई समझिये आराम से नंबर एक पंडित हिरलाल शास्त्री नंबर दो के सियसे वेंकेटाचारी नंबर टीन जैनारांण व्यास समझते के राष्थान के वो मननुनीत मुख्यमंपरी जो बाद में निर्वाचित भी रहे थे वह जैनारांण व्यास हैं तो आपने करामपालि आपके अर्लाद शास्त्री को देखा वेंकेटा चारिजु को देखा जैनराण व्यास को देखा तबज़ के यह तीन आपके मनुलित मुख्य मंत्री रहें द्यान अकान आप लोग और इसके बाद में हम लोग बात करते हैं राजस्तान के परथम निर्वाचित मुख्य मंत्री, राजस्तान में जो इलेक्शन हुए 1952 में और 1952 में मुख्य मंत्री हमें 69 व्यास साब को बना ना था, लेकिन 29 व्यास दो संसद्य सीटों से चुनाव लड़ते हैं, जोधपूर B और जालो A, लेकिन दोनों संसद्य साब को वहुमत पर आप दलका नेता चुना कांग्रेस ने और फिर यह क्या बने मुख्य मंत्री बने पिर बाद में चैनरान व्यास के बिना राजस्तान की राजनी अधूरी थी इने किसंगर विधान सबा सीट हुआ करती थी वहां से चानमल महता विधान सबा सदेश्य थे उनसे इस्तिपा दिलवाया वहां चुनाव लड़वाया उप चुनाव करवाये और फिर यह क्या बने विधायक बने बने चैनरारीय करिए राजनाव राज्या मेस सरवड कार्येकाल मुक्य मखन लाल्से रिया संसद शाचिव कằद बना या षंकJan न्यूक्ति शुरूई वित्रो जो संभागे व्योस्ता है आज हमारे पास चल रही है 1929 में सुरूबात हुई 1962 में जो संभागे व्योस्ता पर रोक लगाई वो भी इनके दुवारा लगाई गी थी संभागे व्योस्ता को पुने सुरू किया था तो राज्य के वह मुख्य मंत्री जो तीन कारेकाल लिए मुख्य मंत्र है संभागे रहें रैस्तान के परतम मुख्य मंत्री अपकी सुरू रैस्तान की सबसे लंबे कारेकाल वाले मुख्य मंत्री परतम तो मनुल्ट तिरल अस्ते निर्वाचित आपके ठीकरां देखाओ लेकिन इन्होंने तीन तीन बारं ये जा रहे हैं मुख्य मंत्रu रहे है मौलाल सुकादिया हरिदियो जोशी बैर्शिंग शेकावाद और अशोग गैलोटthen ये जो मुख्य मंत्री बने उनमें ध्यान रखें राज्य के एक मातर महिला मुख्य मंत्री वसंद्रा राजे रही हैं अगर आप करें राज्य के अलब संख्यक मुख्य मंत्री वह बरक्तुल्ला खा थे अलब संख्यक इंगी पदपर रहते वह देखेंगे हम लोग कि पदपर रहते वह मुख्य मंत्री बर्गतुल्ला खाथे अंगर अनुशुचित जाती से जो मुख्य मंत्री रहें उनका नाम जगंणात पाडिय साब है और राज्य में सबसे नियूंतम कारेकाल किसका है ध्यान रखें आप लोग वह इरलाल देवपुरा का है यह नियूंतम कारेकाल कैसे रहा सब बाते आप लोगों बताई जाएगी तब हम विधान सबाब पढ़ेंगे तब कि पहली विधान सबाब में कितनी सीटे मिली इन्हे आप खुद देखिए मेरे कहने से कुछ नहीं होगा आप खुद देखिए अब बात आती है राज्तान में उप्मुख्य मंत्री मित्रों उप्मुख्य मंत्री का सम्मीदान में कोई प्रावदान नहीं है उप्मुख्य मंत्री का ना कोई वेतन का प्रावदान है ना कोई पदगा यह नहीं है तो वेतनवात काहसे मिलेंगे यह मंत्री होता है लेकिन लेकर मुखे मंत्री व्यवस्ता ने बना दिया राजनेतिकाणों से लेकिना मुख्य मंत्रियों की न्युक्ति होती है सबसे पहले हमें उप मुख्य मंद्री के आशुकत पड़ी वो साब हमें 1952 पर पड़ी क्यों पड़ी क्यों कि سिटिंग जो मुख्य मंद्री है पालीवाल साब से इस्तिपलिया गया था मन नहीं था इनका नाराज हुए और जेनान व्यास को मुख्य मंद्री बनाए गया था नाराज जाहिर की इन्हें शांत करने के लिए इन्हें उप मुख्य मंत्री बनाए गये था रास्तन के पहले उप मुख्य मंत्री वो कौन रहे हैं वो टीकराम पालिवाल साब रहे हैं इसमें आपके आ जाएंगे टीकराम पालिवाल साब रहे हैं फिर हरी संकर भावड़ा सा गई है कि नूइछी भी आपको पूप मुख्य मंत्रियों की शाण έχει मिलेगी मुख्य मंत्रियों की बाद में कारेकाल के बार ठीक है वहां लुग बात करेंगे के वहां जोड़िये मैंने यह को वाद्दीविया कुमारी जी को और प्रेम चंद बैरवाजी को वहाँ जोड दिया गया है चिंदा मत किजिए आप लोग वहां में मिलेगा यहां से चार ठटा नहीं हरजाना चीद लिन नहीं अठा वह आगे आप लोगों को मिलेगा वहां आप लोगों को अब तक पूरे अंटरी और फिर उन्हें अपमुख्य मंत्री बनाए गये था और आपको मिला के साथ उप मुख्य मंत्री बन चुके आगे बात करेंगे राजस्तान के पर्थम उपमुख्य मंत्री टीकराम पालीवाल साथ यह भी आप से पूलख सकता है किसकी सरकार्म बने तो आप लोग अधाईस दिन होगे और निंटम कारेकाल वाले उप मुख्य मंतरी कमला बैनिवाल हैं 10 माहा 24 दिन दोरु बाते के लिए सबसे लंबे समय तक उप मुख्य मंतरी का जो समय रहा है वो हरीशंग भावड़ा साब कर रहा है और उनका जो कारेकाल रहा है वो चार वर्स 11 महां 28 दिन कर रहा है लगबग पूरे-पूरे 5 साल मानी आप लोग नियुनतम कारेकाल कमला बैनिवाल कर रहा है बारतिय जंता पार्टी सरकार में एक मातर उपमुखे मंतरी हरीशंग कर बावड़ा बने थे अब यहां कोमा लगा देंगे हम लोग यहां पे राजकुमार दिवयकोमारी हो जाएगी यहां पे बैर्वा साब हो जाएगे आगे है अरिशंग भावड़ा सब्तुख का दिक्ष भी रहे पहुए और लेसब्त के लंबा कार्यकालीं रहा है बनवरलाल बैरवह और सचीन पाइलेट लोगसभा के सद्धिय भी रहे हैं वो मुक्ख्य मंत्री जो लोगस्भा संसाथ केंद्रिय मंत्री रास्तान κांगxton कमेटी के अध्यक्षन के ken Speed acey गुजरा तिरपुरा नि stressed saoadsinovra, रैज्य पाल रहें कमला बैनिवाल समझे मुख्य मंतर अशोक सब्कारbakतर तीन मूख्य मंतर हैं और राज्य की पहली महिला मंतरी कमला बैनिवाल है यह चार्ट साथ यह आप लोगों को मिलेगा यह आप लोगों में अपडेट कर दी है लेकिन यह मिलेगा आप लोगों को कहां आपके विधान्द सबा में है ठीक है यह मिलेगा आप लोगों को कि यह भी हम लोग पढ़ेंगे यह अलक्षी हम पूरी एक क्लास रखेंगे इसकी समझे ना पूरी एक क्लास रखेंगे अपर लो बात करते हैं साथ की हम लोग क्लियर वो दिकत किसी को देखिए वो अलग से बात करेंगे हम लोग आपके मुख्य मंत्री एक एक की हम लोग अलग से बात करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं राज्य के महाधिवक्ता राज्य के जो महाधिवक्ता है जो प्रकार से केंदर सरकार में महा न्यायवादी होता है ठीक उसी प्रकार से महाधिवक्ता राज्य मोता है राज्य सरकार को कानूनिस सला देने वाला वो महा अधिवक्ता होता है और महा अधिवक्ता एक सम्विदानिक पद है सम्विदान में उसका उल्लेक है और सम्विदान में उल्लेक है इसका मतला क्या बात है भाई यहां अनुछेद 165 यह उल्लेक करता है कि राज्ये में एक महा अधिवक्ता होगा लेकिने अत्रीक्त महा अधीवक्ता को उल्लेक समविदान है, हम लोगे अलग से बात कर लेंगे, ठीक है, तो आज Delhi Class, हम यहींतक रखेंगे, आप सभी मित्रों को एक बार पुने मेरा निवेदन कि एबुक के रूप में रायथान के समस्थ नोट्स आपको फिरी में उपलब्ध हैं आप उसका प्रिंट आउट नहीं ले सकते रायथान के मोबाइल एप पर आप लोगों को जाना है और रायथान के मोबाइल एप पर ज नोट्स एक तरफ क्योंकि वे सैकड़ों किताबों का ही निचोड है लेकिन मैंने यह किया है मेरा जो अनुबव रहा है मैंने खुदने नोकरी प्राप्त किये मैंने फिर काफी टेम से विध्यारती जुड़ा हुआ हूँ कि कौन सी बात है जो विध्यारतियों के लिए काम पहुंचता है पहुंच सकता है अनाशक पेजों कि संख्या नहीं बढ़ानी हम लोगों को तो वाके आप लोग नोट्स पड़े नाइथान का निशी तोर से आपको अलग मिलेगा आप सभी को शुबरात्री धन्यवाद राम राम साभ पहले उप मुख्य मंत्री बात करें ह फिर हरी शंकर भावड़ा यह उप मुख्य मंत्री का नाम है यह इनका कारेकाल है और यह इनके कि सरकार में रहे यह भी ध्यान रखें तो अब तक कुल मिला के साथ उप मुख्य मंत्री रहे हैं देखिए मुख्य मंत्री का सम्मीदान में कोई किसी प्रकार का प्रावदान नहीं नहीं याप द्रेण रखेंगे दूसरी बात राजस्थान के पर्थम उप मुख्य मंत्री उप में मध्या प्र्फम उठा ले हम लोग बता देंगे कि टीकराम पालिवाल साथ बात आती है सरवादिक कारेकाल वाले उपमुक्य मंत्री अरी शंकर भाबडा लगबग आप पांच महीने का कारेकाल मानके चली है आप लोग और न्यूनतम कारेकाल आप लोगों से पूछा जाए तो आप लोग बता देंगे न्यूनतम कारेकाल व पास आप सबर रखिए नियुनतमकारी काल बारतिय जनता पार्टी सरकार में एक मातर उपमुख्यमंत्री अरिशंकर भावड़ा थे लेकिन अरिशंकर भावड़ा कब तक थे तो ज्यान रखे तब तक थे तब हमारे पास में प्रेमचंद बैर्वा साब है और दिया कुमारी किसके हैं और तीन किस से रहें बीजेपी से रहें ध्यान रखें आप लोग करते हैं अरिशंकर भावड़ा विदान सभा का अदक्ष भी रहे हैं पनवारलाल बैर्वा साचिन पालेट लोग सबसादिशीव रहें इनके अपन कल बात कर चुके थे ठीक है यहां बातों थी आप हम लोग बात करते हैं राजस्तान में विदान सभा व्य मुख्य मंत्री यहां से अम लोग कराश शुरू करेंगे आच देख jestem बहुत ध्यान सुनेगा अप लोग हमने विदान सबा लिये कि विदान सबा कौन सी है और वहां देखेंगे हम लोग तो वहां मुख्यमंत्री कौन है विशेस क्या है तीन कोलमम मने इसको बाठ दिया है पित्रो समय आता है हमारा पाच जनवर 1951 तक हिर्वा शास्त्री और हमने विदान सबा की जगे यहां पर डेस लगा है क्योंकि विदान सबा का जो गठन होता है वो का भोगा 1952 में होगा मार्च 1952 का समय था मार्च 1952 में विदान सबा का गठन होगा इससे पहले हमें मुख्यमंत्री का पाच जनवर 1950 मिल चुका है तो यह दोर 1950 जनवरी से मार्च 1952 का दोर रहा है यह क्या रहा है यह द्यान रखें आप लोग यह मनोनित मुखे मंत्री रहे है निर्वाचत मुखे sensitive मंत्री हैं और इनके बाद जै नाराण व्यास तीसरे मनोनित मुख्य मंत्री रहें तो कुल मिला के मनोनित मुख्य मंत्री आपको तीन देखनों को मिलेंगे राज्य के पर्थम मनुनित मुख्य मंत्री विशेस माईए, लोगसव सदेश्य भी रहे हैं, जैपूर रियाशास से समिदान सभा के सदेश्य भी थे राज्य के दूसरे मनुनित मुख्य मंत्री ध्यान रखें आपलो, भाकी ओर डिटेल ध्यान मत रखें आपलो ये ध्यानकना पहला इरला शास्त्री, दूसरा सीएस वेंकेटाचारी, तीसरा जैनाण व्यास और जैनाण व्यास रहे हैं तीन मार्च 1952 तक तीसरे मन्नोनित मुख्य मंत्री अब समय आता है 1952 का, तो रामराम सभी को में रामराम, 1952 का समय आया, 1952 में चुना हुए है, चुना हुए तो कांग्रेस को बहुमत मिला, 160 सीटों पर लेक्षन हुए, विधान सभा पढ़ाऊंगा तब आपसे बात करूँगा, पर्थम दुतिय तित्य विधान सभा, तब आपसे एक एक सीटियों बात करूँगा, 160 सीटों पर लेक्षन हुए, वो अजमेर बेरवडा की विधान सभालक थी, और उनमें 82 सीटे का लड़ते हैं व्योद्पुर्भी और जालोर एसीट से और दोनों जगें हार जाते हैं तो फिर बहुमत दलकर नेता टीकराम पालिवाल को सागों चुना गया और टीकराम पालिवाल राजस्तान के पर्थम निर्वाचित मुख्यमंत्री बने नमबर एक बात दूसरा फिर जैसे ही विधान सबाम पहुँचे तो संकर टीकराम पालिवाल जी प्याना था टीकराम पालिवाल से इस्तिपलिया और इस्तिपलेज से नाराज हुए हैं नाराज जी तो अभी में बढ़ा के आया हूं आप लोगों को इन्हें उपमुख्यमंत्री बनाय गया जो के रस्त आप और इसके बाद मोहनलाल सुकाडिया इन्हें आधूर्य रास्त्राण का निर्माता कहते और राज्य के सबसे कम उमर में जो मुख्यमंत्री बने इस ध्यान रखें वो मोहनलाल सुकाडिया साम बने मोलाल सुकाडिया तो बातों बहुत इंहिप्वर्टेंटर है नमब बॉसिष्ट पूरी की है आगे बड़े हम लोग तो ये बात के लिए हुई दूसरी बात हम लोग करें कि एक तुर राज्ये के सबसे युवाह जो ये मुख्या मंतिर हो सबसे लंबा जो समय तक मुख्या मंतिर रहे हैं वो कौन रहे हैं मौलाल सुकाडिय साथ इनके समय राज्तान का एकिकण पूर्ण हुआ तो इन्हें आधुनी राज्तान का निर्माता भी कहते हैं किलियर अब हमारे पास विधान सबा दूसरी अब गोर करने वाली बात यह है कि जो पहली विधान सबा है क्या कहा पहली विध विधान सबा है तो पहली विधान सबा है उसमें तीन उपमुख्य मंत्री बनाए नंबर एक टिकराम पालिवाल नंबर दो जेनन व्यास नंबर तीन महुलाल सुकाडिया यह कि लिए रुवा बात करते हैं हम लोग दूसरी है कि दूसरी विधान सबा जो 1957-1962 चले कि इसमे आ जो मुख्य मंत्री बनेंगे मौलाल सुकाडिया ध्यान मेरे आप लोगोगों को दूसरी बार मुख्य मंत्री बनें एक तुझ यह importent रहान रखे कोण सी विधान सबां सबा ने कितने उपमुख्य मंत्री दिये है जैसे आप लोग देख रहे हूँ यहाँ पर आपके प पूरी एक विधान सब्सक्राइब बात आता है तीसरी बार महलाल सुकाडिया फिर मुख्य मंत्री बनते हैं और पूरी पांस साल रहे अब इनके समय में पहली बार राष्टपती शासल लागू हुआ और राष्टपती शासल में पहले बता चुका आप लोग को ठीक है अब आता है हमारा तीन बार मुख्य मंत्री बन चुके हैं मौनलाल सुकाडिया और अब विधान सब्सक्राइब हमारी चोथी आती है चोथी विधान सब्सक्राइब उननीस सड्सर से उननीस सब्सक्राइब यह भी पांस साल के लिए मौनलाल सुकाडिया साब है तो मौनलाल सुकाडिया साब क्या बने मुख्य मंत्री बने है पाथ से इंसे इस्तिपा लिया गया और इस्तिपा लेकर फिर बरक तुल्ला खा जोधपुर के थे हलाकि इन्हों ने जो चुनाव लड़ा था वो तीजारा विधान सब्सक्राइब से लड़ा था कहां से तीजारा विधान सब्सक्राइब से तो चो राज्जे में सर्वदिक समय तक कार्य करने वाले मुख्य मंत्री हैं वो ध्यान रखें आप लोग कोन महुलाल सुकाडिया अपने संभागिय व्योस्ता का नाम सुना ऐसा थी हो आज पढ़ते हैं हम लोग इस संभागिय व्योस्ता 1949 में प्रारंभ हुई और 1962 में मोहुलाल सुकाडिया जी मुख्य मंत्री थे मोहुलाल सुकाडिया के कारिकाल में इस संभागिय व्योस्ता पर रोक लगा देगे 1987 में आगे चलके अरीदेव जोसी जी मुख्य मंत्री रहे तो वे संभागिये व्योस्ता को पुने शुरू किया इसलिए ध्यान रखें आप लोग तो संभागिये व्योस्ता पर रोक लगे ये जो बरक तुल लखा है रज्य के एक मातर अब तक के अलब संख्याग मुख्य मंत्री तो वो कौन है बरक तुल लखा है निर्वाचन चेतर तिजारा जहां से बालक नाच जी अब मानिये सदेश्य हैं विदान सभा के तो वो तिजारा से इन्हों ने चुनाव लड़ा था वित्रो भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ निर्वाचन चेतर वाला तो भारत पाकिस्तान युद्ध निर्वाचन के समय राज्य के मुख्य मंत्री कौन थे तो आप कर देंगे बरक तुल लखा थे तो पहले विदान सभा ने हमको तीन मुख्य मंत्री दिये तीकराम पालिवाल जेनन व्यास मोहलाल सुकाडिया दूसरी विधान सभान में हमें मोहलाल सुकाडिया तीसरी विधान सभा में हमें मोहलाल सुकाडिया चोथी विधान सभा में फिर हमें दो मुख्य मत्री मिले पहले तीकराम सुरी आपको मोहलाल सुकाडिय साथ फिर इन है इसे समन्ना पड़ेगा हर जगे ट्रिक्स काम नहीं देती है द्यानकन आप लोग कि इसके चकर बैठे रहना आप लोग कि को अ कि हर जगे काम नहीं देगी झाल झाल आप बात करते साती हम लोग आप लोगों के पांची विधान सवा देखिए पांची विधान सवा 1922 से 1937 पूरे पांच साल के लिए चलेगी पहली पांच साल के लिए पांची विधान सवा में तीन मुख्य मंत्री मिले दूसरी में एक मिला तीसरी में एक मिला तो तीमें हमें दो मिले और पांचीवीं फिरम को दो देखने को मिलें परक्तुल्ला खास आप दूसरी बार मुख्य मंत्री बने राष्ट्रां के पहले अलफ संक्य मुख्य मंत्री और राज्जी के पहले मुख्य मंत्री जिनकों निधन फद पर रहते हुवा बरक्तुलला जी का हार्ट अटेक से कारेले में निदन हुआ जब कारेले में निदन हुआ तो फिर हरीदेव जोशी साब को कि विधान सभा में कि नेता चुना गया जहां रखिया आप बहुमोद प्राफ दल का और हरीदेव जोशी जी मुख्य मंत्री बने जो संभागी विवस्ता नमस्ते भई नमस्ते बिलकुल नमस्ते जो संभागी विवस्ता है तर विधान सभा में टोटल कितनी सीट्स होती है यार नमन भाई यार क्यों लाचार कर रहा है मुझे मुझे क्यों लाचार कर रहा है सब को पता यार विदान सभम कितनी सीठे होती है वो जन सिंख्या पर निर्वर करेगा 1931 की जनगणा की आधार पर है बात है हमार राजिस्तान में कितनी है आप सब मालूम है दोसों है ठीक है वर्तमान की बात कर रहा हूं है तो जो संभागी विवस्ता पर मोहुनलाल सुकाडऴ साब ने रोक लगाई थी उस संभागी विवस्ता को पुनेह हरीदियों जोसी साब ने शुरू किया नमबर एक बात दुसरी मत्नेल लगातार दसवार और विधायक विदान सबा अद्रक्ष भी रहे और ध्यान रहे वेरी इंपोर्टन्ट यह है कि ये तीन बार मुख्य मंत्र रहेंगे और तीनों में से एक बार भी इन्हों ने अपना कारे काल पुर्ण नहीं किया ये वेरी इंपोर्टन्ट है कि यह दो जश्वार विदायक रहे लगातार है विदान वदक्ष रहे मुख्य मंत्रि की रूप में तीन बार कारे किया तेकि तीन. बार में से एक बार भी कारे काल पूर्ण नहीं नहीं किया और फिर असा मेगाल्य पश्यम बंगाल के राज्य पाल रहे रास्तान के वह मुख्य मंत्री जो तीन बार मुख्य मंत्री रहने के बावजुद भी एक बार भी अपना कारेकाल पूर्ण नहीं किया आप उत्तर देंगे अरिदयो जोसी साब ध्यान रखें आप लो फिर मुख्य मंत्री बना कारेलम निदन हो गया फिर अरिदयो जोसी जी बने यह द्यान रखें आप लोग आगे बात करते हैं लोग छटी विधान सबा यह वो विधान सबा है जहां कांग्रेश को बहुमत नहीं मिला साथियों कि आपको एक-एक विधान सबा करवाउंगा क्या बात है बहुत वड़िया वेरी गुट चलिए उलजते रही विटा इसी प्रकार का आप लोग उलजते रही है आप लोग ठीक है बिलकुल आप उलजते रही है और टीचरों को उलजाते रही है समय निंकलता जाएगा ठीक है आगे बड़े हम लोग आगे बड़े हम लोग चलिए यहां मरपाच छटी विधान सबाई और छटी में बहरु सिंग्षेकावजी मुख्य मंत्री बनेंगे रज्जे के पर्थम जो गेर कांगरे से मुख्य मंत्री है वो बहरु सिंग्षेकावजी जिस तीन बार मुख्य मंत्रि रहेंगे म CT अरु सिंग्षेकाव म मंत्र रहेंगे और अशोग हैकंडि व्ल्हाश्ज चार इन बार मुख्य मंत्री रहे भारत के उप्राष्ट पती रहे यह भी ध्यान रखेंगे आप लोग रहस्तन के वो मुख्य मंत्री जो रहस्तन के प्रथम गैर कांगरीसी मुख्य मंत्री रहे रहस्तन के वो मुख्य मंत्री जो बाद में भारत के उप्राष्ट पती रहे आप सब पढ़ाएंगे आपको विधान सवा विधान परिशत सब पढ़ाएंगे आप लोग को लेकिन जो टोपिक चल रहा है वहां रही आप लोग कि सात्वी की बात करें हम लोग 1980-1985 जगनाथ पहाड़य साब मुख्य मंत्री बने जगनाथ पहाड़य साब में इंपोर्टेंट यह राजिस्तन के पहले और आप तक के एक मातर राजिस्तन के पहले और आप तक के अचा विधान परिशत पूछ रहे हैं आप लोग विधान सभा पढ़ पाया मैं विधान परिशत अलग चीज़ है हां बिल्कुल एक बटाती मैं विधान सभा पढ़ पाया उसको विधान परिशन नहीं पढ़ पाया सात्वी के हम लोग बात करें जगनाथ पाड़य साब आप से पूछे राजिस्तन के पर्थम और आप तक के एक मातर यो अनुसूचित जाती यानि ऐसी से जो मुख्य मंतिर रहें तो वो कौन है तो पीडिएप साइथ पुरान नी लगी अभी इसको मैं तो मुख्य मंतिर रहें तो द्यान रखें आप लो वाकिए कर्रेक्शन हो गया था जगनाथ पाड़या जी स्ट्यूचन मातुर साव यह ध्यान रखें आप लो राजस्तान के पर्थम जो गैर कांग्रेसी मुख्य मंत राजस्तानी मुख्य मंतरी वह गैर कांग्रेसी मुख्य मंतरी मों प्रणरे में रहनले वाल थे बात करते आठी विधान सबा दी विधानव के ओ इर्यलाल देव पुरा साथ कि इर्यलाल देव पुरा साथ जिस प्रकार से लगबक 17 वर्स मोहिलाल सुकाडे साब का कारेकाल रहा है मुख्य विधान सवाब पर्थम दूतिय तृतिय पढ़ाएंगे आपको यह बताएंगे कितनी सीठे कांग्रिस को कितनी बीजेपी को कैसे इस्तिपाद दिया कैसे क्या हुआ सब कुछ आप लोगों बताए जाए एक बात बस हम लोग यह मुख्य मंत्री वाला देख ले फिर दुबा लंबे समे तक उप मुख्य मंत्री तो आफ लोग अरि शंकार भरड़ा सॉप यह द्यान रखें आप लोग ये जो हमारी आठीवी विधान शबा है ने हमें चार मुख्य मंतर दिए इतने दिए चार मुख्य मंतर दिलिए देखिए, सबसे पहले आंदेव जोसी साहब बनेगे दूसरी बार राज्जे के मुख्य मंत्री बने राज्जे के एक मातर विधान सबसादिश जिन्नों लगातार दस बार चुनाव जी था ये आठवी विधान सबा में दो बार मुख्य मंतरी बनेंगे और मैंना पहली कहा कि इन्होंने तीन बार मुख्य मंतरी की पतपर कारी किया लेकिन तीनों बार में एक बार भी अपना कारेकाल पूर्ण नहीं किया ध्यान रखें आप लो पूर्ण कारेकाल इन्होंने पूरा नहीं किया तीन बार मुख्यमंत्री बने देखिए आप आठीवी विदान सबा में आठीवी विदान सबा में आप देखेंगे तो अहरीदे त्र ann रखें अमया झ्र nessते मं बने में लाएं यहां आप लोगों को चार बार बार प्रैस्ट कम ज्य क्सितन मंतिर बने अप हम ध्यान रखें आपलों। सिंगे आप लोगों के कि कि रहें जो आपको के मॉला शुकाडेश साब यह चार उपमुख्य मंतिर रहें तो 3 से अधिक बार मुख्य मंतिर रहने वाले 4 हैं कितनी हैं 4 ध्यान रखें आप लोग ठीक है कि अगे बड़ें हम लोग अब एक हलका सा परिचे लेली जिए आप लोग इसका हलका सा लेली जिए हलका सा लेली जिए मैं पूरा निचोड बताऊंगे आप लोगों को तब विधान सवब पड़ाऊंगो तब बस हलका हलका सा आप लोग थोड़ा समल दीजिए इसको आगे बात करते बात आती है दस्वी विधान सभा दस्वी विधान सभा 1903 में से 1908 में अब जो एक से या देखेंगे आप लोग दस्वी से लेके लाश्ट तक अब पूरे-पूरे पांस साल के लिए विधान सभा गठन होगा बैरस्विंग सेकावजी सरकार बनाएंगे तीसरी बार राज़ अगर मुख्य मंत्री के रूप में कार्यकाल है तो वे महला सुकाडे साब का है दूसरे नंबर पर अशो गयलोत का है और तीसरी नंबर पर बहरुशिंग शेकावजीक समझगे आप लोग सबसे ज़्यादा कार्यकाल कि जिसका आप कहेंगे सर महलाल सुकाडिय का उसके बा बने कोई रोचक कहानी नहीं है बारवी विधान सभा में वसंद्रा राज्य मुख्य मंत्री बनेगी आपको इतना ध्यान रखना है आप लोगों को कि यह राज्य की पर्थम महिला मुख्य मंत्री बस बस बागी सब करवाऊंगा तेरी विधान सभा में अशोगहलोत फिर महुलाल सुकाडिया के बाद सरबादिक कार्यकाल यह भी ध्यान रखें आप लोग और तीन बार कार्यकालपूर्ण करने वाले मुख्य मंत्री हैं और सोली में हम लोग बात करें तो वजलाल सर्मा साब बने सांगा निरसे विधायक है यह ध्यान रखें और पहली बार लोगोंको मुख्य मंत्री ही न्ग्राइडा नहीं दिया तब लोग विधान्वोडा की बात करेंगे में पहली विधान्सभा में पूरा आप लोग बताया जाएगा कि एक सो साथ विधान सभा सीटों पर चुनाव हुआ सबसे ज्यादा है वह व्यास सीटे कांग्रिस को मिली दूसर नंबर पर राम राज्य परिशत 24 सीटे मिली जेनर्ण व्यास साब ने दो जगे से चुनाव लड़ा जोदपूर बी जालोर एसे हार एसे हार गए मुख्य मंत् राए उप्चुनाव में जनर्ण व्यास्ति विजय प्राप्त की फिर विधान साब पहुचेंगे और अक्टूबर नौमबर में एक नौमबर तो यह क्या बनेंगे गास्तान के दूसरे निर्वाचित मुख्य मंत्री बनेंगे टीकराम पालिवाल साब है उनसे इस्तिपा में जो आप लोगों के 1952 में एक राजस्तान विधान सभा के चुनाव हुए और दूसरे आप लोगों के अजमेर मेरवाण जिसे धारा सभा कहते थे उसके चुनाव हुए वहां 30 विधान सबा सीटों पर राजस्तान विधान सबा के 110 सीटों पर एक नमर वह आप लोगों के 1956 में अजमिर मेरवड़ा सबा उसको राजस्तान विधान सबा सब्यू 49 कि अधियर ूरदा के रखा था यह कि इस तरीके से यह होना चाहिए वह मैंने किया इसके बाद में हम लोग बात करेंगे जो साथियों वह विधान सब पढ़ेंगे तो एटू जेड हम लोग बात करें किस तरीके से यह क्यों गिरी सरकार क्यों इस्तिफ़ मांगा सब के हम लोग बात करेंगे थीक है तो यह ध्यान राकें आप लो महादिवक्ता कि यह करतवयों को उल्लेक 165 अनुछिद में है महादिवक्ता के साहता है तुँ अत्रिक्त महा बात का अधीवक्ता रहा हो यह ध्यान रखें रखें एप लोग यह महादिवक्ता ठीक वैसे यह जासे अनुछिद 76 में माहा न्यायवा 20 होता है महा न्यायवादी का जो कारिये होता एक ध्यान रखें आप लोग वह राज्या सर्कार केंदर सरकार है केंदर सरकार को काणूनी सलह देने का होता है यह ध्यान रखें आप लोग ठीक है यह 10 वर्ष तक जिला नेल्ले में न्याय दीस रहो कारेकाल राज्यपाल के परसाद प्रियंत रहता है राज्यपाल के परसाद प्रियंत का आर्थ समलिजी आप लोग यह राज्यपाल का परसाद प्रियंत का मतलब है सरकार की इच्छा ये ध्यान रखे आप लोग व्यवार में सरकार की इच्छा पर निर्बर रहता है इनके जो वेतन भत्ते आप लोगों को मैंने मंत्री परिशद पढ़ाई थी और वो मंत्री परिशद मुख्य मंत्री सही मंत्री परिशद के जो वेतन और भत्तों का निर्दारन होता है वो व महा अधिवक्ता जो है वो अनुचे 165 में है और महा न्यायवादी है ये ध्यान रखें आप लोग ये अनुचे छिंतर में है महा अधिवक्ता का काम होता है, ज्यान रखें आप लोग, महा अधिवक्ता का काम होता है, राज्य सरकार को कानूनी सलहा देना, तो केंदर सरकार को कानूनी सलहा देना का जो काम करते हैं, वो कौन करते हैं, महा न्याए वादेव, ठीक है, कि ज्यान रखें आप लोग, अपे डाले हुए नोत्स कि आप लोग फिरी में जाईए आपको नोट्स मिलेंगे। इबूक की रुपमे आप पड़ेंगे प्रिंट आउट नहीं ले सकते। प्रिंट आउट यहां से मंगवा सकते हूं. कार्य राज्य सरकार को विदी संबंदी मामलों में सला देना न्यालियों में राज्य सरकार की पैर्वी करना कि महा दिवक्ता है महा दिवक्ता का कार्य क्या है तो कार्य एक ही शब्द में समझ लेजिए राज्य सरकार को कानूनी सला देना अब न्यालियों में राज्य सरकार करना राजीपाल द्वारा विदी कि सरूइब का कारिये दिया देने पर सलहा देना वह है कले जो सम्विदान या किसी विदी के राज्य का सरोच जो विदिक अधिकारी होता है वो ध्यान रखें आप लोग महा अधिवक्ता होता है। पित्रो अनुचेद 177 ये कहता है कि आप साथ साथ तो रह सकते हो लेकिन मतदान नहीं कर सकते। अनुचेद 177 में ये प्रावदान है कि राज्य विदान मंदल की कारवाई में महा अधिवक्ता भाग ले सकता है। कोई किंतु प्रंतु नहीं है चब जाए विदान सबा की बैठक भाग ले सकता है। लेकिन तब मामला आता है किसी मुद्दे पर मतदान का तो ध्यान रखें किसी मुद्दे पर मतदान नहीं कर सकते ये ध्यान रखें आप लोग। और जो विदान सबा की समेतियां हैं उनकी बैठकों भाग ले सकते हैं वहां बोल सकते हैं लेकिन सात्यों ध्यान रखें आप लोग। तो बात आती है मतदान की तो मतदान नहीं कर सकते ये ध्यान रखें आप लोग। तो कौन से अनुचेद ये अधिकार देता है महादी वक्ता को कि विदान सभा की कारवाईं भाग ले सकता है लेकिन तब मत्दान की बारी आगी तो मत्दान नहीं करेगा तो हम कहरेंगे हम साथ साथ तो हैं, हम एक साथ साथ तो हैं, लेकिन मत दान नहीं, तो इस तरी दान एक साथ साथ, अनुचिद अठ्यासी वो महा न्यायवादी के लिए प्रावदान करता है, कि महा न्यायवादी हैं, वो संसद की बैठंक भाग ले सकता है, लेकिन मत दान न सद्रमा दिवक्ता अनुच्य 157 महाळीवक्ता विदान मंड़ीकारवाई में अनु sen 88 महा नियावादी आपके संसत की यह कर वाइभ इतों अनुच्य 194 यह जान रखें आपलोन इस अनुच्य अंत्रगत राज्य विदान मंड़ीके सदश्यों करते हैं इनके द्वारा प्रकट किये गए विचारों किसी भी न्यायले में चुनोती नहीं दीजा सकती उक्त विश्यसादिकार महा अधिवक्ता को भी प्राप्त है अभी व्यक्ति की सवतंतरता बात रखने की सवतंतरता बहुत इंपोर्टेंट अनुछेद है कि अनुछेद 1194 में राज्ये विधान मंदल के सदस्य यानी MLO को अभी व्यक्ति की सवतंतरता दी गई है इनके परकट किये विचारों को किसी भी न्यायले में चुनोती नहीं दीजा सकती कौन सा अनुछेद कह रहा है अनुछेद 1194 में कह रहा है तो ध्यान रकना यह जो विश्यसादिका है यह किसको भी दिए गए वो महादिवक्ता को दिए गए कि उनकी अभी वक्ति की सवतंतरता है उन्हों क्या बोला उसे न्यायले में चुनोती नहीं दी जा सकती महादिवक्ता की रूप में सरवादी जो कारेकाल रहा है वो जीसी कासलीवाल साब कर रहा है और महादिवक कि राष्ट्राण की सघुनी विधांसेरी परिशातं ये बजलाल सर्मा मुख्य मंथरी ये आप सब को मालूम है यहाँ बजला सर्मा सांगा निर से विधायक एं इनेम मुख्य मंत्री लिधाधर नगर से विदायक है परेमचंद भैर्वासाप अम्स सपर खर दूदू मंदल है एप में अवेलेबल है कल हम क्लास में जो बात करेंगे वह राज्य विधान मंदल की बात करेंगे तो आप लोगों के राज्य पाल कंप्लीट मुख्य मंत्री कंप्लीट और हम लोग विधान मंदल की बाद जाएंगे हम लोग उच्छ न्याले में फिर हम पंचायती आज विभिन आयोगों की बात करते राजिस्तान पॉलिटिक को हम कंप्रिट करेंगे रामराम आप सभी को सुबरात्री आज के लाज छोटी रहेगी क्योंकि टोपिक खत्म हो गया कल हम लोग बात करेंगे राज्ये विदाहन मंडल की रहने बाद देखिए राज्ये विदाहन मंडल की बात करेंगे मैंने आपको शुरुवात में एक बात बताई थी कि हमारा सम्विदान एक है लेकिन उसके लिए जो केंदर सरकार है केंदर का सम्विदान उसी में एक अलग पार्ट बना दिया भाग नंबर आपको पांच बढ़ाया था भाग नंबर पांच को हम संग सरकार का सम्विदान कह सकते हैं और उसके बाद आप लोगों को भाग सरकार का समィधान के सकते अप लो भागग नозмबर साथ जिसे निर्सीत कर दिया गया था और भाग नमबर आठ शंसासित प्रदिसो का आप लोगों सम trainings के सकते हैं तो से पूछा जाए कि राज्य सरकारों का प्रावदान चाहे विदान मंदल हो चाहे महादी वक्ता हो जो भी हो राज्य लेवल का हो उनकी जो विवस्ता की गई है समविदानिक प्रावदान ने उनको भाग नंबर 6 मिडा लगाई अपने आप में बहुत अच्छा कोशन यह बन तक है अनुछेद 152 वो जहां से राज्य पाल सुरू होता है राज्य की कारेपाली का सुरू होती है तो 152 से 249 नंबर अनुछेद है यह भाग नंबर 6 है और भाग नंबर 6 में हम लोग बात करें जो अध्याय नंबर 1 अध्याय नंबर 1 में राज्य सब्द की परिवाशा दे रखी है और राज्यपाल वाली जो कहानी प्रारंब होती है कि राज्यपाल है वह एक राज्यपाल होगा ठीक है वह ध्यान रखें आप लोग तो राज्यपाल वह अनुच्छे इक से 106 55 तक कारेपाली का मैं आप लोगों को महा अधिवक्ता की मैंने बात कि थी आप लोगों से प्र आपको पढ़ाये गया था आपको 166 पढ़ाया गया था तो अनुच्छे आप लोगों के 153 पन से लेके और तक आप लोगों के कारेपालिका का प्रावदान है जो हम लोग बात कर चुके व्यवस्ता पिका जो कानून बनाती है कानून बनाने वाली जो उन्हें हम लोग क्या कहेंगे व्यवस्ता पिका कहते हैं कानून को जो लागू करेगी उसे हम लोग कारेपालिका कहते हैं और इसकी जो न्याइक समिक्षिया करती है वो मानिए न्याइले करता है तो हम लोग जो एंट्री कर रहे हैं वो व्यवस्ता पिका में अनुछेट 168-212 यह पढ़ेंगे अध्याय नंबर 3 यानि राज्ये विदान मंडल में आपका भाग नंबर 6 राज्ये का सर्थ भाग नंबर दलका उल्लेक सम्विदान के भाग 6 के अध्याय तीन के अनुछेद 168-212 है क्या मेरी बात को समझ गये आप लोग बिल्कुल सभी को राम राम मेरे प्यारे विद्यारतियों राम राम लगे रहिए आप लोगे रहिए लगे रहिए बस आप समय दीजिए मुझे विश्वा कि हमारे पास मेंटर समझ भी रहें और छूट भी कुछ निदा तो अनुछेद आप लोगों भाग नंबर 6 में अध्याय नंबर 3 के अनुछेद 168-212 तक व्यवस्ता पिका का प्रावदान है समझे देखिए आप लोग राज्य का विदान मंडल तो राज्य के विदान मंडल का गठन कि आपके अनुछेद 168 से कहानी प्रारम होती है तो अनुछेद 168 उसकी दो धारा है सबसे पहले आप लोग यह समझा करो कि जो अनुछेद हम लोग पढ़ रहे हैं उस अनुछेद में धारा है कितनी है पहला पुइंट आप लोगों को यह पता होना दो सब्सक्राइब विदान वोगा जोगा यह उसमें राजाल होगए अर दो सब्सक्राइब होंगे एक विदान य। अंदरपर्देश, बियाहर, मद्रपर्देश, महराष्ट, करनाठक, तमिल नाड़ु, उत्तरपरदेश राज्यों में अन्य राज्यों में एक सदन से मिलकर बनेगा ये वेरी इंपोर्टेट है कि हमारा जो मूल सम्मीदान था मूल सम्मीदान के लिए क्या होगा आप लोगों के जो आप लोगों के है कि दो सदनात्मख होगा और अन्य राजियों में एक सदन से मिलकर बने का 168-2 यह कह रहा है राज्य की विदान मंदल के दो सदनों का नाम पर्थम सदन विदान सभा और दूतिय सदन विदान परिशन देखो कितनी खास बात है अनुछेद 168-1 पढ़ रहे हैं आप लोग गोर्खी जी ऐसे सवाल मिलेंगे आपको एकजामें 168-1 में यह तो कह दिया कि वह एक विदान मंदल होगा जिसमें राज्य पाल और दो सदनों से मिलके बनेगा और दो सदन है इनिन राज्यम होगा अन्य जो राज्य हैं उनमें एक सदन से मिलकर बनेगा यानि विदान सभा और विदान परिशद का जिकर नहीं किया है अनुछेद 168-1 की खास बात ह है अनुछेद 162 इसमें ध्यान रखना आप लोग कि 168-2 में यह बात कही गई है कि वह दो सदनें उन सदनों में पर्थम सदन होगा वो विदान सभा हो 168 आप उसे जोइंट करके पढ़ लीजिए अलग लग पढ़ेंगे तो 168 एक यह ऐसा है एक विधान मंदल होगा जो राज्य पाल और दो सद्नों से मिलके बनेगा इन्हीं राज्यों के लिए दूसद्नात्मक होगा बाकी से इसके लिए एक सद्नात्मक होगा अनुचे 162 हम कि दोलत राम जी मिलकुल बिलकुल लाखन जी बहुत बढ़िया कि प्रियांसी बहुत बढ़िया लगे रही है आप लोग अच्छा स्कोर करेंगे हम लोग चिंता मत कीजिए नोट्स इनके पास है वो टेबल पर रखन आपने पास में यह बहुत अच्छी बात है कि आप ल है 168 राज्य में एक विधान मंडल होगा जिसमें यही पढ़ामने विधान सबा निम्न सदन विधान परिशत उस सदन और राज्यपाल कि यह जो विधान मंडल है जो कानून बनाएगा उस कानून आप लोगों के जो अस्ताक्षर होंगे उस पे राज्यपाल के कौन से में है जहां आप लोगों के दो सदन राजस्तान विधान मंडल में हम लोग बात करें क्योंकि हमारा राजस्तान की जो विधान मंडल है वह एक सदनात्मक है जब एक सदनात्मक है सीधी सी बात है उसमें विधान परिशत होगी नहीं विधान परिशत कोई अनिवार पर ये सदन नहीं है आभी आगे चर्षा करेंगे तो उसमें एक तो विधान सभा हो गई एक राज्येपालों हो गया हमारे रास्ताइश्टान विधान परिषद नहीं है जो चलिए सदने दिशाधाण मंदल कहां कहा है उत्तर परदेश सदश्य महराष्ट में 88 सदश्य विहार में आप याद रख़ लेना कि यह जे राज्य हैं जिन में विधान परिशद माहराश्ट्र में दिहार में शते हैं करनाटक और तेलांगना यहां आप लोग और देखें जिन चैराज्ड विधान परिशद मैं उन्हें उतर परदेश विधान परिशद है उसमें सरवादिक संख्या है है क्योंकि जो विदान सबा होती है विदान सबा का आप लोगों का एक बटा तीन भाग अधिक तम आप लोग विदान परिश्थी होंगे वह कहां होंगे उत्र परदिश में ढरके अप लोग और की बात करेगा आप यह ध्यान रखें तेलांगना तीनों बाते के लिए के एक तो छह राजिये पता होना चाहिए सर यह छह राजियों में विधान परिशद है नमबर एक बिल्कुल राम राम बैसर माजी बिल्कुल राम रा और यह देखेंगे आप लोग कि सर यह जो हमारे पास में छह राजिये इनमें सबसे ज्यादा जो विधान परिशद की सदसेंक्य उत्तर परदेश में और नीचे देखेंगे आप लोग तेलांग नामें के लिए अगे बढ़ते हैं केंदर शाषिद पर्देशों में अगर लोग विधान सबा की बाद करें तो किल्साषिट पर्देश ऐसे हैं जहां हमारे पास में विधान सबाए है एऒ यह में अमसेध्य आपकी केंदर सासित परदेश बना तो वहां पर परिश्यमन का कारिया चल रहा है द्यान रखेंगे तो लिली और पांदिचेरी वर्तमान में दो केंदर केंदर साशित परदेश ऐसे यहां पे विदान परिशद है वह आप लोग कस्मीर लद्दाक वाला देखेंगे वहां अभी परिश्मन आप लोगों का चल रहा है यह आप लोग ध्यान रखेंगे ठीक है कि वहां विदान सबा होती थी जंबू कस्मीर की उसको भंक किया गया केंदर साशित परदेश बनाएगे और उनका काम अभी चल रहा है तो फाइनले हम लोग केंदर साशित परदेश दो केंदर साशित परदेश डिल्ली और कूंदुशेरी में विदान सबाय हैं वाकि राज बहुत ध्यान सुनना आनुचे 168 यह कहता है कि राज्य ठे मळंज होगा और वह विदान मंदल दो सदनों से मिलके बनेगा, समझ doubts, 2 सदनों नो से मिलके बनेगा और बोसदन कोन कोन से होगे विदान परिशद और विद容 विधान परिशद को हम पहले लाएंगे विधान सभा को हम बात मिले जाएंगे तो अनुचित 168 विधान मंदल की बात करता है अब वहां आपका जो विधान परिशद है तो विधान परिशद की जो हमें बात मिलेगी वह अनुचित 119 मिलेगी विधान सभा की हमसे जो बात मि लेकिन आपसे विधान परिश्द की सरचना पूछे कि विधान परिश्द बनेगे कैसे तो वह अनुछेद 111 में हैं क्या मेरी भात को समझ पारे हैं आप लोग मैं आपको यहां चार अनुछेद बता रहा हूं कितना चार अनुछेद नमबर एक 168 क्या कहता है इसर राज्ये में विधान मंडल होगा और दो सदन होगे रहजेपाल से होगा और दो सदनों का नाम यह होगा ठीक है कुछ राज्यों में दूसर नात्मक हैं वाकि में हम लोग बात करें तो आप लोग एक सदनात्मक है अनुछेद 119 बात कर रहा है किसकी विधान परिशद की और तो विधान परिशद की जो सरचना है वह अनुछेद 111 में है ठीक है अनुछेद 112 यह कहता है विधान मंडलों की अवदी अब चब हम लोग चाहे विधान परिशद की बात करें चाहे हम विधान सबा की बात करें अगर उनके हम लोग अवदी की बात करेंगे तो वह अनु चाहे विधान परिशत के सदिश्टा की योगिता की बात करें चाहे विधान सबाके सदिश्टा की योगिता की बात करें उल्लेक अनुच्छेद अनुच्छेद 144 विधान मंदल के सत्र सत्रावसन और भीगठन यह अनुच्छेद 145 मैंने आपको रज्जेपालें पढ़ाय था कि सदन या सदनों में अभिभाशान और उनके संदेश भेजने का रज्जेपाल का अधिकार 155 और एक आप लोगों के विश्जेश अभी भाशं मैंने अपको दोनों मांत्र बताया यहां केवल अभी भाशन है अनुच्छेद coupon में सब्नके और यहां आप लोगों बात करेंगे तो रज्जेपाल मोदे का विश्जेश सभीभाशन मैंने आप से कहा कि मैं कभी आया और भाषन देखे चले गया यह हो गया मेरा अभी भाषन लेकिन चब बैच प्रारंब किया या क्लास प्रारंब की मैं कुछ बोलके गया वह विशेस अभी भाषन मैं सरकार की मनसा धायर कर गया कि सरकार की मनसा यह जैसे विधान सभा का गठन होगा राजेपाल मोहदे जाएंगे वह संभोधित करेंगे वह हो गया विश्यस अभीभाषन और साल बर फिर वह विश्यस अभीभाषन नहीं देंगे कभी संभोधित करेंगे और जैसे हमारा नया साल सदन प्रारंब होगा यानि नया सत्र होगा उसको संभोदित करेगा विश्ष्ध अभीभाषन सदन प्रारंब होता है उसका तब दिया जाता है और आपके अभीभाषन कभी भी दिया जा सकता है यह आप लोग ढ़ांद रखेंगे ठीक है अनूछेद सदन के बारे में मंत्री और महा अधिवक्ता के अधिकार मैंने आपको बहूत अच्छी तरीके से़ा है था कि अनुषे सदन के किसी भी है आप लोगों के सुख्यक्ता में भाग ले सकता है महाधिवक्ता भी भाग ले सकता है लेकिन महादिवक्ता को मत देना का अधिकात नहीं है यह विश्यस अधिकार जो दे एक सो सतेतर एक सो च्यासी देखिए अनुचेद अधिक देर लिडान समझे अतर yamadक्ष के बात कर रहे हूं लेकिशन के सभापति की बात कर रहे हों दोनों पर समान रूप से लागू होता है अनुचेद 186 आप कहेंगे सर कि आप तो 177 यहां पिरके 186, 187 यह बीच का गयब कहा हो गया भाई इनकी जो पदधिकारी है वो ध्यान रखेंगे आप 177 के बाद 188 से और ध्यान रखें 181 तक विदान सबा के पदधिकारी कि उन्हें विदान सबा अदर्श की नुक्ति कैसे करेंगे उन विदान सबा के पदधिकारी और विदान परिश्द के पदधिकार की बात करेंगे अनुचेद 182 से 185 आप कहेंगे सर यह तो कच्रा सा हो गया पच्रा नहीं हुआ है कि अच्छा नहीं हुआ है एक जंदर यहीं फसाएगा अनुचेदों को समझ लीजिए डिटेल हम आगे पढ़ाएंगे करें वा राम समझाएंगे तो अनुच melody 868 विदान मंडल की बात कर रहा हूँ अनुच the एक सो उनेतर विदान परिशद की बात कर रहा है अनुचेद एक सो सत्तर है वो विदान सभा की बात कर रहा है अनुचेद एक सो इकेतर है वो विदान परिशद की सरचना की बात कर रहा है अनुचेद एक सो भैतर है वो विदान मंदल में दोनों सदन की अवुदी की बात कर अनुचेद 113 है वो राज्य के विधान मंदल की जो सदेश यह उनकी योगिताओं की बात कर रहा है अनुचेद 114 है राज्य के विधान मंदल के सत्र सत्र वसन और विगठन करने की बात कर रहा है 115 सदन में जो राज्य पाल महुदे हैं उनका अभिवाशन की बात कर रहा है उनको संदेश देने की बात कर रहा है अनुचेद 117 तर से लेके और 115 तक हमको उपर आना पड़ेगा यह आठ अनुचेद मेंने उपर सिप्ट कियें जहां रखना अनुचेद 118 से 181 जो विधान सभा के पददिकारी हैं विधान सभादक्ष उपादक्ष न्यूक्ति कैसे चुनेगे कैसे अठाएंगे सब बाते हैं वो अनुचेद 118 से 181 हैं और जैसे आप लोग बात एक सो बैयासी से 185 वही बाते हैं सिर्फ जहां अदक्ष आएगा उपादक्ष आएगा वहां विधान परिशत का सभापति आजाएगा उप सभापति आजाएगा और 186 उनकी वेतन और बत्तों की बात करेंगे 187 सच्वाले की बात करेंगे क्या मेरी बात को समझें आप ल पर लोगों जितने में अनुछेद हैं और फिर आप लोगों को यहां वापिस में आनुछेद 109 तर में आ गया आगे ना पहले आपको अलका सा परिश्य करवाया यहां आगे बढ़ने से पहले विद्यार्थी कोई दम यह मालूम होना चाहिए अधोर के रहे हैं दोकानों को काम नहीं करते बस यह कि यह ना करना आप लोग मेहनत करने हैं जवरदित मेहनत करनी है और फिर रहम लोगों नोखरी प्राप्त करनी है अनुचेद 119 तर आपके मस्तिक्स में आ गया तीसर राज्यों में विदान परिशद का उत्साधन और सर्जन की बात कर रहे हैं पहले मैं आपको सोट करें बता हूं अनुचेद 119 की तीन धारा हैं आप दिवाग बठाइए कि अनुचेद 119 यह कह रहा है कि उत्साधन मतलब सर्जन कैसे बनेंगे हम विधान परिशद गठन कैसे करेंगे और हम बात कर रहे हैं उसका समाप्त कैसे करेंगे दोरों ध्यांडाक यह विदान परिशद नंबर एक अनिवार्य सदन नहीं है जो राज्य सबाभी इक यहन रखन आप लोग इस्ताई सदन यह लेकिन वह अन मुल से जबकि राज्य सबा को ना तो भंग किया जा सकता ना समाप्त किया जा सकता विदान परिशद गठन कैसे होगा आपके राज्यों विदान परिशद है वाकी में नहीं है यह निर्बर करेगा विधान सबा की अच्छा पर अगर विधान सबा अपना एक प्रस्ता ओ संसद को भेजेगी तो संसद उस राज्य में विधान परिशत का गठन कर देगी डिमांड किसकी है डिमांड है विधान सबा की उसको बनाने का जो काम कर रहा है उस राज्य में वो कौन कर रही है संसल आप कहेंगे साथ विधान सबा गठन हो गया राज्य विधान परिशद का लेकिन आगे विधान सबान के दिया नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए विधान प जाएगा वो जाएगा संसद के पास और फिर वो संसद है उस राज्य में विधान परिशद को समाप्त कर देगी या मेरी भात को किलियर तरीके से आप समझ पाए कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए क्या कहा हमेंने आप लोगों से अनुछेद 109 यह विधान परिशद के उत्साधन और सरजन की बात कर रहा है समाप्त और बनाने की बात कर रहा है और यह ओन डिमांड कोन करेगा डिमांड करेगा ध्यान रखें आप लोग व अनुछेद 168 बताया था तो आपको याद होगा अनुछेद 168 मैंने कहा था कि इन रज्यों में विधान परिशद का उल्लेक है यह द्यान रखें आप लोग विधान बंडल था क्योंकि आगे बने समाप्त विए उसके लिए समविदान में कोई संसुदन तो होगा नहीं वो नाम अभी भी आपके अनुछेद 168 में लिखे हुए है कि इन इन रज्यों में क्या है आप लोगों के इध्यान रखें आप लोग को किलियर सबर रखिए आपको विधान सभा और विधान परिशद में अंतर क्या है अंतर यंतर नहीं आप लोगों को अंतर यंतर नहीं मृटन करना अनूछिए 109 में तीन भारा है विधान परिषदों का गठन या समाप 109 की एक कह रहा है मैं 169 तर दो विदिक कर वंद्र की बात कर रहा है अनूछिए 139 पर भाषेप की गठन समाप करना अनूछिए 368 के तैथ विधान संसोदन नहीं समझा जाएगा एकदम के लिए मैंने कहा था ना किसी राज्य में विधान सबाका गठन करना विधान परिशद को समाप्त करना एक साधान प्रिक्रिया साधान संसोदन होगा उसके लिए अनुचे 368 की प्रिक्रिया नहीं अपनाई जाएगी वह बात कहां लिखी हुए अनुचेद 139 में आजकल सवाल ऐसे पूछता है इसलिए मैंने धाराय खोल कोल के रखिए यह ध्यान रखना यह शब्द होगा सम्मिदान किसी राज्य में विधान परिशद का होना निवारिय नहीं है किसी राज्य में विधान परिशद का होना हनीवारिय नहीं है किसी राज्य में विधान परिशद गठन करना समाघ्ण करने का काम संसद का संसद यह कारिये विधान सभा के ffic प्रस्ताव संकल्प करती है मैंने कहाना कि डिमांड कोन करेगा विधान सबा करेगा गठन कोन करेगी संसद करेगी इसलिए मैं आप पहले समझाए यहां आने से पहले मारकर चलाने से पहले कि आप बात को समझ जाएं कि यह हम क्या पढ़ने वाले हैं विधान परिशत गठन करवाना या समाप्त करवाने के लिए संबंदित राज्य की विधान सबा अपनी कुल सद्र संक्या के भहुमत दुआरा उपस्तित और मद्दान देने वाले सद्रिशों की संक्या के कम से कम दो तियाई भहुमत दुआरा प्रस्ताव पारित किरके ज़िखे लेकिने विधान सबा आपने वहुमत से बेखे देखे एक कितने आदमी समरतन में होने चथाई वाई साफ लिखा हुए सम्विधान में कि विधान परिसे चाहिए गठन करवाएं चाहिए उसे समाप्त करवाएं यह आपके प्रस्ता आपके संकल पर संसद करेगी लेकिन आप जो भी राज्य है उसकी विधान सबाब अपनी जो कुल सद्ध से संक्या है कि बहुमत दुवारा मतल सब्सक्राइब आप 200 में से 101 तो कम से कम चाहिए चाहिए आप लोग यह हो गया बहुमत ठीक है तो 200 में से बहुमत मतलब आदा पिलस एक पिर क्या कह रहे है उपस्तित और मद्दान करने वाले उपस्तित कितने रहे और उन्हें मद्दान कितनों ने किया कि संक्या के कम से क हम दोतियाई भूमत यह उपस्तित और मत्दान करने वालों का तो दोतियाई भूमत चाहिए हमें और कुल सद्रिस्ञ्ख्या के भूमत आप कहेंगे सर माना कि 90 आगे 90 भाग ले रहे हैं आप के दिंग सर देखिए 90 थे ना 90 में से आप कह रहे हो कि आपके दोतियाई तो ठीक अपके सर 90 में से सो दोसो विदवाहन सब्सक्राइए और सभी करें हम पूरे कर older text । अउसे नहीं चलेगा ऐसा नहीं चलेगा भाई ऐसा नहीं चलेगा में उसका हमें बहुमत चाइए यानि हमें राजस्तान में 200 विदान सभा हैं 200 विदान सभा में से 101 सदस्य तो ख्ले सनक्य के बहुमत और पिर आगे बहुत कई हैं कि उपस्थीत और समझों करने वाले सदस्य उनकी सबस्ट्स क्या के भी हमें कम से कम त्हुन तो पहुमत चाहए भाई भाई और वेनों मेरी बात को समझेग्या की सब्सेंति जिंदा हो तुम S음jie जिंदा का मतलब यह मत समझेग् तुम लोग मेरा मतलब है जागते रहें अब जागते रहे हो ना क्या कहा मैंने मतलब समझे कुल सद्ष संख्या का तो हमें क्या चाहिए पहुमत और उपस्थित और मद्धान कर रहे हैं उनकी जो है उनका कम से कम दोतिय यह यह बात समझे आप लोग अरे सो रहे हो जाग रहे हैं सथियो अपनाम हमने सदन हम बात कर रहे हैं जो विधान परिशद है क्योंकि हम लोग अनुच्छ द 109 पढ़ रहे हैं और 119 में विधान परिशद लिखने का आओ सकता नहीं है क्यों विधान परिशद का उलेक है इस्ताई सदन, इसलिए कि इसे भंग नहीं किया जा सकता, आपने के सार राज्य सबा भी इस्ताई सदन है, क्या उसे भंग कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर सकते उसे भंग, तो सार दोनों अंतर के अंतर है, राज्य सबा को, राज्य सबा इस्ताई सदन है, राज्य सबा को भंग भी नहीं किया जा सकता, और समाप्त भी नहीं किया जा सकता, फिर विदान परिशद, ये भी इस्ताई सदन है, इस्ताई का मतलब है, इसे भंग नहीं कर सकते, तो क्या कर सकते, अभी पढ़ाया था नही बहुत बढ़ यह भाव हथ हिंदि वियाख्याता चिंता मत के सुबकामना है हमारे भक्ति संगेत बहुत कर सकतें ना समाप्त कर सकतें तो कि ङो सदमें तरीमी यह सब्या अजूत नटे लोग पृइए यादा मेहतव नहीं है अलोग पृइए कमजोर सदन भाई कोई भी प्रस्ताव जाता में इस प्रस्ताव को को अपनी शूकरती देनी होगी इसलिए कम-जोर है बुद्धी जीवा Review का सदन क्योंकि इसे हम लोग केई छेतर से समाश सेवी विञ्यान के छेतरों से हम लेते हैं तो इसलिए हमने इसको बुद्धी जीवां का क्या कर दिया सदन के दिया कि ओगे बात करते हैं बिल्कुल राजय सभा परिष भी इसन डाय रही लाड़ोग और विदान परिशद वी इसना कि आटा सकते लेकिन विदान परिशद को राजयित मिलेगा राज्तान जी के चारो सब्जेक्टि मिले एवन ओनलाइन दुनिया है वहाई चुन-चुन के खरीदी आप जो अच्छा है वहां से खरीदी अगर एक एक एक्जाम के हम तयारी करने और अगर हमें तीन जगे से कोर्स लेना पड़ा ले लिजिए हमें तीन जगे से कि बुक मंगवाने पड़ी मंगवा लीजिए आप लोग मंगवा लीजिए ओनलाइन है कोई फरक नहीं पड़ेगा ध्यान चुन-चुन के पड़िए नोट संसद ये कारिये अपने साधान भहुमत से विदी बनाकर करती है इसके लिए संविधान में अनुछे 378 के तैत सं संसद कर रही है उसके लिए संविधान में कोई संसुदन नहीं होगा एक साधरन भहुमत से विदी बनाकर समाप्त किया सकता है उस राज्य में गठन किया सकता है विदान परिषद राज्य सभा की तरह एक इस्ताई सदन है एक एक चीत देखिए मैंने बहुत अच्छी तर करवाएंगे वह ओता है भंग दूबार एक्षण करवाएंगे समाप्त खतम कहानी ना इलेक्षण सदन ही नहीं है भाई समझे आप लोग यह है आगे बढ़ते विदान परिश्य राज्य सभा की तरह एक इस्ताई सदन है दोनों सदनों को भंग नहीं किया जा सकता दोनों आप लोगों के यहां करवा रहा हूं और आपको दिक्कत नहीं आएगी को कोई भी शब्द आपका विदान परिश्य को समाप्त किया जा सकता है सबके राज्य सबागों नहीं आप बात कर रहे हैं साथियों विदान सबाग तो हमने अनुछेद 119 तर 187 विदान मंदल की ब परिशतर्द बने मेंगा कई गया चर्वी हम बात कर रहे है अब आप लोगों के अनुछेद 119 तर में हमने बात करी विदान परिशद की सरचना कैसे ऐख राचन कैसे परके नुधान बताए आप लोगों क्या कहता है विधान मंदल होगा जो राज्यपाल और विधान परिश्डीन 9 Logan8ill में ये समझा कि विधान परिश्ट की सरचना कैसे नंकरेंगें विधान सबस्ट करने की सकती संझत के पास बैस रहे हैते यह तरीके से हमने वहाँ पड़ा एलोग प्रिय सदन कमजोर सदन सब्सक्राइब लोग पड़ा उस सदन धुत्य सदन गुद्ध्ध जीवों का सदन उसी तरीके देखेंगे आप लो पर्थम सदन नेमर सदन एस्था सदन एस्था की मतलब है कि हम इसे कभी भंग कर सकते हैं भंग करके दुबारा चुनाओ करो सकते हैं जनता का सदन क्योंकि यहां पर जनता के प्रतिंदी जा रहे हैं और लोगप्री सदन अब बात करता है विधान सभा के सरचना कैसे होगी है जिस प्रकार से हमने मित्रों जो आप लोगों के अनुछेद 119 में हमने तीन धारा है उसी प्रकार से मैं आप लोगों को अनुछेद 170 की 3 धारा है बहुत अच्छी तरीके से में नोट्स को डिजाइन किया है बहुत अच्छी तरीके डिजाइन किया है हां बिलकुन रामलाब भई अनुछे 171 दाहरा है 170 के अंदर दाहरा है यह तीन अनुछेत 3 पॉइंट है यह मतलब होता है धहरा का कि अधर कोश्टम कभी आप एक्जाम देने जाते हैं को लिखाता है आनुशे देख सुनेतर एक दो कोश्टम तीन पंदरा एक पंदरा दो वो चीजे हैं राज्य की प्रादेशिक निर्वाचन छेतर से परतक्ष निर्वाचन दुवारा चुनेवे सद्धिश्यों से मिलकर बनेगी विधान सभा में कम से कम साड़ सदस्य और अधिक से अधिक पान सदस्य होंगे कुछ राज्यों में अपवाद है जो बताओंगों आप लोगों को कि विधान सभा का जो गठन हो रहा है वो राज्य की प्रादेशिक जो छेतर हैं वहां से उनका निर्वाचन किया जाएगा और जो निर्वाचन होके जो सदस्य आएंगे उनसे मिलकर आपकी विधान सभा बनेगी अभी आपने देखा है जो थोड़े दिन पहले अब विधान सभा कितनी हो सकती है सदस्य वहां उनकी जनसंग का अनुपात आगे पड़ेंगे हम लोग लेकिन राज्यों की तो जनसंग के जादा है वहां विधान सभा किसकी जादा होगी और जिन राज्यों में विदान सभा में बेकी जनसंग के कम है तो 크 gdzie सबसे ज़्यादा जो विधान सभा के सदस्यों की संक्या है वो यूपी की है उत्तर प्रदेश की है उत्तर प्रदेश विधान सभा के अनुचेद 172 परतेक निर्वाचन छेत्र को राज्य की जन संक्या को उसके आवंटी सीटों की संक्या के अनुपात में बाटा जाएगा वित्रों जो यहां एक शब्द आये और उसको मैंने यहां समझाने का प्रियास किया है कि आपको अनुचेद 171 की जनगर्ना त्यान में रखनी है 2001 की जनगर्न दोनों शब्द क्या क्या है कि एक है सीटों का निर्धारण कि भई खला राज्य में इतनी जनसंग्या है और उस राज्य में इतनी विधान सब्दा सीटे होगी एक शब्द यह हो गया एक हो गया आपने देखाऊगा हमारा निर्वाचन छेत्र 2001 से पहले उस विधान सब्दें से हमारा निर्वाचन छेतर है तो अलवर जीले के अंदर हमारा निर्वाचन छेतर राजगण विधान सब्दा हमारी लगते थी लेकिन जैसे ही परिश्यमन हुआ 2001 की जनगर्न के आदर पर तो हमारा जो विधान सब्द छेत्र है वो चले गया थानागाजी में समझ कि पहले हमारा राजगर में था और अब हमारा थानागाजी में लेकिन राजस्तान में जो सीटे हैं वो तो हमारी दोस्तों को दोस्तों है तो यह जो हमारा एड़ेश्टमेंट हुआ है राजगर से थानागाजी में जोड़ दिया गया इसे बोलते हैं खेत्रों का परिशीमन, तो खेत्रों का जो परिशीमन होगा, विधान सबाद खेत्रों का निर्धारन हुआ है, वो 2001 जन्गणना की आदार पर हुआ है, और जो सीटों की कुल संख्या का निर्धारन हुआ है, वो 1991 की जन्गणना की आदार पर हुआ है, जो मैंने आपको उध 2001 की जनगणना के आदार पर हुआ है कि लिए अब बात करने से नया परिशीमन कब होगा पुने समायोजन कब होगा भारतिय सम्विदान में आप लोग समझ लिए हम लोग सब कहते हैं 2026-2026 उसे समझ लिए यह लोगा है 2026 के पश्षात होने वाली पर्थम जनगणना 2026 के बाद जो पहली जनगणना होगी और उसके सुसंगत आकड़े यानि फाइनल आकड़े प्रकासित हो जाएंगे उसके बाद में यह जो आकड़े हैं हमारे दोसों वाले हैं वह आकड़े चैंज हो जाएंगे कई विधान सबाद छेत्रों का आपका नया गठन हो जाएगा आप लोग तो यह क्या लेका 2026 तक यही है विक्रम जी इसे यह कहना सुरू हो जाएं आप लो कि दो गाव में समझाएं इस बात को कि 2026 में नहीं 2026 के बाद जो जनगणना होगी उसके अपने आप में दिमाग बठा लेजिए आप लोग पड़े लिखे लोग होगे हम केंसर 2026 के बाद जनगणना होगी कोई परतम उसके आकड़े प्रकाश्यत होंगे और तब तक यह बास समझे आप लोगे ठीक है विधान सबाद निर्वाचन छेतर एम सीटों का निर्धार करता है कि हमने हमको राजगर से उठाके थाना गाजिम दोवरा क्या है पिछेतर हजार की जो जनसंख्या है उस पर एक सदश्य होगा यह हमने पैमाना माल लिए ठीक है लाइक जरूर करना है वही आफ लोगों वहाद वड़िया देख लिए आप में से कितने लोगों लाइक किया है खुद देख लिए आप लोग कि 2026 के बाद होने वाली पर्थम जनगणना के आकड़े परकास तोने तक सदस्य संख्या नाकी निर्वाचन छेत्र जनगणना के अनुसार तथा निर्वाचन छेत्र का परिश्यमन तो हजार एक की जनगणना का अनुसार ये 1951 की जनगणना अलग है और संसत कानुन बनाकर विधान सभा की सदस संख्याओं में विरद्धी कर सकती है इसके संविदान में संसुदन की आउशुत्ता नहीं है यह ध्यान रखें आप लोग के लिए आगे बढ़ें है विधान सभा की सदस संख्याओं क्या पढ़ाता हम लोगों ने कि सर्व विधान सभा की जो सदस थंग क्या है वोग अधिक्तम तो 500 हो सकती है, अधिक्तम तो 500 हो सकती है, और कम से कम 60 हो सकती है, यह भी आप लोग ध्यान रखें, विदान सभा में अधिक से अधिक सद्धिश्यकिन से हो सकते हैं 500, और कम से कम की बात करेंगे तो 60 हो सकते हैं, लेकिन वे राजे जहां की विदान सभा में अपा पूंदूचेरी में 30, सिक्यम 32, मिजोरम 40 और गौम चैन्ज यह अपवाद है तब कि क्या है कि अधिक से अधिक है वो 500 हो सकती है और न्यूंतम 60 से कम नहीं होगी तो हमारे न्यूंतम जो संख्या है वो विधान सभा में पूंदूचेरी की है और अधिक्तम है उत्तर परदेश की 403 पश्यम बंगाल की बात करेंगे 204 यह इंपोर्टेंट है तो याद कर लिजी आप लोग हमें राजस्तान का पता है कि से राजस्तान की जो विधान सभा सदसेंग क्या है वो कितनी है 200 यह तमें मालूम है लेकिन सबसे ज्यादा जो कहा आपको अधिक्तम उत्तर पर देश में 403 पश्यम बंगालемся 204 में यूंत्हम पूंदीचेरी 30 शिक्क्यम बंगाल की कि ले उत्तर परद्थ में 603 पश्रीम बंगाल दोसौब उसौब वमत दोसोचराइब उत्तर परद्थ में 403 और दो आकड़े आपको शिक्क जो स्टीन और आप लोगों को पुंदुचेरी में 30, शिक्किम में 32, उत्तर प्रदेश में 403, पश्यम मंगाल में 294, उत्तर प्रदेश में 403, पुंदुचेरी में 30, क्लियर? और हम लोग बात करते हैं, शिक्किम में कितने 32, ओके? राजिस्तान पर्थम विधान सभा में सद सिंक्या 160 थी, पर्थम विधान सभा राजिस्तान दो भागों बटा गवा था, एक आपको मालूम है कि एक हमारे राजिस्तान और एक केंदर शाशित परदेश था अजमेर मेरवाड़ा, एक केंदर शाशित परदेश, एक केंदर श राजस्तान विधान सभा का इलेक्शन अलग होते हैं, 160 सीटों पर, और आपके आजमेर मेरवडा की विधान सभा है, उससे हम लोग धारा सभा कहते थे, और धारा सभा के जो इलेक्शन हुए थे, वो 30, तो राजस्तान में दो विधान सभा की इलेक्शन हुए, एक राजस्त मंडल के सदस्यों का चुदना जी क्लास हम लोग अगली में बात करें तो विधान मंडल में दो सदन हमने खुब सूर्थी के साथ पढ़े विधान पर अनुचित 168 पढ़ा 119 में विधान परिशद की हमने सरचना पढ़ी और 170 है उसमें हम लोग बात कर रहे हैं आप लोगों के वह विधान मंडल की बात की हम लोग आगे हम लोग कंट्रियू करेंगे अनुचित 171 से आप सभी को धने बात थेंक्यू राम राम साब पर 2026 के ही आक्डे क्यों लिया गया है कि दिखिए लिक्रम रोज-रोज यह सदस्टेंग्र में चेंज नहीं होगा हमने 1931 की जनगणना को मानके आकड़े इतनी सदसेंग्रापर एक सदस्टेश लगा दिजी और हमने विधान सभा के सदसेंग्रा और हमने लोगसवा की सद बढ़ेगी तो जो परतिनितु का आकड़ा है वह भी हमारा भड़ जाएगा भड़ जाएगा तैसीले भन रही है उपकंड बन रहे है जिले बन रहे है तो 2026 कह दिए वाज 2026 यानि इतने साल तो काम चला यह आप लोग हमें रोज-रोज नहीं कि मेरे विधान सबद छेतर क आप लोग ऐसे किजिए अलग से राजनेती से प्रिर्ट हो जाएंगे जिलों में क्या हो यह हुआ अमाल पावरफुल सरकार है और पावरफुल नहीं साब मैं तो फलाड़ जगे सेलेक्शन जीतूंगा आप ऐसे किजिए इसको अलग किजिए और यह तोड़ दीजिए चलेगे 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 ना पावरफुल आदम तो कहेंगे नहीं यार मैं यहां से चुनाव जी सकता हो आप इस विदान सबाग अलग बना रही तो यह एक हुद्रती आकड़ा है किसाब 2020 ऐसा कोई मोरत नहीं दोजार सबीसी क्यों रखा है तो यह आप लोग ध्यान रखें आप सभी को धन्यवाद और रायथान के नोट्स जरूर पड़ेंगे आप सभी रायथान का एप्लेक्शन डाउलोड करेंगे और एप्लेक्शन डाउलोड करके आप जाएंगे फ्री मै बढ़ा है वह विध्यारती चाहेगा उसकी फोटो काफी करवा लोग कोई काम के निए पैसे वहां में लगने पैसे आप यहां से मंगवाई है कि हर वीक अपडेट और जो भी ध्यारती पहले नोट्स मंगवा लिए वह अपने नोट्स को अपडेट आप लोग एप से भी क पहले आपको नोट्स वगिए आपके हाथों में और फिर उन्हें आप लोगों को यहां करवाया जा रहा है आप बताई इससे बड़ी आप सभी महनत करें आप लोग मैं आपके साथ हूं जितना मेरा अनभव है पूरा जोग दूगा और आपने अपना समय जोग दिया महनत करने तो कोई माई का लाल हिमत नहीं है जो हमें नोकुरी से रोख सकता है यह असोग मिनक कह रहा है तुम लोगों से ध्यान रखना यही रायथान से निकलेगा अब वादा है आने दीजिए आपके पेपर आप कितना समय देते हो आपको बक्वास नहीं है यहां पर समय पर सब्सक्राइब नहीं है पॉइंट टो पॉइंट बात करते हैं हम लोग खास बात हमारी यह है थैंक्यू धन्यवाद कि नो बज़े का टाइम रहता है यहां मने क्लास ओडिती तो विदान मंदल के सदस्यों का निर्वाचन किस फिरकार से अब इसमें हम लोग दोनों देखेंगे हम लोग विदान मंदल में हम लोग विदान सभा के सदस्यों का निर्वाचन पढ़ेंगे और विदान परिशद के सदस्यों का भी निर्वाचन हम लोग पढ़ेंगे ठीक है कि आप लोगों की चुनाव प्रणाली सदस्य विधान सभा के सदस्यों का चुनाव हम लोग करते हैं यह परतक्षूप से होता है और परतक्षूप में जो भाग लेते हैं वो लेते हैं अभ्यास मद्दाता जो 18 साल की आयूपूर्ण हो चुकी हो और उनका नाम चुन जाता है विधान सभा के सदस्यों को परतक्षूप से जमतादुवारा चुना जाता है प्रणाखन पुण कर चुका हो उसका मद्दाता सुची में नाम हो तो मद्दान करेंदगा अगर 18 साल की हो आयूव पूर्ण कर ली और मद्दाता सुची में उसका नाम नहीं है तो वे मद्दान नहीं करेगा सिधी सी बात है अब बात कर रहे हम लोग विधान परिशद की सरचना जो मैं आपको पीछे पढ़ा रहे था अनुछेद 168 विधान मंदल की बात कर रहा है विधान परिशद 179 विधान सभा 170 और 171 में हमने पड़ी थी कि विधान परिशद की सरचना देखिए विधान परिशद की सरचना का उल्लेक अनुछेद 171 में और 171 में जो धाराएं है वो धाराएं कितनी है पांच यह आप लोगों मालूम होना चाहिए है ठीक है कि सर कहां से ले जल्दी बाजी मत कीजिए आप जाइए पर पढ़िए पहले पर रखिए कि वाकर यह नोट समय मंगवाने चाहिए नहीं मंगवाने चाहिए वहां से ओडर कर सकते हैं है 111 51 कि एक नंबर धारा कहा रही है कि बड़े सदस्य संख्या कितनी हो अभी अम लोग पढ़ेंगे पढ़ाएंगे आपको सदस्य संख्या थोड़ा थोड़ा आपको परीच्छ परवादों कि जो विधान सभा की सदस्य संख्या है उसका अधिक्तम एक त्याई एक्सोएकेतर दो कहता है संसर्थ विदी दुवारा अन्यता उपवंद ने करे तब तक पढ़ेंगे अनुच्छित एक्सोएकेतर तीन सदस्च्चों का निर्वाचन कैसे होगा यह अनुच्छित एक्सोएकेतर की धारा तीन कह रही है एक्सोएकेतर की धारा जो चार है वह बात करती है निर्वाचन पद्दती के चार कर लें आप लोग नोट्स में करेक्शन कर लें कि 171 की धारा कितनी आई यह चार है तो 171 की धारा चार यह कहती है निर्वाचन पद्दती कि निर्वाचन कैसे होगा और निर्वाचन की पद्दती क्या रहेगी यह दोनों अलग धारा है और एक सो एकेतर का अनुछेद आपको धारा नमबर पांच क्या रही है कि राज्येपाल द्वारा मनुनित सद्दती यह दो पहरी धारा क्यारी सद्दत्य संख्या दूसरी क्यारी संसद विरी द्वारा अन्यत्व बंद्द करें तब तक 173 सद्दत्यों का निर्वा करता है हम क्दत्यान परिशत की सद्दस्य संख्या होगी कि जो आपके उस राज्ये में जिस राज्ये के हम लोग बात कर रहे हैं उस राज्ये की जो विधान सभा है विधान सभा की जो सदस्य संख्या है उसका एक त्याई से अधिक नहीं होगी अधिक तो आप एक त्याई से अधिक नहीं रह सकते आप कम रख सकते हो आपके सर्फ कम कभी कोई पैमाना होगा है कि कम से कम आप लोग कुल सदस्य चालिस से कम मत हो चालिस से कम नहीं होने चाहिए अधिकतम यह नहीं कि आप लोग फुब बना दे आप पर बंदन है कि विधान सभा की जो सदस्य संक्या है उसका आप एक तीयाई से अधिक नहीं रह सकते हैं कम कितने रह सकते हो चालिस तो इसका मतलब बात के लिए क्या समझें आप लोग इस सदस्य रख सकते हैं अधिकतम हमने कितना का चालिस से कम नहीं होगी तो इसका मतलब सरवादिक विधान परिशत सदस्य वाला राज्य क्यों क्योंकि उत्तर परदेश की वैंने विधान सभा पढ़ाई आपको पीछे तो ध्यान अकड़ा उत्तर परदेश से 403 सदस्य होते हैं विधान सभा के की इतने 4033 सदस्य होते हैं य्यानी होते हैं तो सरवादिक विधान परिशत सदस्य वाला राज्य कर सकते हैं अधिक रख सकते हैं मेरे लाड़ लो कि रख ही नहीं है क्योंकि हम लोग क्या कह रहेए 100 सथय क्या सधस्य का सब्झा nonprofits क्या भीसी प्रकार से विदान प्रिषद की सब्सिंख्या भी वहाँ ज्यादा है और वह संध्या कितनी है 100 ुए-on- लाइक और शेर करके होसला जरूर बढ़ाये करें आप लोग इसमें कते कंजूसी ना करें आप लोग बहुत बढ़िया बिल्कुल विक्रम जी अनुष बहुत बढ़िया सभी को पढ़ रहा हूं मैं सभी के कमेंट देख रहा हूं चिंदा मत कीजिए लेकिन मैं चाहता हूं क प्लानिंग के साथ चलिए ठीक है बिल्कूल हम कोई बड़ा लालच लेके नहीं चल रहें बस एक आपकी सेवा का उदेश ये लेके चल रहे हैं आप साथ रहिए और आपको वह पाठे शामगरी दूंगा कि आपको कोई मायकलाल पराजित नहीं कर सकेगा यदि आपने अप गठन परिशद का giorno करवाने का कि मंअंशा रहेगी जो संक्ल परहेगा जो प्रस्ताव रहेगा वो उस राज्य की विदान सबा करेगा और गठन करने का जो पावर है शक्ती है वो संसद के पास है और आपको ये पढ़ाया up-raal कि कि किसी राज्य 368 के तैत सम्विदान संसुदन में काउंट नहीं होती है तो इसका मतलब राजस्तान राज्य में विदान परिश्द गठन का प्रस्ताव विदान सबादुआरा पारित कर दिया तक करेगी यह तैय नहीं है अगर हो जाए कि एक साल के अंदर निन लेना पड़ेगा तब तो हो जाए लेकिन संसद पर कोई किसी प्रकार का बंदन नहीं है राजस्तान की विदान परिशद में सदस संख्या होगी संभावत की बात कर रहे हैं दोसों विदान सबस्दश्या है और इसका एक यहीं चांसर सदस्या हो सकते हैं अधिक्तम आप लोगों को एक टीय और निन्टम की बात करेंगे 40 इस्ति के नोट्स के रिवीजन कब से करवायें बिल्कुल शर्मा जी बहुत जल्दी करवाएंगे राजव्यस्ता बिल्कुल आएगा विल्कुल गुजर साब आएगा ठीक है आगे बात करते हैं विदान परिशत सद्धश्योखा निर्वाचन जो की अनुच्छेद 171 में है क्योंकि हम लोग विदान परिशत की सरचना जो पढ़ रहे हैं वह अनुच्छेद पढ़ रहें लेकिने 155 दाहरा है पांच दाहरा है हम लोग अलग अलग हमने खोल देखने को मिलेंगे आपको राजस्तान पुलिस का पेपर था 2014 वाला याद 2000 यह आपके पिछल था 22 वाला देख लेना एक बार हवा निकल जाएगी ध्यान रखें आप लोग विदान परिशत सदेश्यों का निरुवाच्छन चुनाव पाणाली apoyo साति अगर हम लोग ने कोई मद्दान किया वह पर्तक्ष चुनाओ कहलाता है पर्तक्ष निरुवाचन पदत्री कहला सब्सक्राइब इनका निरुवाच्ण हो रा है और दूसरी बात कि अधार क्या है आनुपातिक पर्तिणितों पद्दति के अनुसार एकल सक्रमणी है मत पद्दति दुवारा होगा विदान परिशत सदस्यों का निर्वाचत सभी सदस्य परतक्षूप चुन जाते हैं इसमें आरक्षन का कोई प्रावदान नहीं है इस चुनाव में चार निर्वाचक मंदल और राज्यपाल होते हैं तो हमने चार निर्वाचक मंडल विधान परिशद के सदेश्यों का निर्वाचन करते हैं और राज्यपाल पांचवे नंबर फोगा लेकर निर्वाचक मंडल नहीं है वो अकेले हैं और वो क्या करते हैं मनोनित इसलिए हमने पांच वा निर्वाचक मंडल नहीं लिखा है न यह जो जो चुनाव नहीं होता उनको राजयपाल मनोनित करता है राथ के लिए रही एकी राजयपाल होगा च्यार निरवाचक मंदल और राजयपाल मिलकर यह काम करेंगे जो चार निर्वाचक मंडल है वो यह ध्यान रखें आप छटा हिस्सा में से पांच हिस्स का वो एपरत्र रूप से निर्वाचन करते हैं एक बटा चाह यानि छटे हिस्से में से एक हिस्सा की बात करें तो राजयपाल है वो राजयपाल क्या करते हैं सब्सक्राइक करता है वह चार निरवाद़ुये एक बट्टा तीन सद्टेश्या एक बट्टा तीन सदूस्य टो विदान सबहाहा में हमनेетрी चुनके बेजये अब श्राइगा पूरा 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 पूरों आएगा Raphael में काम आएगा साही अरे पूरा आएगा भाई पूरा आपके पीटिय में आप लोगों को इस राज्य विवस्ता से आठ से दस सवाल देखने को मिल जाएंगा पूरा सतर के ध्यान राखें आप लोग आगे बात करें तो एक बटा तीन सदस्य यह जो हम लोगों ने एमले चुनके बेज़े हैं जिस राज्य में गठन हो रहा है वो विदान सभा के सदस्य दुआरा किया जाएगा एक बटा तीन समझे आप लोग फिर एक बटा तीन सदस्य इनका चुनाव इस्तानी सदस्यों के निर्वाचक मंदल करता है जो कि इस्तानी संस्ता है नगर पालिक जिला बोर्ड अन्य स्तानी प्रतित्व सदस्य दुआरा मिल कर बनता है संसत विदी दुआरा विर्द्दुश्य करेंगे यह मिलके चुनेंगे तो इस्तानी निकाव की बात करें उन्होंने एक बटा तीन सदो पία पुलि UPिलॉप के आप लोगों के इस्तानय सदोर इस ताने जो आप लोगों के निर्वाचक मंडल है उनकी दीवारा किया जाए जिए इस्तानी संस्ताओं की दुआरा और सबना एक लोगों के तो होना चाहिए अप llyc काहामने कम से कम माद्यमिक विद्ध्धयले या इस हो सिक्षण संस्ताओं में अध्यापन मादिमिक विद्याल या उच्छन संस्ताओं में कम से कम तीन वर्सों से सिक्षन कार्य करवा रहा हूं यह द्यान रखें आप लोग कि मादिमिक विद्याल या इससे उच्छन संस्ताओं में और वह भी दायर है कि ओसकता है आपकी नोकरी एक साल हुआ हो आपको नोकरी करते एसा नहीं है आप वहां से कम तीन वर्सों से सक्षन का रियत कर वायों यह का हमें नहीं वहाँ पूछेगा आप लोगा और एक बटबार सदして इंका चुनाव ऐसे व्यक्तिव द्वारा के जाता है जिन्हों में कम से कम तीन वर्ष पूर इसना तक कर लिया हो देखो भई एक बटा तीन सद्श है फिर हमारा एक बटा तीन सद्श है फिर हमारा एक बटा बारा सद्श है और फिर हमारा एक बटा बारा सद्श है यह जो एक बटा तीन है यह आप लोगों के जो एमेली हमने विधान सभा में चुनके भेज़े हैं उनके दुवारा इनका निर्वाचन किया जाता है इसके बाद हमारे पास एक बटा तीन सदेश्य हैं इनका निर्वाचन जो इस्तानिय निकाह हैं उनके सदेश्य दुवारा किया जाता है एक बटा बारा इस जो सदेश्य ह उनमें आप लोगों के मादमिक सिक्ष्या या इसे पिलस के जो सिक्ष्ण संस्तान है और उनमें कम से कम वो तीन वर्सों से अध्याफन कारिये करवा रहे हैं उनके दुआरा चुना जाएगा और एक बटा बारा सदस्य इसनातक इस्तर के विद्यार्ति या इसनातक जो कर मेरी साथ समझ गया है करें किसा इक बटा है राजय पाल नुनित किया रहारा है अब वैं राजिपाल पैदा होता है कि सर्मनुनित जो करेंगे वो किन को करेंगे सी किसे फैर्ट इंपोर्टन बनते हैं एक बटास यह सत्दम साध्ये जता यह निमिन्ट से होते हैं दीमिने चेतर से पूछा जता है कही निमिर में से खेटर से राज 해पाल मनुत्त नहीं कर सकतां कला क्ला, साहिते, विज्यान, सहयकारी आंदोलन, सामाजिक सेवा के छेतर में विशियष ग्यान वय अन्वव रखने वाला व्यक्ति। है ओके वाई कला साहिते विज्ञान सेकारी आंदोलन और पांचों पॉंटे सामाजिक सेवा के छेतर में विशेस ज्ञान व्य अन्वव रखने वाला व्यप्ति अब बात आती है कि हमारे निर्वाची सदस्य उस राज्य के किसी विदान सवा छेतर का निर्वाचक होना चाह मतलब है कि आप विदान परिशद का सदस्य निर्वाचित होना चाहिए तो आप उसी राज्य के मूल निवासी अब हो सकता है वो दिल्ली में रह रहे लेकिन मूल निवासी कहां के यह वेरी इंपोर्टेंट द्यान रखें आप लोग तो नोट राजेपाल द्वारा नामिस सदस्यों का किसी भी स्तिती में आदालत में चुनोती नहीं दीज़ा सकती हमने कह दिये भाई ऐसा है आप लोग एक बटा आप लोग 6 सदस्यों का मनोनेन कर रहे हैं लेकिन आपने मनोनेन पक्षपात कर दि और पक्षपात कर दिया हम तो चले नियाले में तो नोट डाले ना आप लोग कैसा नहीं होगा आप नियाले में जाईए आपकी चुनोती को सुखकार न ही की जाएगी क्योंकि राज्येपाल द्वारा जो सदस्य नामित किये गए यानि मनुरुन किये गए वह सदस्य किसी अब कुछ नहीं छूटेगा कुछ भी नहीं छूटेगा है आप जो भी भरतिकíve तयारी कर रहे हो आप Suble पढ़िए उसके अतरिक्त आपको कुछ नहीं पढ़ना दिखाओं में यहाँ पहले बता रहा हुँ दिखाओं में बिल्कुल नहीं जाना है आप लोगों अफ वास्तिकता को देखिए पहला चैनल होगाम जो पूरी तरीके से आप लोगों को यहां एकम नोर्सों के सामने एक एक चीजा आपको बता रहा है प्रुटिय की दो रखा है और तभी विध्यारति अगर इंजार कर रहा है किसा इंजार कर लें बाद में मंगवा लेंगे तो फिर आप ध्यानकना हो सकता है आप लोग बहुत गलत नेड़ा ले रहे होगे अगे बात करते हैं लोग राजी विधान मंदल में आरक्षण पहला पर द्यान रखे आरक्षण विधान परिशद में नहीं है आरक्षण विधान सबा में आरक्षण नहीं है आरक्षण है वो द्यान रखे विधान सबा में है तो विधान परिशद में आरक्षण की व्यवस्ता नहीं है पहला पर यह विधान सभा में आरक्षन विधान सभा में अनुसुची जनजाती और अनुसुची जाती को आरक्षन प्राप्त है और विश्वी को नहीं द्यान रखें आप लोग यह राजयेपाल की सुविवेक्य सक्तिय क्या है बेखन है मैं आपको बहुत आच्छी तरीके से बताया राजयेपाल की अनेक्ष सक्तिय को तो कुछ कारिया ऐसे होते हैं जो राजेपल को अपने सुविवेक से करते हैं तो सुविवेक से किया गया कारिये उसे हम सुविवेक ये सक्तिया कहते हैं जैसे किसी दल को इसपष्ट वहमत नहीं मिला ठीक है इध्यान रखें आप लोग गठ बंद्री नहीं हो पारा तो वे किस इसको मन एक बार मुख्य मंत्री बनाएगा और कहाएगा एक मेनी के अंदर अंदर आप अपना भाहूमत सावित कर दीजिए यह क्या है सकती ध्यान रखें आगे बात करते हैं अनुसुची जाती इम अनुसुची जन जाती के लिए जो आरक्षन का प्रावदान है विदान अनुच scholarly के अनुपाती वहां की जन संक्या का उस राज्यें में उनकी जन संक्या कितनी है कितनी हिए तो अनुसुची जाती कितनी स्पें आंगल भारतियों के लिए आरक्षण सातियों पहले यह प्रावदान था कि राज्यपाल उस राज्य में जदी आंगल भारतियों का प्रयाप्त परते तो नहीं मिला है तो एक सदस्य है वह मनुनित किया करता था अनुछे 333 लेकिन 104 जो सम्मिदान सचोधन हुआ था उसमें कंग अंगल वर अगल 210 के मलं यह दायवर गहां को मनुनित करना की सवां कि अदेज उसनुनित नहीं दूर अवसमें उसका प्रतियों प्रयाप्त नहीं तो तो राज्य पाल उस राज्य की विधान सभा में आंगल समुदाय का एक सद्दश्य नाम निर्देशित कर सकता है कि लिए आगे बात करते हैं अनुचे 334 साथ यो आप लोगों के अनुचे 15 अनुचे 16 जो पढ़ते हो वह एक सेक्षिन और लोक नियोजन में यानि स्तरकारी नोक्रियों में आरक्षन की हमसे बात करता है यह जो आप लोगों के राजनेतिक जो आरक्षन है वो कितने साल तक रहेगा जो 10-10 साल के अंतराल में बढ़ा रहे हैं वह हम अनुचे 15 और 16 का नहीं बढ़ा रहे हम लोग जो बढ़ा रहे हैं वह अनुचे 334 में निर्दिष्ट की गई अवदी तक दे है इध्यान रखें आप लो राज्यों के विधान मंडल की अवदी उनका कारेकाल क्या रहेगा विधान सबा ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से लोग सबा है यह राजिस्टर पर है MLA कहलाएंगे वह सांसत कहलाएंगे सेंट्रिस्ट दता है वाकि और समस्थ प्रावदार एक जैसे हैं तो इसका जो अवदी होती है पांस साल की होती है समय से पहले भंग कर सकते हैं विधान परिशद की कोई अवदी नहीं होती उनके सदस्यों का का सदस्यों होता है परत एक दो वर्ष के अंत्राल में अप लोगों की एक्टिया सदश शीन नहीं है यह उन छाते हैं उसी पदोً नहीं होत बहकत बहुत बढ़ीया आपके अनुंचेद 102 और 102 अनुचेद 102 एक विदान और किसंद सबां के कारेकाल की बात कर रहा है जो किc7 पांच बश्चे ल सुन और और यह कहता है कि विधान परिशन के सदेश्यों का करेकाल विधान सबांग विधान परिशन केस जुच करे का हो है ना कि विधान परिशद का कारेकाल नहीं एक इसता ही सदन है मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को द्यान रखें आप लो अनुचेद एक सो भैतर एक है यह विधान सवा की अवदी की बात कर रहा है विधान सवा सदेश्यों की नहीं विधान सवा की अवदी अंतर समझे और यहां बात कर रहे हैं अनुचेद परिषत के सदश्यों के कारिकाल के बात करने तो अ आपके अनुछीद 127 को आपको खोला गया है देखिए आप लोग आराम से बहुत अची तरीके देखेंग आप पढ़ने जारे हैं फिर एक सो बहतर को खोला गया विदान सबा का कारीकाल अनुच्छेद एक सो बहतर देखिए बहुत साथियों मैंने बहुत तागत लगाई है बहुत दिमाग लगाया आप लोग दुआ है मासरिश्वति का आशिरवाद रहा है कि इस प्रकार के नोट्स ब नहीं जिस दिन जो पहला अधिवेशन आएगा विदान सबा का नि पहली बैठक होगी कारेकाल की गिंती वहां से होगी कारेकाल पर्थम अधिवेशन के लिए नियत तारिक से शुरू होता है यह ध्यान रखें आप लोग आगे बात करते हैं विदान सबा की आवदी पूर लेकिन मालो की राष्टपति शासन लग गया है राष्टी आपात लग रहा है तो राष्टी आपात के समय जो विदान सबा की जो कारेकाल की अवदी बढ़ाने की जो पावर है वह ध्यान रखें वह किसके पास है संसद के पास very very important question कोन से प्रस्तिति हम बढ़ा सकते हैं कि चब राष्टी आपात लग रहा हूं कि यह बढ़ी हुए एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं हो सकती कि आप भड़ा रहे हो ठीक है भई चुनाव संबग नहीं है राष्टी आपात लगा हुआ है ऐसे करते हैं कि हम जो विधान सबा का कारिकाल बढ़ा देते हैं तो बढ़ा बढ़ाएंगे तो आपके सब्सक्राइब कितने बढ़ा दीजा नहीं है चुनाव आयोग से भी एक रिपोर्ट ली जानी पड़े कि इस प्रकार से यहां पे कि आप लोगों के चुनाव करवाया जाना संभाव नहीं है यह मैंने आप करवाया है आपात सब्सक्राइब को बढ़ानी पड़ेगी तो विदान सब्सक्राइब के जो अवदी बढ़ा रहे आप एक साल नहीं बढ़ाएंगे हम लोग क्योंकि सम्मा निस्तिती हो गई राष्टिया आपके उद्गोष्ण समाप्त हो गई चुनाव करवाया जा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो हम बढ़ा दे एक साल क्यों बढ़ा दें आप अधिक नहीं बढ़ा सकते यह ध्यान रखें आप लोग और वैसे हम कितना बढ़ा रहे थे एक साल बढ़ा रहे थे विदान सब्सक्राइब का कारिका सत्यों एक दोर ऐसा भी आया था 42 समीदान संसोदन जीसे हम लोग इसका पूरा सैट जैपूर में कहा मिलेगा कुमावत साहब आप लोगों को यही से ओर्डर करने पड़ेंगे मार्केट में आपको सोपे नहीं मिलें यह नोड्स आप लोग तब भी मंगवाएंगे तो आप लोगों को पर सप्ता आपके अ 42 समीदान संसोदन जो इंद्रा गांदी जी के समय हुआ ता साथियो उसी मिनी समीदान कहते हैं बहुत कुछ चेंज किया गया था यहां था कि 42 समीदान संसोदन मैं एक बात आपसे और कह रहा हूं कि 1906 है लेकिन यह लागू जो हुआ वो 1907 में 1908 में 44 समीदान संसोदन हुआ लेकिन वो लागू हुआ वो ध्यान रखें 1909 वेरी इंपोर्टन कोश्यन है तो 42 समीदान संसोदन के दुआरा जो विदान सभा के जो आउदी है कारेकाल है वो कारेकाल भाई 5 वर्स से बढ़ाकर 6 वर्स कर दिया गया वो कारेकाल कितना पांच वर्स से बढ़ाकर 6 वर्स कर दिया गया तो बाताव सवाल कोन से शमीदान संसोदन दुआरा विदान सभा का कारेकाल 5 वर्स से शे वर्स किया गया आप बता देंगे सं internation के दूआरा और फिर पूछेंगे आफ लोगों से कि कि पुने हेवर से पांच वर से किस दुआरा किया गया आप लोग देके 44 2000 वे संविदान संसोदन के दूआरा आगे बात करते हैं है कि विदान-परिशत के सदस्यों का क्या रिप आप हम बात कर रहें कि अभी हमने पढ़ा था हम बात कर रहें विदान परिशद के सदिश्यों का कारेकाल है कि अनुषे देंगे इक सो wrap तर दो में सभवारी में कि ठीक है भंक करते हैं दुबारा चुनाओ करवाएं ना उसे हम समाप्त सकती विधान परिशद Tú नहीं किया जा सकता है लेकिन भंक समय से पूरों बंग की जा सकती है अते यह सदन है पूरा लिख रहा है एक एक लाइन मैंने खोल कोल के लिए कि आप लोगों के पास नोर्स आने के बाद आपको नोर्स बनाने नहीं है है आपको उसके रजिष्टर भी नहीं खरीदना आप लोगों को कित्ती जगें छोड़ी हुई है बीच-बीच में यही रजिश्टर है आप लोगों का और रजिश्टर की रेट में आपके पास नोर्स आ रहे हैं विदान परिशद को समाप्त किया जा सकता है लेकिन उसे भं सदन है जिसे नय तो कभी भंग किया जा सकता नय समाप्त किया सकता इध्यान रखे तो कि विधान परिशत को समाप्त किया जा सकता है कि विदान परिशत का कारेकाल ने होकर इसके सदेश्यों का कारेकाल होता है आप सोच रहो कि विदान परिशत का कोई कारेकाल नहीं होता है राजिस सभाक कोई कारेकाल नहीं होते हैं उसकी जो सदेश्य हैं उनका कारेकाल होता है ध्यान रखें आपनों विदान परिशत के संबव निकिटतम एक तियाई सदस्य परतेक दो वर्ष बाद सिग सेवा निवरत हो जाते हैं सेवा निवरत हो जाते हैं सिग्र निए ये ये सेवा है विधान परिश्य सदस्यों का कारेकाल छे वर्ष को होता है इसके एक तिये सदस्य परतेक दो वर्ष बाद कारेकाल पूर्ण करते हैं और नए आ जाते हैं कोई बात ने वहीं हिस्तिति ध्यान रखें आप लोग आगे बढ़ते हैं लोग अगला पुइंट आवा राज्य की विधान मंदल की सदस्ता के लिए एहरता योगता है कि आप विधान मंदल विधान सभा भी आ गई विधान परिशद भी आ गई उसके लिए क्या योगता हैं विधान सभा के लिए और विधान परिशद के भी दोनों का जो उल्लेक है वो आप लोगों के अनुछेद आपक निमिन प्रकार है राज्य के विदान मंदल की सदिश्टा के लिए एहरता है क्या क्या होंगी तो तिन ध्यारक नाप लोग वह वहरत का नागरिक हो ठीक है उसने निर्वाचन आयुक्त दुआरा नियुक्त व्यक्ति के समक्ष तीसरी अनुसूची के प्रारूप के अनुसार शपत ली हो या परतिग्यान करके उस पर अस्तक्षर किया हो कि जब हम लोग परम भर रहे हैं आवेदन कर रहे हैं कि हम चुनाव लड़ेंगे तब भी आप लोगों को जो निर्वाचन आयुक्त है उनके दुआरा कोई व्यक्ति को निक्त कर रखा है कि आप इनके ऐसे करना शपत आप ले लेना तो तीसरी अनुसूची के प्रारूप के अनुसार इन शपत ली हो अगर शपत नहीं ली हो तो वह इसके लिए योग्य नहीं है अगर वह आस्तिक है इश्वर को मानता है तो लेगा और यदि वे नास्तिक है इश्वर को नहीं मानता तो परतिज्ञान करेगा यह होती है शपत या परतिज्ञान मैं अमूक इश्वर की सत्य रिष्ट कसम यह खाता हूं ठीक है मैं परतिज्ञान करता हूं मैं नहीं लेता नाम का नाम इश्वर का नाम नहीं लेता त में समय कि यह होता है शबद और प्रतियान में अंतर विधान सभा के लिए कम से कम 25 वर्ष की और विधान परिशत देशी के लिए 30 वर्ष के आयो इसके पास वह सबूगितायए विधान परिश्द और विधान सभा दोनों के लिए शमान योग्यत है वह भारत का नागरिक होना चाहिए उसने तीसरी अनुसुची में जो प्रारूप है उसके अनुसार श्रपत लिए हो तीसरा पॉइंट अलग-अलग है अगर आप विधान सभा का एलेक्सर लड़ना चाहते हो तो आपकी न्यूंतम जो आयू है वह आप लोगों 25 वर्स हो और यदि आप विधान परिशद की सदस्य निर्वाचित होना चाहते हो तो आप लोगों की जो न्यूंतम आयू है वह 30 वर्सों की वह इस्तिति है जो आपके लोग सभा और राजय सभा की लोग सभा का आपको सदस्य न्यूक्त होना है तो आपके 25 वर्स आपको विधान परिशद का होना है तो 30 वर्स होई है कानी ध्यान रखें आप लोग क्या बात है ऐसे स्टी आ गई बहुत बढ़िया सुची के अनुशार शफत लेना चाहिए अगर विधान सभा का है तो 25 वर्स विधान परिश्द का 30 वर्स अब यह तो हमने योगिता पड़ी भाई लेकिन एयोगिता कौन-कौन सी है और उन एयोगिता को लेक कहा है अनुछेद 101 में विधान मंदल के जो सदस्य हैं उनमें आप लोगों के निरियोगिता है कौन-कौन सी है एयोगिता है कौन-कौन सी है तो उनका जो उलेक है वह अनुछेद 101 में तरह देखिए सदस्य ने लापका पत ध्रण कर लिया हो और आप अपके अमेले बनने के बाद उन्होंने कार ठीक है मैं तो आप आयस वण जाओं मैं तो आरैस वण जाओं आप लापका पत ध्रण नहीं करेंगे नमर एक बात न्याले दूरा विकृत चित गोशित कर दिया गयो के अधियां के पागल है विकरत्चित हैं थो आप लोगों की निर्योग तो आजाएगी इस दिशता समाव्थ हो जाएगी वह डिवालिया हो गया हो या उसने अपनी सुच्छे से विद्येशी राज्य की नागरिक्ता पराप्त कर ली हो या या वे किसी विद्येशी कि आपने अपने क्राव निष्टा और कर्ते बीवऑ को सुवकार कर लिया हो कि अपने लाब का ध्धार्ण कर लिए हो उसी आपपने लाब का प्तदर्ण कर लिए हो न्याईले दूआ विक्रत चित घोषित कर दिया गया कि आप दिवालिया हो गया हो आपने किसी दूसरा देश की नागरिकता ग्रहन कर ली हो आपने उस देश के प्रति निष्टा और करतविय को सुविकार कर लिया हो इस देश के प्रति जब भारतमा की जै बोलते हैं बारतमा की हम लोग प्रतिया जो हो है वह हमने दूसरी तो व ्योग्य हो गया boast 101 में 2 जो गोगों के ढल बधल पर य länger जो अल्मीटानी डुदसमाचरा जोड़ा गया डल बचेश्चा संब्हद में जो मोडी सदन का अद्धक्ष करता है कि विधान-सभा की सदश्यों की एयोगताओ का निधारन कि चुनाव-आयो Bangrush पर रज्ये पाल करता है लेकिन शेल्बदल से सम्मंदित अगर उसमें जो ध्यानकना सदनन का जो अद्धिश होता वो करता है इसमें रज्य पाल की कोई भूमिका नहीं है ठीक है कि होता ओलोहन बनाम जा चीलू 1992 का मामला उस्तम न्याले निंडे दिया कि दल बदल के संबन्द में सदन के अधक्ष की पैसलों को न्याइक चुनोती दी जा सकती है कि क्या डुटाइप जह सकती है क्या की होता होलो हन बना में इसमें कहा है उच्तम न्याल्य ने निर्ण दिया कि दल बदल के संब्द में सदन के अदक्ष के फैश्ट लोग को न्याइक चुनोती दी जा सकती है यह द्यान रखे आप लोगों के जो जन परतित निद्धितु जो अधिनेम के तैट एयोगिता हैं उसकी हम लोग बात करेंगे फिर सद् जन परतित्तु जो अधिनेम है उसके तहत एयोगिता है कौन-कौन से उसके हम लोग बात करें और यह जन परतितु अधिनेम है यह सम्विंदान में नहीं है यह संसत द्वारा निर्धारित यह एयोगिता है उनकी हम लोग बायत करेंगे नमबर एक उसकी दुआ चुनाव में किसी प्रकार का भरष्ट आच्रण किया हो उन्होंने रिश्वत बाटी हो उन्होंने शराब बाटी हो उन्होंने जितना खर्च करना था उसे ज्यादा खर्च किया हो यानि चुनाव में उन्होंने क्या कि विब्रेष्ट आच्रण किया हो वो चुनाव अपराद का दोशी हो तो वो भी जन परतिनितों अधिनेम उसके तैट क्या है वो एयोग है उसने निर्धारित समय सीमा के अंदर चुनावी अधिने खर्चे से सम्मन्दित विब्रण प्रस्तुत नहीं किया हो उन्होंने चुनाव समय ब्रष्ट आचरण किया हो उनको जो खर्चे का वह आप लोगों को बताना था इतना खर्चा मेरा हुआ और इसी इसमें हुआ और वो समय पर नहीं देपाया वह भी क्या है एक लेगी तो किसी ब्रश्टाचार सरकार के प्रती विश्वास घात कारण राज की सिवा से अठाए गए वो भी क्या है तैयोग है उसे एस परस्ता दहेज सती पर्था आदी सामाजी कप्रादों में सनलिप पाया हो तथा इन्हें बढ़ावा देने के लिए दंडित किया गया यहां भाईयों से कह रहा हूं शब्द को रंग से सुन लिजी यहां भी अप्रादी है इसलिए शब्द से बचना तो कहने का मतला कि उसने ब्रष्ट आचरन किया हो निर्दाइदी समय सीमा के अंदर अपना चुनावी जो खर्चा है वो प्रुस्तुत नहीं किया हो उन्हें किसी ब्रष्टाचार या सरकार के प्रती विश्वास घात के कारण राजकिय सेवा से निकाला गया हो उनके द्वारा कोई एस प सरकार की कम से कम 25 पर ठीशत की इस् tokus वह ऐसे निगम में काम कर रहा है जहां सरकार की 25 पर ठीशत कम से खं़र ध्यान रखें कि लो मुत उसे किसी अपराध के लिए कि यह जो आप लोगों के धारा हैं तो ध्यान रखें आप لोग यह जो है यह जो-ज़न प्रतिनदी जो अधिनेम है वो द्यान रखें आप लोग वो उसके दुवारा योग गिता हैं वाकि हम लोग बात करें तदश्यों की एग्विता सम्मधित कथनों का विन इच्छे अनुचे देक सो बान में अम कहरें ठीक है यह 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 योग गिता है होनी चाहिए भाई इनक करेंगा दून की यह वाकई यह इनमें एयोग गिता है का क्लास को करते रहे बहीं कि यह अभई इसका निनक करेंगा को विनीश्यों कि वह भारत के सम्मीदान कि आनुच्षेथ 192 में सबातको प्रावदान किया गया है क्या सै विदान मंडल की सभस्चेये हैं उनकी जय करेंगे योगताव का निर्धारण विनॡ जो करेंगो राज्य पाल करेंगे ततुए ताह तो ध्रीक निर्वाचन आयोग से क्या करेंगे सलह लेंगे विदान मंडल सदिश्यों की एयोगिताव का निर्दार्ण भारत निर्वाचन आयोग की सला पर कोन करता है राज्यपाल करता है राज्यपाल करता है दूसरी बात राज्यपाल ये कारिये भारत निर्वाचन आयोग की राय के अनुसारी करेगा के लिए करेगा राज्यपाल लेकिन व दोनों सदनों का सदेश्य चुल लिया जाता है विधान सभा का भी और विधान परिशद का भी तो उसे 10 दिन के अंदर किसी एक सदन की सदेश्टा से त्याग पत्र देना होगा यदि वैसा नहीं करता है और नहीं कोई सूचना देता है तो पहले वाले सदन से उसका इस्तार रिक्त माना जाएगा यहां पर तीन चीजे हैं नंबर एक कि जो विधान सभा है और विधान परिशद दोनों का ही उसे सदेश्य चुन लिया गया अब वह क्या करेगा कि उसे 10 दिन के अंदर सदन की सदेश्टा से इस्तीपा देना पड़ेगा त्याग पत्तर तो वह त्य दिन यह वेरी इंपोर्टन आपके सर उसने 10 दिन के अंदर ट्याग पत्तर नहीं दिया क्या कहा कि सर उसने 10 दिन के अंदर ट्याग पत्तर दिया ही नहीं तो आप क्या करेंगे कोई बात नि जो वो पहले यह सदन का सदेश्य था वहां ध्यान रखें उसका इस्तान क्या मा समय अवदी दस दिन की अगर नहीं दे पाते त्याग पत्त तो पहले वाले या कुछ सूचना भी नहीं देते कि मुझे और वक्त लगेगा तो पहले वाला जो उसका सदन था उससे उनका इस्तान है उसे रिक्त माल लिया जाएगा नोट्स खोल के बैठे जिनके पास नोट्स बहुत बढ़िया बिल्कुल गोरी शंकर कह रहे है सर मैंने आपकी हर क्लास 2022 से देख रहा हूं और मेरा 2023 से बिल्कुल लंबर आया है और अभी सेकंड येर चल रही है बिल्कुल गोरी शंकर हमारे शुब कामने आपके साथ में है कि आप निशी तोर से टीचर बनेंगे चार धाराएं और चार धाराएं आपके सामने क्या प्रावदान करता है अनुचित 190 उसे एक खाके की रूप में मैंने यहां पेस किया है और उसके बाद आगे की बाते हम आगे पढ़ेंगे लेकिन एक प्रारूप तयार होगा एक विद्धारत को पढ़ते हो दिकत नहीं एकी सकते हैं कि 190 190 190 190 यह लेकिन हमने उसके फोइंट खोल दिए एक नमबर पॉइंट दो नमबर धारा123 ऐसे लिख दिया हमने कोई व्यक्ति एक ही समय विदान मंदल के दोनों सदनों का सदश्य नहीं होगा और दोनों सदनों का एक साद सदश्य नहीं रह सकता किलियर हम बात कर रहे हैं कि उनके इस्तान किन-किन आदार पर रिक्त हो सकते हैं तो पहला पॉइंट का हम लोगों ने कि एक व्यक्ति एक ही समय में विदान मंडल के दोनों सदनों का सदेश्य निर्वाच नहीं हो सकता नहीं रह सकता आगे 192 कोई व्यक्ति दो या अधिक राजियों क सदेश्य नहीं होगा च explains राश्टपति द्वारा बनाये गए नियम्त के है उसका एक इस्तान रिक्त होगा आप विह औरत नहीं के-क लोग ध्यान रखें तीन नमबर कहा है सद्धिश्य दुआरा अद्धक्ष्य सभापति को संभूर्द करके त्याग पत्तर देने से अद्धक्ष्य सभापति करें त्याग पत्तर शुवेच्चिक या असली है नहीं बहुत इंपोर्टेंट आपने पढ़ा होगा क्या बार कि विधान सब अद्दक्ष को त्याग पत्तर दिया वो ये देखेगा अगर विधान परिशद है तो भी सभापती को देगा और अगर विधान सभा है तो भी अद्दक्ष को देगा और अद्दक्ष जो सभापती जो सदल का मुखिया है वो ये त्याग करेगा कि ये जो सभाव में दे रहें वेरी इंपोर्टेंट अब लोग और चोथा नंबर कह रहें यदि कोई सदेश्य सदन के अनुमति के बिना साथ दिनों तक सदन के सभी अधिवेशनों से अनुपस्ति रहता है इसमें ऐसी अवदी को शामिल नहीं किया जाएगा जिसमें सत्र चार से अधार है उनके आधार देखिए नंबर एक कि वो एक साथ दो विदान मंडलों के सदेश्य नहीं रहें विदान मंडल के दोनों सदनों के सदेश्य नहीं रहे सकते नंबर दो कि वो दो या दो से अधिक राज्यों के विदान मंडलों के सदेश्य नहीं रहे सकते नंबर त कर सकता है और अद्धक्ष्य सभापती त्यागपत्तर सुविकार करने से पहले यह देखेगा यह त्यागपत्तर सुवेच्चिक है यह धबाव में दिलवाया गया है वेरी इंपोर्टेट एक सोनब्य चार जो कह रहा है वह कह रहा है कि अगर कोई सदस्य है जो सदन के कारवाई से साठ दिनों तक लगातार अनुपस्तित रहा और उसने कोई सूचला बरी दिया हो इस अहुदी में हम उनको नहीं गिनेंगे जिसमें वो चार दिन तक लगातार कोई सदन इस्तगित होता है उस अवद्यकुष में शामिल नहीं करेंगे तो क्या मेरी भात को समझ गए कि अनुछेद एक सोनब्य के अनुसार कि जो विदान मंडल के सदस्य हैं उनका जो इस्तान है वो किन-किन आदारों पर रिक्त हो सकता है वह आपके सामने में रखा ठीक है आगे बात करते वह मामले जिनके कारण ही सदस्य का पद रिक्त हो सकता है वह मामले कौन-कौन से जिनके कारण सदस्य का पद रिक्त हो सकता है यदि सदस्य राष्टपति उपराष्टपति या किसी राज्य का राज्यपाल निर्वाचित या न्यूक्त हो जाता है माला कि कोई विधान सभ रिक्त हो जाता है तो यह द्यान रखे आप लोग तो यह दिन्याले द्वारा उसके निर्वाचन को एमानी ने ठैरा दिया गया हो इस सदन से निस्कासित कर दिया गयों तो चार पोइंट हमारे पास ऐसे हुए जीन के कारण विदान मंडल के सदर्शय का पदरिक्त हो सकता है वह कि रजय के राज्य पाल चुन लिया गया है या राष्टपति उपराष्टपति उन्हें चुन लिया गया है यह न्यूक्त कर में आखे तरट्रैया ही चिंटा मत कीमस्त रहे मैं रही ये जिक्ये में आगे रहेंगा आगे रखेंगे आपको चिंटा करने क्या थोक्ता नहीं है अब बात कर रहें सद्धिशर सब्सक्र ध अब आम उसे थोड़ी केंगे उनसे इस पर कि शपत लीजिए नहीं मानता तो फिर परतिज्ञान करेगा इसलिए शपत या परतिज्ञान लिखा होता है ध्यान रखे आप लोग विल साथ ध्यान रखे विदान सभा या विदान परिशद का परतेख सद्श चे अपना इस्ता अस्ताक्षर करेगा वो किसके समक्ष शपत लेगा वो राज्यपाल के समक्ष शपत लेगा इध्यान रखें आप लोग वो किसके समक्ष शपत लेगा तो आप लोग कहेंगे वो राज्यपाल के समक्ष क्या लेगा यह ध्यान रखें आप लोग वो शपत लेंगे राजिपाल द्वारा कोई ऐसा व्यक्ति नामित कर दिया भई ये शपत दिलाएंगे उसके समख शपत लेंगे अब विधान मंदल के सदेश्य द्वारा शपत या प्रतिज्यान अनुछेट 188 आप देखिए हमने यहां लिखा फिर मैंने आपको अच्छा सा लाइनिंग करके डिजाइन करके फिर मैंने एफेक्ट आपको दिये हैं ताकि विध्यारती आसानी से समझें कि शपत प्रतेक सदेश्य अपना इस्तान ग्रहन करने से पहले शपत लेगा प्रतिज्याल लेगा यह बात कमझ भी आगी अनुछेट 188 में लिखा हो है बात आती है किसके समक्ष समक्ष लेगा तो हम गरे राज्य पाल या उसके दवारा नुक्त व्यक्ति के समक्ष लेगा ल son सब्सक्राइब क्या होंगे उसके लिए आपको अनुसूची तीन में जाना पड़ेगा अगर हमें राज्य विदान सब्सक्राइब के शब्द बदलने हैं उनका परारूप बदलना है और संसोदन समविदार में नहीं होगा अनुसुची तीन में होगा कि या कहा हमें है यह अनुसूची है अनुसूची है इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है कि आप लोगों कंपलीट नोट्स होकर रिवीजन यहां करवा रहे हैं पढ़ा रहे हैं आपको पर आप यह नोट्स मंगवा रहे हो खोल के पढ़ रहे हो अगर मालो बाई चान कोई शब्द है आंब आप लुक्त लेगा प्रतिज्यान करेगा उस पर अस्ताक्ष्र भी करेगा वह लेकिन उसका प्रारूप कहा है अनुची तीन में और देखिए अनुसुची तीन में क्या प्रारूप है अब ये शब्द जो आप देख रहे हो ये शब्द आप देख रहे हो जो लिख रखें वो ध्यान रखना वो सम्विदान में नहीं लिख रखें वो अनुसुची तीन अनुसुची दो में वेतन भत्तों का उले और एक विदानमंदल का सदाश्य क्या शपत लेता है आपके सामने रख रहा हो कि यह संविदान और देश की पर्भुता की प्रति तो को यह नहीं गोपण दग लेतें तो पद और गोपनेता कि कौण लेते हैं उतसर मंत्री परिषड का प्रतेगु सदैने लेता है तो फिर jakie क्या लेता है तो देस्ट के संब दान और देशकि पर्वुता के प्रति स्रदा और निस्टा की शपत ली जाती वहर्य इंपोर्टेड कि देश के सम्विदान के प्रती भी और देश की प्रभुता के प्रती भी शपत क्या लेंगे स्रदा और निश्टा की एक एक शब्द को सुन लेना किसी राज्जे के विदान मंदल के सदे से दुआरा ली जाने वाली शपत या किये गे किये जाने वाले प्र तो आप ये शब्द नहीं बोलेंगे आप क्या बोलेंगे सत्य निष्टा से प्रतिग्यान करता हूं आप इश्वर को मत मानिये लेकिन आप सत्य तो बोलते हो ना दोड़ी बोलते हो तो ये क्या लिखा हुआ है कि यह सत्य निष्टा से परतिग्यान करता हूं उपर शपत लिख दिया निच्य परतिग्यान दोनों से आप एक लिए लीजिए कि मैं विदी दुआरा इस्तापित भारत की सम्विदार की प्रती सच्ची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा, मैं भारत की पर्भूता और एक्ट अखंडता को अक्षून रखूंगा, ठीक है, मैं अमूक जो विदान सबा या विदान परिशद का सदश्य निर्वाचित सदश्य नाम निर्देशित हूं, ठीक है, हूं, ध्यान रखना आप लोग, सदश्य नाम निर्देशित हूं, ध्यान रखना नाम निर्देशित हूं, वही इश्वर की शपत लेता हूं, विदी दुवारा इस्ताबित, भारत की सम्विदार की प्रती सच्ची स्रश्दा न निर्वेन करूंगा तो शपत और प्रतिज्ञान आपके सामने हैं वो देश के प्रति सम्विदान के प्रति सची सरदा और निश्टा की शपत लेते हैं और उसका प्रारूप अनुसुची तीन में दे रखा है अगर इन शब्दों में हम लोग कोई को चैन्ज करना चाते हैं तो संसोदन अनुसुची तीन में होगा ना कि भारत के सम्विदान में इस बात को जरूर ध्याद रखेंगे इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना मैं फिर कह रहा हूं समझा रहा हूं आप लोगों को इतना पढ़ लेंगे तो मैं यह नहीं कहता आप आपको पढ़ा हूं उसे ध्यान से पढ़ लिजिए दोहरा लिजिए नोट्स पढ़ लिजिए बस यही अंतर है इसे खतम कर दीजिए तो मंजिल आपके साब दे तो क्योंकि मैटर इससे बाहर को जाएगा नहीं और को गया तो उससे कोई करेगा नहीं और सो में से दो सवा काई मोटिविशन देना चाहता हूं वह मोटिविशन देना नहीं चाहता जो आप लोगों के पांच मिनट भी आपके अंदर नहीं रहे सुने तब तक तो आप लोग पहाड को उठा के फैकने की तागत रखते हैं और वह बोलना बंद हुआ सामने वाला तुमसे चीटी में मेरे पास में नहीं है राज्ये विधान मंडल के अधिकारी मैंने आप लोगों को चार अनुछेद बताए थे चार और चार आठ अनुछेद आपके एक साथ यादोंगे कुछ नहीं आप विधान सबा में जो अध्दक्ष और उपाध्दक्ष होता है उनका चुनाओ कैसे होगा उन्हें कैसे अठाएंगे वो त्याग पतर कैसे देगा उनकी जगे काम कोन करेगा ये चार पांच बाते हमें पढ़ने हैं तो ये कंटिन्यू चार अनुछेद अनुछेद एक 182 से और 18025 तक है 182 से और 150 सी तक है अनुछेद कंटिनू चार विधान सभा के पतदिकारी अगले चार विधान परिशद के पतदिकारी उपर ये चार याद हो गेने नीचे वाले चार अपने आप हो जाएंगे बस हमने विधान-सभा में विधान सभा अध्दक्ष और गिप्ट में मिलने हावाले है ध्यानकणा अप लोग अनुचेद 188 चार गिल्ली जिये विधान सभा के अध्यक्ष और उपादक्ष के बारे में फिर अनुचेद 182-185 चार गिल्ली जिये विधान परिशत के सभापती और उपसभापती के बारे में जड़ा देखिए कि अनुचेद 188 तरी कहता है कि अध्यक्ष और उपादक्ष का पद का प्रावधान और न्युक्ति स्रोट में लिखा हुआ है मेरा स्रोट में लिखा हुआ है फिर आगे विस्तार से बात करेंगे कि 108 तरह कहता है कि अद्दक्ष और उपाद्दक्ष पद का प्रावदान है उनके और न्युक्ति किस परकार से होगी सेम बात 182 में है लेकिन यहां अद्दक्ष उपाद्दक्ष लिख रखा है तो यहां सभापती और उपसभापती पद का प्रावदान यहां न्युक्ति ल उसम्हों का पत्याग कैसे अठाएगा यहां अद्यक्ष उप्आध्यख्स यहां विधान परिशर्जद है तो यह सभापती और उपसभापति यहां शब्द하면서 सभापति कैसे उपादख्ष या अन्य किसी व्यक्ति को प्रावधान की अधिक्ष नहीं है तो उनकी जगे कारेवाक अधिक्ष कौन होगा वही बात नीचे लिख रखिये कारेवाक सभापती उपसभापती या अन्य का प्रावधान और उसकी शक्तिया अनुछेट 181, अठाने का संकल्प के समय उसका पिठा सिन्ना होना, जब उनको अठाने के लिए सदन में संकल्प ला रखा है, तो उस समय वो सदन की अधिक्स्ता नहीं करेगा, एक सदश्य होने के नाते वो अपना मदान जरूर देगा, ध्यान रखे, लेकिन वो पिठा सिन अठाने के संकल्प के समय उसका पिठा सिन्ना होना, बस अंतर कहां है, यहां अधिक्ष और उपादक्ष है, और यहां सभापती और उपतवापती है, तो चार 178 से और 185, चार उपर वाले, चार नीचे वाले, और आप इनको यहां समझाने के बाद, और वी बहतर तरीके स मेर दीचे समझारा कर देखिए, विधान सभा के अधिकारी होते कोन है, विधान सभा के अधिकारी हम लोग कहेंगे सर, विधान सभा अधिक्ष और विधान सभा उपादक्ष होता है, पहली बात तो यह समझे, आप लोग, कि विधान सभा के अधिकारी होते कोन है, आप कह लगात के लिए लो ही अधिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष जो चुनाव करता कौन कोन है विदान सभा की बात करें विदान सभा के कि जो सदश्य है वो अपने में से ही अधक्ष का चुनाव करते हैं कि क्लियर कौन करेंगे इनका चुनाव विदान सबा सदश्य दुवारा अपने में से ही किया जाता है कोई दिक्कत नहीं है तो ध्यान रखना विदान सबा चाहे विधान मंदल का कोई भी सदन हो उसका सदिश्य बनेगा तब शपत लेगा अब उसे सब अधक्ष उपादक्ष बना जा रहा है तो शपत वो ओल्रडी ले चुका है सदन के सदिश्य होने की अब वो ध्यानकना अधक्ष उपादक्ष शपत नहीं लेगा वेरी इंपोर शपत नहीं लेता है ऐसे सवाल बनेंगे आपके देंगे वह शपत नहीं लेता है क्योंकि वह सदिश्य होने के नाते वह सदिश्य आपको शपत ले चुका है वेरी वेरी इंपोर्टन कोश्चन त्याग पत्तर वह त्याग पत्र किसको देंगे तो किलिर सी बात है अध्यक को थिक है कि ऑपका जोब किसमें है क्या करना है जोब का अपकी शेवा कर रहें इतना ध्यान रखेंश को समझगे आप लोग सभापति अब बात करते यह तो हमने विदान सभा अध्यक्ष की बात करें विदान परिशत के जो पदह दिकारी होते हैं उनमें चुनाव विदान परिशत सदुश्य दुवरा अपने में से किया जाता है तब कि राज्य सभा में जो सभापती होता है वो देश का उपराष्ट पती होता है यहां पे जो चुनाव हो रहा है वो विदान परिशद के सवापती और उपसवापती का चुनाव अपने में से कर रहे हैं विदान सबा का अद्रक्ष और उपाद्रक्ष का चुनाव अपने में से कर रहे हैं त्याग पत्तर वही कहानी जो विधान सभाद्रक्ष है उसने अपना त्याग पत्तर उपाद्रक्ष को उपाद्रक्ष ने अद्रक्ष को यह कहानी विधान परिशद में है सभापति ने उपसभापति को उपसभापति को पद से अठाना कि हम पद से कैसे अठाएंगे तो द बहापती पे भी ये बाते लागू हो रही है तो अद्धक्ष ये उपाद्धक्ष को विधान सभा में साधर्ण भूमत से प्रस्ताव पारित करके अठाय जा सकता है ऐसा प्रस्ताव लाने से चोदे दिन पूर्व संब्धित को सुचना देनी होती है ठीक है कि अध्धक्ष ये उपाद्धक्ष को अठारे हम लोग विधान सभा में हमें साधर्ण भूमत यानि आदा प्लस एक अगर हमें राजिस्तान विधान सभा ये अध्धक्ष को अठाना है तो हमारे पास 200 ml है औ का आप प्रस्ताव लेकर आ रहे हो उससे 14 दिन पहले उनको सूचना देनी पड़ेगी और छाने का प्रस्ताव ले अठाने का प्रस्ताव ला रखा है सदन के मुख्या के खिलाब अधिक से खिलाब तो वो उसके अधिक्सता नहीं करेगा लेकिन वो उस सदन का सदश्य होने के नाते वो अपना मत जरूर देगा वो अपना बोट जरूर देगा वो अठाने नहीं अठाने के पक्ष में वो अपना मत दान जरूर करेगा मत दान से बंचित नहीं कर सकते क्योंकि वे सदन का सदश्य है हाँ आप निननायक मत नहीं दे सकते आप उसहां पिटासिन नहीं है यह ध्यान रखें आप लोग अठाने की प्रस्ताव पर सदन का कि यह होने के नाते वो क्या करेंगे वो मद्दान तो करेंगे लेकिन उन्हें निनायक मत देने का दिकात नहीं है यह आप लोग ध्यांट रखेंगे कारेकाल क्या होगा कि अद्धक्ष और उपाद्धक्ष हैं उनका जो कारेकाल निर्वर करता है वो सधन कब तक चलता है वि जो कारेकाल है उस पड्र निर्वकरेगा ध्यान रखें आप विदान सबा अध्भष की सक्तिया एवंकार है असिम्सक्तिया है कि सदन पर बैठक चल रही है उसको देखना, आपके बैठको इस्तिगित करना, बैठक बुलाना, उसमें अनुशासन रखना, बोलने के अनुमती देना, इस सब बाते विधान सबा अध्यक्ष के, यानि विधान सबा में जो कारवाई चलती है, उस कारवाई का जो आप लोगों का पूरी तरीके से सदन के मुखिया का होता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, तो देखिए, विधान सबा अध्यक्ष सदन की बैठकों की अध्यक्षता करता है, करता है बिल्कुल, सदन के नेता के आगरे पर गुप्त बैठक की अनुमती परधान कर सकता है, विधान सबा अध्य अध्यक्ष सदन की व्यवस्ता और मर्यदा को ध्यान में रखता है बैठक करता है बैठक कब बुलाता है कहां बुलाता है विदान सब अध्यक्ष सदन की व्यवस्ता और मर्यदा को बनाया रखता है अध्यक्ष अबाकी कारवाई के दोरान ऐस संसद्य व्यवहार के कारण कि सदेश्य को कारवाई से निश्कासित कर सकता है ऐसा हम देखते हैं तो मर्यादा बनाए रखेगा व्यवस्ता बनाए रखेगा और यदि ऐस संसदिये व्यवहार किया सदन में तो उस सदेश्य को वो कारवाई से निश्कासित कर सकते यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे गणपूर्ति के आभाव में सदन की बैठक को इस्तिगित कर सकते हैं गणपूर्ति का मतलब होता है एक आउशक शंख्या बल जिसके आभाव में सदन की कारवाई नहीं चल सकती है विदान सभा के हम बात करें एक बटा दस सदस्य है अग यह उसकी आउशकता हो उसे हम लोग गणपूर्ति कहते हैं उसे हम साथियों क्या कहते हैं कोरम कहते हैं तो क्या मेरी बात को समझगे तो गणपूर्ति या कोरम के आभाव में वह बैठक को इस्तिगित कर सकते हैं विदान सभा में कोई प्रस्ताव अध्यक्ष्की अनुमत कि जाती है इप ध्यान रखना आप लो जो सदन की समेटिया हैं वो सदन की समेटिया कि जो अध्रख्ष है उनकी जो निक्ति है वो निक्ति कौन करेगा आप कह देंगे विधान सबा मद्रख्ष करेगा तो कि दृष्वी अनुसूचि की उब्बंदों का दिन जल बदल की नंबर एक अगर उसमें एयोग गिताओं का परसंद आता है विधान मंदल के सदस्यों तो मैंने आप लोगों को समझा रखा है कि अगर एयोग गिता से सम्मधित अगर आप लोगों से बात पूछे तो आप कहा देंगे सर इसका निरने विनिश्य राज्यपाल करेंगे और र हम तो बात करें दल बदल कानूण की दसवी अनुसूची के अनूसार अगर वह एयोग है उन पर दल बदल का आरोप लगा तो इसका निरने सदन का मुख्या करेंगा वह फैरी वैरी इंपोर्टर कोश्य अगर आपसे दल वदल के अधार पर बात करेंगे कौन करेंगा रज लोगिता के मामलों को विदान सबह अद्रक्षी देखता है बात अत्य सत्यों धिनायक मत तो किसी मुद्दे पर किसी विदेक पर किसी प्रस्ताव पर मत दान हुआ और 50 विपक्षमे और 50 पक्षमे अब क्या करेंगे तो उस इस्तिती में जो निरनायक मत देने का जो अधिकार रगते हैं निर्णायक मत बागी है दोनों तरफ पलडा भरोबर का है सिधर दे दिया वही पक्ष कफेसला मानने होगा तो निर्णायक यह नहीं किया इसलिए हम लोग क्या कहतेmos से निर्णायक मत कहते हैं और यह जो कोई विदेक धन विदेक है या नहीं इसका निरने विधान सबा अद्रक्ष करता है। राजेपाल मत करता है। क्योंकि हमने पढ़तों रखा है। क्या पढ़ रखा है। कोई विदेक राजेपाल की अनुमती से ही विधान सबा में पेश किया जाएगा। लाड़ लो ये मत भूलना कोई विदेक धन विदेक है या नहीं इसका जो निर्ने करता है वो विदान सबा अध्यक्ष करता है कर्मेंट कीजिए क्या मेरी बात को समझ रही हो आप लोग क्या आपको अभी भी राजस्तान की पॉलेटी में कोई दिक्कत है कि मुझे नहीं लगता कि अब आपको कोई बात ऐसी हो जो समझवें नहीं आ रही हो यह कोई बात सूट छूट रही हो पिल्कुल सिक्वेंस के अकोर्डिंग नोट्स बनाये हुए है बस उनको पढ़ता हुए आप लोगों को चलना है कि द्धनविदेक अण्रिने, धनविदेक राज्यय Colorado कि अन्मुत्य की साथ पेश किया जाएगा विधैन समा विदानपर्शन नहीं बात क्या呢 की साथियो धन विदेख कोई कोई धन विदेख धन विदेख है या नहीं इसका निरिंगे कोन करता है कि अध्यक्ष करता है इसका का निर दरकरता कि यंद आफ़ा द्यक्ष्य उसका चुनाव करें वह सधन के सद्श्य ही आपनों में से ही करते हैं लेकिन बात आती यह प्रोटों इस्पीकर यह क्या होता है एस्ताई अध्रक्ष यह क्या होता है जैसे आप देखा होगा सव्चिद रेंज शिन्ना को हमने समिदान सभा का प्रोटोम इस्पीकर पढ़ा है एस्ताई अध्रक्ष पढ़ा है कि क्या है वित्लों तब आप लोगों के सदन आएगा तो राजिपाल किसी एक को जो सबसे भुजरग है एक प्रोटोम इस्पीकर न्यूक्ट कर देगा आप सदन के कारवाई प्रारंब करवाईए इध्यान रखें तो वो होता है जो प्रोटोम इस्पीकर कहलाता है तो देखिए नई विदान सभा यानि के पर्थम अधिवेशन क हुए मान्य सदस्य और उनके अधिवेशन के पर्थम दिन राज्यपाल दुबारा एस्ताई अध्यक्ष न्यूक्ट किया जाता है जो कि साधन यह होता है कि एस्ताई अध्यक्ष सदन का वरिष्टम सदस्य होता है वरिष्टम सदस्य होता है वह विपक्ष्य भी हो सकता है और उसका कारिये दो कारिये होते है और उसके बाद New applied मेरे क्वेशा कंडेश्यों को शपत दिल्वाना राज्येपाल दवारा नामित कि आपके पर्णました सदेशिय वह राजयपाल के समक्ष चपत या परतिग्याल लेगा फिर बात पढ़ा था राजयपाल के शमक्ष या उनके द्वारा नामित व्यक्ति के समक्ष तो यहां यह प्रोटोम स्पीकर है यह राजयपाल द्वारा नामित हो गया और अद्धक्ष उपाद्रिश का चु सुनने का जो प्रावदान है हमारे पास वो फ्रांस देश से लिया गया है कहां से फ्रांस से कि वहां सदन का मुख्य है मुख्य सबसे वरिष्टम को बनाया जाता है राष्तान विधान सभाके पर्थम अधाख्ष कोन थे श्री नृतम लाल जोसी सांब थे पहले सब्से कम कारिकाल के लिए अधेक्ष वह स्री ॰ाम निवास मिर्दा साथ मिर्दा साब तो मुख्य मंतरी के लिए दोड लगाएंगे बताऊंगा आपको आगे चलके सबसे कम कारेकाल के लिए अध्यक्ष वो स्री शमर्त लाल मीना लगवकर पांच महीने और ग्यारा दिन रहे अब तो सुवर्गी निदन हो चुका है और ये पहले हमारी राजगर्ड विधान सबा खेत्र लगता था वहां से यह मिले चुनो जाते थे अब विल्कुल हम राज देवनानी जिर आपको मालूम है विधान सबा की अन्य अधिकारी विपक्ष का नेता यह मैंने खाली इसलिए छोड़ रखे है कि आप लोगों को बराबर चेंज करने का मोका मिले जैसे विपक्ष का नेता है तो आप लोग देखेंगे यहां पर टिकराम जूली जी है आप अधिक्ष यह उपाद्यक्ष दोनों का पद रिक्त होने पर क्या बात ऐसा थी हम लोगों ने कि सर्व अधिक्ष का पद रिक्त हो गया आप को नो आपके उपाद्यक्ष कभी इस समय नहीं है तो फिर ये विवस्ता राज्य पाल करेंगे और राज्य पाल दुवारा जो मान्वी सद्धिश्य को निक्त किया है वो अद्धिक्ष का कारे करेगा उद्धी में से नहीं चुन रहे हैं आप विवस्ता राज्य पाल करेंगे दस्वी अनुसुची एक उपबंदों के आधार पर जदी एयोगिता संबंद विवाद उत्पन होता है तो उसका निने विधान सभा अध्यक्ष करता है मैंने पहले ही समझा दिया आप लोगों को वैसे एयोगिताओं का निर्दार्ण राज्यपाल करते हैं वैसे एयोगिताओं का जो निर्दार्ण करते हैं वो कौन करते हैं सब राज्यपाल करते हैं कि दस्य अनुसूची के है यह के है अब यह एक लिखा हूए न वह आप कहते हैं गुरुजी को क्यों नहीं निकाल रहे अपकी बाद यहां आप मुझे मिला दस्वी अनुसूची के सब्द है या एक नहीं के है तो अब सुबह जो नोट्स निकलेंगे प्रिंटेड वहां आपको एक नहीं मिलेगा के ही मिलेगा सबसे बड़ा फाइदा है सबसे बड़ा फाइदा है कि बिल्कुल लगेगी आपकी नोकरी क्यों नहीं लगेगी तो यह फाइदा होता है राइथन नोट्सों में अब यहां आपको करेक्शन मिला है ना अब सुबह इसका प्रिंट निकलेगा तो आप लोगों कुछ चैंज हो के मिलेगा इसलिए मामी सब कहता हूं अब बुक मान अब लोगों को को निकाल रहा है या मैंटर चैंज हो गया हो कि होता है बुक और नोट्स हों फरक समल लिजी आप लोग अगर को प्रिंट करवा रखें पहले से बुक टाइप में नोट्स बना रहा कि इसका मतलब वो नोट्स चलेंगे छे मेहने भी चल सकते हैं बारा मेहन सब्सक्राइब करेंगे चुनाव आयोग की सला से लेकिन मामला दल बदल का आजायना तो दल बदल की मामले में अयोग इता का निर्दारन वो विधान सबाद दक्ष करेंगे ध्यान रखें विधान सबाद दक्ष निमन समेतियों का दक्ष भी होता है कारिय मंत्रना समेति प्रक्रिया नियम समेति सामान्य प्रयोजन समेति करेंगे करेंगे प्रक्रिय वो निधारित करेंगे तामान्य प्रयोजन शमेति ये समेतिय वो हैं जिनके अध्यक्ष होते हैं अब राज्य विधान मंडल के सत्र यह हम next class पढ़ेंगे राज्य विधान मंडल के सत्र ठीक है और यह जब खतम होगा फिर हम शक्तियू की बात करेंगे और फिर हम एक से लेके सोली विधान सबता की बात करेंगे आप सभी मेरे साथियों को सुबरात्री कहने का मोका मिल रहा हूं सभी से मेरा विनमबर निविधन की आप रायथान के नोट्स पढ़ें लाड़लाव नोट्स पढ़ें नोट्स पढ़ें आपको पूरा मैटर एबुक के रूप में रायथान एप पर उपलब्द है एक पेज देखिए एक लाइन देखिए मैटर कैसा है देखिए और और और क्वालेटी मैं कहे रहा हूं एवन क्वालिटि आएगी एवन देखिया आप लोग इसको बेढ़ने खर्चा भी है तो भी आपको रास्तान का भूगल मातर तीस तीन सो रुपए में आपके घर पहुंच रहा है आपके घर पहुंच रहा है अब आपके उपर निरब झाल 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 आप चेक कर लीजिए आवाज आ गए होगी सेल डाउन थे सेल मेंने चेंज कर दी हैं चेक करिए आवाज आ गई होगी आप तो प्रोपर आवाज आई गया तो हि我Okay तो अनुच्चेत एकसव चोटर में हैं अनुच्चेत एकसव चोकर की दो धारा हैं नमबर एक नमबर एक यहरे द्येबाल द्फेज़न द्वारा बुलाए जाएगा और कहां बुलाए जाएगा उसके लिए जो इस्तान और समय है ध्यारकना इस्तान और समय उसका निर्दार्ण भी राज्यपाल करेगा एक सत्र के जो अंत्र बैठक होती है जैनि जो सत्र बुलाते हैं एक तीर बाते अनुछेद 114 एक किलियर कर वो कर रहा है कि आहुत कौन करेगा राज्यपाल यह ध्यान रखे आप लोग नंबर दो आहुत राज्यपाल कर रहा है नंबर दो समय उरिस्तान वो भी राज्यपाल ते करेगा नंबर तीन कि हम लोग यह कहते हैं यह प्रावधान है कि आपकी विधान मंडल की साल में कम से से कम दो सत्र अनिवारी हैं दो बैठे के अनिवारी है और उन बैठकों में ओके उन बैठकों में 6 महा से अधिक का अंतर नहीं होना चीए अब 6 महीने हम काउंट कहां से करेंगे अचे मेहीन काउंट करेंगे हम लोग जो पहला सत्र चला उसकी तो अंतिम तारिक और आगामी 70 चलेगा उसकी पहली तारी हग वी एक लेकिन उसका हम लोग क्या करेंगे वहाँ वीघटन करना है हम लोगों को क्या करना है वीघटन करना है समझ आप लोग वीगठन करना है तो फिर आम लोग बात करें तो आप लोगो के वह 142 में राजेपाल सदन का किसी सदन का 17 नहिए राजपाल विधान सभा का वीघठन कर सकेगा वाइब करेंगे क्या बोलेंगे तो कि भाय दिदिए भाय बोलो गांसे जो और से बोह माइक लिए पाइब लो च्छटी कीविट से पूछरे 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 बैब नो बाइब लो राज्यपल विधान सब सब दोनों बातें कहले रहे ऊक्रेर श्राण करने की बात कर राहा है और विधान सब और उस्कौन को बात कर रहा है और या विगठन कई गई है अब उसको विस्तार से देखिए क्या है कि विदान मंदल के सदनों का अधिवेशन राज्यपाल द्वारा बुलाया जाता है अभी पढ़ाया था आप लोगों को राज्यपाल की द्वारा बुलाया जाएगा और समय और इस्तान का निर्धारन भी कौन करेगा एकनी दिन पहले दी जाती है कि ठीक है हम शत्र बुला रहे हैं हम क्या बुला रहे हैं इसकना इसे सदस्या contacting निसनकी सूचना सची की दुवारा सदेशोग 21 दिन पहले दी जाती है और उसके पर्थम सत्र की अंतिम बैठिक और आगमी सत्र की पर्थम बैठक के लिए नियत तारिक के बीच छे महा का अंतर नहीं होगा यह आपको लगी पैले वाली की अंतिम तारिक और नये वाली की शुरूओ राज समय समय पर सदनका जा किसी सदन का सत्रावसन कर सकेगा विदान कर सकेगा आवशूकता पढ़ने पर राज राज्यपाल 17 सत्र को समात कर सकता है और आशुकत पढ़ने पर विदान सभा का वीगठन कर सकेगा साथिए विदान सभा लिखा विदान मंदल नहीं लिखा मैंने आपको शुरुवात में बताए था यह जो राजस्तान है राजस्तान में तो एक सदनात्मक्र विदान मंदल ह केवल विधान सबा है आप भंग कर दीजिए लेकिन राज्यों में दूर्स अधनात्म विधान मंडल है उन्हें विधान परिशद भी है मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से एक बात रखा है विधान परिशद एक इस्ताई सदन है उसे समाप्तों किया जा सकता है सामने यहां आए जड़ा देखिए है नमर एक एक सब्द है आहुत करना आहुत करना रज्यपाल द्वारा विधान मंडल या किसी सदन की बैठक बुलाना ही क्या कहलाता है आहुत करना कहलाता है बैठक को बुलाना ही क्या कहलाएगा आहुत करना कहलाता है यह आप लोग ध यह द्यान रखे आप लोग एक होता है बजट सत्र इस वर से आप लोगों के जुलाई में आएगा चुनायों की वज़े से तो आप लोगों के नोट्स मिल जाएगे आप लोगों को आप एप से जाके देख सकते हो वहाँ इबुक के रूप में अवेलेवल है अपना पूरी तरीके से मन भरिये कि वाकई सार यह नोट्स हमें मंगवाने चाहिए ठीक है और फिर आप लोग वहां से ओर कर सकते हैं या आप नंबर है चोराण में 688-4200 पर मैसेज करके भी आपना ओर बुक कर सकते हो ओर बुक होने के बाद आपके 4-5 दिन पहुंच जाएगे आपके जो थे अफुरिवड़्यमार्चमें होता है मांसुर् सतर ुलय अगस्त में होता है और सीत रकालक ऋतर नौब्बर दिस्व्वरम में होता है तीन सतर ह Tutaj है ते कि कि奈 है कोई ऐसा मुद्द्ध हो गये को ऐसी परिस्तित्य उत्पन हो गई जिसमें यह में विशेश सत्र बुलाने के पर गई वो जो विशेश सत्र है वो क्या है राजिपाल किनी विशेश मुद्दो के लिए विशेश सत्र का आयोजन कर सकता है predisic कि मुद्ध्यों के लिए विशेश सत्र का आयोजन कर सकता यह आपको ध्यान रखना है कि लिए आगे बात करते हैं किसी एक कलेंडर वर्स में समझ सत्रों की बैठकों की कुल संक्या साथ से कम नहीं होनी चाहिए आपने यह नहीं कि आपके तीन सत्र बता दिए बजट सत्र मा 5-5-7-7 दिन के करके चलेगे और कहीं दिया हमारे सत्र पूरे हुए नहीं साथियों नहीं श्राप लिखा है द्यान रखे आप लोग कि किसी एक कलेंडर वर्स में जो सत्र आयोजित हो रहे हैं आपका बजट सत्र मानसुन सत्र शीट कालन शत्र विशेश शत्र वो जो सत्र सत्रों की बैठकों की कुल संख्या 60 से कम नहीं होगी यह वेरी इंपोर्टेंट है देखिए अब हमारे पास एक शब्द आया सत्र वैसान की सत्र वैसान क्या है यह द्यान रखे आप लो सत्र का सत्र वैसान राज्यपाल द्वारा अधिसूचना जारी करके किया जाता है इससे पूरो सदन का पिठाशिन अधिकारी कारे संपन होने पर सदन को एनिशित काल के लिए इस्तगन की गोश्णा करता है सदन का मुख्या है यानि विधान सब अधिक्ष है वह क्या करेगा वह आप लोगों के वह सतर चल रहा है पीठा से नाधिकारी है वह कारे शंपन जैसे होगा तो वह एनिशित काल के लिए इस्तगन की गोश्णा करता है और उसके बाद राज्येपाल सत्रावशन करेगा इस् इस्तगन करना आप लोग इस्तगन का मतलब है कि हमने सभा चल रही है सतर चल रहा हमने कैदा दो दिन के लिए इस्तगित किया जाता है तीन दिन के लिए इस्तगित किया जाता है हमने सत्रावसन समाप्त नहीं किया है उसको हमने कुछ समय के लिए इस्तगन किया है हमने समा करना सदन की बैठक को कुछ घंटो दिनों या सत के लिए इस्तिगित करना या सब्ताओं के लिए यह यह सब्ता नहीं है यह कि मैं भी मेरी फाइल में करेक्शन सासत करते रहता हूं अकि कोई किसी प्रकार का भी आप लोगों को तब भी आप नोट्स ओडर करें यह खास बात है रायथान की कि आप लोगों को वहां उस दिन तक के नोट्स थे हैं वह आप पूरी तरीके से अपडेट मिलेंगे साब यह भी खास बात रायथान के अब बराबर फाइल लेके चलता हूं साइड में जो भी लगता है कि यहां मुझे सुधार करने के आउसकता है तो उसे मैं सुधार करते रहता हैं ताकि जिन बच्छों नोट्स मंगवा रखें नोट्स निकाल रखें उनके बाते समझ में आए और यह ध्यान रखें आप लोग यह आपको बहुत कम देखने को मिलेगा इस प्रकार का आप लोग को अध्यन जो पूरी तरह के से पढ़ाया जा रहा है इस प्रक्रियाकु में सत्र को समाप्त नहीं किया जाता यह ध्यान रखें आप लोग ठीक है तबर रखें सब साम का इनी रहा वहता है विगतन करना यह आप लोग मैसेज करें मैसेज करें कुछी मैसेज करें आप euh लोग विगतन केवल विदान सबा का होता है यह है प्रक्रिया सदन का का ना जो 50ल किन जो विदेख हैं वो विदेख जो चल रहे हैं क्या कहा मैंने जो विदेख चल रहे हैं तो वो विदेख हैं उन पर क्या प्रवाव पड़ेगा जरा देखिए विदान सबा में लंबित विदेख समाप्त हो जाते हैं पहला पूर्ण देखिए कि ठीक है विदान सबा को भंग कर द वो क्या हो जाएगा समाप्त हो जाएगा आगे देखिए उपर लिलता हूँ स्लाइड को वह विदेग जो विधान सबा द्वारा पारित कर दिये गए है लेकिन विधान परिशद में लंबित है वो समाप्त हो जाएगा जान देना आप लोग विधान सबाने पारित कर दिया और विधान परिशन में लंबित है समापत हो गया जो बाते आगे हमेरे पास में जो विदेक विधान सबा में लंबित है और विधान सबा भंग हो गई समापत हो गया जो विदेक विधान सबाने पारित कर दिया और विधान नहीं होगा अब विदेक आ रहा है न वो विधान परिश्यद की तरफ से आ रहा है कि पहले तो विधान सभय रखा विधान सवार नंबित खारिज हो सब्सक्राइब जो एक सदन एक सदनिये विदान मंडल या दोनों सदनों दूर्ज सदनिये विदान मंडल से पारित होकर राज्यपाल या राष्टपति की स्युवकर्ति के लिए उनके पास रुके हुए है ऐसे विदेख खारिज नहीं होंगे कि माना की पारित कर दिया विदान स्वान पारित कर दिया विदान परिशन ने पारित कर दिया और वो अनुछे 200-201 के राज्यपाल की स्युवकर्ति के लिए वहाँ पेंडिंग है या राष्टपति की स्युवकर्ति के लिए राज्यपाल ने उस विदेख को आर्षित कर लि एसे विदेग जो राष्टपती द्वारा पुनर विचार के लिए भेज हुए समाप नहीं होंगे मैं आप फिर से रिपिट कर रहा हूं कि गाट भांद लेना गलत नहीं होना चाहिए कोई विधान सबा में रखा गया विधान सबा में रखा गया और वो विधान मंदल के अं पारित कर दिया क्या कामने विधान सबाने पारित कर दिया और विधान परिशद के पास पेंडिंग है और विधान सबा भंग हो गई समाप्त हो गया कोई विदेग लेकिन अब विधान परिशद ने रखा है और विधान सबाने पारित नहीं किया है वो विदेग समाप्त नहीं होगा क्योंकि विधान सभा और विधान परिशद दोनों ने उसे पारित कर दिया वो या तो राज्यपाल महुदे के होिदा नहीं कर दिया राष्छटपति जी के पास भीदने के लिए हो और महामाहň म राष्टपति जी गर यह आई बहूंत अब सब्सक्राइब नहीं होगा बहुत गजब की बास सीखने को मिली हम लोगों को बहुत साधान भाषा में मैंने नोट्स बनाये हैं उप्योग तो देखिए आप एक सिंगल लाइन को भी नहीं छोड़ सकते नमस्ते बिलकुल सभी को वीरपाल जी बहुत बढ़िया शर्मा जी वीरसिंग भाथ बढ़िया तोनु मीना बहुत बढ़िया दिरच ध्रम जैभी म सभी स्वागत आप सभी का क्या मेरी बात को समझगे अन्ता बारा वाला स्वागत आपका भी क्या मेरी बात को समझगे अब बताओ आप विदेग जो स्कारिज होता है विदेग जो समाप्त होता है वो साइद मेरी साफ साफ के समझ में आगए होगा कोई दिक्कत नहीं आगे इयुद्धidan रिक्तियों के होते ये भी सधनों के कार्य करने की शक्ती और गिण पूरती की बात 189 में की गई कि पूर्थी का मतलब होता है मिलकुल यादवजी राम राम कि गणपूरती के अधक आउशस्चत शंख्य वल वह शंख्या वल जिसकी उपस्तिति के बिना आप सधन की कारवाई को नहीं कर सकते तो बढ़ा सुनिए गणपूर्ति का मतलब क्या है गणपूर्ति का मतलब है कि वो आउशक शंख्याबल जो किसी मिटिंग को शुरू करने के लिए नियून्तम चाहिए उसे हम लोग कहते हैं गणपूर्ति अगर वो नहीं आउई तो आप सधन की कारवाई को शुरू नहीं कर सकते जरा देखिए सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों का कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति अनुछेद 189 और मैं पहले से आपको अनुछेद की धाराय मैं आपको इस तरीके 189 की नंबर एक धारा क्या कह रही है सभी प्रशनों का निर्ने उपस्तित और मत देने वाले सद्रिशों के भहुमत से किया जाएगा ये बात सही है इसमें अद्दक्ष्य सभापती मत नहीं देगा किन्तु बराबर मत आने पर अद्दक्ष्य सभापती अपना निरायक मत देगा 189 की दारा नंबर एक ही कह रही है कि ऐसा है जो भी निर्ने लिये जाएंगे वह निर्ने भहुमत से लिये जाएंगे ठीक है और उस भहुमत में निर्ने ले रहे हैं उसमें मत दान हो रहा है तो अद्दक्ष्य सभापती है वह अपना मत नहीं करेगा हाँ यदि वर अद्दक्ष्य अपना निर्नायक मत देगा अपना निर्नायक मत देगा क्या मेरी बात को समझें कि अ दिए अ पासमझें आप लोग वरिवेर इंपोर्टेंट द्यार का आप लोग दूसरा कह रहा है वह नहीं पढ़ रहे हैं लेकिन हम लोग उसकी धारा नंबर दो पड़ रहें सदन में कोई पद रिक्त होने या वह व्यक्ति जिसने अख़दार ने होती हुए अपना मत दे दिया है तो भी सदन की कारवाई विदी मान्या होगी अगर माना की कोई पद रिकत है कोई पद रिकत है तो भी जो निन्ने हुआ है गणपूर्थी यह बहुत बार कोश्चन पूछता है कि विधान मंदल की गणपूर्थी का उल्लेक भारतिय सम्विदान की कौन से अनुच्छेद में है साथ यह अनुच्छेद 189 है लेकिन वे दीने दूर नहीं है जब आपको 189 कोश्टक में 1 189 कोश्टक में 2 189 कोश्टक में 3 189 कोश्टक में 4 दिकत वहां आएगी पलक बात सुने मेरी ध्यान से तो आप लोग कहेंगे सर 189 3 ना पूछे तो बहुत अच्छी बात है जब याद ही कर रहे हैं हम लोग तो 10 सदस्य है यानि जो हमारे सदस्य है या सदन के कुल सदस्य संक्या का दस्वा भाग यह ध्यान रखें आप लो इसमें से जो भी अधिक हो साप लिखा हुआ है कि 10 सदस्य है या सदन के कुल सदस्य संक्या का दस्वा भाग और कह दिया इन में से जो भी अधिक है यानि कि हमारे विदान सबाद जो सद सरस्पभ दस बुला ले हमारे सदन की कारवाई शुरू हो जाएगी नहीं हो怎么 do a kya queen कि यून तुम कम से कम द겼 तो होंगे कम से कं हिसके लेकिन कुल सदस्ध संक्या का दष्वा-भाग इन दो नुम जादा होगा तो कुल सदस्षिंग के दस्वभाग हमारे पास 20 होगा राजस्तान की विधान सभा की कारवाई शुरू करने के लिए कम से कम 20 माननिये सदस्षियों की उपस्तिती जरूरी है ठीक है गणपूर्थी नहीं होने पर गणपूर्थी की बात 1893 में की गई है और यहां केरें गणपूर्थी नहीं होने पर अध्यक्षा सवापती सदन अधिवेशन को तब तक के लिए निलंबित कर दे जब तक कि गणपूर्थी ना हो जाए तब तक के लिए निलंबित कर जी आप लो तब तक के लिए गणपूर्ति ना हो जाए यानि 189 यह कह रहा है कि रिक्तियों के होते हुए भी सदन में टीन पॉइंट कह रहा है सदन मद्दान की बात कर रहा है फिर कह रहा है रिक्तियों के होते हुए भी ठीक है कारी करने की शक्ति और गणपूर्ति मद्द रिक्तियों के होते हुई भी कारिप और तीसरा आपके गणपूर्थी तीन बात कर रहा है ठीक हागे पड़ते हैं आप साधन भाषाम देखिए आप लोगो इस देखिए सदन की सदसिंख्या का एक बटा दस इसा पीठा सिन अधिकारी शहीत गणपूर्थी एक बटा दस इसमें अधिक्ष भी सामिल होगा गणपूर्थी नहोने पर सदन का मुख्या सदन को इस्तिगित कर देगा और ये जब तक के लिए होगा जब तक की गणपूर्थी ना हो ज शपत लेने या प्रतिग्या करने से पहले या योग नहीं होते हुए या योग किये जाने पर बैठने और मद्दान करने के लिए माना की विदाय चुन के आगे हैं लेकिन उन्होंने शपत नहीं ली लेकिन उन्होंने शपत नहीं ली यह योगी नहीं है यह कि किए जाने पर बैठ ने मद्दान के लिए जुर्माना कि मद्दान कर रहा है तो उसके लिए जुर्माना क्या होगा कि मेंबर पूरे ना हो तब तक बिल्कुल है कि आप लोग ऐसे स्थिति में परतेक दिन के लिए उसे 500 रुपय जुरुमाना देना होगा और जुरुमाना राशी राज्य को दे रिंड राशी के रूप में वश्व लिजाएगी बहरी इंपोर्टेंट माना कि किसी विदेक न विदायक ने शपत नहीं ली और वो किसी मुद्दे पर मत दान कर रहा है कि रहा है मैं तो मत दान करूंगा शपत में दो दिन बाद लूंगा ताते उध्यान रखना उससे कितना 500 रुपय जुरुमाना देना होगा वेरी इंपोर्टेंट कोशन बनेगा आप लोगों के वि कि यह मत्त्रों आप लोगों के विधान मंदल के जो सदश्य है कि उनके जो शक्तिया और विश्यसादिकार उनकी यहां बात कर रहा है जड़ा देखिए अनुछेद 114 में ध्यानकना अनुछेद 114 में जो विदान मंदल के सदस्य हैं उन्हें कुछ शक्तियों की बात कर रहे हैं यह द्यान रखें आप लोग और कुछ विश्यसादिकार की बात कर रहे हैं आपसे पूछा जाए कि सम्विदान की कौन से अनुछेद के दुवारा विदान मंदल के सदस्यों को क्या कहा हमें ने विदान मंदल के सदस्यों को विदान मंदल के सदस्यों को कुछ विश्यस अधिकार प्रधान किये गये हैं वह अनुछेद 114 में अवे कौन-कौन से नमस्ते बाई नमस्ते कौन-कौन से विश्यस अधिकार है एक एकर के सुन कि किसी समयती में विधान मंदल के किसी सदेश्य द्वारा कही गई किसी बात या दिएगे किसी मत के संबंद में उसके विरुद किसे न्यायले में कोई कारवाई नहीं की जाएगी विधान मंदल की कारवाई चल रही है और विधान मंदल में कोई सदेश्य के बारे में कुछ बोला है तो उससे संबंदत जो कारवाई है वो आप न्यायले में नहीं ले जा सकते कि इन्हों ने मेरे से ऐसा क्यों कह दिया पढ़ते न आप लोग आप लोग वीडियो देखते छोटे-छोटे विधान सबाके कि संसद के लाजर सबाके कही बार मजाक में सदस्य मानी सदस्य क्या कह रहें क्यों कह रहें तो कि अनुछचेद 149 में के तैत उन्हें विषय साधिकार दिया गया है कि आप क्या बोला उन्होंने इसको आप नियाले में लेके नहीं जाएंगे ये आता आप लोग ध्यान रखेंगे ये विश्वशादिकार 114 में है और वो किसी भी परत्यक राज्य की विधान मंदल में वाक्स सब्तंतरता होगी उनको आगे देखिए कि 114 में तीन 114 तीन राज्य की विधान मंदल के किसी सदन ता इसमें लाइट आजाई राज्य के विधान मंदल के किसी सदन की ये ऐसी विधान मंदल के किसी सदन के सदश्यों और समयतियों कि शकतिया विश्शच अधिकार और तंत्रता होगी वह क्या बोल रहे हैं उनको न्याले में चुनोती नहीं दे सकते लेकिन वह कौन-कौन से विश्चेश अदिगार दे रहे हैं इसका निधन कों करेगा ध्यान रखना संचद मत कर देना विधान मंदल समय समय पर कोई संस्योधन की आवस्टा नहीं है किसके द् लोग कि 194 क्या क्या रहे है यह व्यक्तियों को इस सम्मीदान के आधार पर राज्य के विधान मंदल के किसी सदन या उसके किसी समय प्रॉलने का उसे कारवाई भाग लेने का अधिकार उनके संबंद में अनुछे देख सो चौरान में एक दो और तीन के उपन उसी प्रकार लाग को ओंगे जिस प्रकार वह उस्विधान मंदल के सदेश्यों के संबंध में लागू होते हैं लेकिन की सम्विदान में महाधिवक्ता को दे रख है कि महाधिवक्ता सधन की कारवाई में आके भाग लेगा बोल सकते हैं लेकिन मुद्दा आता है मतदान का तो वे मतदान नहीं कर सकते तो कहने मतलब समविदान के दुवारा जो प्रावदान कर रखें और उनके आदार पर यह बता रखा है कि राज्य के विधान मंदल की सदन में या उसकी किसे समयती के कारों भाग ले सकते हैं उन्हें भी विश्यसादिकार प्राप्त होंगे जो हमने मानने विदायकों को 191, 192, 193 में दे रख है क्या मेरी बात को समझे मेरी साबसे बात के लिए हो गई कोई दिक्कत ने फिर भी अताब कमेंट बोक्स में कर दीजिए क्या कह रहा हूं मैं आप लोगों को अलग जी बात समझ में आ रही है बिलकुल के लिए है कि समीदान के दुआरा जो भी व्यक्त क्र scared me cubalth विधान मंडल की भाग लेता जीसे मीन आपको महा अधिवक्त बताहर थ ап ठीक है कौन कौन से विश्यजादिकार प्राप्त होंगे अनुछेद 149 में तीन उनका निर्दान विदान मंदल द्वारा समय समय पर विदी के द्वारा या जाएगा यह ध्यान रगें आपने विदान मंदल के सदेश्यों को वेतन और भत्ते क्या मिलेंगे भाई अनुछेद 149 कितने वेतन भत्ते मिलेंगे ध्यानकणा विदान सभा और विदान परिशद के सदेश्यों का वेतन यह भत्ते राज्य विदान मंदल द्वारा विदी बनाकर समय समय पर निर्धार्ण के जाएंगे कि उनके विश्यसादिकार हैं उन विश्यसादिकारों का भी जो विदी बनाकर विदान मंदल निर्धार्ण करेगा ठीक उसी प्रकार से हम लोग बात कर रहें कि उनकी वेतन बत्ते का निर्धारण भी ध्यान रखें आप लोग कि विधान मंदल दुआरा विदी बनाकर समय समय पर निर्धारित की जाएगे ध्यान रखें आप लोग ठीका है कि आप बहुत अच्छे पढ़ाते हैं मस्त रही आप लोग भावी अध्यापक बिल्कुल स्वागत हैं मोज में रही यह चिंता मत कीजिये है कर देखिया हम लोग भात कर रहे हैं विदे को के पुर इस्तापन पर पारित किये जाने के संभनें उब्बंद अनुच्छन के इसमें आप लोगों के सत्यों आपके खूब धाराए हैं लेकिन हम इंपर्टन की बात करेंगे यह द्यान रखें आप समाप्त नहीं होता है कि फोड़ी दिरह पहले हम लोग नहीं पढ़ा था कि सर गुत अब और विधान सबा भंग हो गई वो समाप्त हो गया को विदेक विधान सबा में रखा गया विधान सबा द्वारा पारित कर दिया गया और विधान परिशद में पैंडिंग है और विधान सबा भंग हो गया को विधान परिशद में रखा गया विद अब विधान परिशद में रख रहे हैं हम लोग ज्यानकना तो विधान परिशद में रखा गया और विधान सबा में लंबीतर विधान सब भंग हो गई विदेख स्वाप नहीं होगा कोई विदेख जो आप लोगों के विधान सबा विधान परिशद द्वारा पारित हो गया और राज्येपाल के पास चटनों के 17 वाषन काड़ समाप्ट नहीं होगा वहां विदान सभा भंग हुई है यहां 17 वर्षन के बात नहीं कर रहे JEFF वाह गुड तो वह समाप्त नहीं होगा अगर संवाप्त होगा विदेग तब विधान सभा भंग होगी किसी राज्य की विदान परिशन तो भी चल जाएका किसी राज्य की विदान परिशन लंबित विदेग जिसको विदान सभा ने पारित नहीं किया है विदान सभा के वि सबसन हुआ है सत्रा वैसान हुआ है विदेग समाप्त नहीं होगा कोई विदेग जो विदान परिशद में लंबित विदेग है जिसको विदान सबाने पारित नहीं किया है विदेग विधान परिश्ट तरफ से आ रहा है और विधान सभा के विगठन पर समाप्त नहीं होगा कोई विदेग जो किसी राज्ये की विधान सभा में लंबित है तो विधान सभा दुआरा पारित कर दिया गया है और विधान परिश्ट में लंबित है विधान सभा के वि प्रक्रिय के हम लोग बात करें धन विदे की परिभाशा विदे को पर अनुमति राष्टपति के लिए इसका मतलब यह पार्थ हमारा लंबा चलेगा भी करेंजा शादी व्याव हैं आप जीम रहे हैं नहीं रहे हैं नों कल जानूरEC हं लोग कल लोग ख्ला नहीं रहेγ़ी किधन राखмы लोग Fey तो धन विदे के सम्वन्द में जो प्रावधान हैं उसके हम लोग बात करते हैं दो तिन बाते हैं बहुत है कि धन विदेग है वो आम नें देखे साधरन विदेग है वह आप विधान सभाव में भी रख सकते हो और वह आप विधान परिशद में रख सकते हो कोई दिख करने है लेकिन तब बात आती है मित्रो धन विदेक की तो धन विदेक है वो विदान परिशद में नहीं रखा जाएगा धन विदेक को विदान सबा में ही रखा जाएगा और विदान सबा तब पारित कर देगी और विदान परिशद में धन विदेक ज देगी और 14 दिन के अंदर अपनी स्यमत्य नहीं दी तो वे विदेख पारित मान लिया जाएगा अक्षातिरती है विल्कुल सही कहे रहे विक्रम दूसरी बात कि आखा तीज गाभूस सावा ना बिल्कुल तो दूसरी बात आम लोग बात करें साथ हो आप लोगों को कां निकल गई किए अब कोई विदेग न विदेख है या नहीं शीम मुने की बात आंगें गुजर भाय werde तो कोई विदेग धन विदेख है और नहीं उसका जो निर्मे करेगा वो विदानशभा अदक्ष करेगा और धन्विदेग जिसके अनुमति से रखा जाएगा पूरो सुवकृति से रखा जाएगा वह रज्यपाल की पूरो सुवकृति से ध्यान रखें आप लोग ज़र देखिए धन विदेख में कोन-कोन से उपबंद आएंगे इसका उलेक अनुच्छेद एक सो निन्यान में एक में है जो निमनुशार है कि क्या क्या आएंगे धन विदेख में किसी करकादी रोपन उत्साधन परिहार परिवर्तन विन यह यह हैं जो दे रखें इसमें आप लोग आगे चलते हैं अनुच्छेद एक सो निन्यान में जो तीन है वह यह कहता है कि धन विदेख होना यह नहीं होना यह विदान सवा का अध्यक्ष पर्मानित करेगा यह वेरी इंपोर्टेंट है आप राज्यपाल मत कर देना राज्यपाल है उनकी पूर्व अनुमति से पेश बाइए वह उन्होंने यह निर्ण नहीं किया है जन्वीदेख है यह नहीं है दन विदेख कहा लाएंगे दो विदान सबाव हो तैय करेंगे कि यह तर्म विदेख है यह नहीं है अब बात करते हैं साथ हो लोग विदे को पर अनोमति अनुच्छध 200 और अनुच्छेद 201 कि यह में नेश्ट प्रास बात करेंगे कि कोई भी कानून बनता है अगर राज्य इस तरह बात करें तो राज्यपाल की सेमति राज्यपाल की सिवकर्ति के बाद ही बनता है राज्यपाल की सिवकर्ति के संबंद में हम लोग दो अनुचेद पढ़ेंगे एक अनुचेद दोसो पढ़ेंगे हम लोग और एक अनुचेद हम लोग 201 पढ़ेंगे पहले 200 समझ लिजी आप लोग एक मिनिट के अंदर फिर हम लोग नोट्स पर आजाएंगे अनुछे दोसों यह कहता है कि कोई भी विदेक राजिपाल के पास जाएगा तो राजिपाल मोद्य उसमें क्या-क्या निर्णे ले सकते हैं नंबर एक बात अनुछे दोसों एक यह कहता है कि ऐसा विदेक जो राजिपाल ने राष्ट पती की सहमती के लिए अनुमती के लिए आर्ख्षित किया उसमें अनुछे दोसों एक पड़ेंगे यह ध्यान राखें आप लोग तो विदेक हमारे हम दो प्रकार के पड़ें एक दुसर नातमक विळान मंडला है वह राजियों में जो धन विदयक वो केवल के विधान सभा में रखा जाएगा और विधान सभा पारित कर देगी तो विदान परिश्ट के पास एक केवल 14 दिन की दे워 कर सकते हैं वड़ना उसे 14 अंदरपास नहीं किया तो वह वन सुते ही पारित माल लिया जाएगा बाकी और विदेक हैं वो विधान मंदल के किसी भी सदन में रखे जा सकते हैं किसी भी सदन में चाहिए विधान सबा हो चाहिए विधान परिश्र कहीं भी रख सकते हैं वहीं में बात कर रहा हो जड़ा देखिए विदेक ओपर अनुमति बिल्कुल चोदरी साब बहुत बड़ी है थैंक्यू राज्यपाल निना करेगा कि वह विदेग पर अनुमति दे या अनुमति रोके या विदेग को राष्टपती के विचार के लिए आरक्षित रखे तो बातें यहां पर किलियर हो गई है नंबर एक कोई विदेग वह विदेग राज्यपाल के पास जाएगा और राज्यपाल वह निनालेगा कि इस विदेग को रोके इस विदेग पर अनुमति दे या विदेग को रेष्टपती के विचार के लिए आरक्षियत रखे यह अनुछेद दोसों में दे रखी है अब ज़रा देखिए है कि तो से क्या कहता है हम पढ़ेंगे विद्धिक सब आगे पढ़ेंगे हम लो कि राष्टपती के विचार के लिए आरक्षित विद्धेग ठीक है राज्यपाल के पास विद्धेग बेजा वह अपने पास रख सकत रहे हैं वह वाफिस लोटा दे और विद्धान मंदल वाफिस पारित करके भेज दे तो वह सहमति देने के लिए बात दे होंगे लेकिन हम बात करें अनुछे 201 जब कोई विद्धेग राज्यपाल दुवरा राष्टपती के विचार अरक्षित रख ली जाता है तब राष्टपती ही क्या करेंगे लेंगे विद्धेग पर अनुमति दे या रोके राष्टपत दुवरा विद्धेग को पुनर विचार ली लोटा जाता है तो संदेश मिलने की तारिक से 6 महा की अउदी के बीतर विदान मंदल दौरा पुनर विचार किया जाएगा यहां प मंदल दौरा संसोधन सहीत या बिना संसोधन के राष्टपती के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा अब राष्टपती कितने दिरों के अंदर अपनी शुव करती देगा इस बात का सम्विदान में कोई लेखनी है सिंपिल भाष्टा में समझे को विदेग को राजिपाल मो विचार के लिए विदान मंदल के पास बेद दिया विदान मंदल के पास साप लिखावा देखिए कि 6 महां की आउदी के वीतर विदान मंदल को उसे पुनर विचार करके लोटाएगा अब माना कि पुनर विचार करके लोटा विदिया तो क्या अब राष्टपती जी लिखी उए कि कब तक कितने समय तक अपने पास हरा संसद के मामले में कोई विदेक पुनर को राश्टपत द्वारा पुनर विचार के लिए भेजा और राश्ट विधान मंडल ने पुनर विचार करके रिया संसुदन सहीत लोटाया उस पर कब तक अनुमति देंगे कोई इस बात की गारंटी नहीं है यह द्यान रखें आप लोग वार्षिक वित्य विवरण अनुछेद 202 में वित्मंत्री जी पेस करते हैं लेकिन बात है कि यह बजट रखवाने का जो दाईतू है क्या कहा हमने बजट रखवाने का दाईतू है वो किसमे है वो राज्य पाल का है यह अनुछेद 202 बहुत इंपोर्टेंट बनेगा वार्षिक जो आप लोगों का वि बजट रखवाता है यह आप लोग ध्यान रखेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग प्रक्रिया के नेम अनुचे 208 रज्य का विदान मंदल का कोई सदन अपनी प्रक्रिया और अपने कारे संचाल ले नेम बना सकता है कोई भी सदन है उसकी बैठक के संब्द में क्या हो बढ़ा फिर रिपीट करता हूं अच्छा सवाल बनेगा कि सदन अपनी प्रक्रिया और कार्य से संब्द है कौन से अनुचेद केता है नेम बनाने की पावर रखता है तो आप लोग कहेंगे अनुचे 208 अब देखिए कुछ ऐसे विश्य आइसा थी हो जो विदान मंदल प सहीत प्राप्त थे अब बात है कि उन्हें जो हम विदान मंदल है विदान मंदल में किन-किन विश्यों पर चर्चा नहीं हो सकती यह अनुचेद 211 कर रहा है वेरी इंपोर्टेंट वेरी इंपोर्टेंट सवाल पूछे का आप लोगों से उच्टम न्यायले या किसी उच विदान मंदल में कोई चर्चा नहीं होगी इतना इंपोर्टेंट है आप से डिरेक्टली पूछेगा हाँ बिल्कुल राम राम भाई विक्रम जी बिल्कुल स्वागत आपका क्या कहेगा बताईए भारती सम्विदान का वह अनुचेद जो विदान मंदल में उच न्यायल अच्छ न्यायल ले के न्याय देन हें त हusta नेके किन जैलेयों के निमाय आचलं के विशे में रज्य के विदान मंदल में पही चर्चा नहीं होगी कोई चर्चा नहीं होगी उसका मतलब क्या हुआ कि माननी उच्छन लेके माननी न्यायद इस चो काम कर रहे हैं करतव उस पर कोई चर्चा नहीं होगी कहां रोक लगाता है अनुच्छे 211 न्यायद विदान मंदले कारवाई के जाच नहीं किया जाना अनुच्छ दोसो बारा देखो साथ दोनों अनुच्छ पर की अस्ट इकत्रफ दिया है तो 1 लिया है है जाका दिया ठीक है हम् आप आपकी चर्चा पर कोई करता नहीं करेंगे आपके कह रहे हैं करें लोगा आपने क्या किया वह हम चर्चान नहीं करेंगे ठीक हम पर निर्बंदन लगाया हुआ कौन के रहा है विदान मंडल अनुचे 211 पलटबार मिल रहा है अनुचे कि विशे किसी न्यायल्य की अधिकारिता का दिन नहीं होगा कि आप बताइए मुझे अनुचे 211 और अनुचे नियायल्य ने जो कारवाई कि है उस्य विशे पर विधान मंडल में चर्चा नहीं होगी रोक लगा रहा कि अनुचे अनुछे दोसों क्या रहा है अनुछे दोसों 122 कह रहे हैं कि हमारी जो प्रिक्रिया है विदान मंदल की हमारे दुआरा जो सक्तियों का प्रियोग किया जा रहा है उसी आप न्यायलने में चुनोंगी चुनोती नहीं दे सकते यह आप लोग ध्यान के पढ़ेंगे अभी km कारकी विद्यदिया नहीं है यह करक्षन कर लेना आप लिद्य नोट्स में निद्या है तिक कि ऐसा हो जाता है कि यह निद्या है कि Denmark विष्विंद्परकार की नद्या आप देखिए साहब आप विदी के प्रादिकार के बिना करों का अधिरोपन नहीं किया जाना अनुछे 200 पैस यह कहरें कोई भी जो कर लगा रहे हो आप लोग वो विदी द्वार ही अधिरोपित और संग्रित किया जाएंगे नेम बना के ही वे लगाए जाएंगे बिना आप लोगों को ध्याना करना है दूसरी बात कि भारत और राज्य की संचित निदिया और लोक लेखे अनुछे 206 साथ इस अनुछे की अंतरगात तीन धाराय साथ यह जो हम लोग संचित निदी की बात करें वो संचित निदिया आपको समझ में आएगी जितने भी वेतन भत्ते दिये जाते हैं वह राज्य की संचित निद्यी से दिये जाते हैं अप लोगों को आज और यह माकी जेव है संकट आने पर वहां से पैसा निकालेंगे वह जो निदी है वह निदी क्या है एक आकस्मिक निदी है और हम लोग वो जो टे रें भते देरें वह निदि है वो संचीत निदि है इसे आपको पढ़ा हो था कि राजयेकी संचीते से दिया जाएगा और जब 6го नीदि को तो पैनसन रेस के संचीत निदि जाएगी कि इसका मतलां केंडर की संचित निदी अलग है और रज्ज्य की संचित निदी अलग है और आप से डारेक्टी सवाल पूछेगा कि रज्य की संचित निदी का उल्ले सम्विदान के कौन से अनूशिद में है आप लोग क prost gl fuck 266 क्लियर त्याएं के 266 में हमारे पास तीन धाराए है सथियों पहली हम लोग बात कर रहें जड़ा देखिए कि 266 में राज्य के लिए संचित निदी का प्रावदान समझा दिया मैंने राज्य सरकार को प्राप्त होने वाला राजसु जो राजसु मिला है जो इनकम हो रही है रिण अधाईगी से प्राप्त होने वाले धन इसी निदी में जमा होते हैं कि हमने जो उधार दे रखे और उधार देने से पैसा आ रहा है वो इस निदी में जमा होगा और जो राजसु है वो राजसु इसमें जमा होगा पहले हम लोग बात कर रहें जमा करने की जड़ा दे संब्धि अधिनीयम पारित करने पर ही इससे पैसा निकाला जा सकता है तो वितन भत्ते बिल्कुल चोहन साथ वेंगे वो निदिश देंगे जो राजयसु आएगा वो संचीत निदी में जमा होगा जो हुदार से अदायगी हो रहे हुआ है वह संचीत निदी जमा होगा और संचीत निदी कउलेक अनुचे्द तो सो चार्ट में है तो अगने आगे देखिए के राजये का लोक लेखा अनुछेद 266 में राज्य में लोक लेखा का प्रावदान है इसमें संचित निदी में शामिल होने वाली राशियों को छोड़ कर सभी सारुजनिक राशिया जमा होती हैं दूसी रमर क्या आगे राज्य का लोक लेखा हम उस धनराशी को छोड़ दीजिए जो धनराशी संचि संचित निदी में जमा होती है उसकी दुद भाथ छोड़ दीजेए हमने रिन अदाइगी वाला पैसा जमा कर वाया हमें जो राजुस्तों मिला वह पैसा निकालता है इससे धन निकालने के लिए सरकार को विदान मंदल की मंजूर्य की आउसुक्ता नहीं होती है क्या गज रहें लेकिन हम पैसा निकाल रहें राज्य का लोख लेका से सब सरकार पड़ी तो राज्य की लोख लेका से उसने पैसा निकाला तो इसे राज्य विधान मंदल की मंजूरु की आउसकता नहीं होती मैं आप से सवाल पूछता हूँ कि अनी भही बताएं सवाल मैं पूछाँ कि राज्ये की आपके संचित निदी और लोक लेखा निदी में अंतर क्या है आप फट्र 266 00.8ajashयells me कहले में जो गुभल और प्राजय तंवास पीसर्त चारें मॉगत में ही संचित निदीमि तो विधान मंडल की सरकार को अनुमति की आउसकता पड़ेगी उसके अनुमति से निकाल सकते हैं, क्लियर, अब आप कहेंगे सर लोक लेखा, लोक लेखा जो है, उसमें वो राशी जमा होगी, जो संचित निदी में जमा नहीं हो, समझ के अलग मद होंगे उसके, दूसरी बा क्लियर होई क्या, अनुच्छेत 262, जहां रखना 266 है, उसमें जो बात की हम लोगों ने, वहाँ एक तो हमने बात की संचित निदी की, कि एक हमने बात कि लोक-लेखा की लोक-लेखा एक संचित निधी की बात करी और एक हमने किसकी बात करी लोक-लेखा की यह आनुछ्छे दोसोगों बात करता है अनुछे ौото 206-6 tamp देखिए है इसाई सवी हमारी भी है और अकस लिज अप पार्टाइघ पार्ट किए बार स्टोर साइकुंड फ्रॉवाले में भारत कि आकस्मिक निदी की बात है और दूसरे हले में राज्य की आकस्मिक निदी की बात है एकदम किलियर मेरी सबसे कि अनुछे 266 में भारत की आकस्मिक निदी का विल्लेख है और राज्य की आकस्मिक निदी का विल्लेख है हाँ 167 का एक नंबर धारा है उसमें भारत की बात कर रहा है और दो नंबर की बात कर रहा है राज्य की आकस्मी निदी की स्थापना राज्य विधान मंडल द्वारा की जाएगी के राज्य में आकस्मी की स्थापना इस निदी का प्रियोग आकस्मी खर्च के लिए किया जा सता है इस निदी धन राज्य पाल की अनुमती से निकला जाता है राज्य पाल के वरसे आस nation का संचाल राज्य सरकार का विद सचीव करता हैbuilt represented और आपकस्मनिदी से हमने पैसा निकाला तो हम विधान मंदल की आउसकता पड़ी एकिन आकस्मिक निदी से आम पैसा निकाल रहे हैं तो अनुमती हमें राज्यपाल से लेनी पड़ेगी नमिर एक बात और राजयपाल की अवरसे इस निदी का जो सन्चालन कर रहे राजय सरकार के हुइद सच्छिव कर रहे हैं क्या मेरी बात को समझ गे अकस्मिन इदी राजयपाल के अंडर में संचित निदी विदान मंदल के अंडर में संचित निदी से पैसा निकालना है तो विदान मंदल से अनुमति लेनी पड़ेगी और यदी और यदी आकस्मिक निदी से तो और यह जेपले भी आप लोग ध्यान रखे ठीक है आगे बढ़े हम लोग बहुत बढ़िया कि पडिए मेरी बात को समझ गया अप लोग ऐसा कोई विध्यारती है एसा कोई विध्यारती है क्या आ ऐसा कोई विध्यारती है क्या जो आकस्मिकchnet निदी से हो और आप लोगों के संचित निदी में अंतर नहीं समझा हो कि ऐसा कोई विध्यारति यो अंतर नहीं समझा हो कि लियर हुआक नहीं हो मझे बताई पहले तो आप लोग कि राज्ये विधान मंदल की शक्तिया बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है आप लोगों के कि राज्ये विधान मंदल की क्या क्या शक्तियां हैं उनके अम लोग बात करते हैं आप लोगों के पहले हम विधान परिशद सक्तिया पड़ लें और फिर हम लोग विधान मंदल की बात कर लेंगे विधान परिशद की कुछ परस्तितिया अलग हैं आप यह मान लीजिए को विधान परिशद कंवल कंवल कंकी रोग कर देर कर सकती है। इस जिस थ्थैन रकें आप लोगों एक बहु transitions Desdaqro Chaudhra का पकावर विद्हान परिशद को हैं है तो विदय को एक बार विचार लेक्षाह लोटा सकते हैं अगर किसी लंगों को पारित होने में दान बनने में रजएपाल जी तक पहुंचने में केवल केवल एक काउट पैदा कर सकती है वो है विधान परिशद जरा देखिए विधान परिशद सामान्य विदेग को तीन महां तक रोख सकती है तब मैंने आप लोगों को पहले पढ़ाया तब राज्य पाल्म पढ़ाया तब आगे बात करते हैं संसुदन के साथ वापिस विधान सबा को भेज सकती है कुल मिला के तीन महां तक किसी विदेग को रोख सकती है या विदान सबा ने जो विदेग भेजा उस विदेग को कुछ संसुदन के साथ विदान सबा को भेज सकती है विदान सबा दौरा पुने भेज जाने पर ध्यान परिशद ने विधान सबाने विधान परिशद के पास पुने भेज दिया तो एक महा तक रोग सकती है और अंत में अपनी सेमती देनी होती है विधान परिशद कुल मिलाकर विदेग को चार महा तक अपने पास रोग सकती है लेकिन ध्यान में रेकि धन विदेग के लिए यह विधान सभा ने भेजा और किसके पास बेजा विधान परिशद के पास बेजा राज्य सभा और लोग सभा की स्थिति अलग है राज्य सभा मजपूत सद्धनेवाइस मामले में यहां बेजा कोई बात नहीं आप तीन महां के अंदर अंदर आपको अनुमति देनी पड़ेगी कितने दिन रोग सकते आप तीन महां माना कि इन्होंने पुनर विचार के लिए विधान सभा के पास किसाब ऐसा है एक बार पुने विचार कर लिए एक बार पुने विचार कर लिए अब वापिस विधान सभा ने विधान प तो वापीस नहीं भेजा और पुन्रा विचार के लिए भेद दिया EEEEEक महा और तो किसी विधय को राजसभा च्यार महा औधिक समय तक अपने पास नहीं रख सकती और मामला झाल धन विदे का आता है तो धन विदे का मामला मातर मातर कितने दिन चलेगा । yn दिन करते हैं विदान परिषद के सदेश्य राष्ट-पति सिमा भाग कींग्र ले क्योंकि इस चुनाओ में विदान सभा के केवल निर्वाच अवर लेते हैं यहां सेमा नहीं चुनाओ है आपने पड़ा होगा कि राष्टपती जी का जो चुनाव होता है उसमें विधान सबाग के जो निर्वाचे सदस्य वो भाग लेता है तो खास बात यह हो गई कि विधान परिशद है विधान परिशद के जो सदस्य वो कि राष्टपती जो चुनाव है उसमें भाग नहीं लेंगे तो तीन मामले बताये अभी तक मैंने आप लोगों को नंबर एक कि कोई विदेक है उस विदेक को अधिक्तम तीन महां तक अपने पास रोग सकते विधान परिशद और धन विदेक का मामला हुआ तो 14 दिन के पास एक महा का समय है तो तीन प्लस एक चार महा का कुल समय होगा दूसरा कि धन विदेक को 14 दिन तक और यह जो आप लोगों के विदान यह आप राष्टपती है राष्टपत चुनाव में भी विदान परिश्द सदस्य भाग नहीं लेते यह भी आप लोग ध्यान रखें जब कोई विदेक विदान सबा में लंबीत है यह जो विदान सबा दुआरा पारित कर दिया गया है और विदान परिश्द में लंबीत है विदान सबा के वीगर्टर पर समाप्त हो जाएगा मैंने बहुत बढ़िया तरीके से आपको बता रखा है बिल्कुल बहुत सम्ध зов गा लेकिन रखाए कहा है विधान सभा में रख जो रखा तो विदेक नहीं होगा क्योंकि विदेग जो रखा है वो कहां रखा है विदान परिशद में रखा है और विदान परिशद एक इस्ताही सदन है और इसका जो विदेग है उसका विदान सभा भंगोने पर भी वो जारी रहेगा अगर विदान सभा फुरूर में पुने विचार किया सकता है जीवित नहींगा कि विदान परिषद्वारा परिदेग को विधान सवा समाफ्थ कर सकते थ्यान अब भात करते हैं विधान मंदल की शक्त यहाँ तो हमने बढ़ पढ़ा दो आप लगों के क्या था सोधादिन वीदेख तीन महाय के लोटा दिया तो एक महा ओर रखेंगा दूबारा आनुमती दे नहीं पड़ेगी विधान परिशत के सदस्य हैं वो राश्पचुनाव में भाग नहीं लेते हैं कोई विदेख विधान परिशत दुवारा रखा गया उसे विदेख क विधान सभा क्या कर सकती है समाप्त कर सकते है यह important point है आगे देखते हैं विधाई शक्तिया यह क्या कह रहे है राज्य सुची के विश्यों पर कानून बनाना यह जो मतलब है आप लोगों का विधाई शब्द जो आया है वो विधाई जो शब्द है वो ध्यान रखें आप वो कानून से ही संबंदित है उसका मतलब ही क्या है कानून है राज्य सूची के विश्य पर कानून बनाना हम पहले से परिच्छत है कि जो हमारे सूची है आप लोगों के संग सूची राज्य सूची संवर्ति सूची संग सूची पर केंदर सरकार कानून बनाता है राज्य सिंप सुची का है तो दोनों मिलकर कानून बनाते हैं विवाद की स्तिति में ठकराओ की स्तिति में संसद हावी हो जाएगी कि ध्यान के आप मेला मे लो ईस के विषय पर कानून बनाने का सकती है वह राज्य विधान मंदल की आगे बात करते हैं अनुच 249 तुहीं से प्रस्ताव पारित करके राजिय शूची के विश्य को राष्टिय महत्तों गोसित कर दे तो संसद उस पर कानून बना सकती क्या गजब का कोश्चन है कि वह प्रस्तितिया तीन परस्तितिया ऐसे आएंगी जिन पर भूत ध्यान सुनेंगे आप लो पर संसद राजिय कम समय में भी आप एक अच्छी तयारी करके एक्जाम होल में सकते हैं और ये नोट्स आप लोग एप से मंगवा सकते हैं ये नोट्स आप लोग संसत कानून बना सकती है और इतों की जो रक्षा करती है और राज्य इस वाने कह दिया दोतियों मत्से वह है ये जो विश्यय महत्तों में सकती है Понौ travelling सकती अनुछ этому 356 राष्टिय आपात आपको मापात के समय विधान सभा है राश्टिया शुक्राइब तो राज्य सुच्ची के विश्यों पर विदी निर्बान की शक्ति संसद के पास सली जाती है दूसरी स्तिति ये दो अनुच्य धोगे अमारे पास एक अनुच्य आप लोगों के 209 चास और एक अनुच्य 356 अब माना कि कोई आप लोगों के अंत्राश्टिये संधी और को करना है राज्य सुचि का विश्य अगर आढ़ dimensional अनुच्य विधान मंडल का है विचतियां तीन परस्तितियों अगर राज्य सभा अपने दो त्याई बहुमत से किसी विश्य को राष्टिय मेहतों को गोशित कर दे तो संसत कानून बना सकती है अनुछे 356 के तैट राष्टपती राष्टिय आपात के समय और तीसरा बात करें अंतराष्टी संदियम समझतों को हमें लागू करना है और उसमें कहीं राज्य सुची का विश्य आ रहा है तो उस राज्य सुची के विश्य पर कानून बना सकते हैं तो तीनों इंपोर्टे नहीं था वो जो जो भीडेक है उसकी प्रस्तितिया अलग है उसको रखने की वीडेक है पार्य वीडेक है वह धन वीडे volunteers केवल विधान सबा में रखा जाएगा विधान परिशद में कभी भी धन विदेक नहीं रखा जाएगा ध्यान रखेंगा तुसरी बात साधर्न विदेक को आप किसी भी सदन में रख सकते हो कि कमें विदेक को साधर्न विदेक है उसे किसी सदन सकते हो आप विधान परिशन रख सकते हो थ्यान रowi मन्तरि विदेक द्वारा पेसके जासकता देखो दन विदेक है वो वित मंत्री द्वारा रखा जाएगा मुख्य मंत्री रखते हैं और साधन विदेक है उसे कोई मंत्री रख सकता है और कोई विदेक भी रख सकता है को विदायक भी रख सकता है अब साथ यो रखने अवाले के साब से कि मंत्री रखा है या मल रखा है तो उ कोई विदेख किसी मंत्री द्वारा पेश किया गया है तो वो सरकारी विदेख है और ध्यान रखे कि अगर विदान मंदल के किसी एमले ने पेश किया है तो वो गैर सरकारी विदेख है तो जो सरकारी विदेख है और गैर सरकारी विदेख में अंतर किया है अगर किसी मंत्री और रखा है और कोई विदेग क्या हो कि प्रकार है कि पर्कार की पास धो आए तिक आगे से वो तीन प्रक्रियाव से गुजरेगा हमने विदेख को जिस सदन रखा है वहां जो है वो तीन प्रक्रियाव से गुजरेगा नंबर एक पर्थम पाथन डुतिय पाथन और तृतिय पाथन प्रार्मी सदन से पारित विदेख दूसरे सदन में जाता है और दूसरे सदन में भी विदेख पर्थम सदन की प्रक्रिया से ही गुजरता है अगर मालों कोई विदेख है वो तीन चरणों से गुजरेगा पर्थम पाथन इसके बारे में लोग ताधन्त बता देंगे कि यह अमारा उद्दिश्य है दुतिये पाथन में हम बहुत विष्थार से बात करेंगे बहुत विष्थार से और तृतिये पाथन में हम पारित करने के लिए कहेंगे इस विदेख को पारित कर दीजी तो पर्थम पाथन दुतिये पाथन और तृतिये पाथन में हमने रखा ठीक है साधल से बात करती हमने तो देश बता दिया दूतिये पार्थन में हम लोग पहले पूरी सदन में परतिया बाठ देंगे और फिर हम विश्तार चर्चा करें तृतिये में पारित करने के लिए हम कहेंगे ये तीन प्रकर्या से गुजर और अगर विदेःक एक सदन पारित हो गया और दो सदन है जिस राज्ये में तो वहां जाएगा और वहां जाने के बाद विधान मंडल में एक ही सदन है तो विदेग दूसरे सदन ना जाकर सीधे राज्येपाल के पास सुकृतितु जाएगा यसे हमार राजिस्तन विधान परिशद नहीं है वापिस विधान परिशद को भेजती है तो विधान परिशद के एक महा के वेटर विदेग को पारिट करना होता है इस फिरकार विदान परिशद विदेक को पुन्दर विचार एतु नहीं बेजेगी इस फिरकार विदान परिशद किसी विदेक को अधिकतम 4 महा के लिए रोग सकती है बात सुनेंगे आप लोग कोई विदेक है पहले पफ़ता चुब आपको तादलन विदेक विदान सबा ने पारित किया और विदान परिशद के पास गए तो विदान परिशद के पास गए तो विदान परिशद उस विदे को अपने पास तीन महा तक रोग सकती है या तो उसे तीन महा के अंदर अंदर अपनी अनुमति देनी पड़ेगी और या तीन महा के अंदर अंदर वह वो विदेग पारित मान लिया जाएगा विल्कुल अंकीता जी सुवागत है आपका ठीक है आप देखो अब माना कि तीन मा में पारित तो नहीं किया लेकिन उसे पुनर विचार के लिए विदान सबा के पास भी अब विदान सबान हो सकता है वो संसुदन किया हो जैस बिना स वापिस भेज दिया तो आप क्या करेगी एक महां तक और रख सकती उनकोर सकती है और एक मावून नदी कर सकते के वली विदानी सब म Chuck उप का मतलब ज्यादा स्माभि होने और दोनों सदनों की सहुद्र बैठग कोई प्रावदान नहीं होय है क्या गजब की बात लिखिए यहां आप लोगों को एक्जमन हरा चार डालेगा हरा चार डालकर आपको लालच देगा कि आजाओ मैं आप लोगों को लालच दे रहा हूं अरे भाई सुन लेजी लोग सबाव राज्य सबाम किसी विदेग पर गति रोध पैदा हो गया तो अनुच्छेद 108 के अधिवेषण का कोई प्रावदान नहीं है कि रितव लिक् Быई विदान परिशद विदेग को क्यावल चार महा तक क्या कर सकती है अ ब्ल्लंब कर सकते चाइप प्रेशाद व्यदेग को के वल चार महा तक क्या killifier सकती है इतनी पावर तब कि राज्य सब्वा भी एक ऐसे सदन है लेकिन राज्य सब्वा इस्ट्रोंग है हमने उसको ना तो समाप्त कर सकते इसको हम लोग भंग तो नहीं कर सकते हैं और वहां परोबर की पावर है यह ध्यान डाकरने आप लोग के लिया यहां आप लोगों को दिखाए देरा उस्टान मंडल दुआरा पारित विदेख शूकरती के लिए राज्यपाल के पास भिज़ जाता है राज्य पाल के समक्ष चार विकलप होते हैं लिए और यह का क्विनोधारेव वाह क्या बात है यह विदेख आया तो राज्यपाल ने अपनी शूकरति दे दि बात खतम भ पुनर विचार के लिए लोटा दिया राष्ट पती जी के लिए आरक्षित करने हाथ तो क्या बात है हाथ हो में खुजली चल रही है ना ऐसे आएंगे क्या यह वह ऐसे कहते है क्या क्या का मैंने नमर एक वह अपनी अनुमति दे दे रोक ले है वह पुनर विचार के लिए लोटा दे है या राष्ट पती के लिए आरक्षित कर ले तो च्यारों विकलब आपका समझ में आ गए होंगे यदी राजये पाल विदेग को सुवकर्ति परदान कर दे तो विदेग आदिनेम बन जाता है ठीक है जिदि राज्यपाल विदेग को पुनर विचार लिए बेचता है और दोबारा सदन या सदन दुवारा पारित कर दे जाता है और इसके बाद राज्यपाल के पास सुवकर्ति के लिए बेच रष्मीय आएगी चलो अच्छी बात है देखिए क्या मैं समझ गया बात को दुबार फिर रिपीट कर रहा हूं बात को समझे का आप लो रजयेपाल ने पुणर विचार के लिए विदेग को बेजा और विदेग पुणर विचार के लिए बाद वापिस राजयेपाल के पास लेकिन जो विदेक गया राज्ये पाल ने आर्ख्षित कर लिया राष्ट्पती जी के पास और राष्ट्पतीजियाग कि एक बार विदान मंड़ो से राश्ट पती जी को बेजा जाने वाला विदे और विद्यान मंदल ने उसे पुन्दर विचार करके या तो संसोधन किया है नहीं किया वापिस लोटाया तो ध्यान अखना राश्ट पती जी अनुमति देने के लिए बाद दे नहीं है भारती समिदान में उसकी समय सीमा नही राज्य पाल के पास आता है तो राज्य पाल क्या करेगा अनुमति देने के लिए बात मेरी बात को समझ गए आप लोग विट्व सक्टि प्राफ्ट जो हम लोग बात कर रहे थे तो यह आप लोग ध्यान रखेंगे ठीक है अब आपके वित्य शक्ति की बात करें कि वित्य शक्ति मैंने आपको बहुत आचे तरीके समझा रखा है इसमें कोई दिक्ककत आप लोग होगी नहीं धुर्श्प१िदेक है जो वित्मंत्री के दुवारां है रखाजाता ने जर्ट-धिघ्र के दुवारां है कि ए यह आपको ध्यान रखना है जरह देखिए राजयपाल की पूर्व अनुमति से पेस किया जाता है राजयपाल धन विदेग पर अपनी शुवकर्ति दे सकता है शुवकर्ति को रोख सकता है यह इंपोर्टेंट बात है यह सही कर लेता हूं को शब्द सुद्धी आ रही है उन कि यह तो वह क्या कर सुवकर्ति दे सकते हैं या सुवकर्ति को रोख सकते हैं कि राजयेविद्धानमंदन के पास पुनर विचार के लिए नई बहस़कते कि पहले से उनरे अपनी सहमति दे रखिया न थास्पाल दन विदेग पर अपनी स्वाकरती विदेता है जो कि उसकी पूरा अनुमति के बाद लाया गया में तुब लाए नहीं गया तो कोई वा जरूर निदे तेकि सामाने ते राजयपाल धन विदेग पर अपनी सुकर्ति विदे देता है कोड़ से विदेग पर जो कि उसकी पूरा अनुमति के बाद लाया गया यह ध्यान रखें आप लो धन विदेग के वोल विधान सबाम पेश के जाता है यह सरकारी विदेग के मंत्री द्वारा पेश के जाता है मैंने क्या कहा था कि पेश करने वाले के आदार पर विदेग दो प्रकार के एक विदेग वह है किने मंत्री द्वारा पेश किया गया उस विदेग को हम लोग सरकारी विदेग कहते हैं और एक विदेग वो है एक विदेक है वो मंत्री के द्वारा पेश किया जाता है इसलिए विदेक दन विदेक यानि एक सरकारी विदेक होता है तो विदेक उसी रूप में पारित माल ले जाता है जिस रूप में विदान सबा दुआरा भेजा गया था क्या बात को समझे आप मेरी बात को दुबारा सुने कि राम राम साब राम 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 की साफिक दुबबारा सव्झे विदेक है विदान परिशत के पास सकते हैं सिमित मांतर चोदर दर वापिस लोता दें पास सकते हो ठीक है निल जिस रूप में भेजा उसे लिज़्स humor कोई विदेग धन विदेग राज्यपालकी पूर्व अनुमती से बां नहीं इसका नई को को रेका इस राज्यपालता करेगा अनुचे 262 मुए ने पढ़ाये थे आप लोगों को राज्यreania आकस्मिक निदी से विदान मंडल राज्य में आकस्मिक निदी की स्टाफणा कर सकते है जिसका व्याओ राज्य पाल के अधिन होगा। मैंने आपको समझाया अगर आपको आकस्मिक निदी से निकालना है राशी तो आकस्मिक निदी से निकालना है राज्यपाल की अनमति और राज्यपाल की तरफ से वित सच्छिव काम करता है इस मामले और अगर आप लोगों को संचित निदी से पैसा काम मिलेना है तो वो लेखा महोगी और लोक लेखा से धन निकालने के लिए तरकार को विदान मंदल की अनुमत्य की आउसकता है, आप सभी को ने वाद कि विदान मंदल की परसासनिक स्तक्तिया क्या है कि आपको मालूम है मैंने पीछे करवाया आप लोगों को हमारे यहां पे संसद्य शासनपंणाली मिलती है और संसद्य शासनपंणाली में जो सरकार सरकार यानि आप लोगों के जो प्रति उत्तरदाई है विधान मंदल शब्द नहीं आएगा इस बाद को किलियर कर लें आप लोग विधान परिशन सब्द नहीं आएगा मैं आपसे सवाल पूछो और फिर आपको जवाब देना है कि रज्य मंत्री परिशद सामुई ग्रूप से किसके प्रति उत्तरदाई ह होती है नंबर एक विधान मंदल नंबर दो विधान परिशद नंबर तीन विधान सब्द और नंबर चार इन में से कोई नहीं आ उप्रोक सभी आव विधान मंदल विधान परिशद भी सामिल है विधान मंदल नहीं आएगा विधान परिशद के परति उत्तरदाई नहीं कोशन बनेगा। विधान सभा दुआ रहे मंत्री परिशन को ट्याग पत्र कर दिया विधान सभा में तो जो सरकार उस सरकार को इस्तिपाद देना होता है यह आप लोग ध्यान रखें तो तीन महत्यों पॉइंट हमने परसासनिक सक्तियों पड़ा आपके याद भी हो गए होगा कि राज्य कारीपाली का पर नियंत्र रखना और राज्य कारीपाली का है वो एक तरीके सामुई रूप से क्या होती है उत्तरदाई होती है सामुई रूप से क्या होती है उत्तरदाई होती है मंत्री परिषद विधान सभा के प्रति और तीस्रा जो पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा वह पढ़ा कि विधान सभा दुवारा यदि एविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे जाता है तो मंत्री परिषद को त्याग पतर रखें आप लोग विधान सभा के सद्शी राष्टपती चुनाओं में भाग लेते हैं तो निर्वाचन से संबंदीत कौन-कौन से मामल है उनकी अमलोग बायत कर रहे हैं बिल्कुल राम राम भाई सभी को के विधान सभा की केवल निर्वाचि सद्श्य राष्टपती के चुनाओं में भाग लेते हैं केवल निर्वाचित आप कहेंगे सद्शी निर्वाचित मैंने आप लोगों पीछे पढ़ा के आया हूँ कि जिन राज्यों में आंगल भारतियों का एंगलो इंडियन का पुड निर्वाचि सद्श्य और आप वो प्रावदान अठ गया तो आप सभी क्या होंगे निर्वाचि सद्श्य होंगे विधान सभा के सद्श्य राज्य सभा सद्श्यों के चुनाओं में भाग लेते हैं कि जो विधान सभा के सद्श्य है वो ध्यान रखें आप लो राज्य स दुआरा मनुने है उना मैं आपको मालूम होगा कि विधान सभा के जो सदश है विधान परिषद के एक दिया इस किया करता है चुनाव करता है यह द्यान रखेंगे आप लोग बिल्कुल स्वागत भेए आपका दाम राम यह ध्यान रह रखेंगे आप लोग दूसरी बात कि जिसमें विधान सभा के जो सदश्य हैं विधान सभा के सदश्य हैं उनको संविधान संसुदन की प्रक्रिया में भाग लेने का मोगा मिलता है मातर एक बार ऐसा होता है कि आपको मालूम है कि जो सम्विदान संसुदन होता है वो पड़ा होगा एक तो आप लोगों के बिल्कुल तादरन बहुमत से होता है मालूम है आप लोगों कि जो विधान सबा हैं उनके दुवारा अनुमोदन दुबारा फिर रिपीट कर रहा हूं बात को सुनिए आप लोग आप भी क्लास को शेर करें बहुत ध्यान सुनना एक साधारन बहुमत होता है वो एक अलग है एक विशेस बहुमत होता है वो भी संसद पर लागू होता है और एक विशेस बहुमत से पिलस आदे राज्यों के जो विधान सबा हैं उनके दुवारा उनका क्या चाहिए उनका क्या चाहिए अनुमोदन चा सदर्शियों को भाग लेने का मोका नहीं मिलता है देखिए अपरों अनुचे 368 अनुचे 368 दो ऐसे विदेक जो संसत द्वारा विशेश बहुमत के आदार पर पारित होगे ठीक है पारित होने के बाद उसे कम से कम आदे राज्यों के विधान मंडलों द्वारा सुव करती ह अधिक जैसे शब्दाव लिखा द्यान मेरे आप संम्मिदान में प्रियोग नहीं किया गया आदे से अधिक शब्द नहीं है यही आप लोगों को दिखत करेगा यह पॉलिटी है जितना असन समझते हो उतना अप पॉलिटी है नहीं दुबारा सुनिए कि विशेस बहुमत और आदे कम से कम और कम से कम आदे राज्य के विधान मंडलों दुवारा ध्यान रखे आप लोग सुवकिर्थ आदे से अधिक जैसी शब्दावली का यहां प्रियोग नहीं किया आपसे पूछे जाएगा उप्सन देगे तो आप ध्यान रखना आदे से अधिक अभी भी संसोदन की सक्ति प्राप्त है इसरा नंबर का जो संसोदन होता है उसे विशेस बहुमत से पारित विदे को भी विशेस बहुमत से पारित विदे को भी राज्यों के विधान मंडलों के पास बेजते हैं और कम से कम आदे राज्यें उन विधान मंडलों दुवारा उसे क्य किया जाता है पारित की सुविकृत किया जाता है यह द्यान रखें क्या मेरी बात को समझ गए तो आप से पूछेगा इंट्रुव अगरम बहुत बार पूछता है कि राज्य विधान मंदल के सदर्शियों क्यों क्या संविदान संसोदन में मोका मिलता है अब जो भी जा सब्सक्रें क्यों विश्य साधिकारों को सदर्शियों को कौनखों से विश्य साधिकार प्रयाप्त है पांवनने चर्चा की करेंगे नमबर एक नमबर एक हम लोग बाटेंगे सामुईक विश्यसादिकार कि यानि सभी को एक साथ सामुईक के हम लोग बात कर रहे हैं और दूसरा हम लोग बात कर रहे हैं व्यक्तिगत विश्यसादिकार ठ्यान रखें आप लोग एक हम लोग बात कर रहे हैं सामुईक विश्य विशेशादिकार और दूसरा हम लोग बात कर रहे हैं व्यक्तिगत विशेशादिकार हमने दो सिरणों बाठ दिया अब सामुईक विशेशादिकार कौन-कौन से सदन को अपने परति विदनों तथा वाद विवादों प्रकासित करने का अधिकार है यह अन्य को इसके प्रक दूसरी बात सदन अपने कुछ महत्यूण मामलों में गुप्त बैटक कर सकते हैं यहां व्यक्तिगत सब्द नहीं लिखा हुआ है इसलिए मैं क्या कह रहा हूं कि हमने विश्यस अधिकारों को दो सिरेणिवं में बाठ नेबाट्त है विशेश अधिकार गोए जो अम सब को प्रापत है मपने के समेतिव की नहीं की जा सकती द्धान रखें तिसरी बात, सदन की समेटियों की न्याले दो़ा जाच नहीं की जा सकते द्यान रखें। अगली बात, सदन की अध्यक्ष यद्सभापति की अनुमति के बिना, किसी सदेष्य को ग्रफतार नहीं किया जा सकता। सदन सभा की अवमानना के लिए सदश्य सईत भारी व्यक्तियों को दंडित किया जा सकता है कि आपने क्या किया है आप सदश्य हैं सदश्य सईत आप बाहर के भी हैं तो आपको भी दंडित किया जा सकता है ध्यान रखें हम सदन भार हैं और हमने ध्यान रखें आप लोग सद विश्यषादिकार क्या है ? देखिए हमने बात की यह सामूई केहना व्यक्तिकत की बात करें तो विदान मंडल के सद्स्यों को सदन चलने के 40 दिन पहले और 40 दिन बाद गृपतार नहीं किया जा सकता कि सदन चलने वाला है तो सदन चलने वाला है और सदन की तिति आ रही है तो आप क्या करेंगे आप ऐसे करेंगे सदन शुरू होने से 40 दिन पहले और सदन समापत होने से 40 दिन बाद तक आप गरपतार नहीं करेंगे सब की बात नहीं है केवल व्यक्तिगत की बात है आगे बा विदान मंडल के सद्धिश्यों को सदन चल रहा है तो सदन चलने से 40 दिन पहले वह टाइपिंग है कि आप लोग तो विश्य सद्धिकार कौन-कौन से कि आप लोग ऐसे करेंगे व्यक्तिकत की बात करें तो 40 दिन पहले सदन चलने से और 40 दिन सदन के बाद अच्छे कोशन बनेंगे आप गृप्तार नहीं कर सकते और सब सदन चल रहा है तो आप किसी साक्षा गवहा देने से मना कर सकते यह दिहान रखें आ अप लोग परशनकाल देखिए वह सधन में परति दन परथम घंटे का जो समय होता है वह सदन चलेगा वह सदन चलेगा समझे क्या अप लोग करम कोई सदन चुरूर होने के 40 दिन पहले और सदन शुरू होने के 40 दिन बाद आप गरपतार नहीं कर सकते और दूसरी बात हम लोग बात कर रहे हैं कि आपके कोई भी सदस्य है उसको आप लोग चब सदन चल रहा है तो आप साक्षय गवाई के लिए बाद दें नहीं कर सकते मना कर सकते परशनकाल कि सदन में परती दिन परतम घंटे का जो समय होता है वो परशनकाल का होता है परशनकाल में आलब सूचना परशनों सहीत तारंकित परशनों के पूचने और उत्तर देने के लिए होता है तारंकित का मतलब होता है जिनके आगे तारंकित होता है द्यान रखे बात करेंगे होता है उसे आप प्रश्नप पूछ ले हो एक परशन न अएक परशन तो एक परशन में 5 पांस मिनुट से अधिक ने लगना चाहिए और आपका प्रियासे रहना चाहिए कि कम से कब बारा परसनों पर विचार होना चाहिए तो बारू-पजो-ई-80 इसका मतलब के ऐप लोगों के जो पर्थम घंटा होता है वो पर्फ में कितनา परशनों सकते हैं तो कम से कमसे आप लोगों के 12 पूझे जाने हैं और 12 पूछेंगे आप में जो समय लगेगा तो वो समय कितना होना छोस्का है बिल्कुल भभलेस परत शुमे क्या कहते हुआ है बात समझे नहीं समझे आप लो मुझेमेंटमेक्स में में कमेंच कर बताएं सभी अनीह मोना सभी यो भी है ला भात सुने मेरी परसनकाल समझ में आ कि सदन का पर्थम घंटे की जो कारवाई वो पर्षनकाल कहलाती है पर्षनकाल में अलब सूचना वाला और तारंकित पर्षन पूछ सकते हैं उत्तर मिलना हमें एक परसंद है उसमें पांच मिनट से अधिक समय नहीं लगना चाहिए और कम से कम यह प्रियास होना चाहिए बा राजिस्तान विदान सभा साथियों एक से लेके सोली विदान सभा तक हम इस पर बात करेंगे बहुत महत्तपुन टोपिक है एक एक विदान सभा की हम लोग सदसंख्या की बात करेंगे एक दल की हम लोग बात करेंगे और किस प्रकार से मुख्य मंत्री चेंज हुए हैं कि किस तरीके से इस्तीपल लिया जाता है सब बातें आप लोगों से बात करूंगा यो मैं कह रहा थाहां आप लोगों से कि समय आने दीजिए मैं एक एक अप लोगों से मुख्य मंत्रि कीस्प्रकार से बने और अब वे समय आ गया इसोले की 16 विधान सभा आपके समख सक रहा हूं देखें साथियों हमारे पास विधान सभा के जो पर्थम आम चुनाव हुए थे वह 1952 में जो हमें चुनाव हुए थे वह राजस्तान में दो विधान सबाओं का गठन हुआ राजस्तान की जो विधान सबा है उसे हमने राजस्तान विधान सबा कहा और एक केंदर सासित परदेश अजमेर मेरवाडा था तो अजमेर मेरवाडा की जो विधान सबा है क्या का मैंने अजमेर मेरवाडा की जो विधान सबा है उसे हमने धा सब्सक्राइब कर दिया गया इसलिए उसकी विदान सबा जिसे धारा सबा कहा था वो धारा सबा का भी विले राजस्तान विदान सबा में हो गया जिसमें सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करके पूरा याद होना चाहिए राजस्तान में पर्थम विदान सबा का चुनाव 1952 में तो राजस्तान में पर्थम विदान सबा का चुनाव हुआ वो 1952 में हुआ पहले आपको इधान करना है राजस्तान के मनों यतों मुख्य मंतृरी जैनलन व्याष के नेत्रतों में वियते नक्रेस्त करेंश तो दिमागों बहुत मजाएगगा पूरी राजनेती हम क्लियर करेंगे 1952 सब्सक्राइबural मेर्ट को ये को व्ज़े ये थी कि जनर व्यासाब दो जगे से चुनाव लड़ते हैं और दोनों जगे चुनाव हार जाते हैं आगे बात करेगें वर्त्मान में राजयस्तान की पंदर्वी विदान सभा चल रही है करेक्षन रहे गया था जो स्वोली विदानसवा है। गल्ती से यहां रह गया था तो विदान्सवा हमारे पास में यह कोण सी चल Size सवलू यह द्यान रखें आप लोगी घल्ती से ही रहा ह्ला की कोर। वरत्मान विदानसवा के संख्यार.? दोस्ट है तो कि 160 सीटे हैं वो 160 सीटे ये राजस्तान विधान सबा की हैं और तीसरी हमारे पास में एक धारा सबा थी और धारा सबा की जो विधान सबा सीटे वो तीस थी तो बात साहिए 160 सीटों को जो हमने उस समय डिवाइड किया था क्योंकि STSU को रिजर्यविशन तब भी था तो यहां पर अनुसुचित जन जाती की जो सीटे हैं वो कितनी हैं 16 और सामान्य के लिए सीटे हैं वो कितनी है 149 तो ये 160 सीटों में अगर हम आप रिजर्वसन निकाले तो उस समय एश्टी को जो था वो ध्यान रखें आप लोग वह पांस सीटे और अनुसुचित जाती को 16 सीटे और सामाने के लिए 149 सीटे ये 160 सीटों के इस्थिति है आप ज़रा देखिए पर्थम विधान सभा इलेक्शन होते हैं 1952 में और विधान सभा के चुनाव 1952 में हुए थे पर्थम जो विधान सभा है पर तम विधान सभा के जो चुनाव हुए थे वह 1952 में हुए थे और 1952 में जो सीटे थी वह 160 थी पर्थम जो विधान सबा है, पर्थम विधान सबा में 160 सीटों पर चुना हुआ था निर्वाचन जो छेतर थे 140 आप कहेंगे सार, आप कह रहे हो कि 160 सीटे और निर्वाचन जो आप लोग 120 बता रहे हो, यह क्या चक्र जरा देखिए, 140, 120 जो निर्वाचन जो छेतर थे, वो एक सदस्य थे, और 20 निर्वाचन जो छेतर थे, वो दिव सदस्य थे, तो 20 से कितने मेंबर जाएंगे, 40, उनका चेतर बाट दिया गया, और 120 तो ध्यान रखें, आप लोग, अगर आप लोग उसे निर्वाचन जो छेतर की बात करें, तो आप लोग कहेंगे, 140, और विधान सभा, सीटो की बात करे, 160, आप कहेंगे, 20 का अंतर कहां से आ रहा है, आप कहेंगे, 20 जो आपके निर्वाचन चेतर थे, वो डिव सदनी है, निर्वाचन चेतर थे, आप लोग ध्यान रखें, दूसरी बात, आप इनका रिजल्ट कई बार पूछता है, कम से कम ये तो मालूम होना चाहिए, कांग्रेस को कितनी सीटे प्राप्त हुई थी, उस जमाने में, कांग्रेस की इस्तित सीटे प्राप्त हुई थी, यानि बहुमत चाहिए 81 का, और सीटे कितने प्राप्त हुई, 82 बहुमत से मातर एक जादा, दूसरी बात, कांग्रेस के साथ प्रत्यासि निर्वरों चुने गए थी, रामराज्य परिशाद जो दूसरे नंबर का था, उसको जो सीटे प्राप् ध्यान रखें, दूसरा सबसे बड़ा दल, जो उसरे में था, वो ध्यान रखना आप लोग, रामराज्य परिशाद, इंपोर्टेंट कर लिजिए, हमेसा कोशन पूछता है, दूसरा सबसे बड़ा दल, नाम है उसका, रामराज्य परिशाद, बहुत अच्छा कोशन कांग्रिस को कितनी exhale है यह आप लोग याद नहीं रखेंगे तो भी आप लोगों के काम चलेगा एक सवा और बनता है कि पर्थम जो विदान सबा है बिल्कुल भई राम राम बिल्कुल क्या बात है अबरक नगरी से राम राम बिल्कुल राम नरेंदर विना एक सवल और बनता है कि पर्थम विधान सबा में कितनी महिलाओं ने चुनाव लड़ा था तो आप लोग एंगे सब पर्थम विधान सबा में जो महिलाओं ने चुनाव लड़ा था उनकी संक्या कितनी है चार और गंबिर बात है चारों चुनाव हार गई चार महिलाओ ने चुनाव लढ़ा पर्थम Oops Aha में और चारों की चारों चुनाव हार गई तो तीन one इंपोर्टेंट नमबर एक पहली विधान सबा में 160 विधान सबा सीटे थी निरवाचन छेतर की बात करेगा 142 तो ये महत्वपुन बाते तीसरी बाते हैं कि कांग्रेस सबसे बड़ा दल की रूप में आया और कांग्रेस को जो सीटे प्राप्त हुई वो सीटे कितने नाम राज्य परिशन और चार महिलाओं ने चुनाव लड़ा था और चारों हार गई देखिए यहां एक एक करके मैंने नाम भी दे रखा है आप लोगों को मालूम नहीं क्या कोशन पूछेगा वर आपसे का है कि ब्रमास्तर नाम रखा है इसका मतलब ब्रमास्तर रहेगा इसके अत्रिक्त आपको कुछ पढ़ने के आऊसुकता नहीं है बस करण से इसको जोड़ते चलना चिरंजी देवी ये फागी विधान सवा छेतर से थी केलपी पार्टी हुआ करती उससे लड़ी रानी देवी सोजत से लड़ी सोजत मैन से जनसंग से थी विरिंद्रा पार्टी है जिनसे ये रिलेशन रखते हैं ये आपको ध्यान रखें ठीक है तो चार महलाओं ने चुनाव लड़ा चारों महला है आप बात कर रहें तेरी विवे चोदी विधान सवा में 28-28 महिला विधायक वनी और पंद्री विधान सवां 25 महिला विधायक थी अभी मैं मुनाचंचंहीं चुनाव नहीं लड़ा था पंडित हिरला शास्ंसाथ्री साब है उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा था एक तो आप लोग यह ध्यान रखेंगे जैनान व्यास ने दो विधान सभा सीटों से चुनाव लड़ा था और दोनों से ही भारी मतों से हारगे थे थे थोड़ा गणा अंतर नहीं था अंतर भी ज़्यादा था और भारी मतों से हारगे तरह देखिए जोदपूर 20 सीट पर महाराजा हनुवन सिंग जिनने चुनाव तो लड़ा था हनुवन सिंग जिने जोदपूर के महाराजा थे अगर पैन पुस्तल के कहानी सुनी हो तो वह चुनाव प्रणाम आने से पहले इनकी वायू यान दुरगटना में मिरत्यू हो निर्दली परताशित ते जोदपूर के महाराजा हन्वन सिंह से हर गे जालर एसीट मैंने कहा कि दो विदान सबा सीटों से लड़े और दोनों विदान सबा सीटों से आर एसीट से मादो सिंह भैसवाडा रामराज ये पार्टी से थे पराजित होगे कितने से 9,184 बोटों से दो जगह से जैं yearold वयाद सहाव है वो चुनाव लडते हैं और दोनों चुनाव हार जाते हैं एक महारजा हनवन सिंग प्वैस वड़ा से हार के मेरी बात को समझ Uh कुनाव परणाम गोशित होने से पूरों महरजा अनवन सिंग का वायु यान दुरूगट नाम निदन ऊ परणाम जैसे को सित वत्लों होने वाला था उससे पहले निका क्या हो गया वायू या तुझे से चुनाव शार जाते हैं ये ध्यान रखें आप लोग आप ढूंगे से चब चुनाव हार जाते हैं तो दूसरी तरफ वह लोग बात करते हैं किसकी टीकराम पालीवाल जाने कुंट करा हम पालीवाले दो उध can सबा सीटे क्या का हमेने तो विदान सबा सीटे महुआ और मला रना चोड से चुनाव लड़ा था और दोनों से ही विजय प्राप्त की थी ध्यान रखें आप लों इंदू महा सबा से थे और इन्हें 12,255 बोटों से पराजित किया था और दूसरी जगे गंगा सिंग्जी जो की निर्दलिये परतासी थे मल्राना विधान सबा से वहां इन्हें 297 बोटों से पराजित किया पहले पे जीत का मार्जन भहुँ ज्यादा था दूसरे पे एक कम तरह गया यह ध्यान रखेंग आप लोग तो दोनों जगे से चुनाव जीत जाते हैं महुवा विदान सबस सीट में किसको परेज़ित किया और मलराणा विदान सवा सीट चैख परेजर दोनों बाते के लिए । पालिवाल साहप महुआ से विदायक बने रहे और मलराना सीट छोड़ दी इन कहां से विदायक रहे विदायक एक ही सीट से रह सकते हैं एक ही विदान सब अच्छेतर से रह सकते हैं तो उन्होंने मलराना सीट छोड़ दी और महुआ से विदायक बने रहे यह ध्यान रखें आप लोग किसंगर सीट पर उप्चना हो जैनलर्ण व्यास साब की बिना राजिस्तान की राजनिति अधूरी थी इन्हीं विधान सवा में कैसे लाया जाए कि मारवाड में मांग भी थी कि जनलर्ण व्यास साब को मुख्य मंतरी बनाए जाया क्योंकि राजधानी जैपूर को बनाए गई अपनी आप मारवाड एक बड़ी रियासत थी उनको भी कुछ देना था जनलर्ण व्यास साब का संगर्श रहा है बड़ा तो किस तरीके से हम जनलर्ण व्यास सामेरे इस्तिपा देदी आजकाल तो इस्तिपा कितना ही कहले तो इस्तिपा नहीं दे हम क्या फूरा विदान सबसेतर कहता है इस्तिपा तो नहीं देते विए जमाना था लगशातियों चानवल मैता से इस्तिप दिलवाया और इस शीट पर उपचुनाव करवाएगे और यहां से अगस्त 1912 में जेनद व्यास विदायक बन गए यहनुद मारवाड से हारने के बाद ऊपचुनाव करवाएं किसंगड विदान सबस्ट से और किसंगंड विदान सबस्ट से यह क्या होगे बात कर रहे हैं मंत्री मंडल में क्या होना था आप इकराम पालिवाल शाब से इस्ति पर लिया गया था और जे नरड व्यास को मुखे मंत्री चुना पालिवाल शाब नाराज हुआ उनकी नाराज की धूर करने के लिए राजस्तान में पहली बार विधान सबा का गठन के मात्र आठ नो महीने बार अक्टूबर, तो साथ आठ महीने बार में, साथ ही मैने माल लेजिए, हमें उपमुख्य मंत्री बनाना पड़ा, और राजस्तान के पहले उपमुख्य मंत्री ठीकराम पालिवाल साब बने चब कि उपमुख्य मंतरी का भारतिय संयुदान में को प्रावदान नहीं है फिर बनाय गया जो आज भी चलता है हमारे सथियों बूर्ट के राज स्थान के पहले जो मुख्य मंघ्री थे वो kinda पालिवाल राजस्तार के एक मात्र ऐसा आउसर जो पहले मुख्य मंथरी रहे और उन्हें फिर उप मुख्य मंघ्री बनाया वो कि अदिस्पति मंघ्र nuts eat यह मुख्य मंत्री रहे और फिर यहां द्यास मंत्री मंदल गठन हुआ जो एक नौंबर 1922 से नौंबर 19 चक्चला यानि दो वर्स और भारे दिन चला साथ हो और आमने यहां पर उप मुख्य मंत्री जो बनाया टीकराम पालिवाल को बनाया राजस्तान के पर्थम उप मुख्य मंत्री आप तो साथ बन चुके हैं तो पर्थम मुख्य मंत्री कोन है तो ध्यान रखें आप लोग टीकराम पालिवाल साब है जरा देखिए मोहलाल शुकाडिया राजस्तान की एक पहरी विधान सबाने तीन मुख्य मंत्र दिये हैं पहले तीकराम पालिवाल साब रहे दुबारा फिर जेनान व्यास साब रहे और तीसरे नंबर पर कौन रहे मोहलाल शुकाडिया साब रहे नंबर एक तीकराम पालिवाल साब नंबर दो जेनान व्यास साब नंबर तीन मोहलाल सुकाडिया बात दलते हैं आगे और मोहलाल सुकाडिया है जो चार विधान सबाओं में लगातार मुख्य मंत्री रहे जरा देखिए होत मजा आएगा आप लोगों को आपको लगेगा कि स वैसा नाम है वैसा ही नोट का जाम है मैं दावे के साथ कहता हूं आप कुछ मत पढ़िए केवल राइठान के नोट पढ़िए आप लोग सब्सक्रांबा को वरना आप लोगे दल दर में इतने गुशत जाएगे बुखों के बाहर नहीं निकल पाएंगे जड़ा देखिए मोलाल सुकाडिया च्यार विधान सबाओं में लगतार मुख्य मंतिर रहे पर्थम विधान सबा दो वर्ष और 150 दिन रहे थे दूसरी विधान सबा में पूरे-पूरे पांच वर्ष रहे थे और तीसरी विधान सबा में भी पूरे-पूरे पांच वर्ष रहे थे चोथी विधान सभा में तीन वर्स, छे माह और चोदे दिन रहे थे, फिर इन से इस्तिपल लिया गया था और देखेंगे आप कुल मिला के सोले वर्स और एक सो चोरान में दिन मुख्य मंत्री रहें अब तक जो मुख्य मंत्री हैं, उनमें सबसे लंबा जो कारे काल रहा है, वो मोहलाल सुकाडे साब कर रहा है और लगतर continue चार बार मुख्य मंतरी बने है कितने चार बार मुख्य मंतरी बने है चार विधान सभाव में मुख्य मंतरी के रूप में काम किया है पहली में आपके सामने है कितना दूसरी में आपके सामने दूसरी और तीसरी दूसरी और तीसरी पूरे विधान सभा में पूर वर्ष की आयूमें आप हमारे रवीद्र सिंढ जी भाटी सब geographic सिच व़िधायक वर्थमान में तोली विधान सब्सक्राइब उमर के समय क्या है वो विदायक है विदान सवाग हम लोग बात करें विक्रम जी राम राम भाई हम बात करें राजस्तान की पर्थम महिला मंत्री पर्थम महिला मंत्री और उन्हें उप मंत्री बनाय गया था वो नाम है कमला बैनिवाल उप चुनाव में दूसरी महिला सदश्य विजे था 1954 में और 26 वर्स की आयू में उप्चुनाओं में ये विजे हुई और 26 वर्स की आयू में इन्हें मंत्री बनाया गया था और ध्यान रखें ये आगे चलके मुख्य मंत्री अशोग गहलोजी के कारेकाल में ये राजिस्तन की उप मुख्य मंत्री वरेहेंगी एफ्चुनाव में पहली महिला विधान सबा सद growing यासोदा देवी सोसलिस्ट पार्टी से बास वाड़ा से भूड अच्छा कौशिन बना a जैए चुआ आपको बताया गया ताभ पहली जो विधान सबा है राजिस्तान की पर्थम महिला विदान सभा सदस्य यसोदा देवी आप पढ़ते हो शोशलिस्ट पार्टी से बासवडा से 1953 विदायक बनके आई पढ़ते हो ना राजिस्तान के पहली महिला विदायक यसोदा देवी आज दो-तिन कहानी और जोड़ लेजिए कि मूल पर्फर कमला बैनिवाल है पर्थम विदान सभा कारेकाल में कुल सत्रे छेत्रों में उप्चुनाव हुआ जो आप तक का सरवाधिक होने का रिकोर्ड है उप्चुनाव अभी होते हैं इस्तीपा तो कोई देता नहीं है निदन होने पर ही अब उप्चुनाव वो टाइम अलग था सब इस्तीपा दिया जाता था अब तक के जो सोले विदान सभाओं का समय है सोले विदान सभाओं में पहली विदान सभा में सबसे ज्यादा बार उप्चुनाव हुए हैं very important सबसे ज्यादा बार और वह कितनी शत्र है क्या मेरी बात को समझ रहे हैं आप लोग ब उप्चुनाओं किसी विदान सभा में हुए है तो पहली विदान सभा में और पहली विदान सभा में कितने 17 शेत्रों में उप्चुनाओं हुए है वो विदान सबस अधिश्यों को अपने शपत दिला सके अधिक्ष उपादिक्ष का चुनाव करवा सके यह काम प्रोटॉम इस्पिकर का होता है यह द्यानदा के आप लोग क्या बात है भाई उपाजी अरे हम किसके फुपाजी हो गए भाई अरे बिल्कुर राम राम लेंग सब्सक्रांद सरसने नWow perpetrator मतलब होता है कि एक अधिक्ष्य जो की एक सदान की कारवाई शुरू करने के लिए फ्रोटॉम करके न्युकर की जाती है उतना द्हान रखें और कि जो प्रावधान लिया गया है वो फ्रांस से लिया गया है नोफमें क्या होता कि सबसे बुजरक जो होता है सदन में सबसकी 761 अप ADA95 अपना ठीक है यह तो हम लोग बात करे तो ध्यान रें आप लोग पहले जो प्रोटौ μ स्टी करें तो विध्यान रखें आप लोग वो कोने माहरा संग्राम सिंग है पर्थम विधान सब अद्रश की बात करें नरोतम लाल जोसी जुन-जुनुसी ये निर्वाचित है ये भी इंपोर्टन कोईशन है हमारी कोई भुवा नहीं है तो सोचा फुपाजी बना लो तो ये ध्यान किसे फुपाजी बनने का शोक नहीं है ठीक है वही हम गुरु है पढ़ा रहे हैं तो मास्टर जी है तो मास्टर जी रहेंगे आप गलत जगे चुनाव कर रहे हैं आप लोग कोई ओर ढूंडिए किसी और को फुपाजी बनना ये आगे चलते हैं लोग पर्थम विधान सब उपादक्ष है वह नरुत्तम लाल जोसी है जुन जुनु से निर्वाची तो ये थी परतम हम लोग बात करें आप लोगों के विधान सबह उपादक्ष की बात करें तो लाल सिंग सकतावत साहब है और परतम विपक्ष का नेता है वह कुमर जस्वन सिंग जी बीका मेर से बहुत अच्छे कोशिचन बनेंगे भूद अच्छे कोशिचन पर चांदार और उरुजिन को वगों‍ट रहे हैं जो आपजन के पर्थमोगों के प्रोटोम स्पिकर है महराव संग्राम सिंग है और परिफम्बीपक्षण का डियकाइत हैं वो ध्यान रखें आप आप लोग तो धारा सभा का विल है आज मेर मेरवाड़ा की विधान सभा को धारा सभा कहते हैं मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से बताया था कि 1952 में दो विधान सभा को राजिस्तान मिलक्षनता है ठीक है देखा न आप लोग उन्हें कैसे फुपाजी बना लेते हैं चलते के लास में कमेंट बोक्स में फुपाजी बन जाते हैं ठीक है और इस तरीके से कमेंट बोक्स में फुपाजी बनने लगे पतने कितने फुपाजी बना लेंगे ठीक है आप लोग ठीक है अगे बड़े हम लोग तो हम लोग बात करें धारा सबा का विले हैं मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से एक बात बताई थी कि राजस्तान में दो विधान सबाओं के एलेक्शन हुए थे अजमेर मेरवड़ा की जो विधान सबा थी वो धारा सबा कहलाती थी और वो जो आप लोगों के जारा सबा है वो तीस विधान सबा सीटों से बनी थी और उसका 1956 में राजस्तान विधान सबा भी ले हो गया और वहां के एक मातर मुख्य मंत्री थे वो अरिभाव उपाद्या से थे हम भी नहीं समझे थे तब हम लोग भी यह पढ़ते थे यार राजस्तान में यह अजमेर मेरवाड़ा है इसका एक मातर मुख्य मंत्री हरिभाव उपाद्या कैसे हो गया आप समझ माया कि सर वहां की विधान सबा अलग थी और एक बातर इसलिए हो रहे गे क्योंकि उसका विले एक नॉमबर 1956 को राजस्तान में कर दिया गया अजमेर मेरवाड़ा को केंदर साशित प्रदेश का दरज़ा समाप्त करके सांभाने जिल्ला बना दिया गया यह ध्यान राखें आप लोग ठीक है बहुत बढ़िया वेरी गुट तैनी जी बहुत थेंक्यों धन्यवा अगर कोई तक कोई आ जाता है तो वो चली जाएगा उस पर आप लोगों को चिंदा करने की जरूत नहीं है आराम से पढ़िया आप लोग कोई आएगा उसको लगेगा कि यहां पार पढ़ने वाले चली जाएगा केवल पढ़ने पर ध्यान दीजिए आप लोग और जो मैं अजमेर मेरवाडा की विधान सबा को हम लोग क्या कहते थे धारा सबा कहते थे और अजमेर मेरवाडा के एक मातर मुख्य मंत्री हरी बाव उपाद्या थे एक नौंबर 1956 को अजमेर मेरवाडा का विले राजिस्तान में हुआ इस विले के साथ ही धारा सबा का विले भी रा लोगों ने 160 से शुरू किया था नमस्ते भाई सैनी जी नमस्ते एक सो साथ जो विधान सबा सीटे हैं पर्थम विधान सबा में और आज हमारे पास जो विधान सबा सीटे वह कितनी हो गई 200 तो जरा एक नजर हम लोगों को लगा लेने चाहिए 1952 में 160 सीटे थी लेकिन 1956 में 190 हो गई क्यों कि हम लोगों ने जो आप लोगों के अजमेर मेरवाडा है उसकी जो तीन विधान सबा सीटे हैं उनका विले हमने राजिस्तान विधान सबा में कर दिया तो कुल मिला के 1956 में 190 सीटे हो गई और 1957 में 176 हो गई और 1967 में 184 हो गई एक बार घटी फिर बड़ी औरioned Semederでは यह हमारे ध्यान रखें आप लोग 200 विधान सवा सीटे हैं और यह 200 विधान सवा सीटे हैं इनका जो आधार है वो 1901 की जन संक्या है उसकी आधार पर विधान सवा सीटों के संक्या का निदार्ण किया गया है विधान सवा छेत्रों को नाम नहीं बोल रहा है परिश्यमन नह रखें आप लोग कि 2026 के बाद सम्विदान में क्या लिखा हूँ है सम्विदान में यह नहीं लिखा हूँ है कि 2026 के बाद होने वाली पर्थम जनगरना के सुसंगत आकड़े परकाश्यत होने पर विदान सबाकी सीठे यही रहेंगी क्या कहा है कि 2026 के बाद सम्विदान लिखा हूँ है 2026 के बाद होने वाली पर्थम जनगरना के सुसंगत आकड़े प्रकाश्यत होने पर विदान सभा की सीटे यही रहेगी यह आप लोगों को ध्यान रखना है ठीक है आगे बाद करते हैं हम लोग कि उग्षीतों का निर्दारन 1971 की जनगर्ना के अधार पर किया गया हम पहले राजगण विदान सभा 6 कि हमारा करता था और फिर राजगण को राजगण लक्षमन गर कर दिया गया हमारा Sen थाना गास कि हम राजगण के बिल्कुल चिप्ता हुए ठासिशल हमसे ओफ फकंड मुख्याओ जिए जा आपके सिटी है ठीका या और साना गाजी हम लोग तो वो जो विदान सबा छेतर का परीशिमन हुआ है वह 2001 की जनगणना के अनुसार हुआ है कि यह जो सीटों की संख्या है कि राजस्तान में चाहे विदान सबा छेतर हैं उनका नाम परिवर्तन कर दिया राजकर लक्षमन बना दिया चेतरों में तोरफोर कर दिया लेकिन विदान सबा छेतर दोसों के दोसों हैं विदान सबा सीटे दोसों के दोसे हैं क्योंकि इनका जो निविदान किया गया है वह 1991 की जनगणना के अनुसार किया गया है वह जो को जोड़ा तोड़ा है वह 2001 की जंगर्णा की अनुशार बढबर की जंद्संक्या का प्रतिनरित्प हो प्रतेक विदान सबार्द से समाझ कि आपवलों इस विदाथ से प्र्दैक् душ अबर ट्रव होनी चीह लगबگ इस वीदान सबार्द छेत्रों उतनी संक्या को अनुपात में उस विधान सबस्षित्रों को सैट करने का जो मामला किया वो 2001 की जनगणना का नुसार किया और संक्या का सब्सक्राइब करेंगे तो यह थोड़ा सा रिजन था मेरा क्लास नहीं लेने का तो दूसरी विधान सबस्षित्रों के बात करेंगे फिर आम लोगे टोपिक हमारा पूरा हो जाएगा फिर आम लोग महादिवक्ता पड़ों मानिये उच्छ नहले में प्रविश कर जाएगे तो थैंक्यू धन्यवासाथियों अफस्तार जी डिष्टिक बढ़ा दिए तो सीट भी बढ़ेंगे क्या सरमाजी डिष्टिक से कोई लेना देना नहीं है जैसे कि विधान आप लोगों डिष्टिक पढ़ता है स्री गंगानगर और डिष्टिक पढ़ता है आपका हनुमा निर्वाचन छेतर लोगसबा निर्वाचन छेतर अलग चीज है ठीक है ठेंक्यू धन्यवाद और यह एबुक की रूप में नोट्स पढ़े रायथान के मोबाइल एप्लेक्शन डाउनलोड करें नोट्स मंगवां वर्ट्साइब मैसेज कर दें आप लोग तो राण में 6 से 1957 से और 1962 यानि पूरे पासल 1952 से 1957 और 1957 से 1962 दुखसरी बात कि जो विधान सवा सीट है यह आपको एकदम मालूम होना चाहिए सवाल किस प्रकाश से पूछ सकता है कि हमने जो पर्थम विधान सवा पड़ी थी कौन सी पहली पहली जो हमने विधान सवा पड़ी थी तो सीटे अलग थी द्धान रखें आप लोग और एक नॉम्बर 1956 को इनका विल्य होके 190 हो गया लेकिन परिशीमन हुआ और हमारे पास विधान सवा की दूसरी विधान सवा में हमारे 106 सीटों पर चुना हो रहा है कि कांग्रेस को सबसे बड़ा दल की रूप में पत्पलता मि सब्सक्राइब के लिए 119 सीटे इनको हुई पहली की बजाय कांग्रेस का यहां पर प्रतिसत बड़ा और सीट बड़ी रामराज्य परिशाद जो आप लोगों के वहां पर्थम विधान सवा में दूसरे स्थान पर था अभी विए दूसरे स्थान पर रहेगा पर्थम वि कि आप लोगों के 106 में से 119 यानि बहुमत से काफी आगे तो कांग्रेस को 119 और रामराज्य परिशाद जो दूसरा सबसे बड़ा दल था उसको 17 सीटे पर आप तो यह रामराज्य परिशाद घटी है विजे हम लोग बात करें महललाल खुकाडिया और महललल सुकाडिया दूसरी बार मुख्य मंत्री बने बहुमत दल् hasilak और यहां जो विदान सब्ध्यक्ष बने वो रामिवास मिरदा साब का नाम आपने सुना होगा विधान सभा अध्यक्ष्की रूप में सबसे लंबा अगर किसी का कार्यकाल है तो वह यह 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 आप लोगों ध्यान रखेंगे ठीक है कि अध्यक्ष की रुपे सरवादी कार्यकाल है यह यह द्यान रखें आप लोगों राम निवास मिर्दा साब जो आगे जाके मुख्य मंत्री की दोड़ भी रहेंगे आगे बताऊंगा आप लोगों को राम निवास मिर्दा साब वो विधान सँबादोख्ष जिन्हों ने अध्यक्ष के पद पर सबसे जादा समय तक कार्य किया है और वो कार्य देखिए उच्पिश ह病ु 257-1960 तक 1962 से और 1967 तक ये इनका समय है ये पूरे 5 साल चलेगी फिर से कांग्रेस को बहुमत मिला ये कि आप लोग कि यहां पे विधान सभा सीटे हैं अभी भी हमारे पास 106 तर है और इसमें से कांग्रेस को 88 सीटे प्राप्त हुई यहां एक नया दल आया 27 पार्टी के रूप में और 77 पार्टी को चती सीटे प्राप्त हुई जो सैकिर्ड नमबर पर जो राम राज्य परिसर रहला था अब राम राज्य परिश्र ने इन सेकर नमबर में वूमाहरे पास में एक सोतंतर परटी के नाम से आ घई और वह हमारा तोर यह आपको ध्याना करने थोड़ा साथ और यह जो नए हमारी पार्टी है इसके सी राजा गोपाल चारी इसके संस्तपक हैं और इनका चुनाव चिन तारा हुआ करता था अभ्ल्लाद शुकासार पर किसरे सी बार फिर मुख्य मंसरी बने सब्सकेर पहली में सब्सक्राव पांग्रेस विदायाइक दल का निर्वरोद निता और म हुल्लाद शुकार्या ने पूरे फिर से से पांस साल पूर्ण किये के लिए आगे बात करते हैं कि चोथी विधान सभाव यही पांस साल 1967 से और 1922 कि देखिए आप लो गठन एक मार्च 1967 को याद करने की आपको जरूत नहीं है कि हमने शुरुवात में 160 विधान सभाव पर लोगों ने चुनाव देखा है दोसरी विधान सबाव में एक चुनाव देखा और तीसरी में वही एक चुनाव देख रहे हो यहां पर चोथी विधान सभा और चोथी विधान सभा में विधान सभा सीटे कितनी हो गई एक सवाल पूछेगा जह जोवार बिल्कुल भई आप से सवाल पूछेगा मंजु ध्यान रखें आप लोग सवाल पूछेगा आप लोगों से तो आपको एकदम मालूम होना चाहिए एक सो साथ पहली विधान सभा में एक सो फिर चिंतर हुई और फिर आम लोग देख रहें यहां पर चोथी विधान सभा में 114 से सीटे होगी यह अच्छा कोशन अपने आप बनता है यहां सामने के सीटे है 132 आपको याद करने की जड़ूत नहीं है आप देखिए 184 हुई है तो यहां मैंने आपको बताने की कोशिस किया कि 184 में से रिजर्विशन वाली सीटे कितनी थी अब देखिए यहां पर जो सी की बात करेंगे तो आप लोगों के 31 और स्ट की बात क उप्चुनाम कुछ पर आप द्यान रखें आप लोग आगे बात करें कि यहां जो 89 हमने किया ना क्यों किया है और फिर मैंने आप लोगों को ओभली करके 88 इसका रिजन है हां नहीं आप गंगन अगर क्लास लेने नहीं आता मैं तो दामोदर व्यास साब हैं यह दो इस्ता पालाचारी उसके संस्ता पक्थे तारा उनका चुनाव चिन था यहां देखेंगे आप लोग तो वह आपकी और संक्या बढ़ गई आपकी उनचास भारतिये जो जनसंग है वह 22 अब आप देख रहे हो हमारे पास सीटे हो गई 184 इतनी 184 और 184 में फिर से कांग्रीस को बह महुलाल सुकाड़य को चोथी बार मुख्य मंत्री बनाने के लिए आमंत्रित किया बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे क्योंकि हम यहां राज्य में परथम राश्ट्पति शासन की भी बात करेंगे सबसे बड़ा दल कांग्रेश और कांग्रेश तरब से मोहलाल सुकाड़े साब को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया कि आप सरकार बनाईए क्योंकि आपका सबसे बड़ा दल है राजिपाल ने मोहलाल सुकाडिया को चोथी बार मुख्यमंत्री बनाने के लिए आमंत्रित किया गैर कांग्रेसी सदेश्य ने सहुक्त विदायक दल महारावल लक्ष्मन सिंग के नेत्रतु में बनाया धूंगरपूर के जो महारावल है ध्यान सुने आप लोग धूंगरप विदायक दल बना दिया और बनाकर अपनी सरकार बनाने का दावा राज्येपाल के समक्स प्रस्तुत किया इसके बाद जैपूर में तोड़ फोड दंगा परसाद हुए कि इस्तित उत्पन्न हुई ऐसे स्थिते मोहलाल सुकाडिया ने सरकार बनाने से मना कर दिया बात को फिर बता रहा हूं कहान ही हम लोग पढ़ रहे हैं आप लोगों के चोथी विदान सबागी बात इस प्रकार है दोस्तों कि 184 सीटों में से कम सीटे प्राप्त हुए किसको कांग्रेस को 88 सीटे हम लोग कहेंगे अब 88 सीटों पर बहुमत प्राप्त नहीं हुआ आप लोग 184 में से 93 सीटे चाहिए और 93 सीटे मिली नहीं अब दिक्कत ही हुई हमारे पास कि राज्येपाल ने सबसे बड़ा दल कांग्रेस कांग्रेस की निता मोहलाल सुकाडे साब को अमंत्रित किया जाईए तरकार बनाने का नोता दिया है लेकिन गैर कांग्रेस के वि अपेस किया लेकिन उस दावा को खारिज कर दिया का कि मोहलाल सुकाडी आप ही लेकिया यह सबसे बड़ा दल वह है इस बात को लेकि बहुत बड़े दंगे परसाद हुए जैपुर बड़ी तोड़ फोड़ हुई तो मोहलाल सुकाडे साब ने कहा कि मैं सरकार नहीं राष्टपति शासन की लगाना पड़ेगा हम लोगों को राष्टपति शासन लगाया तो 13 मार्च से 26 अप्रेल 1967 को यह राष्टपति शासन लगा और उस समय जो राज्येपाल का नाम था वो डोक्टर संपूर्ण ननन्द थे यानि पहले बार राज्ये में जो देखते हुए तरकार बनाने से मना कर दिया तो सम्विनानिक वियोस्ता विफल हुई विफल हुई तो यहां पे डोक्टर संपूर्ण ननन्द जो राजेपाल महुदे थे उन्होंने राष्टपति शासन की गोष्णा की कुछ नहीं करना नोट्स को अच्छे से पढ़ना है बस बहुत बहुत अच्छी तिर पढ़ना और आपको यहां पूरा करवाय जा रहा है इससे बड़ी बात क्या होगी साथियों देखिए मोहलाल सुकाडिया चोथी बार मुख्य मंत्री बने है ठीक है आप क्या होता है प अध्यासी है तो कुछ और तोड़ लेते हैं और हमें बाहुमत कितना चाहिए 93 का विधान सभा में सीटे कितनी 184 अब देखिए क्या होता है परतिपक्षी कुछ सदेश्य सुकाडिया के साथ सम्मिल को कर राज्यपाल के समक्ष सरकार बनाने का दावा पेस करते हैं इस पर सुकाडिया ने 103 सदेश्यों के साथ कहां थे कहां 88 सदेश्य है और भाई देखिए घजब का चाहिए हमें 93 10 सदेश्य जादा और है और कह रहे हमारे पास 103 आप सरकार बनाएंगे तो इस बार 103 सदेश्यों के साथ विधान सभा में अपना बहुमत सिद्ध कर दिया और बात समझे ड 나온 मेरी सभी को पर्थम राष्ठ्पति शासन ऐसा कोई विध्यार्थी है आप में से कमेंट करता है कि जिसके परतम राष्ठ्पति शासन क्यों लगा वात समझ में attacking EA दूए चुकाडिया ने किस प्रकार सरकार बनाई बात समझ में आइग निये कमेंट किजी आप लोग पहुत महत्वपुन बातें हैं पहुत गहराई में हैं सवाल इन से बाहर नहीं जाया के सिविश्थिति में चुकाडे के मुख्य मंत्री बनने के बाद 44 दिनों से चला आ रहा राष्टपती शासन समाप्त हो गया अब क्या होता है कि प्रदान मंत्री जी इंद्रा गांधी ने मैसेज दिया कि महलाल सुकाडे साब को इस्तिपले लीजिए तो भाई देखिए हाई कमान यानि प्रदान मंत्री इंद्रा गांधी के निर्देशों पर मुख्य मंत्री का पद छोड़ दिया मोहलाल सुकाडिया च्यार बार मुख्य मंत्री रहे जिनका जो कारेकाल है वह 17 वर्ष है ठीक है एक सो चोरान में दिन यानि 1911 वर्ष मापी मंतिर रहे और खुल मिलाके चार बार मुख्य मंतिर रहे पर्थम विदान सबा में कम समय के लिए दुट्ये और तृतिये विधान सबा में पूर्ण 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 साल के लिए और चोथी विधान समा आप देख रहे हो बहुत कम समय तक रहें तो मेरी भात को समझ गए बिल्कुल उम्प्रिकासी बहुत बढ़िया तो एक्जेक्ट आपसे पूछ सकता है बदलते हुए दोर का एक जनल का कोई मालूम नहीं है एक सवाल पूछले आपको तर उसकतर ऐकाल है वो सर्वादिक और कितनी बार रहें चार बार है ध्यान रखें अपके सबसे लंबा भी आप देखिए साहाब आपको इतना सब पता लग गया कि असे मोहनलाल और शुकाड़िया साब से इस्तिपा लिया गया अब दिक्कत यह आई का फिर मुख्यमंत्र किसको बनाएं तो वेरी गुड बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत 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 सभी स्बीकशना एक इस सोरान में दिन 16 साल 194 दिन बहुत बढ़िया जोहर साथ बिलकुल बहुत बढ़िया यह बतारा है आप लोगों को इस प्रिकार की ना तो आपको विश्यवस्तु मिलेगी और ना इस प्रिकार का आप लोगों समझ मिलेगी आप कहीं भी किसी भी कोचिंग सेंटर में चली जाना कि एक बात को समझ लीजिए और सबसे बड़ी बात है कि हमारे पास सब प्रिंटेड है और नोट्स है वह एक नोट्स खोल के बैठ जाए दो अब मोलाल सुकाडिया के त्याग पत्र के बाद 9 जुलाई 1931 को परक्तुल्ला खा को मुख्य बंतरी बनाया गया परक्तुल्ला खा Q. इनका जो चुनाव था विदान सवा में निर्वाचि सद्धति तीजारा विदान सवा से थे जो अलवर जिल्ने में आते थी आवाज काल वो लोक सबस्क्राइब में आते लेकिन वैसे खैरतल तीजारा यह द्यान रखें आप लोग परक्तुल्ला खार रज्य के एक मातर आप से पूचे繼續 के एक मात मैं कॉन बर्कतुल्ला भासा आप कैसे मोखे मंत्री बने मोहनलाल शोकाड़िया के त्याक पत्र देने के पाद रहने वाले कांगे थे जोधपूर के थे ओर मिरवाचन चेतर कहता तिजारा थीक आप देखिए हैं 1921 में बहरत पाकिस्तान के मद्दे युद्ध हुआ यानि भारत पाक के युद्ध के समय राजस्तान के मुख्य मंत्री थे इस प्रकार के सवाल भी आप लोगों देखने को मिल जाएगे में में राजय स्थान में पहली बार राजय मंतरि तथा संसद्य सच्यों पद की व्यवस्ता लागू कि गई यह तीकराम पालेवाल साब दिया नंबर दो हमें चेरण व्यास दिया और नंबर तीन हमें मोहलाल सुकाडिया दिया दूसरी विधान सबाने जो हमें मुख्य मंत्री दिया वो एक दिया मोहलाल सुकाडिया तीसरी विधान सबाने जो हमें मुख्य मंत्री दिया वो एक दिया मोह सुकाडिया और बर्क तु लखा अब मेरे दोस्तों आपकी अंगली में आ गये होगा अब करते हैं लोक पांची विदान सबाइब तो एसए पूचता है बिव विधान सवा में कितने मुख्य मंतरी और आप से पूचे आप को मालूम में कौन सा मुख्य मंतरी कौन सी विधान सबाइप यह आपको केकं मालूम है तो समय हमारा पांची विधान सबाटा का 1922 से 70 इसका मतलब पूरे 55 साल चल रहा है अभी तक तो कोई दिक्कत है नहीं प्रकास गठं की बात करेंगे 1972 में विधान सभास सीठे 184 अभी भी हमारा चुना हो रहा है एक सो चौरा सी बोर है अदो कि कांग्रेस को पीछे दिक्कत होई रहे से 184 सीटों में से 88 प्राप्त की और आप देखिए आप लो कि यहां पर कांग्रेस को 145 सिटे प्राप्त हुई फिर से मारा कांग्रेस ने और सवसंदर पार्टी जो 11 सिटे और भारतिये जन्द सिंग्ग को 8 सिटे प्राप्त हुई यह द्यान रखे आप लो कि भरक्तुल्यखा दूसरी बार मूख्य मंतरी बनें ऐनी पांच विधान सबा में फिर से वर गत्तुल Deshalb सवाल पूछता है एक सब्राइब दूसरी बार मूख्य मंतरी बन रहें यह द्यान रखना आप लोर्व क्रते देखें मत्रो दिपावलाइ का टाइम ठा और 1903 का समय दिपावले के दिन हरदय आगात के कान इनका आकस्मीक क्या हो गया निदन हो गया इनका आकासमी क्या हो गया निदन हो गया पदपर रहते हुए निदन वाले अब तक राज स्तान के 1 मात्र मुख्यमंत्री निदन हुआ उनका नाम वरक तुल ला घॉ आगारत के करण इनका निदन हुआ दो बार मुख्य मंतिर रहे अब हमें फिर से मुख्य मंत्री का उसकता पड़ेगी अब देखो अक्टूबर 1903 में परक्तुल्ला खा के निदन के बाद हरीजेव जोसी को राज्य का मुख्य मंत्री बना दिया गया पहले और अब तक के एक मुख्य मंत्री मातर मुस्लिम यानिँ अलब संक्य क्वर्क के मुख्य मंत्री कौन रहे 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 सब्सक्ना Mccardinecraft Gerह मंत्री चक्राव प्रती इस परदा में विजेए हरीदेव की सात्यों जरा देखिए बहुत मज्जा वाली बात है इस बहुत मज्य आएगा मुझे पढ़ने मज्य निशी तोर से आपको पढ़ने मज्य सबाव कि पहले विधान सभाम में तक्राऊ हुआं प्लिवाल सा प्रसा प्रसा मुखे मतरी ध्र्सार मुख्य sì Γण छोधी में थोड़ी दिक्कत आई कांग्रेस को बहुमत कम मिला राजयपाल मुदय ने आमंत्रित किया मौणलाल सुकाड़िया को आईये, सरकार बनाईये, विपक्ष सब एक हो गया और सरकार बनाने का दावा किया, राजयपाल सामने सुईकार नहीं किया, और फिर से कहा मौ लेकिन थोड़े दिन बाद हाई कमान जो उसमें प्रधान मंत्री इंद्रा गाल्दी जी हुआ करती थी हाई कमान का फैसला आया कि आप अपना इस्तिपत देदी चौती विधान सब्था में महुलाल शुकाडियान है। गाले हो गया आप देखियाह अप निधन हुआ तो मिर्ददाश हाभ कहता है में मुख्य मंतरी बनнос और हरीदेव जोसी यहां पोई मुखे मंद Wallace कि आक ने रहे हैं में अपना मंत्री मंजल बनाया और आपको पहले से बता देता हूं अगर कोई मुख्य मंत्री की का निदन हो जाता है या अपना त्याग पतर देता है तो संपूर्ण मंत्री मंदल भंग हो जाता है संपूर्ण मंत्री मंदल क्या हो जाता है भंग हो जाता है यहां भी कुछ ऐसा ही हुआ अब हरिदेव जोसी साब ने जरकार बनाई नया मंत्री मंदल का मंत्री परिशल गठन होना था रामनिवास मिर्दा साब से कहा आईए आपको हम मंत्री बनाते हैं लेकिन मत्वेद होने पर भी हरिदेव जोसी ने रामनिवास मिर्दा को मंत्री न्यूक्त किया लेकिन उन्हो यह था कि वहाँ इस पर सरकार नहीं बन पा रही थी तो वहाँ धंगे हुए इस तरीके से पर्थम राष्ट पतिशासन क्योंकि 44 दिन चक चला था वह आपको मालूम है 13 मार्च 1967 से आपके लगवग 26 अपरिल के आसपास का समय था राज्जे में दूसरी बार राष्ट पतिशासन कैसे लगा साथ यह बहुत इंपोर्टेंट है 1997 में केंदर में इंद्रा गांदी की सरकार के स्थान पर मोरार देशाई की सरकार बनी जन्ता पार्टी की जो सरकार है वो केंदर में सरकार बनती है जिसके निर्देश पर कारेवाहक राज्यपाल मुदे वेदपाल ट्यागी ने कांग्रेस की राज्य सरकार को बरकास्त कर दिया इसकार राज्य में दूसरी बार राष्टपती शासन लगा दूसरा रोल भी ऐसा ही होगा और तीसरी बार राष्टपती शासन लगेगा वह भी सिर्कार से लगेगा यहां आप देखेंगे कि आप लोगो एक सरकार बीजीपी की है और यहां पर सरकार इंटा हो जाएगा सरकार अब दैने का चांड़ी कि कि और यहां फ़कर को बर कास्त कियाग कि gratis पर्थम राष्टपति सासन ने बरकास्त नहीं किया गया था सरकार नहीं बनी थी यह द्यानकना और दूसरे राष्टपति सासन में बरकास्त किया गया सरकार को वेरी इंपोर्टेंट जरह देखिए बात आती हैं हमारे चटी विधान सभावu 1977 से 1981 अब पूरा पांस साल नहीं चल रही है अब तद माम साल लगातार चलते आएं बाउन से facebook-52 सब्सक्राइब और यहां देख रहे हैं इसका मतला यहां पे मद्वर्ती चुनाव होंगे पास साल से पहले चुनाव से पूरो विदान सबाद छेत्रों का परिश्मन किया गया जिसमें सीटों के संक्या बढ़ा कर 184 से 200 करती जो आज तक हमारे पास चली आ रही है यहां मैं फिर से आप लोगों को समझाने कोशिज कर रहा हूं कि देखिए हमारे पास पर्थम जो विधान सबाद है पर्थम विधान सबाद में जो हमारे चुनाव हुआ वह ध्यान रखें आप लोग 160 सीटों पर हुआ हमारे पास दूसरी विधान सबाद है दूसरी विधान सबाद जो हमारा चुनाव हुआ वह 106 सीटों पर हुआ ठीक है 106 पर हुआ अब जार देखिए आप लोग तीसरी आम लोग बैत करते हैं आप लोग को चोथी चोथा जो चुनाव हुआ वह ध्यान रखें आप लोग 184 सीटों पर हुआ और हमारे पास छटा जो चुनाव हो रहा है छटी विधान सबाद में तो चटी विधान सबा सबाद में 106 सीटे चोथी विधान सबाद में 184 सीटे और हमारे चटी विधान सबाद में 200 सीटे तो मेरी साब से सीटों का जो मामला है वह एकदम किलियर आप कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए इस सीटों को लेकर को विश्य आप लोग इसी उत बताईए वरना हम लोग 5 विधान सबाद कर सुके छोले सोले में से जड़ा देखिए कि यहां पर हमारी सीटों का जो देखिया आप लोग जो आद भी चला रहा है इस गणी तो जरू समले आप लो हमारे पास विधान सबाद सीटे 200 हो गई विधान सबाद छेतरवी दोसे हो गई और यह 200 जो आधार है वो है 1931 की जनगर्णा 1931 की जनगर्णा को आधार मानते हुए हमने 200 सीटे निर्धारित की गई थी और यह माना था लगबाग 55,000 जन सिंख्या पर एक प्रतिनिद्धी होगा यह मोटा मोटा मैं मान जाकिया आप लोग ठीक है आगे बात करते है कि सीट किन आधारों पर जाती है बढ़ाई जाती है देखो मोटा मैं वह भी बात कर रहा था भी आप लोगों से कि ऐसा मोटा मोटा मानते हैं हम लोग एक जो विधान सबाद छेत्र है एक जो मेले है वह 55,000 जन संक्या का परतिनित्धों करता है तो और उस जार पर हम लोगों 1971 की जनगर्णा देख और उसके आदार पर हमने 200 विधान सबाद सीटे बढ़ा थी अब जैसी जनसें के बढ़ती गई बढ़ती गई और खुब बढ़ रही है तो इसलिए सम्विधान में लिखा हुआ है 2026 के बाद होने वाली दो ध्यानकणा सब्दाव लिगों दो अज दो दर चबीस नहीं हम साम बोल चाल में कहा देते हैं 2026 में परिश्मन सीटे बढ़ी नहीं 2026 के बाद होने वाली पर्थम जनगणना के आकड़े प्रकासित होने तक अगर जनगणना भी होगर आकड़े पांस साल तक प्रकासित नहीं होए ना तब तक विधान सबाद सीटों के संक्या नहीं बढ साम जनगणना के आकड़े प्रकासित होने तक ठीक है हाँ अब हम 200 की बात कर लें तो 200 में से सामन्य की सीटे 144 है और हमारे जो आपके SC की जो रिजर्व सीटे हैं वह ध्यान रखे 32 है और सामन्य से चुनाव लड़के सीट जीत रहे तो संक्या वरतमान बढ़ सकती है लेकिन जो रिजर्विशन है उसकी बात कर रहा हूं तो 32 सीटे SC की और 24 सीटे SC की और सामने सीटे 144 यह आपको मालूम होना चाहिए ठीक है आगे बढ़ते हैं लोग तो यहां पर कांग्रेस की जब्रदस्ता हरुई साब और जनता पार्टी इक 151 152 151 सीटे प्रवाप्त की और उप्चुनाव हुआ तो फिर सीटे 152 कितने में से 200 सवा सीटों में से 152 सीट हाथ यह जनता पार्टी कलते प्रव्षाप्त करती है आप राज्ये की पहली गैयर कांग्रेसर्कार आप तक close as 2 पाच विधान सवाओं में कि सरका कांग्रेस की बनी है कि और यह चटी विधान सबाह में कांग्रेस की बुझी तरह के सिंब्सक्राइ by अब देखिए सरकार बनाने के लिए प्रतिश्वदा माश्टर आदित्यंड और बहरु सिंग सेकावजी के मद्ध्यों माश्टर जी कहें कि साफ मैं सरकार बनाऊं और सेकावज साफ कहें कि सरकार मैं बनाऊं अंत्य इसमें जो बाजी मारते हैं वो बहरु सिंग सेकावजी म कि मद्ध्य प्रदिश से थ्यान रखें आप लोग राज्य सबा सानसत तरह सान से के सबने के समय मद्ध्य प्रदिश कि थे कहीं किते सवाल गुमा सकता है उसकी भाषा उसकी होगी फार तक कांगेर Жिए मुख्य मंत्री 106 शेकावत परतम गेर कांगेर सिमुख्यमंत्री है वो कौन बने भैरु सिंग शेकावजी के मंत्री द्यान रखें आप लोग परतं गैर मध्य दी विधान सभा चुना वह है ये ध्यान रखें आपलो और उसका क्या था राफ्डपती सरुकार जर्ड़ा देखी है राज्जे में तीसरी बार राश्ट पति शाशन बात समझे गैर रांगरिशी मुख्यं मंत्री मोरार प्रदान मंत्री रहे मोरार देशाई साब कि वो चीकला मांजा दे चुरा तुम मांजा रहे तुम मों को गुस्टो दुआ में रहे तुम सु मेरे को उम्मीद है कि उम्मीद हैं कि मैटर भाई साधर मैटर नहीं है यार बहुत महने से तयार किया है और तुम ऐसे रोड़ गदोड़ करने लगे तो फिर दुख सा होता है यहां पर देखो दरद सा होता है ज्यादा दरद नहों जाए बस तो 1980 में केंदर में जनता पार्टी की सरकार गिर गई और कांग्रेस सरकार बन गई उल्टा होगा दूसरी बार जो राश्टपती सासर लगा वहां इस्तितिति अलग और यहां इस्तितिति अलग ज़रा देखे क्या होता है बीजेपी की सरकार केंदर में गिर गई और कांग्रेस सरकार बन गई कांग्रेस ने क्या किया केंदर सरकार के निर्देश पर राज्यपाल रगुकुल तिलक साहब बात कर रहे हैं तीसरा राश्टपती शासन की जो गोशना कर रहे हैं वह अकुल तो वह रगुकुल तिलक कि सरुकार को बरकास्त कर दीया में पहले क्या था वहां जनतादल की किया अब उल्टा हो रहा है कि आप देख रहें यहां पर कि सरकार कांग्रेस की है और बीजेपी की सरकार को बरकास्त कर रहें तो बहुत सेकावत की सरकार को मैसेज कर सकते आप लोग और यहां से ही आपको बुक रिष्टोर पर नहीं मिलेंगे उसका रिजन यह है कि यहां से आप देखरोगों यह नोट्स रोज आप अपडेट उते प्रिंटेड मिलते हैं इस पाल बैंडिंग मिलते हैं आपको मालूम इस बात का वो बुक वाला काम नहीं है काम एवन मिलेगा शांदर मिलेगा आपका गद गद दिल राजी हो जाएगा मेरा वादा है आप नोट सुनुगाई मेरी वादा है आप लोगों से साती विधान जिनों मंगवाए उनसे पूछली जी आप लोग आपके साथ या आपके साथ पढ़ रहे होंगे साती विधान सबा उन्नीध सो आसी से dankना्याओ यह चटी विधान सबा उप च्छते singles कारती बार चुना होखे यह आप ध्यान रखें तो पहले अमारे पास पास कौंण के साथ किया बरकास्त किया ओके मैं जड़ा देखिए आप लोग कि साथी विधान सभा 1980 से और 1985 इसका मतलब लग रहा है पूरे वासाल चलेगी राज्य पर्थम मध्यावदी चुनाओ चटी विधान सभा भंग हो जाने के बाद राज्य में पर्थम बार मध्यावदी चुनाओ हुए है समद गे मेरे बात को सतेतर से जहां 82 तक चलने थी वहां 80 तक चली क्योंकि वहरुषिंग सेकाव सरकार को बरकास्त किया गया था विधान सभा भंग किया गया था चटी विधान सभा भंग हो जाने के बाद राज्य में पर्थम बार मध्यावदी चुनाओ हुए ध्यान सेटे पराप्त कीती 40-45 के आसपास लेकिन यहां साती विधान सभा में फिर से 133 सीटे पराप्त होई और भारतिय जन्ता पार्ट्री को 32 सीटे पराप्त हुए और फिर सरकार कांग्रेस की बनेगी विधायक दल का जो नेता है वो जगननाथ पहड़िया साब को चुना तो अब हमारे पास जो मुख्य मंत्री बनेंगे वो कौन बनेंगे जगननाथ पहाड़िया साब ध्यान रखें आप लोग की डियर तो साथिविधान सवा दोसोचा सब्सक्रांस सीटों पेचना होते हैं कांग्रेस को शाथिप्यावा सब्सक्रान कुक्त। गाय भूर काई लेंगा तुम लोग कोई शादी ब्यावा शादी ब्यावन बाई अटेंड करें लाडू भी खाणा पड़ी यार इसे क्यों करें दाओ यार रमुपत्य हमारे मिनान में शादी हमारे पूर्वरास तर्म यही दिनों मोती तो मुख्य मंत्री जगनलाथ पाहड जी मुख्य मंत्री बने तो मद्य परदेश से राज्यसवस हमसर ओर आमारे पास यहां पे जगनाथ पाहड पहड़िया साब तब मुख्य मंत्री बन रहें तो वह कहां से द्यान रखें आप लोग वह भारतपूर से लोकसभा सदेश्य थे और दूसरी लोकसभा में यह सबसे युवा सांसद थे ध्यान रखें आप लोग आगे बात करते हैं यहां आप लोगों बहुत बढ़िया बात आपको सुनने को मिलेगे भारतपूर के वैर छेतर से चुनाव जितकर विधान सबा की सदेश्टा घ्रेंड की थे तो यहां वैर से चुनाव जितकर आए राजिस्तान में पर्थम जो अलब संक्या मुख्य मंत्री थे वो हम लोगो कोने बरकतुल्ला-ख़ाप को पड़ा था तुबार मुख्य मंतरी रहते पद पर रहते हुए उनका निदन हुआ था पॉलिय का भाण हे अगात्र का निदन हुआरी रास्तन के एक मात्र मुख्य मंत्री जिनका दिदन पद पर रहते हुआ था अनुसूचित जाती के जो पहले मुख्य मंत्री रहे वह जगनाथ पाहड़िया पहले क्या एक मात्र रहे ध्याद रखें आप लो कांग्रेस आई कमान के निर्देश पर जुलाई 1981 में जगनाथ पाहड़िया ने भी ट्याग पत्तर दे दिया था अब दोस्तो आप लोग उस्तमना चाहिए सबसे पहले जो ट्याग पत्तर दिया था वह ध्याक पत्तर टिकाराम पालिवाल साब्य दिया था याद आप लोगों को ओपिर जैनार्ण व्यास मुख्य मंत्री बन था और तीसरा त्याक पत्र आपको देखने को मिल रहा है वो किसका आ रहा है ध्यान रखें आप लोग वो जगनात पाहड़ीय का आता है तो यह आपको मालूम होना थी नए मुख्य मंत्री सिवच्रन माथूर को मुख्य मंत्री बनाया गया इनसे इस्तिपा ले लिया गया जगनात पाहड़ीय साब से और इस्तिपा देने वाले आप तक के तीसरे मुख्य मंत्री हैं और ध्यान रखें आप लोग और फिर विदायक दलका सिवच्रन माथूर साब को मुख्य मंत्री बनाया गया किलियर कि 1985 में डीग में चुनाव परचार के दोरान निर्दलिय प्रत्याशी राजा मान सिंग की पुलिस फाइरिंग में मोत हो गई इस कानुनी विवस्ता बिगड़ने कान सिवच्रन माथूर ने अपना त्याग पत्तर देने वाले चोथे मुख्य मंत्री हो गए परसम टीकराम पालिवाल दूसरा मोहलाल सुकाडिया तीसरा जगनाज पाहडिया और चोथा सिवच्रन माथूर पालिवाल ने इस्तिपद दिया उसका में कान बताया जनरल व्यास को मुख्य मंत्री बनन था मोहलाल सुकाडिया ने इस्तिपद दिया हाई कमान उनिदिस पे दिय जगनत पहाड़िया ने इस्तिपा दिया वो भी हाई कमान निदिस पर दिया और यहां पे जो इस्तिपा दे रहे हैं सीवच्रन माथूर साब कि वो क्या हुआ पुलिस फाइरिंग में जो डीग में उप्चुना परचार के धोरान निर्दले प्रताशी राधा मान सिंग की पुलिस फाइरिंग मोत हो गए इस कारण सरकार घिरी और फिर उनन पर त्याग पतर दिया और उनन त्याग पतर दिया तो ज्यान रखें हिरलाल देवपुरा क्या बने मुख्यमंत्री आप देखिए आप लो सब्सक्राद स सबसे कम कार्यकाल हिरलाल देवपुरा नहीं है आउशुक्ता इसलिए नहीं है क्योंकि यहां को गडबर थोड़ी हुई है वो तो पुलिस फाइरेंगे वहां के निर्दले प्रताश्ची का निदन हो गया मोत हो गई इसकार से व्योस्ता बिगड़ी और फिर उन्हें ट्याग पत्र दे दिया तुनाव नजदीक थ होता क्या है कि मुख्य मंत्री इरलाल देवपुरा को बनाते को बनना चाहेगा रपत नाम लेना है तो आप लोग 15-20 दिन की बात है तो 16 दिन तक मुख्य मंत्री रहे इरलाल देवपुरा यह ध्यान रखें तो सात्वी विधान सभा की अउधी कि 1980 से 1985 में हमें तीन मुख्य मंत्रियों के नेत्रतों में सरकार बनी मैंने बहुत अच्छी तरीके से एक एक बात को समझा राखें देखिए सात्वी विधान सभा में तीन मुख्य मंत्री बने हैं कितने बने तीन बने जगनात पाडिया एक वर्स और 37 दिन तक रहे हैं फि कि 2019 व्यास और तीसरे नंबर पर कोन था मोहलाल शुकाडिया पहले विधान सभा ने हमें तीन मुख्य मंत्री दियें और यहां देख रहे हैं तो फिर से हमें क्या मिलें तीन मुख्य मंत्री मिल रहे हैं कि अब आठी विधान सभा उन्नीसों पिचाशी से नब्वय कोई खास बात नहीं है उन्नीसों सथेत्तर दोसों सीटों में साम्मानी 143 यह रिजरुशन से शेम रहेगा चुनाव प्रणाम देखिया आप लो भारतिय जंता पार्ट्य को 38 सीटे और कांग्रेस को 113 सीटे प लुए असाम के राज्यपाल थे और तीन दिसम्बर को शपत गिनेंट था किन्तू हो नहीं सका राष्टपति द्वारा हरीदेव जोसी का राज्यपाल के पद से त्याक पत्र स्विकार नहीं किया था नहीं असम में नहीं राज्यपाल के न्युक्ति के गई थे अम कहतें लाब का पद नहीं होना चाहिए तो हरीदेव जोसी साब है यह असम के रज्यपाल थे और अपना त्याग पत्र दे दिया और तीन दिसंबर को शपत ग्रहनों न था लेकिन राष्टपती द्वारा हर्देव जोसी का जो राजयपाल के पत्त से त्याग पत्र था उसे सुविकार ने किया गया और नहीं असम में ने राजयपाल की न्यूक्टी की गई त्याग पत्र भी नहीं लिया ठीक है त्याग पत्तर भी नहीं लिया को एक भाई लिख रहा है सर्माजी वह कौन सा मुख्य मंत्री है जो महिला पर गलट टिपनी करने पर अठा दिये गे थे सर्माजी हमें मालूम नहीं है यह और आपको मालूम है तो आप जरूर उबगत करा है ठीक है तो राज्येपाल क के पज से त्याग पत्र सुविकार नहीं किया था और नए असम के ने राज्येपाल तो इस समय सम्विदानी संकट के नाम से जना जाता इसे और राज्ये के मुख्य मंत्री फाइनल हरीदेव जोसी बने पहले बन गे और दूसरी बार बने नोट जैनवरी 1988 में कांग्रेस हाई कमान के निर्देश पर ठ्याग पत्र देने वाला पांच्य मुख्य मंत्री रखें है अप लोगर हरीदेव जोसी साब जो लगातार तस बार विदायक सब्रें मुए 4 थे दस बार विदायक बने ध्यान रखें आप प्सांगों और Bowl एम सब्सक्रिदां का मक्ला करेक्षें दो हम लोक बराबरू साषतं लेते चलेंगे ताकि हमें सब्सक्रिक्द दक्त नह craftsman दिक्क्त नहीं है तीन बार मुख्य मंत्री बनेंगे यह ध्यारकन आप लोग है तो सिवचनल माथूर प्रसासनी सुधार रायों का दक्ष्पी रहे हैं और यह कोई खास बात नहीं है इसमें ठीक है आप देखिए हैं बहुत इंपोर्टन कोईश्यन 1989 में नोई लोग सबाके चुना हुए है कांग्रेस को राजस्तान में एक वी सीट प्राप्त नहीं जिसकारण से सिवचनल माथूर को ठ्याग पत्तर देना पड़ा इसका रिजन था और नए मुख्य मंत्री अरिदो जोश्य को बनाया तीसरी बार बन रहे हैं कांग्रेस तक रहे हैं आप देखरों यहां कहीं भी पांस साल नहीं लिख रहे हैं राजस्तान की वह मुख्य मंत्री जो तीन बार तो बने एक बार भी आपना कारेकाल पूर्ण नहीं किया वह कौन है हरीदेव जोशी साब है कि देखिए हरीदेव जोशी तीन बार मुख्य मंत्री ब पूनरा नहीं कर सके हो तिनों भी अपना पूनर नहीं कर सके हो आप सब्सक्रिंब नेतरओ अरेविदान सब नहीं नंकिक शिप्र 3 और व्यक्तीक की हादार पर लगया सब्सक्राइक बन गया और फिर अरिदेव जोशी मुख्य मंत्री तो एक ही विदान सवा में दो बार मुख्य मंत्री बनने वाले जो विदा आप लोगों कोन है तो वह अरिदेव जोशी तो ध्यान रखें आप लो आठी विदान सवा में तीन बने लेकिन व्यक्ति तो दो ही है ना तो व्य फिर से हमारे राष्टपति शासन लगेगा भारतिय जन्ता पार्टी को 25 सी सिटे प्राप्त हुई अब चुछ थोड़ा मेंटर कम हो जाएगा ठीक है हाँ यहां देखेंगे नौई विधान सभाव में यह छोड़ी आप लो बहरुशिंग सेकावत की नेत्रतु में सरकार बनी दूसरी बार बहरुशिंग सेकावत ने सरकार बनाई पहली बार बनाई एकि सरकार लंबी नहीं चली और बरकास्त किया गया सरकार को राज्य में चोथी प्रारव हो लिए और 3 डिसेंबर 193 में तक चल रही है आप एक साल माल लीजी कितना सा गट्रें आपके 12 तिरी दिन गट्रें वहीं यहां हम लोग 15 दिसंबर से प्रारम हो रहे है राश्ट के चल रहा है मला तराणमे में तो लगभक एक साल तो सरवादिक लंबे समय तक र कारम हुआ और 3 दिसंबर 1930 में को सबसे लंबे तमें समय तक राश्च्पति शासन चला है राजस्तान विदान सभा को भंग कर दिया गया और विदान सभा को समय से पूर भंग किया गया यहां राश्च्पति शासन की जो गोष्णा करने वाले हैं वह एम चेन्ना रेडि आप देखिए यहां पर यह लंबा चला है लगभग एक साल एक साल में आप लोग 12-13 दिन कम मान लीजिए तो यहां पर तीन राश्च्पति राश्च्पति शासन की घोष्णा हुई तो राज्च्पति मोदे एम चेन्ना रेडि है एम चेन्न रेडि एम चेन्न रेडि साब अठगे तो धनिक लाल मंदल साब आए राश्च्पति शासन जारी रा यानिकी मध्यम है और उसे समाप करने वाले बलिराम भगत है रश्च्पति शासन की तीन ध्यार रखें आप लो एम चेन्न रेडि राश्च्पति शासन जारी रहा और बलिराम भगत राश्च्पति शासन समाप्त किया तीन ध्यारएं रकेंग आप लो अ दस्वी विधानसभा विधानसभा सीटे 200 यहां देखेंगे भारतिया जनता पार्टी सबसे बड़ा दल की रूप में उब रही है दस्वी विधानसभा में कांग्रेस को 76 सीटे प्राप्त हुई और इधर भारतिया जनता पार्टी को पिचान में सीटे प्राप्त हुई तो हुआ है तीसरी बार मुख्य मंत्री बन रहें तो ट्रों थीक्षों यहां देखिएंगे आप लो तो बहरस्जुन सेक वाद तीसरी बार मुख्य मंत्री बने पहली बार छटी विधान समा में दो वर्स 249 दिन कार्य काल रहा दूसरी बार नोवी दान समा में दो वर्स 286 दिन कार्य काल रहा तीसरी वर, विधान सवर में चार वर्स 360 तेन पूरा पूरा रहा इस प्रकार करके दस वर्स छ हा दिन मुख्य मंतिरी रहेये ध्यान रखें तो बएर्षिण से कावद जी तीन बार मुख्य मंतिरी बने और तीनों बार इनेता पर्ति पक्ष रहे दस बार विदाय करें भारत की ग्यारोई उप्राश्ट पति रहे उननीसों चोहतर से उननीसों सदेतर तक राज्यपल सदस्य रहे तो यह बाते आप लोगों कुछ ध्याना करना है तो कल हम इस टोपिक को कंप्लिट करेंगे अगली पर आपको जिला परसनल पढ़ाए जाएगा और बहुत जल्दी आपके पूलिटी पूरी होने के बाद आप जो सब्जेक्ट कहेंगे वह सब्जेक्ट हम सुरू कर देंगे के लियर जिनके पास नोट्स हैं बहुत अच्छी बात है नोट्स लेके पड़े और जिनके पास नोट्स नहीं है आप रायथान के नोट्स पड़े आप बच जाएंगे वरना दल्दल में गुष्टे जाएंगे गुष्टे जाएंगे घुष्जाईए गुष्जाईए आप नोट्स बना बना के बावले हो जाएंगे यहां नोट्स आपको बने बनाए मिल रहे हैं सैड लाइन को पढ़िए एक विश्य को पढ़िए और पूरी तरीके से आपका दिल संतुष्ट हो जाए कि गुरुजी मज़ा हो गया मार्केट में दो मिनट से में भूक लिया आते हैं उसके कवर देख लेते हैं एक आदा पेज दिख लेते हैं कलर से पेज दिखा दिखा दिते लेके आते हैं आप बाकई राष्थान के नोट्स पढ़ें आप लोग फिर में पढ़िए एबुक के रूपे को और नोट्स का प्रिंट मंगवा यहां से मंगवा सकते हैं आप सभी को सुब रातरी कल हम लोग कोशिज करेंगे इस टोपी को पूर्ण करनेगा धन्यवाद रम रम साब यह देखे साब दस्वी विधान सबा आप दस्वी ग्यारवी बारवी तेरवी चोध्य और पंद्रवी और सोल्वी हमारे पास चल दी हैं पूरे-पूरे 5 साल के लिए चलेगे समझ गे आप लोग पूरा-पूरा 5 साल चलेगा 1937-38 में 180-38 में से आप लोगों के तीण तीटीश्म से पां पांच ंसस्जव पांच से आठ आट ऐसे से संक्या हम लोगों को दोसो देक ने को मिली तो दोसो विधान सभा सीटों पर चुनाओ होंगे यह इस बात को आप यहीं समर लें किसी पिरकार के यहाँ सदेश्य की सीटों की संख्या में कोई किसी प्रकार की कमी बढ़ोती हमको देखने को नहीं मिली देख लिए बिलकुल अनिता जी बहुत बढ़िया कुश्मु जी बिलकुल राम राम आप सभी को सर्मा जी सभी का सवागत है आपका अब आम लोग क्लास में लगते हैं पूरा अंग्रेज को Sitti 76 इसका मतला यहाँ पे जो सरकार बनाएंगे वो ध्यान रखें आप लोग कोन बनाएंगे बेहरो सिंग से खावत जी नहीं बनाएंगे और ब्हारो सिंग यहाँ पर क्या बनेंगे मुख्य मंत्री बनेंगे जो कि वाध वडिया राकाजी बहुत वडिया च्छटी विधान सबा जो पहली बार गेर कांग्रेश से सरकार बनी थी। गेर कांग्रेश हुआ था राजीपाल महुदे से इसको क्या करवाया भं करवाया ध्यान रखें आप आप लो बहरुसिंग के सरकार के की सरकार गिर गई विजार सबा भंग हुई तो यहां कारेकाल है दो वर्ष 249 दिन रहा दूसरी बार नौही विधान सबा मेंदो वर्ष – 286 दिन और तीसरी बार दस्वु विधान सबा में पूरे पांस साल क्यार वर्स तीन सो साट दिन कुल मिलाके दस वर्स छे दिन तक ये मुख्य मंत्री रहे ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए भैरु सिंग सेकावच जी तीन बार मुख्य मंत्री और तीन बार ही नेता पर्तिफक्ष रहे इस प्रकार के सवाल बन सकते हैं वैसे आपको ध्यान होगा हरीदेव जोसी जी थे वो भी तीन बार मुख्य मंत्री रहे लेकिन उसमें इंपोर्टन्ट क्या था इंपोर्टन्ट ये था कि वो तीनो बार में एक बार भी अपना कारेकाल पूर्ण नहीं कर पाए थे तीनो बार में वो एक बार भी अपना कारेकाल पूर्ण नहीं कर पाए थे या आप लोग ध्यान रखे कि दिनों बार में से एक बार भी कार्यकाल पूंड नहीं कर पाए थे कौन हरीदे जोसी झाल ठीक है और बहुसिभी सेकाव साब ने तीन बार में से आप देखेंगे यहां पर तो कितनी बार एक बार अपना कार्यकाल पूंड किया है यह आप देखेंगे अगर देखें आप लो कि हरें जोसी साब है वो लगातार 10 वार विधायक रहे थे और यहां भी देखेंगे आप लोग तो बहरुसिंग से कावजीव 10 वार विधायक रहें हम लगातार सब्द नहीं जोड़ाएं यहां पर भारत के 11 उप्राषट पतीर हैं और साल के लिए पूरे-पूरे-पूरे-पूरे-पांच साल के लिए क्या रहेंगे आप फूरे-पूरे-पूरे-पूरे-पनक चलेगी विधान-ख सबार चलेगी इसलिए Private काल में अब आप लोगों को इंपोर्ट है नहीं आपको 5 साल लगतार जोडते रहना है चुना प्रणदाम की बात कर रहें देखिए विधान सभा सीटे 200 थी इतने 200 200 में से कांग्रेश को 153 सीटे प्राप्त हुई थी एक विधान सभा चुना हमने पीछे देखा था 145 सीटे सबसे ज्याधा अगर सीटों की संक्यादेक कांग्रेश को तो वह इसी विधान सभा में द्यान राके आप लोग कांग्रेश को सर्वाधी सीटे कौन सी विधान सभाम प्राप्त हुई आप कहादेंगे सार 11 विधान सभा में और यह संक्या 153 थी ठीक है बहारतिये जंता प कि यारी विधान सभा में हमें ज्यादा कुछ नहीं पड़ना बस दो तिन बाते पड़नी है हम लोगों को ज्यादा जोड़ तोड़ कुछ होगा नहीं तो इसमें डाजा डिटेल नहीं पड़नी इसार ऐसा है कि यहां पे 200 विधान सभा सीटों पर चुना हुआ 200 में से 153 172 विधान सभां और मुखे मंत्री अशोग गहलोत यानि दलग के जो नेता है वह चुना तो यहां क्या मुख्ये मंत्री इस चुनाव में पहली बार आप बात करेंगे जौनी पूरी आप लोगों के पास साल के लिए ति हैं जो आप लोगों कीposition मसीनिना ये आप ल सब्सक्राइब यह वेरी इंपोर्टेंट है तो आप लोग कहांगे सर 2003 में जो आप लोगों के बार्वी विधान सब्सक्राइब है उसे पहली बार EVM मशीन से बोर्टिंग हुई ति ध्यान रखें आप लोग अब देखिए आप लोग आप एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस तो विधान सब्सक्राइब अब असर गैलोत मुर्खे मंतरी ठीक है फिर वासंद राजी मुख्यमंतरी इस तरीके से आप लोगों कुँँ द्यान रखना है इसको ठीक है मुख्य मंत्री वसुंद्रे वसुंद्रा राजे बनी राजे की पर्थम महिला मुख्य मंत्री आप देखा होगा कि पीछे चित्रे भी हमारे मुख्य मंत्री बने उन्हें महिला मुख्य मंत्री नहीं बनी कमला वैनिवाल जी को हम लोग उन देखा था कि वो मंत्री रही है औ और इसी ही विधान सबा में जो अध्यक्ष हैं वो सुमित्रा सिंग को बनाए गई राज्य की पर्थम महिला विधान सबा अध्यक्ष आपको याद रखेंगे बारुई विधान सबा ने मुख्य मंत्री भी महिला दी और ध्यान रखें आप विधान सबा अध्यक्ष भी महिल कोन नहीं है द्यान रखे कि δिया खेन सबक्षर के सुमित्र सिंह्ग राज्य की पर्थम महिला मुख्य मन्तरी अम लोग दोनों महिला और ओ है नहीं यहां पर अब बात करते हैं साथ यह तेरी विधान सबाव कर सब्सक्राइब कर आप लोग के एक पहला उसर था जब तीन हमारे समयदानिक पदों पर महिला आसिन थी कि हम यहां देखेंगें थोड़ी सी मुझे गडबर लग रही हैं तोड़कर नहीं सीटे बनाएगी किसी विदालों को इस्वश्भूमत नहीं मिला खंड़ी जनादेश वाले सरकार बनी निदल्य वाज़स असो गैलों सरकार बने यह आप लोगों के तेरी जो विदान सबाएगी यहां से चलेगी आप लोगों क यहां से चलेगी तो आप लोगों के तेरी विदान सबाएगी बात करें तो यहां पर जो सरकार बनेगी वह अशो गैलोजी के रेत्रतूम बनेगी यह जो एना आपके वसुंद्र राजे पीछे वाली विदान सबाएग कहानी है राजय परतीवा पाठिल यह पीछे वाली यह जरूर द्यान रखें आप लोग तो यह पीछे वाली जो कहानी है वह आप लोग द्यान रखेंगे और यहां से हम लोग इसको अशोग गैलोद दूसरी बार मुख्य मंत्री बन गए और इस विधान सवा में सरवदिक महिला सदश्य निर्वाच उजती उनकी संक्या कितनी थी 28 अब तक है अगर किसी विधान सवा में सबसे ज्यादा महिला सदश्य निर्वाच उए तो वह तेरी विधान सबाथी यह कांग्रेस ने 153 सीटों के आसवास प्राप्त की गैलोद साब मुख्य मंत्री बने थे 10 विधान सवा की बात है यहां आप लोगों के चोदवी जो विधान सवा है चोदवी विधान सबा में आप देखेंगे कि भारतिया जनता पार्टी को खुल मिलाके 163 सीटे प्राप्त सब्सक्राइब भारतिया जनता पार्टी को जो प्राप्त सीटे हैं वह कुल मिलाके 163 हैं और इस चुनाव में कांग्रेस को मात्र मात्र 21 सीटे मिली थी यह आप द्यान रखेंगे स्थ्कार वसुंद्रा जी बना रहे हैं तो वसुंद्रा राजे दूसरी बार मुख्य मंत्री बन रहे हैं 11 में गहलोत साफ 12 में वस्टे ए यह वसंद्राजी बार मुख्य मंत्री बन रही है यह लोग सबाशांसद भी रही है नोई और तेरी विधानसबा में एक बार विदेश राज्य्य मंत्री रही है अटल विहारी वाजपी सरकार में और विधानसबा-दक्ष यहां कैलास मेगवाल साथ बना गया चोदी विधान सब इस प्रकार आप लोगों से पुच जा सकते हैं कि राज्य के कोन से मुखे मंत्री है वह आप लोगों के एक बार विदेस राज्य ने луч विधान सबाकर आप के पंद्रवी विधान सबाव फिर से गहलोस साब आ जाएंगे दो हजार अठारा दो हजार टेवी साथियों मुख्य मंत्री यहां अशो गहलूत बने जो तीसरी बार मुख्य मंत्री बन रहें और इंपोर्टेंट यह है कि तीनों बार ही अपना कारेकाल पूर्ण किया कि हम लोगोंने मोहलाल सुकाड़े साब भी मुख्य मंत्री चार बार रहें लेकिन उन्होंने जो अपना कारेकाल पूर्ण किया वह दो बार किया हरीदेव जोसी साब ऐसे मुख्य मंत्री रहें तीन बार रहें लेकिन तीन बार में से एक बार भी उन्होंने अपना कारेकाल ने किया गैलो साहब तीन बार मुख्य मंतिर रहेंगे और तीनों बार में अपना कार्यकाल पूर्ण करेंगे वहरुसिंग सेकावस साहब तीन बार मुख्य मंतिर रहेंगे तीनों बार में एक बार अपना कार्यकाल पूर्ण करेंगे पास सालगा यह बहुत इंपोर्टेंट बाते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट बाते हैं तब थोड़ा डीपली सवाल पूछता है एक्जामनल तो वहां यह विशेश करके काम देते हैं ध्यान रखें आप लोग विधान सभा अध्यक्ष जो बनाए गया वह किसको बना दिया स्टीपी जोसी साब को हमने पहले revenue मंध्री सचिन पालेड साइब कि मिला के आमने पहले उपमुख्यमंत्री ०्क पालिवाल साब मंतर बने अग्मात्र ऐसा उसर आप्तकराढ़िवाल सा आई उप्मुख्य मंत्री रहें नाम है उनका ऎकराम पालिवाल साब जो 1952 में जिरानन्य व्यास सरकार और यह जो सचीन पाले. सब्सक्राइबा यह पांचवी आश्र था चब मोख्यमंत्री बनाए और आपके भजनलार सरमाजी सरकार में अगर आप लोग बात करेंगे तो वहां दो मुह मन्तरी बनाए तो कुल मिला के अभ तक साथ उप मुख्य मंत्री बने और ये भी आप लोग ध्यान रखें कि ये उप मुख्य मंत्री का जो पद है एक सम्मेदानिक पद नहीं है समझ गया आप लो ये ध्यान रखें आप लो तो विधान सबा में विपक्ष निता गुलाब चंद कटारिय साहब अशो गहलो तेलवार मुख्य मंत्री बना इनका कारेकाल मोहनलाल सुकाड़े के बाद दूसरा सबसे बड़ा कारेकाल रहा है क्योंकि मोहनलाल सुकाड़े साब का 16 वर्स लगबग 105 में दिन था उसके बाद में गहलो साब का लगबग 15 साल होई गए और फिर हम लोग उन्देखा बहरुसिंग सेकावजी का तो वहां 10 साल और कुछ दिन थे यह आपके टिप्स वहोनी चीज़े यह बात है जालो साब 5 वार लोगसबा सांसद रहें साथवी आठवी दसवी जयार और बार यू लोगसबा कंदरी मंतिर रहें यह आप से सवाल पूछ सकते हैं तो अपROब्लोग राश्ट्र कंग्रिस के महा सच्णी वी रहें इस प्रिकार के सवाल भी आ को एक्जाम में देखने को मिल सकते हैं अब बात कर रहे साथ कि हम लोग सोली विधान सभा देखिए तोलवी जो विधान सभा है दो हजार 23 से लगातार है चुनाव प्रिणाम आपके 199 में सीटों पर आपके इलेक्शन हुए और फिर बाद में एक करनपूर विधान सभा सीट पर चुनाव बाद में हुए ठीक है यहाँ पर टीटी साब जिने पहले मंत्री बनाया गया और फिर उनने चुनाव लड़ा था बीजेपी की प्रत्याशी थे हर गये थे तो इस प्रकार 200 विधान सभा सीटों पर चुनाव है भारतिय जनता पार्टी को 115 सीटे प्राप्त हुए कितनी 115 अभी कोश्टक में मैंने प्लस 42 लिखाया क्योंकि से करन्ट के आकड़े हैं तो इसे हम लोग अधंग से कांग्रेस को यहां देखेंगे आप लोग 99 सीटे तो एक प्राप्त हुई और एक करणपूर विधान सभा सीट से फिर कांग्रेस जीती इस पुल मिला के आप लोगों के 70 सीटे कांग्रेस के पास है उसमें से माइनस जो 30 सीटे है यानि पिछली बार की मुकाबले में 30 सीट तो भारती आदिवासी पार्टी के तीन सद्शिया जो x3 भारती बार पिछली बार 6 सीटे थी दो सीठे प्राप्त हुई मेरी सबस माइनस का मतलब क्याonie प्लस का मतलब पिछली विधानσι यहीं पंदणी विधान सभा की तुल्हां में भड़ोतरी और यहां विधानसभां मुख्य मंत्री गजल लाल शर्मा है एक एसा उसर था राजस्ताण की राजनेति में जो पहली बार विधायक भने थे और पहली बार विधायक बने और उन्होंने पहली बार मुख्यमंत्री का पद प्राप्ट किया तो वो भजलाल शर्मा साब है। भजलाल सर्मा साम जो रहने वाले हैं वो अटारी से हैं, अटारी गाओ भरतपूर में हैं, वहाँ 1966 मिन का जनम हुआ। और विदायक जो बने वो सांगा नेर विधान सबा सिर्ट से बने यह ध्यान रखेंगे आप लोग विदायक कहां से बने सांगा नेर विधान सबा सिर्टर से विदायक बने और शपत इन्हों ने प्राप्त की वह 2000 तो मुख्यमंत्री जी यहां बने यह एक ऐसी सरकार है जो दो उप्झ। उप्मुख्य मंत्री बनाएंगे देखेंगे आप लोग यहां उप्मुख्य मंत्री श्री परेम चंद है और यहां देखेंगे लोग कि जी है यह च्छटे और साथ हुए यानि अब तक राजस्तान में साथ उपमुखे मंत्री बनने इतने साथ यानि सेवन आप लोगी बात द्यान रखें प्रोटोम स्पीकर साथ यो प्रोटोम स्पीकर की में पहले बात कर चुका आप लोगों से एक ऐस्ताई अध्यक्षत ठीक है जो केवल आप लोगों के शपत दिलाता है और चोटा मोटा काम रहता है जो आप लोगों के एक वहां विधान सबक कारो इस तब करते हैं इतना सा काम होता है इनका तो द्यान रखें आप लो काली सन शराप सापको बनाया गया और शपत सदस्यों का एक पैनल बनाया गया और उस पैनल में विदायक दैराम परमार साभ है प्रताप सिंग जी सिंग्वी हैं डॉक्टर किरोडिलाल मेना जी है तो तीन ये सदस्यों का जो पैनल है वो इनके सहयों के लिए काम करेगा और प्रोटॉम इश्विकर वो ध्यान रखें विधान सबादक्ष वाशुदेव देव नानी चुटरविं का जो सबसे बड़ा दल है वो कांग्रेस और वीपक्ष ने आपना जो नेता चुना वोटी कराम जूली साभ को चुना अनुसुचित जंजाती से आते हैं अलवर ग्रामिन इनका विधान सभा छेतर रहता है पिछले बार के विनेट मंत्री रहे थे कांग्रेश सरकार में तो ध्यान रखें विधान सभा में विपश्के नेता है राज्जी के मुख्य निर्वाचन अधिकारी चुना हुआ अब बात करते हैं कि जो हमारे यह जो सोली विधान सभा है क्योंकि यह करेंट में चल रही है तो इसमें लोग बहुत विस्तार से नोट रहता है है कि सरवाधिक मतांतर से विज्ए है जो जादा मतों के विधान सबस्षेतर से और 31,368 मतों से इन्होंने विफक्ष अपड़े प्रतिदियों को पराजित किया तो सबसे ज्यादा मतांतर से जो विजय प्रयाप्त की वो ध्यान रखें आप लोग दिया कुमारी जी ने जो हमारे मानने मुख्य मंत्री भी है तो ध्यान रखेंगे आ आप लोग वह 71,368 सबसे ज्यादा अब बात कर रहें न्यूंतम मतांतर से विजय अंसराज पतिल साब कोटपूतली विधान सबस्षेतर से मातर 321 मतों से पराजित हुए रमेश खीची कठुमर विधान सबस्षेतर से 409 मतों से पराजित हुए यह आप लोग ध्यान रखे समझे और आप लोग अरे मेरी बाते समझें ने समय देवी देवता बता दिया कर तो मेरे लियंक्ते बिधय उताई हो वाई है सो गई onlar तो बहुत रखें आप लोग कुल मिला के महिला जो आप लोगो के सदस्ये हैं विधान सभाव वे उनके संक्या 20 अब 20 को आप लोग जग रहे हैं बहुत वड़िया दोलत्राम जी पीस को आप लोग फिर डिवाइब बाते सिर्व मैं बता रहा हूं वो सर्मा जी समझ में तो आ रहे ना आप लोगों के भई आप लोग इस बात को मांदे नहीं मांदे इस तरीके से अगर हम लोगों नोचों का इस तरीके दोराय हो जाए दोराव जाए नोच तो का इस प्रकार से हो जाए तो मैं नहीं समझता है आप लोगों को किसी कोचिंग करने के आसकता पड़ी दिखिए समय बचा हमारा 20 बच्वास्त नहीं पड़ी कोड़िब लोग लिखते समय आपका खराब होता म जमारा यह रहता लंबा आप लोगों के क्लासे चलती लेकिन मेरी यह कि राजस्तान में बच्चों को कुछ अलग दिया जाए अधूत दिया जाए जिसकी वर्तमान में जरूरत है वही प्रियास में लगा हुआ हो पहले आप लोगों के ब्रमास्तर नोट त्यार किये आप तक पहुंच आए आप में से अधिकांस बच्चों ने मंगवा लिए यह नहीं मंगवा लेना और आपके हाथ में नोट्स है और सामने उन नोट्सों के पूरी व्याक्या की जा रही है इसते बड़ा काम नहीं हो सकता सातियों विध्यारतियों के लिए बस आप सपोर्ट कीजि कर दोट बूत बुटन प्रके में अगे बचैने हो मिलाटस विदायक उनमें से कौन कौन से अमके तेनी तो रहें और बीजीपी से और दो क्या है निर्दली ये भी हमने बठवारा कर दिया बीस में से नो नो और दो निर्दली है एक चुनाव करणपूर विधान सवा सीट पर बाद पर हो है यह द्यान रखे हैं आप लोग नोट शांदार नोडाउट पर थोड़ा डिसकाउंट दोलत राम यह क्या एक्चुन में समझें बातों को यह जो चीजे हैं ना यह आप लोगों के dinner इस तरीके से यह व सांद recipes काम नहीं है किताब होती है वह किताबगत शस्ति चपती है उन वा को मांखत है इस पर कमा हुए और फिर भी आप लोगों के असपास अपके घर पहुंच रहे हैं अप फोटो काफी करवा तो वह भी है तो आप खुद सोच लिए इसमें डाक चारज में शामिल है पैकिंग चारज भी है आपके जो लड़के काम करते हैं उनका खर्चा भी है तो यहां कमाई वाला जरूए जरीया नहीं है इसलिए से डिस्काउंट शब्द को अठा देजी आप लोग दोलत्रामजी ठीक है आगे बात करते हैं लोग कि ग्रामेण छेत्रों में जो आप लोगों के पोस्टल बैलेट जो किया था आपको मालूम होगा 55.45 परतिसात हमारा मत परतिसात रहा है राजस्तन का और उसमें आप लोग लोग देखेंगे तो पोस्टल बैलेट से जो मद्दान हुआ वह 0.13 परतिसात जो आप लोगों के दिव्यांग जन है जो आप लोगों के सरकारी सेवाओं में हैं उनका जो हुआ था आप लोगों के उसे हमने पोस्टल बैलेट बोला है यह द्यांदा के आप लोग ग्राम सरवादिक मद्दान वाला जिला है वह हनुमानगड है कितना चेंटर पॉइंट 65% दोनों बाते ध्यान रखें आप लोग एवरेट और यह भी ध्यान रखें कि मत परतिसत हमारा 55.30 रहा था और उसमें ग्रामिण सरवादिक मद्दान परतिसत वाला विधान सबाचे वो तो विधान सबाचेतर कौन सा है तो रानिवाडा चान में पॉइंट 10 परतिसत समझ गये कि आप लोगों के सो लोग है सो में से चान में लोगों ने मद्दान किये यह देखिए बहुत महत्तोकून भूमी का निभाई यह सरकार बनाने में जंतंतर में तो वह आप लोगों के रानिवाडा आपके नंबर वन पर वेरी इंपोर्टन कोश्चन कि आपके सरवादिक मद्दान परतिसत वाला विधान सबाचेतर कौन से आप लोग कहा देंगे रानिवाडा आप च्यान में पॉइंट 10 परतिसत आप लोगों के नोट्स में है जिन्हों मंगवाले उनके पास दिक्कत नहीं मंगवाए एट में पड़ सकते हो स्री नरोत्तम लाल जोसी सहाफ ज्यादा कुछ ध्यान नहीं रखना पर्थम विधान सबा पांच साल तक ये विधान सबा अधिक्ष रहे थे और एक बहुत मह जो स्री राम निवास मिर्दाशाप सरवादिक इनका कारे काल रहा है पूरिये पूरों केंदर मंत्री रहे रास्तान संगीत अकादमी के पूरों अधक्ष भी रहे तो सबसे लंबे समय तक विधान सबा अधक्ष के पद को शुशोवित करने वाले जो मान्ये थे वह स्री राम नीवास मिर्दा सहाब थे ध्यान रखें और वहीं राम निवास मिर्दा सहाब है जिनका मुख्य मंतरि की दोड में भी रहे थे और यह इनके विपक्षक डिम मुख्य मंतरी बना उसे दल से तो फिर इनको मंतरी बनाए लेकिन इन्होंने शपत नहीं लिए मंत्रीपत को ग्रेंट नहीं किया कि स्री निरंजननाथ अचारिय साहब विदान सभा उपादक्ष भी रहे हैं स्री रामकिम किसोर व्यास साहब पूर्डुचेरी के रजयपाल भी रहे हैं लक्ष्मन सिंग्जी आमने पहले भी चर्चा क किती जूंगरपूर के अंति महारावल रहे थे यह ध्यान रखें आप लोग श्री गोपाल शिंग्जी है वो रहें प्रमुख्यां आपके पूनमचंद विष्णोई यह ध्यान रखें आप लोग तीन बार प्रोटोम इश्पी कर रहने वाले सवाल पूछेगा आप लोग तो आप लोगों थोड़ा देखना ही पड़ेगा कारेकाल नहीं पूछेगा आप लोगों से लेकिन यह बाते आपको पता होना चीए श्री हिरलाल देवपुरा साब आपको हिरलाल देवपुरा साब मेंने पड़ाया था कि राज्य में नियूंतम जो मुख्य मंत्री के नियूंतम कारेकाल रहा यह भी आप लोगों ध्यान रखेंगे श्री ग्री राज परशात्ति वारी विधान सभा उपादक्ष भी रहे हैं हरी शिंग भाबड़ा साथ अब यह हमने पढ़ाया था राजिस्तान के वो मुख्य मंत्री जो विधान सभा अदक्ष भी रहे है हिरलाल देवपुरा साब और हिरलाल देवपुरा का मुख्य मंत्री के रोप में कारिकाल न्यूंतम रहा है अब बात कर रहा है कि राजस्तान के विधान सभा के वो अदक्ष जो रजी के उप मुख्य मंत्री रहे तो हरी शंकर भाबड़ा साब राजस्तान आर्थिक निती उनका जो कारेकाल रहा है वह 1957 से लेके 1967 तक यानि दूसरी और तीसरी विधान सभा यानि सबसे लंबा इनका कारेकाल रहा है अगर हम लोग न्यूंतम कारेकाल की बात करें क्या का हमने कि यदि हम लोग यहां पर न्यूंतम कारेकाल की बात करें तो वह है सिरी शमर्तलाल मीना का और विध्यान रखेंगे आप अद्धक्ष की रूप में नियूंतम कार्यकाल किनका है शमर्तलाल मिना जी का यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे पर्षाम मदेडना जी यह रहें फिर सुमित्रा सिंग राजय की एक मातर महिला विधान सबा अद्यक्ष एक मातर अउसर ऐसा था जहां परतिवा पाटल जी राजयपाल थी आप लोगों के मन्यें आप लोगों यहां बात करें स्रीमति सुमित्रा सिंग जी हैं वो विधान थी हमारे पास और बात करें हम लोग यहां पर जो वसुंद्रा जी थी वो मुख्य मंत्री थी डिपेंद्र सिंग शेकावत जी फिर आप लोग कैलास मेगवाल साहब रहे थे दोक्र सीपी जोसी लोग सबसादेशिये पूरो केंद्री रेल मंत्री पूरो प्रदेश सबसे लंबा किसका है कम किसका है ठीक है महिला कोन इस तरह के आप लोग इसमें बात ध्यान रखने तो भजलाल शर्मा जी के दुवारा प्रस्ताव रखा गया समर्तन सचीन पाइलेट की दुवारा किया गया यह भी इंपोर्टेंट वर्तमान जो विधान सभा के अद्दक अगे बात करें वैसे किरम सिंख्या आप लोगों अठार आएगी अन्य महत्वपून तथ्यक हम लोग बात करें एक छोटा समय ने एक नोट तयार किया है और उस नोट्स में आप लोगों को बहुत महत्वपून जानकर देखे इस शांदार टोपिकों में खत्म करने जा र अगे लोगारपण जो वर्तमान में है वह 2001 में राष्टपती के नारायन साब दुआर किया गया था पर्थम विधान सबा में सद्श्य मैंने आपको बताए 160 अजमेर मेरवडा विधान सबा का नाम धारा सबा था यह 1952 और 1956 तक रही पर इसका विले राजस्तान में कर दिय गया तो उसकी विधान सबा सद्शंख्या तीस थी अजमेर मेरवडा के एक मातर मुख्य मंत्र की बात करें तो वह हरी भाव उपाद्याय साब थे अब दुआरा सबा का राजस्तान विधान सबा में विले हो गया एक नूमबर उनिसोचपन को तो विधान सबा की जो सद्शंख्या 106 हो गई और चोथी विधान सबा में सद्शंख्या 184 हो गई और चटी में दोसों मैं आपको पढ़ा कि आया हो एक सोट नोट्स मेरे दुआरा आप लोगों को दिया जा रहा है बाकि मैं आपको पढ़ा के शांदर तरीके से आया हो ठीक है तो दिकत आप ल सद्शंख्या नहीं होगा देखो मैं फिर आप लोगों के बात निविदन करना चाहूंगा बार-बार मैं करता रहता हूं आप लोगों सब कहते 2026 तक 2026 तक ऐसा नहीं है तो s e को यहां 34 सीटे और st के हम लोग बात करें 25 सीटे तो आरक्षन अनुसूचित चाती की अरक्षी सीटे 34 और अनुसूचित अनुसूचित आप लोगों के जण जाती की जो संक्या है वो ध्यान रखें आप लोग वह कितनी है 25 तो यह बात भी आप लोगों को मालूम होन चाहिए परतं प्रोठोंप इस्पीकर तो प्रफों सिरी महरावल संग्राम सिंग्छ साब को पढ़ के आए परफंवे एक मात्र महिला दक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्वित्रा सिंग्जी तरवादिक समय अंद्धक। स्राम निवास मर्दा सबसे कम समय तक अद्धक्ष शमर्त लाल मीना परताम उपादक्ष स्री लाल सिंह सक्तावात विधान सवा की एक मातर महिला उपादक्ष श्रीमति तारा विधान सभा की एक मातर मैला उपादक्ष। श्रीमति ताराधंडारी ओके जो कोन्सा टोपिक पढ़ा पर आए ओ से नोट से रहे रहें राजिस्तान त्रवाले में नहीं मन्यदी को नहीं दकने च्टे मेंनें स्रेल की में किनते अब के लिए आप लोग मैसेज कर दें चोराण में चैसे चालीज़ दोसो और आप लोग देखना चाहते हो नोट्स कैसे हैं पढ़ना चाहते एबुक के रूप में एप में अवेलेबल आराम से पढ़ देजी विदान सभा के पर्थम गैर कांग्रेशी अद्धक्ष शिरी लक्ष दे रखें मैंने पूरा पूरा जितना मेरे में चमता थी उतना मैंने नोट्सों को डिजाइन करने में विशेवस्तु को आसान करने में विध्यार्ति को समझ अच्छी तरी के साहरे पूरा मेरा अनुबव मैंने जोका आगे बात करते हैं विदान सब अदक्ष जो राजस्तान संगित अकादमी के अदक्ष रहे हैं रामनिवास मृधा को मैं अब दो वार पहले पढ़ा चुका हूं सबसे ज्यादा समय तक रहे हैं और मुख्य मंत्री पदगों लेके ठकराव भी हुआ था आपको यहीं मालूम है पर्थम विदान सबा में नेता परतिपक्ष श्रुमत्ती विसंद्र राजे ध्यान राके आप लो विदान सबा में पर्थम मुख्य सचे तक श्री मत्रदास माथूर और विदान सबा में दो बार मुख्य सचे तक आपके श्री महावीर परशाद जैन साथ आज आप लोगों इस पिकर कौन होता है कि इस्टाय अधक्ष होता है एक अधक्ष को कर बोलेंगे इसका काम केवल केवल विदान सबस्वाद सदेष्श ॥रॉ रच्ञेपाल ना होता है अधक्ष ऊपstat चुनाव कर्वाना होता है इतना सा काम होता है प्रोटों में समज़गे अप आप सभी को थेंक्यू